अब जतने लोग मिट्टी दे लिए बस और लोग मिट्टी नहीं देंगे हमने का ये क्यों आप इसके लिए थोड़ी रोख सकते हैं कि कोई अपने धार्मिक जो सिश्टम है अब आप कह सकते हैं कि किसी का शौव अगर दास अंसकार में जा रहा है एक बार हुआ है जब यहा है जाते ते डर गए थे घर के परिवार के लाश औ जनाज़े को लोग जलाते नहीं तैंसे परवाы करके जल परवा भाग जाते थे और जैसी वो एक लोग प्रिया आदमी थे हमारा परिवार एक बहुत पुराना एतिहासिक परिवार है मुखतार अंसारी की इस असवभाविक मौत से जो कहीं न कहीं मिली भगत से सबके हुई है तो इस घटना से लोगों में कितना आक्रोश है इसका अंदाजा तो आप कहीं भी सहज द नए नए तुम आपने नोक जोक नहीं उनका कहना था कि आचार संगिता लागू है दफाँ चवालिस लागू है पर्मीशन लेना चाहिए हम का यार मुर्दा दफन करने मुर्दा जलाने शोयातरा निकालने या जनाज़ा ले जाके जनाज़े की नमाज पढ़ने इसके लि जिस तरह से भी लोगों ने चाहा उस तरह से सब कुछ किया है इड़ बहुत थी इसी से तो उपर से डांट पड़ रही थी कि एत्ते लोग आये कैसे तो अब उसके लिए हम क्या कर सकते हैं आप बताईए जो जहां सुन रहा वो चल दे रहा है उसकी सहनभूती मुखतारन सार और उनके परिवार के परती है कि इन लोगों के साथ बड़ा अन्याय हुआ है अब आप घुरुप तडप करके उसको रोक दीजिए सारी रात कल से पूरे चप्पे चप्पे पे रोका गया है अब लोग आ रहे हैं हम तो कोई को बुलाने नहीं हमसे तो जिन लोगों ने प तो लोगों में उत्सुकता थी गए हैं लोग हम समझते हैं कि पचीस बीस परसेंट लोग मिट्टी दे पाए हैं असी परसेंट लोग तो बिना मिट्टी दिये अभी लोड गए हैं एक सवाल आखरी है अगर कोई ये चाहता है कि दस बीस परसेंट भी लोग जो आए हुए हैं कहां कहां से आए हुए हैं उनको घुरुप तडब से भगा दिया जाए तो ये मनासिब नहीं है नाजाइज है उस सरकार या सरकार की मनशा के अनुसार कोई परशासनी का अधिकारी भी ऐसा करता है तो वो देश के कानून और सम्मिधान के खिलाफ है ये पहले ऐसी सरकार है और पहले ऐसी सरकार के कुछ आइसे अधिकारी और ऐसे समच के उनके समर्थक हैं जो जिस कारवाई को आम जनता में घेना की दिरिश से देखा जा रहा उस कारवाई को उपनी उपलब्धी मानते हैं खाम्यादा भुगतते हैं ये बुल्डोजर लेके किसी का घर गिरा दें स्कूल गिरा दें अस्पताल गिरा दें जंग जमीन कुर्क कर दें नजाइस तरीके से जूटे बुल्डोजर यह है यही वो है पड़ाम क्या होता है गाजीपूर में साथ विदान सभा की सीटे हैं शुन्य मिली थी भाजपा के खाते में शुन्य अगर आँख नहीं खुली है तो इस लोग सभा के चुनाओं में अहंकार तो देखिए कंश को भी अहंकार था जो तो उसने यह तरीका बना लिया था कि जो उसका विरोध करेगा मतुरा का राजा वो उसको जेल में डाल देगा या माड डालेगा उसने अपने बाप को जिन्होंने उसके गलत नीतियों और उसकी जातियों का विरोध किया तो उसने पिता को जेल में डाल दिया था लेकिन पंश वाला नशा किसी के उपर है तो ये नशा भी उत्रेगा ऐसा थोड़ी है कि नहीं उत्रेगा इसको भी उतरना है लोगसभा का क्या परिणाम होगा गाजीपूर में जोति सास्त भाजपा के लोग जानते हैं सूची आई थी 195 आदमी की घुशना आई थी कि 400 सीड जीतें गे उत्तर प्रदेश में सूची आई थी एक क्यावन लोगों की और घुशना कर दी थी कि 80 सीड जीत रहें और अभी तक नाम बताने की स्थिती में नहीं है कि गाजीपूर बलिया में कौन चुनाव लड़ेगा मेरे पास पोखता सुबूत है कि मुखतार को जेल में जहर दिया गया मुखतार ने खुद अपने वकील के जरीए पत्र दिया उनके वकील ने कोट में वो दर्खास डाली उसके बाद कोट की तरफ से डायरिक्शन भी हुआ हमने उन्नीस तारीख की बात है हमने बीस तारीख को सुप्रेटेंडन्ट जेल से बात किया उन्ने कहा कि हाँ तबियत उनकी खराब है लेकिन हमने कॉल किया था हमारे अस्पताल के डाक्टर ने कहा था कि बाहर के डाक्टर बुलाए जाए तो हमने कॉल कर लिया था बाहर के दो डाक्टर आये थे और आज ही मैं उनके बायरिक में उनके सामने डाक्टरों को और उनको कर दिया हूं टेस्ट शुरू हो गया है और दवा भी शुरू हो जई है हमारे उनके बीच में जो बात हुई पूरेकाट पर है आज भी हमारे पास है साक्ष के रूप में मैंने उनसे खोल के यह बात कही कि डाक्ट साब अरे सुपरेटरेनल साब आप इट्विनान दिला रहें कि दो डाक्टर और आ गये हैं और जेल वाला भी डाक्टर है सब लोग इलाज कर रहे हैं लेकिन हमें सूचना मिली है कि उनको जहर दिया गया है खाने में और इससे पहले भी उनको साथ ऐसा हुआ था तो नहीं का नहीं यह गलत बात है हम लोग खाना टेश्ट टोस्ट करके तब देते हैं हमने का टेश्ट करने के लिए जो बंधी रख छक लगाया गया था और एक डिप्टी जेलर था जो उनका खाना टेश्ट करके खिलाता था लगबख 40 दिन पहले उनका खाना जो आया था उसमें जहर था और इन दोनों ने टेश्ट किया और दोनों जहर का खाना खा करके बीमार पड़े और मुझे मालूम है कि ये बंधीर एक छक और डिप्टी जेलर जो मुक्तार के बारिक के लिए था ये दवा इलाज से ठीक नहीं हुए इनको मेडिकल कालेज में भरती कराया गया जहां उनका कई दिनों तक इलाज हुआ तो उन्होंने एक्सेप्ट किया है हाँ ऐसा हुआ था लेकिन सब का टेस्ट कराया गया तो किसी की रिपोर्ट आई की फूट बाइजनिंग है किसी का रिपोर्ट आई की गैस्टिक का मामला था किसी का कुछ है सबकी एक तरह से रिपोर्ट नहीं आई खाना बनाने वाला बीमार हो रहा खाना चकने वाला बीमार हो रहा खान ने अब जो शुरू किया है बाहरी डाक्टर भी आ गया वो ठीक हो जाएंगे ये बीस तारीक के बात है उननीस को उनको जहर दिया गया था बीस के बाद 21, 22, 23, 24, 25 तक कोई माकूल एलाज नहीं हुआ 26 को हालत बिलकुल खराब हो गई तब इन लोगों ने खुछ सुपरेटेंट से मेरी बात हुई है उसका भी रेकार्ड मेरे पास है दो बजे रात में जेल सुपरेटेंट ने डाक्टरों के एडवाईज के आदुसार उनको मेडिकल कालेज भेजा मेडिकल कालेज के डाक्टरों ने उनकी गंभीर इस्थिती को देख करके तुरंत आईस्यू में उनको अड्मिट किया उनकी गहन परिछन हुए इलाज शुरू हुआ हम लोगों को एक टेलिगराम भेजा उन्होंने हमारे मुहमदाबाद थाने पे यहां से पुलिस के है और आप ततकाल बांदा मेडिकल कालेज जाईए मैंने वो टेलिगराम पढ़ा सुपर्टेंडन की तरफ से टेलिगराम था हम लोग तुरंत आदे घंटे के अंदर बादा के लिए निकल लिए आठ घंटे का सफर है बांदा पहुंचे मेडिकल कालेज गए तो उस समय मुलाकात का मौका मिला तो वो होश में थे और उन्हों ने हमको फिर वही बात करे कि भई या हमने आपको बताया था ना हमको यह सब जहर दे दिये हैं और हमारा एलाज यह गंभीर होके नहीं कराए जिसका नतीज़ा हुआ जहर असर कर गया है मैं बहुत कमजर हो गया तो जेल के लोगों ने फिर हमको यहां आस्पिटल बेजा है यह सारी जो बाते आप कह रहे हैं जो सरकार का जेल है प्रशासन है उसकी निगरानी में वो जेल में थे सरकार की जेल है उसमें वो कैन्दी थे तो ये सारे जो आप बातें कह रहे हैं तो इसके पीछे का कारण क्या है देखिए हमने पहले भी कहा अब भी बता रहे हैं कि पूरी सरकार और सरकार की मिशिनरी ये लगाई गई है कि किसी भी तरह से मुखतार को खत्म किया जाए बंबी जेजे हास्पीटल कांड में उनके विरुद एक मुकदमा था जिसमें मुक्तार वादी मुकदमा था 15 जुलाई 2001 को उनके उपर आक्रमण हुआ था उस आक्रमण में इनके गाड़ी में बैठे हुए इनके गनर और रुस्ता मुर्फ बाबू मारा गया था और हमलावरों की तरफ से भी एक व्यक्ती जो बचाओं में की गई जवाबी फाइरिंग में मारा गया था मौके पे तीन लोगों की मौत हुई थी उस मुकदमे का ट्रायल अब शुरू हो गया है 22-23 साल के बाद तो उसको बचाने के लिए तो एक कोशिश ये किया आगया मिली भगत से सरकार और अपरादियों की सबकी उन लोगों ने ये किया कि एक जूटिया मुकदमा दर्ज कराये गया एक घटना का दूसरा मुकदमा दूसरी कहानी के साथ कि वो जो 2001 में घटना हुई थी वास्तविक्ता यह है कि वो जो उसमें हमलावर मारा गया उसको दिखाये गया है कि इसको मुक्तार अंसारी के ड्राइवर और दो-तीन लोग गय थे और बकसर जिले में किसी गाउं में को उठा लाए थे ब्रिजेस को बचाने के लिए सब काम किया और उसमें मुल्जिम सारे गवाहों को बना लिया गया जो इंजर्ड विटनेस थे नौ लोगों को गोली लगी थी जो इंजर्ड विटनेस थे दो मर गय थे नौ इंजर्ड विटनेस थे उनको मुल्जिम बना से वादी मुकदमा पेश किया जाए और गिरिश सचू चिफ सेगरेटरी तक को पत्र लिखा लेकिन ये लोग नहीं पेश किये बहाना बाजी फोर्स लबो लुबाब क्या है लबो लबाब बिर्जेश सिंग तिर्भोन सिंग को बचाने का मकसद है उनके विरू सारे मुकदम गवाहों को तोड के या खरीत के या धमका के या अभ्योजन की मिली भगत से उनको एक तरफ से क्लीन चिट मिलती चली जा रही है ये एक मुकदमा था जिसमें उन्हें भाय था कि मुक्तारन सारी गवाही करेंगे वो न बिकेंगे न डरेंगे तो पिर्जेश सिंग और ति किन लोगों ने सरकार में बैठे हुए लोग, आइडिस्टेशन में बैठे हुए लोग, जेल पर्षासन में बैठे हुए लोग और विर्जेश और तिर्भून की टीम के लोग ये सब लोगों मिलकर ये घटना अँजाम दिया है, डाक्टर ने कहा कि हम लोग इनका इलाज कर रहे हैं तीन डॉक्रों का पैनल है लेकिन जब हमने लोग हैं हम मिल लें तो हमरे सामने जो दो लोग आए वो फार्मेसिस्ट है और यicle i pen तo अ या अ क्या करते हैं मेडिसिन के हैं हम को सरजर्षर्ष हैं तो हमने तो अर्थोपेटिक भी होता है सर्ज teenager to neurology में भी है काडियोलोजी काब क्या हैं तो कहा हारनिया वगिरक तो हमने कहा कि तो यह मुख्तार का इलाज आप ही हेड हो तो आपके समझ से कैसा है तो उन्हों ने कहा कि देखिए इनको सरजरी का कोई मामला नहीं है फिर भी हमको इंचार्ज बनाये गया है तो हम जो हो रहा तो हमने का मेडिसिन का आप क्या करते हैं कहें हम टेली फून से अपने मित्र डाक्टरों से सलाह करके तब दवा देते हैं तो हमने कहा कि अभी क्या इस्थिति है तो कहें देखिए होश में हैं आये थे तो बेहोश थे और हम उमीद कर रहे हैं कि जल्दी दो तीन दिन में इनको कंट्रोल कर लेंगे हमका अगर कंट्रोल के बाहर हो तो इसको रीफर कर दीजेगा और अगर यह समस्या होगी कि कि बड़े आस्पिटल में भेजेंगे तो खर्च कौन बहन करेगा तो परिजन खर्च बहन करने के लिए तैयार है मैं लिख के दे रहा हूं आप समझ रहते रीफर कर दीजेगा ऐसा नहों कि यहां की दवा से उनको फाइदा भी नहों और इस तरह की इस्थिति है कि वो कहते हैं उनको जहर हुआ है मुझसे आज भी कहा है यहीं आस्पिटल में भी कहा है तो उनका ने मैं समझ रहते हुए अगर ऐसी इस्थिति आएगी तो रीफर कर दूँगा हम लोग मील करके आए अभी रास्ते ही में थे दो घंटा हुआ बस वहां से चले हुए जब तक बताया गया कि सभी डाक्टरों ने उनको लिख दिया कि यह फिट हैं और वील चेयर पे बैठा करके जो आदमी अपनी पैनों पे खड़े होने की इस्तिति में नहीं था जो अपने दम पर बेट पे बैठने की इस्तिति में नहीं था उसको फिट घोसिट करके सीधे आई सीउ से जेल के अंदर डाल दिया गया और मीडिया के माद्यम से एक खबर चलवाई गई कि मुखतार बिलकुल फिट हो च गया जिसमें उनकी जानी चली गई अगर वो फिट थे और मेडिकल कालेज के नव डाक्टर उनको फिट घोशित कर रहे हैं तो चोबिस घंटे के अंदर यह क्या हो गया आप ही के कश्टडी में है रिस्पॉंस्विल्टी आपकी है वो डाक्टर जो हमसे का रहा है कि हम दो डाक्टर जो कह रहा कि इनको जो समस्या है मेरे विभाग की नहीं है मैं तो सर्जन हूँ खाक के दरमियान आप में और यहां के जिलाधिकारी में बहुत तूतुमे में हुआ बहुत जोर जबर जस्ती हुई क्या कुछ कहने की बहुत तो नहीं है वो शायद उन्हें नहीं पता है और वो यहीं कह रही थी कि अब जत्ते लोग मिट्टी दे लिए बस और लोग मिट मिट्टी नहीं देंगे हमने का यह क्यों आप इसके लिए थोड़ी रोक सकते हैं कि कोई अपने धार्मिक जो सिश्टम है अब आप कह सकते हैं क्या किसी का शौव अगर दास अंसकार में जा रहा है एक बार हुआ है जब यहां करोना लगा था तब भी ऐसा थोड़ी था कि लोग खुद से ही भीड देके नहीं जाते थे डर गय थे घर के परिवार के लाश और जनाजे को लोग जलाते नहीं थे इसे ही परवाह करके जल परवाह भाग जाते थे और जेसी भी से गड़ा खुद पिर आपने क्या था मैंने का ये कोई उलंगन नहीं है इसकी परमीशन की अवशकता नहीं है हम उनके परिजन है और उनकी मिट्टी हुई है तो मिट्टी देने के लिए दूर दरास से जो हमारे रिष्टे नते अजीज कारीब सबाय हुए हैं वो एक लोग प्रिया आदमी थे हमारा परिवार बहुत पुराना एतिहासिक परिवार है मुखतार अंसारी की इस असवभाविक मौत से जो कहीं न कहीं मिली भगत से सबके हुई है तो इस घटना से लोगों में कितना आक्रोश है इसका अंदाजा तो आप कहीं भी साज देख लीजिए तो तू तू मैं में एक तरीके से न नहीं नहीं तू मैं में नोक जोक नहीं उनका कहना था कि आचार संगिता लागू है दफा़ चौवालिस लागू है परमीशन लेना चाहिए हम का यार मुर्दा दफन करने मुर्दा जलाने शवयातरा निकालने या जनाजा ले जाके जनाजे की नमाज पढ़ने इसके जिस तरह से भी लोगों ने चाहा उस तरह से सब कुछ किया है जीड बहुत थी इसी से तो उपर से डांट पड़ रही थी कि एत्ते लोग आये कैसे तो अब उसके लिए हम क्या कर सकते हैं आप बताईए जो जहां सुन रहा वो चल दे रहा है उसकी सहनभूती मुखतारन सारी अब उनके परिवार के परती है कि इन लोगों के साथ बड़ा अन्याय हुआ है अब आप घुरुप तरफ करके उसको रोक दीजिये सारी रात कल से पूरे चप्पे चप्पे पे रोका गया है अब लोग आ रहे हैं हम तो कोई को बुलाने नहीं हमसे तो जिन लोगों ने प तो लोगों में उत्सुकता थी गए हैं लोग हम समझते हैं कि पचीस बीस परसेंट लोग मिट्टी दे पाए हैं असी परसेंट लोग तो बिना मिट्टी दिये अभी लवड गये हैं एक सवाल आखरी है अगर कोई यह चाहता है कि दस बीस परसेंट भी लोग जो आए हैं उनको घुरूप तड़प से भगा दिया जाए तो यह मनासिब नहीं है नाजायज है उस सरकार या सरकार की मनशा के अनुसार कोई परशासनी का अधिकारी भी ऐसा करता है तो वो देश के कानून और सम्मिधान के खिलाफ है यह पहले ऐसी सरकार है और पहले ऐसी सरकार के कुछ ऐसे अधिकारी और ऐसे समझ के उनके समर्थक हैं जो जिस कारवाई को आम जनता में घेना की दिरिश्ट से देखा जा रहा उस कारवाई को उपनी उपलब्धी मानते हैं खाम्यादा भुगतते हैं यह बुल्डोजर लेके किसी का घर गिरा दें स्कूल गिरा दें जंगत जमीन कुड कर दें नजाइस तरीके से जूटे मुकदमें फसा दें अखूब धेडोरा पिठे बुल्डोजर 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 नाम रखने बाबा बुल्डोजर सभा अस्थर पर बुल्डोजर खड़ा करके लोगों को दराया जाए कि ये देखो बुल्डोजर ये है यही वो है पड़ाम क्या होता है गाजीपूर में साथ विदान सभा की सीटे हैं शुन्य मिली थी भाजपा के खाते में शुन्य अगर आँख नहीं खुली है तो इस लोग सभा के चुनाओं में अहंकार तो देखिए कंश को भी अहंकार था जो उसने ये तरीका बना लिया था कि जो उसका विरोध करेगा मतुरा का राजा वो उसको जेल में डाल देगा या माड डालेगा उसने अपने बाप को जिन्होंने उसके गलत नीतियों और उसकी जातियों का विरोध किया तो उसने पिता को जेल में डाल दिया था लेकिन आखिर उसकी सत्ता का और उसका भी अंथुआ तो जब तक कोई कंश वाला नशा किसी के उपर है तो ये नशा भी उतरेगा ऐसा थोड़ी है कि नहीं उतरेगा इसको भी उतरना है 27 में लोकसभा का क्या परिणाम होगा गाजीपूर में जो 37 भाजपा के लोग जानते हैं सूची आई थी 195 आदमी की घुशना आई थी कि 400 सीड जीतेंगे उत्तर प्रदेश में सूची आई थी 55 लोगों की और घुशना कर दी थी कि 80 सीड जीत रहें और अभी तक नाम बताने की इस्तिती में नहीं है कि गाजीपूर बलिया में कौन चुनाव लड़ेगा मेरे पास पोखता सुबूत है कि मुख्तार को जेल में जहर दिया गया मुख्तार ने खुद अपने वकील के जरिये पत्र दिया उनके वकील ने कोट में गुदर खास डाली उसके बाद कोट की तरफ से डाइरिक्शन भी हुआ हमने उन्नीस तारीख की बात है हमने बीस तारीख को सुपरेटेंडन्ट जेल से बात किया उन्ने का कि हाँ तबीयत उनकी खराब है लेकिन हमने कॉल किया था हमारे अस्पताल के डाक्टर ने कहा था कि बाहर के डाक्टर बुलाए जाए तो हमने काल कर लिया था बाहर के दो डाक्टर आये थे और आज ही मैं उनके बाइरिक में उनके सामने डाक्टरों को और उनको कर दिया हूँ टेस्ट शुरू हो गया है और दवावी शुरू हो जई है हमारे उनके बीच में जो बात हुई वो रिकार्ट पर है आज भी हमारे पास है साक्ष के रूप में मैंने उनसे खोल के ये बात कही कि डग्साब अरे सुपरिटेनल साहब आप इत्मिनान दिला रहें कि दो डाक्टर और आ गये हैं और जेल वाला भी डाक्टर है सब लोग इलाज कर रहे हैं लेकिन हमें सूचना मिली है कि उनको जहर दिया गया है खाने में और इससे पहले भी उनके साथ ऐसा हुआ था तो उनका नहीं यह गलत बात है हम लोग खाना टेश्ट टोस्ट करके तब देते हैं हमने का टेश्ट करने के लिए जो बंधी रक्षक लगाया गया था और एक डिप्टी जेलर था जो उनका खाना टेश्ट करके खिलाता था लगबख 40 दिन पहले उनका खाना जो आया था उसमें जहर था और इन दोनों ने टेश्ट किया और दोनों जहर का खाना खा करके बीमार पड़े और मुझे मालूम है कि यह बंधीर एक च्छक और डिप्टी जेलर जो मुक्तार के बारिक के लिए था ये दवा इलाज से ठीक नहीं हुए इनको मेडिकल कालेज में भरती कराया गया जहां उनका कई दिनों तक इलाज हुआ तो उन्होंने एकसेप्ट किया है हाँ ऐसा हुआ था लेकिन सबका टेस्ट कराया गया तो किसी की रिपोर्ट आई कि फूट बाइजनिंग है किसी का रिपोर्ट आई कि गैस्टिक का मामला था किसी का कुछ है सबकी एक तरसे रिपोर्ट नहीं आई खाना बनाने वाला बीमार हो रहा, खाना चकने वाला बीमार हो रहा, खाना पकवाने का सुपर वीजन करने वाला बीमार हो रहा और मुखतार ने ये सारी बाते हमको फून से बताई थी, तब ही हमने सुपर टेरिनर से कहा तो उन्होंने हमसे का कि देखिया हमने अब जो शुरू किया है बाहरी डाक्टर भी आ गया वो ठीक हो जाएंगे ये बीस तारीक के बात है उन्निस को उनको जहर दिया गया था बीस के बाद 21, 22, 23, 24, 25 तक कोई माकूल इलाज नहीं हुआ 26 को हालत बिलकुल खराब हो गई तब इन लोगों ने खुछ सुपरेटरिनेंट से मेरी बात हुई है उसका भी रिकार्ड मेरे पास है दो बज़े रात में जेल सुपरेटरिनेंट ने डाक्टरों के एड़वाईज के आजनुसाद उनको मेडिकल कालेज भेजा मेडिकल कालेज के डाक्टरों ने उनकी गंभीर इस्थिती को देख करके तुरंत आईस्यू में उनको अड्मिट किया उनकी गहन परिक्षण हुए एलाज शुरू हुआ हम लोगों को एक टेलीग्राम भेजा उन्होंने हमारे मुहमदाबाद थाने पे यहां से पुलिस के लोग आए उनका मुक्तार साथ बहुत सक्त बीमार है यह टेलीग्राम है और आप ततकाल बांदा मिडिकल कालेज जाईए है मैंने वो टेलीग्राम पढ़ा सुपर्टेंडन की तरफ से टेलीग्राम था हम लोग तुरंत आदे घंटे के अंदर बांदा के लिए निकल लिए आठ घंटे का सफर है बांदा पहुंचे मिडिकल कालेज गए तो उस समय मुक्तार से जब मुलाकात का मौका मिला तो वो होश में थे और उन्होंने हमको फिर वही बात कही कि भाया हमने आपको बताया था ना हमको ये सब जहर दे दिये हैं और हमारा इलाज ये गंभीर होके नहीं कराए जिसका नतीजा हुआ जहर असर कर गया है मैं बहुत कमजोर हो गया हूँ मेरा पेट बहुत भूल गया है गैस बहुत बन रही है और मुझे घबराहट होती है, पसीना होता है, अपनी तकलीफें फिर बताए कि कल मैं गिर गया था, मुर्चित हो गया था, तो जेल के लोगों ने फिर हमको यहाँ आस्पिटल भेजा है तो यह सारी जो बाते आप कह रहे हैं, जो सरकार का जेल है, प्रशासन है, उसकी निगरानी में वो जेल में थे, सरकार की जेल है, उसमें वो कैदी थे, तो यह सारे जो आप बातें कह रहे हैं, तो इसके पीछे का कारण किया है? देखिए हमने पहले भी कहा अब भी बता रहा हैं कि पूरी सरकार और सरकार की मिशिनरी ये लगाई गई है कि किसी भी तरह से मुक्तार को खत्म किया जाए और बिर्जेश सिंग और तिर्भुण सिंग जो बहुत बड़े माफिया डान है उत्तरप्रदेश नहीं राश्टी जो दाउद इबराहीम के भी को अक्यूजड हैं बांबी जेजे हास्पीटल कांड में उनके विरुद एक मुकदमा था जिसमें मुक्तार वादी मुकदमा था 15 जुलाई 2001 को उनके उपर आक्रमण हुआ था उस आक्रमण में इनके गारी में बैठे हुए इनके गनर और हुए थी उस मुकदमे का ट्राइल अब शुरू हो गया है बाईस तेईस साल के बाद तो उसको बचाने के लिए तो एक कोशिश ये किया आगया मिली भगत से सरकार और अपरादियों की सब की उन लोगों ने ये किया कि एक जूट्या मुकदमा दर्ज कराये गया एक घटना का दूसरा मुकदमा दूसरी कहानी के साथ कि वो जो 2001 में घटना हुई थी वास्तविक्ता यह है कि वो जो उसमें हमलावर मारा गया उसको दिखाया गया है कि इसको मुक्तार अंसारी के ड्राइवर और दो-तीन लोग गय थे और बकसर जिले में किसी गाउं में को उठा लाए थे ब्रिजेस को बचाने के लिए सब काम किया और उसमें मुल्जिम सारे गवाहों को बना लिया गया जो इंजड विटनेस थे नौ लोगों को गोली लगी थी जो इंजड विटनेस थे दो मर गए थे नौ इंजड विटनेस थे उनको मुल्जिम बना दिया कि गवाही से बाज आ जाएंगे उसके बावजूद गवाही चलती रही है कोट ने आडर किया मुखतार को पेश किया जाए गवाही के लिए अब योजन के गवाह के हैसित से वादी मुकदमा पेश किया जाए और गिरिश सची और चिफ सेगरेटरी तक को पतर लिखा लेकिन य सारे मुकदमे गवाहों को तोड के या खरीत के या धमका के या अभियोजन की मिली भगत से उनको एक तरफ से क्लिन चिट मिलती चली जा रही है यह एक मुकदमा था जिसमें उन्हें भाए था कि मुक्तारन सारी गवाही करेंगे वह नो बिगेंगे न डरेंगे तो गतना करम के तहट किन लोगों ने सरकार में बैठे हुए लोग, administration में बैठे हुए लोग, jail परशासन में बैठे हुए लोग और बिर्जेस और तिर्भुन की team के लोग यह सब लोगों ने मिलकर यह घतना अंजाम दिया है। ढक्तर ने कहा कि हम लोग इनका इलाज कर रहे हैं तीन डाक्टरो का पैनल है लेकिन जब हमने कहा कौन लोग है हम मिल ले तो हमारे सामने जो दो लोग आये वो सिरeffective ऑप दो जे सब्हों शह समय कह हैं उनके हमने पूछ और क्या करते हैं दो में किने हम सर्जन हें तो हमने का है कि सर्जरी करते हैं सर्जन तो आर्थोपेटिक भी होता है सर्जन तो निरोलोजी में भी है काडियोलोजी आप क्या है तो कहा हारनिया वगएर तो हमने कहा कि तो यह मुखतार का इलाज आप ही हेड हो तो आपके समझ से कैसा है तो उन्होंने कहा कि देखिए इन को सरजरी का कोई मामला नहीं है फिर भी हमको इंचार्ज बनाए गया है तो हम जो हो रहा तो हमने का मेडिसिन का आप क्या करते हैं कहे हम टेली फून से अपने मित्र डाक्टरों से सला करके तब दवा देते हैं तो हमने कहा कि अभी क्या इस्थिति है तो कहे देखिए होश मे हैं आये थे तो बेहोश थे और हम उमीद कर रहे हैं कि जल्दी दो-तीन दिन में इनको कंट्रोल कर लेंगे हमका अगर कंट्रोल के बाहर हो तो इसको रीफर कर दीजिएगा और अगर यह समस्या होगी कि कि किसी बड़े आस्पिटल में भेजेंगे तो खर्च कौन बहन करे के लिए तयार हैं मैं लिख के दे दे रहा हूं आप समय रहते रीफर कर दीजिएगा ऐसा नहों कि यहां की दवा से उनको फाइदा भी नहों और इस तरह की इस्थिति है कि वो कहते हैं उनको जहर हुआ है मुझसे आज भी कहा है यहीं आस्पिटल में भी कहा है तो उनका आने में समय रहते हुए अगर ऐसी इस्थिति आएगी तो रीफर कर दूगा हम लोग मिल करके आए अभी रास्ते ही में थे दो घंटा हुआ बस वहां से चले हुए जब तक बताया गया कि सभी डाक्टरों ने उनको लिख दिया कि यह फिट हैं और वील चेयर पर बैठा कर करके जो आदमी अपनी पैनों पर खड़े होने की इस्तिति में नहीं था जो अपने दम पर बेड़ पर बैठने की इस्तिति में नहीं था उसको फिट घोसिट करके सीधे आई सीउ से जेल के अंदर डाल दिया गया और मीडिया के माद्यम से एक खबर चलवाई गई कि ऐसा घातक अटेक कैसे आ गया जिसमें उनकी जानी चली गई अगर वो फिट थे और मेडिकल कालेज के नव डाक्टर उनको फिट घोशित कर रहे हैं तो चोबिस घंटे के अंदर यह क्या हो गया आप ही के कश्टडी में है रिस्पॉंसिविल्टी आपकी है वो डाक्टर जो हमसे कह रहा है कि हम दो-तीन दिन में इनको ठीक कर लेंगे नहीं तो रिफर कर देंगे उस डाक्टर से आपने उसी दिन जिस दिन मेरी बात हुँ इसके दो घंटे के बाद लिखवा लिया कि ये फिट है वो डाक्टर जो कह रहा है कि इनको जो समस्या है मेरे विभाग क कि नहीं है मैं तो सर्जन हूँ खाक के दर्मियान आप में और यहां के जिलाधिकारी में बहुत तूमे में हुआ बहुत जोर जबरदस्ती हुई क्या कुछ कहने की बहुत वह नहीं है वो शायद उन्हें नहीं पता है और वो यही कह रही थी कि अब जत्ते लोग मिट्टी द धार्मिक जो सिश्टम है अब आप कह सकते हैं क्या किसी का शोव अगर दास अंसकार में जा रहा है एक बार हुआ है जब यहां करोना लगा था तब भी ऐसा थोड़ी था कि लोग खुद से ही भीड़ देके नहीं जाते थे डर गय थे घर के परिवार के लाश हो जनाजे को लोग जलाते नहीं थे इसे परवा करके परवा बहाग जाते थे और जेसी भी से गड़ा खुद फिर आपने क्या ता मैंने का यह कोई उलंगन नहीं है इसकी पर्मिशन की अवशकता नहीं है हम उनके परिजन है और उनकी मिटी हुई है तो मिटी देने के लिए दूर दरा मुखतार एक बहुत पुराना एतिहासिक परिवार है मुखतार अंसारी की इस असवभाविक मौत से जो कहीं न कहीं मिली भगत से सबके हुई है तो इस घटना से लोगों में कितना आक्रोश है इसका अंदाजा तो आप कहीं भी सहज देख लीजिए तू तू मैं में एक तरी संगिता लागू है दफा चवालीस लागू है परमीशन लेना चाहिए हम का यार मुर्दा दफन करने मुर्दा जलाने शवयात्रा निकालने या जनाजा ले जाके जनाजे की नमाज परने इसके लिए मैं नहीं समझता कि कोई परमीशन किया वशकता है यह हमारे धार्मिक प्रियोजन है और इसको हम कर रहे हैं हम पूरा सायोग कर रहे थे हमने बहुत सायोग किया है जिस तरह से भी लोगों ने चाहा उस तरह से सब कुछ किया है जीड बहुत थी इसी से तो उपर से डांट पड़ रही थी कि अत्ते लोग आए कैसे तो अब उसके लिए हम क्या कर स लगते हैं आप बताईए जो जहां सुन रहा वो चल दे रहा है उसकी सहनभूती मुखतारन सारी उनके परिवार के परती है कि इन लोगों के साथ बड़ा अन्याय हुआ है अब आप घुरुप तडप करके उसको रोक दीजिए सारी रात कल से पूरे चप्पे चप्पे पे र होगी हमने मनाई किया यार की बहुत जादा तीन दिन हो गया एक तो वहां से पुस्माटम लाश आते आते रात में तो डेड़ बज़े आई है तो लोगों में उसकता थी गए हैं लोग हम समझते हैं कि पचीस बीस परसेंट लोग मिट्टी दे पाए हैं असी परसेंट लो लोग जो आए हुए हैं कहां कहां से आए हुए हैं उनको घुरुप तड़प से भगा दिया जाए तो ये मनासिब नहीं है नाजाएज है उस सरकार या सरकार की मनशा के अनुसार कोई परशासनी का अधिकारी भी ऐसा करता है तो वो देश के कानून और सम्मिधान के खिला अधिक हैं जो जिस कारवाई को आम जनता में घेना की दिरिश्ट से देखा जा रहा उस कारवाई को उपनी उपलब्धी मानते हैं खाम्यादा भुगतते हैं यह बुल्डोजर लेके किसी का घर गिरा दें स्कूल गिरा दें अस्पताल गिरा दें जंग जमीन कुर्क कर दे नजाइस तरीके से जूटे मुकदमें फसा दें खूब धेडोरा पीठे बुल्डोजर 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 नाम रखने बाबा बुल्डोजर सभा अस्थर पर बुल्डोजर खड़ा करके लोगों को दराया जाए कि यह देखो बुल्डोजर यह है पड़ाम क्या होता है गाजीपूर में साथ विधान सभा की सीटे हैं शुन्य मिली थी भाजपा के खाते में शुन्य अगर आँख नहीं खुली है तो इस लोग सभा के चुनाओं में अहंकार तो देखिए कंश को भी अहंकार था जो उसने ये तरीका बना लिया था कि जो उसका विरोध करेगा मथुरा का राजा वो उसको जेल में डाल देगा या माड़ा लेगा उसने अपने बाप को जिन्होंने उसके गलत नीतियों और उसकी जातियों का विरोध किया तो उसके पिता को जेल में डाल दिया था लेकिन आखिर उसकी सत्ता का और उसका भी अंथुआ तो जब तक कोई कंश वाला नशा किसी के उपर है तो ये नशा भी उतरेगा ऐसा थोड़ी है कि नहीं उतरेगा इसको भी उतरना है लोकसभा का क्या परिणाम होगा गाजीपूर में? मुक्तार ने खुद अपने वकील के जरीए पत्र दिया उनके वकील ने कोट में वो दर्खास डाली उसके बाद कोट की तरफ से डायरिक्शन भी हुआ हमने उन्नीस तारीख की बात है हमने बीस तारीख को सुपरेटेंडन्ट जेल से बात किया उन्होंने का कि हाँ तबियत उनकी खराब है लेकिन हमने काल किया था हमारे अस्पताल के डाक्टर ने कहा था कि बाहर के डाक्टर बुलाए जाए तो हमने काल कर लिया था बाहर के दो डाक्टर आये थे और आज ही मैं उनके बाइरिक में उनके सामने डाक्टरों को और उनको कर दिया हूँ टेस्ट शुरू हो गया है और दवा भी शुरू हो जई है हमारे उनके बीच में जो बात हुई पुरेकार्ट पर है आज भी हमारे पास है साक्ष के रूप में मैंने उनसे खोल के ये बात कही कि डाक्ट साब अरे सुप्रेटरेनल साब आप इट्विनान दिला रहें कि दो डाक्टर और आ गये हैं और जेल वाला भी डाक्टर है सब लोग इलाज कर रहे हैं लेकिन हमें सूचना मिली है कि उनको जहर दिया गया है खाने में और इससे पहले भी उनके साथ ऐसा हुआ था तो अनुन का नहीं यह गलत बात है हम लोग खाना टेस्ट टोस्ट करके तब देते हैं हमने का टेस्ट करने के लिए जो बंदीर अक्षक लगाया गया था और एक डिप्टी जेलर था जो उनका खाना टेस्ट करके खिलाता था लगबख 40 दिन पहले उनका खाना जो आया था उसमें जहर था और इन दोनों ने टेश्ट किया और दोनों जहर का खाना खा करके बीमार पड़े और मुझे मालूम है कि ये बंदीर एक छक और डिप्टी जेलर जो मुक्तार के बारिक के लिए था ये दवा इलाज से ठीक नहीं हुए इनको मेडिकल कालेज में भरती कराया गया जहां उनका कई दिनों तक इलाज हुआ तो उन्होंने एकसेप्ट किया है हाँ ऐसा हुआ था लेकिन सब का टेस्ट कराया गया तो किसी की रिपोर्ट आई कि फूट बाइजनिंग है किसी का रिपोर्ट आई कि गैस्टिक का मामला था किसी का कुछ है सबकी एक तरह से रिपोर्ट नहीं आई खाना बनाने वाला बीमार हो रहा, खाना चखने वाला बीमार हो रहा, खाना पकवाने का सुपर वीजन करने वाला बीमार हो रहा और मुख्तार ने ये सारी बाते हमको फून से बताई थी, तब ही हमने सुपर ट्रेनर से कहा तो उन्होंने हम से कहा कि देखिया हमने अब जो शुरू किया है बाहरी डाक्टर भी आ गया हम वो ठीक हो जाएंगे ये बीस तारीक के बात है 19 को उनको जहर दिया गया था 20 के बाद 21, 22, 23, 24, 25 तक कोई माकूल इलाज नहीं हुआ 26 को हालत बिल्कुल खराब हो गई तब इन लोगों ने खुछ सुपरेटेंट से मेरी बात हुई है उसका भी रेकार्ड मेरे पास है दो बज़े रात में जेल सुपरेटेंट ने डाक्टरों के एडवाईज के आजुसार उनको मेडिकल कालेज भेजा मेडिकल कालेज के डाक्टरों ने उनकी गंभीर इस्थिती को देख करके तुरंत आईस्यू में उनको अड्मिट किया उनकी गहन परिक्षण हुए एलाज शुरू हुआ हम लोगों को एक टेलीगराम भेजा उन्होंने हमारे मुहमदाबाद थाने पे यहां से पुलिस के लोग आए उनका मुखतार साथ बहुत सक्त बीमार है यह टेलीगराम है और आप ततकाल बांदा मेडिकल कालेज जाईए मैंने वो टेलीगराम पढ़ा सुपरेटेंडन की तरफ से टेलीगराम था हम लोग तुरंत आदे घंटे के अंदर बांदा के लिए निकल लिए आठ घंटे का सफर है बांदा पहुंचे मेडिकल कालेज गए तो उस समय मुखतार से जब मुलाकात का मौका मिला तो वो होश में थे और उन्होंने हमको फिर वही बात कही कि भाया हमने आपको बताया था ना हमको ये सब जहर दे दिये हैं और हमारा इलाज ये गंभीर होके नहीं कराए जिसका नतीजा हुआ जहर असर कर गया है मैं बहुत कमजोर हो गया हूं मेरा पेट बहुत भूल गया है गैस बह लोगों ने फिर हमको यहां आस्पिटल बेजा है जो सरकार का जेल है प्रशासन है उसकी निग्रानी में वो जेल में थे सरकार की जेल है उसमें वो कैदी थे तो यह सारे जो आप बातें कह रहे हैं तो इसके पीछे का कारण किया है देखिए हमने पहले भी कहा अब भी बता रहे हैं कि पूरी सरकार और सरकार की मिशिनरी ये लगाई गई है कि किसी भी तरह से मुक्तार को खत्म किया जाए और बिर्जेश सिंग और तिर्भुण सिंग जो बहुत बड़े माफिया डान है उत्तरप्रदेश नहीं राश्टी इस्तर के जो दाउद इबराहीम के भी को अक्यूजड हैं बांबी जेजे हास्पीटल कांड में उनके विरुद एक मुकदमा था जिसमें मुक्तार वादी मुकदमा था 15 जुलाई 2001 को उनके उपर आक्रमण हुआ था उस आक्रमण में इनके गाड़ी में बैठे हुए इनक मुके पर तीन लोगों की मौत हुई थी उस मुकदमे का ट्रायल अफ शुरू हो गया है बाईस तेईस साल के बाद तो उसको बचाने के लिए तो एक कोशिश ये किया आगया मिली भगत से सरकार और अपरादियों की सब की उन लोगों ने ये किया कि एक जूठा मुकदमा दर्ज कराया गया एक घटना का दूसरा मुकदमा दूसरी कहानी के साथ कि वो जो 2001 में घटना हुई थी वास्तविक्ता यह है कि वो जो उसमें हमलावर मारा गया उसको दिखाये गया है कि इसको मुक्तार अंसारी के ड्राइवर और दो तीन लोग गए थे और बकसर जिले म किसी गाउं में उरहते हैं वहां की निवासी हैं उनको उठा लाये थे ब्रिजेस को बचाने के लिए सब काम किया और उसमें मुल्जिम सारे गवाहों को बना लिया गया जो इंजर्ड विटनेस थे नव लोगों को गोली लगी थी जो इंजर्ड विटनेस थे दो मर गये थ नौग इंजर्ड विट्निस थे उनको मुल्जी मना दिया कि गवाही से बाज आ जाएंगे उसके बावजूद गवाही चलती रही कोट ने आडर किया मुखतार को पेश किया जाए गवाही के लिए अब योजन के गवाह के हैसित से वादी मुकदमा पेश किया जाए और गिर पिरजेश सिंग तिरभौन सिंग को बचाने का मकसद है उनके विरूद सारे मुकदमे गवाहों को तोड के या खरीत के या धमका के या अब योजन की मिली भगत से उनको एक तरफ से क्लीन चिट मिलती चली जा रही है ये एक मुकदमा था जिसमें उन्हें भाहे था कि मु लोगों ने एक सुनियोजी घटना करम के तहट किन लोगों ने सरकार में बैठे हुए लोग आइडमिस्टेशन में बैठे हुए लोग जेल परशासन में बैठे हुए लोग और बिरजेस और तिरभौन की टीम के लोग ये सब लोगों ने मिल करके ये घटना अंजाम दिय है डाक्टर ने कहा कि हम लोग इनका एलाज कर रहे हैं तीन डाक्टरों का पैनल है लेकिन जब हमने कहा कौन लोग हैं हम मिल लें तो हमारे सामने जो दो लोग आए वो फार्मेसिस्ट थे और एक जो डाक्टर इंचार्ज थे उनके हमने पूछा कि आप क्या करते हैं आप काडियोलोजी में भी है काडियोलोजी का आप क्या हैं तो कहा हारनिया वगएर तो हमने कहा कि तो यह मुखतार का इलाज आप ही हेड हो तो आपके समझ से कैसा है तो उन्होंने कहा कि देखिए इनको सरजरी का कोई मामला नहीं है पिर भी हमको इन्चार्ज बनाए गया है तो हम जो हो रहा तो हमने कहा मेडिसीन का आप क्या करते हैं कहे हम टेली फून से अपने मित्र डाक्टरों से सला करके तब दवा देते हैं तो हमने कहा कि अभी क्या इस्थिती है तो कहे देखिए होश में है आये थे तो बेहोश थे और हम उमीद कर रहे हैं कि जल्दी दो-तीन दिन में इनको कंट्रोल कर लेंगे हमका अगर कंट्रोल के बाहर हो तो इसको रीफर कर दीजेगा और अगर ये समस्या होगी कि कि किसी बड़े आस्पिटल में भेजेंगे तो खर्च कौन बहन करेगा तो परिजन खर्च बहन कर एने के लिए तैयार है मैं लिक्क के दे रहा हूं आप समय रहते रीफर कर दीजिएगा ऐसा नो हो कि यहां की दवा से उनको फाइदा भी नहों और इस तरह की इस्थिति है कि वो कहते हैं उनको जहर हुआ है मुझसे आज भी कहा है यहीं आस्पिटल में भी कहा है तो उनका ने मैं समझ रहते हुए अगर ऐसी इस्थिति आएगी तो रिफर कर दूँगा हम लोग मिल करके आए अभी रास्ते ही में थे दो घंटा हुआ बस वहां से चले हुए जब तक बताया गया कि सभी डाक्टरों ने उनको लिख दिया कि यह फिट हैं और वील चेयर पर बैठा करके जो आदमी अपनी पैलों पर खड़े होने की इस्तिति में नहीं था जो अपने दम पर बेड़ पर बैठने की इस्तिति में नहीं था उसको फिट घोसिट करके सीधे आई सीउ से जेल के अंदर डाल दिया गया और मीडिया के मादम से एक खबर चलवाई गए कि मुख्तार बिल्कुल फिट हो चुके हैं सारे टेस्ट उनके वो गया है कोई रोग नहीं है अगर कोई रोग नहीं था तो 24 घंटा बीतने के बाद ऐसा घातक अटेक कैसे आ गया जिसमें उनकी जानी चली गई अगर वो फिट थे और मेडिकल कालेज के नव डाक्टर उनको फिट घोशित कर रहे हैं तो 24 घंटे के अंदर ये क्या हो गया आप ही के कश्टडी में है responsibility आपकी है वो डाक्टर जो हमसे कह रहा है कि हम दो तीन दिन में इनको ठीक कर लेंगे नहीं तो refer कर देंगे उस डाक्टर से आपने उसी दिन जिस दिन मेरी बात हुँ इसके दो घंटे के बाद लिखवा लिया कि ये फिट है वो डाक्टर जो कह रहा है कि इनको जो समस्या है मेरे विभाग की नहीं है मैं तो सर्जन हूँ खाक के दर्मियान आप में और यहां के जिलाधिकारी में बहुत तूतुमें में हुआ बहुत जोर जबर दस्ती हुई क्या कुछ कहने की बहुत वह नहीं है वो शायद उन्हें नहीं पता है और वो यही कह रही थी कि अब जत्ते लोग मिट्टी दे लिए बस और लोग मिट्टी नहीं देंगे हमने का यह क्यों आप इसके लिए थोड़ी रोक सकते हैं कि कोई अपने धार्मिक जो सिश्टम है अब आप कह सकते हैं क्या किसी का शौव अगर दास अंसकार में जा रहा है एक बार हुआ है जब यहां करोना लगा था तब भी ऐसा थोड़ी था कि लोग खुद से ही भीड़ देके नहीं जाते थे डर गए थे घर के परिवार के लाश और जनाजे को लोग जलाते नहीं थे इसे ही परवाह करके जल परवाह भाग जाते थे और जैसी भी से गड़ा खुद फिर आपने क्या था मैंने का ये कोई उलंगर नहीं है इसकी परमीशन की अवशक्ता नहीं है हम उनके परिजन है और उनकी मिट्टी हुई है तो मिट्टी देने के लिए दूर दरास से जो हमारे रिष्टे नते अजीज कारीब सबाय हुए हैं वो एक लोग प्रिया आदमी थे हमारा परिवार एक बहुत पुराना एतिहासिक परिवार है मुखतार अंसारी की इस असवभाविक मौत से जो कहीं न कहीं मिली भगत से सबके हुई है तो इस घटना से लोगों में कितना आक्रोश है इसका अंदाजा तो आप कहीं भी साज देख लीजे तो तू तू मैमें एक तरीके से न ने तू मैं नोक जोक नहीं उनका कहना था कि आचार संगिता लागू है दफाचवालिस लागू है परमीशन लेना चाहिए हम का यार मुर्दा दफन करने मुर्दा जलाने शौ या जनाजा ले जाके जनाजे की नमाज पढ़ने इसके लिए मैं नहीं समझता कि कोई प्रियोजन है इसको हम कर रहे हैं हम पूरा सायोग कर रहे थे हमने बहुत सायोग किया है जिस तरह से भी लोगों ने चाहा उस तरह से सब कुछ किया है इड़ बहुत थी इसी से तो उपर से डांट पड़ रही थी कि ते लोग आए कई से तो अब उसके लिए हम क्या कर सकते ह आप बताईए जो जहां सुन रहा वो चल दे रहा है उसकी सहनभूती मुखतारन सारी और उनके परिवार के परती है कि इन लोगों के साथ बड़ा अन्याय हुआ है अब आप घुरुप तड़प करके उसको रोक दीजिये सारी रात कल से पूरे चप्पे चप्पे पे रोका गया है अब लोग आ रहे हैं हम तो कोई को बुलाने नहीं हमसे तो जिन लोगों ने पूछा क्या बज़े मिट्टी होगी क्या होगी हमने मनाई किया यार की बहुत जादा तीन दिन हो गया एक तो वहां से पोस्माटम लाश आते आते रात में तो डेड़ बज़े आई है तो लोगों में उच्छुकता थी गए हैं लोग हम समझते हैं कि 25-20% लोग मिट्टी दे पाए हैं 80% लोग तो बिना मिट्टी दिये अभी लवड गए हैं एक सवाल आखरी है कि दस बीस परसेंट भी लोग जो आए हुए हैं कहां कहां से आए हुए हैं उनको घुरुप तड़प से भगा दिया जाए तो ये मनासिब नहीं है नाजाएज है उस सरकार या सरकार की मनशा के अनुसार कोई परशासनी का अधिकारी भी ऐसा करता है तो वो देश के कानून समय्धान के खिलाफ है ये पहले ऐसी सरकार है और पहले ऐसी सरकार के कुछ अथी आदिकारी और ऐसे समच के उनके समर्थक हैं जो जिस कारवाई को आम जनता में घ्रिअकी दिषी से देखा जा रहा उस कारवाई को उन इप्लब्दी मांनते हैं खाम्याजा भुगते हैं यह बुल्डोजर लेके किसी का घर गिरा देऊं, स्कूल किरा दे, अस्पताल गिरा दे, जंग जमीन कुर्क कर दे, नजाइस तरीके से जूटे मकदमें फसा दे, खूब धेडोरा पीठे, बुल्डोजर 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 नाम रखने बाबा बुल्डोजर सभा अस्थर पर बुल्डोजर खड़ा करके लोगों को दराया जाए कि यह देखो बुल्डोजर यह है यही वो है पड़ाम क्या होता है गाजीपूर में साथ विदान सभा की सीटे हैं शुन्य म खनच को भी इहनकार था जो उषिन आउ AH उसने यह तरीका बना लिया था कि जो उसका विरोध करेगा mathera का राजा वह उसको जेल में डाल देगा या माड डालेगा उसने अपने बाप को जिन्हों ने उसके गलत नीथिएयों और उसकी जाद्तियों का विरोध किया तो उतने पिता को जेल में डाल दिया था लेकिन आखिर उसकी सत्ता का और उसका भी अंथुआ तो जब तक कोई कंश वाला नशा किसी के उपर है तो ये नशा भी उतरेगा ऐसा थोड़ी है कि नहीं उतरेगा इसको भी उतरना है लोकसभा का क्या परिणाम होगा गाजीपूर में? मुक्तार ने खुद अपने वकील के जरीए पत्र दिया उनके वकील ने कोट में गोदरखास डाली उसके बाद कोट की तरफ से डायरिक्शन भी हुआ हमने उन्नीस तारीख की बात है हमने बीस तारीख को सुपरेटेंडन जेल से बात किया उन्ने कहा कि हाँ तबीयत उनकी खराब है लेकिन हमने कॉल किया था हमारे अस्पताल के डाक्टर ने कहा था कि बाहर के डाक्टर बुलाए जाए तो हमने काल कर लिया था बाहर के दो डाक्टर आये थे और आज ही मैं उनके बायरिक में उनके सामने डाक्टरों को और उनको कर दिया हूँ टेस्ट शुरू हो गया है और दवा भी शुरू हो जाई है हमारे उनके बीच में जो बात हुई वो रिकार्ट पर है आज भी हमारे पास है सक्ष के रूप में मैंने उनसे खोल के यह बात कही कि डाक्ट साब अरे सुपरेटेनल साहब आप इटविनान दिला रहें कि दो डाक्टर और आ गये हैं और जेल वाला भी डाक्टर है सब लोग इलाज कर रहे हैं लेकिन हमें सूचना मिली है कि उनको जहर दिया गया है खाने में और इससे पहले भी उनके साथ ऐसा हुआ था तो उनका नहीं यह गलत बात है हम लोग खाना टेस्टोस्ट करके तब देते हैं हमने का टेस्ट करने के लिए जो बंदीर अक्षक लगाया गया था और एक डिप्टी जेलर था जो उनका खाना टेस्ट करके खिलाता था लगबग 40 दिन पहले उनका खाना जो आया था उसमें जहर था और इन दोनों ने टेश्ट किया और दोनों जहर का खाना खा करके बीमार पड़े और मुझे मालूम है कि ये बंदीर एक छक और डिप्टी जेलर जो मुखतार के बारिक के लिए था ये दवा इलाज से ठीक नहीं हुए इनको मेडिकल कालेज में भरती कराया गया जहां उनका कई दिनों तक इलाज हुआ तो उन्होंने एकसेप्ट किया है हाँ ऐसा हुआ था लेकिन सबका टेस्ट कराया गया तो किसी की रिपोर्ट आई कि फूट बाइजनिंग है किसी का रिपोर्ट आई कि गैस्टिक का मामला था किसी का कुछ है सबकी एक तरह से रिपोर्ट नहीं आई खाना बनाने वाला बीमार हो रहा खाना चकने वाला बीमार हो रहा खाना प चुरू किया है बाहरी डाक्टर भी आ गया वो ठीक हो जाएंगे ये बीस तारीक के बात है उन्निस को उनको जहर दिया गया था बीस के बाद 21, 22, 23, 24, 25 तक कोई माकूल इलाज नहीं हुआ 26 को हालत बिलकुल खराब हो गई तब इन लोगों ने खुछ सुपरेटरिनेंट से मेरी बात हुई है उसका भी रेकार्ड मेरे पास है दो बजे रात में जेल सुपरेटरिनेंट ने डाक्टरों के एडवाईज के आदुसार उनको मेडिकल कालेज भेजा मेडिकल कालेज के डाक्टरों ने उनकी गंभीर इस्थिती को देख करके तुरंत आईस्यू में उनको अड्मिट किया उनकी गहन परिक्षण हुए एलाज शुरू हुआ हम लोगों को एक टेलिग्राम भेजा उन्होंने हमारे मुहमदाबाद थाने पे यहां से पुलिस के लोग आए उनका मुखतार साथ बहुत सक्त बीमार है यह टेलिग्राम है और आप तत्काल बांदा मिडिकल कालिज जाईए है मैंने वो टेलिग्राम पढ़ा सुपर्टेंडन की तरफ से टेलिग्राम था हम लोग तुरंत आदे घंटे के अंदर बांदा के लिए निकल लिए आठ घंटे का सफर है बांदा पहुंचे मिडिकल कालिज गए तो उस समय मुक्तार से जब मुलाकात का मुखा मिला तो वो होश मे थे और उन्होंने हमको फिर वही बात कही कि भाया हमने आपको बताया था ना हमको यह सब जहर दे दिये हैं हमारा एलाज यह गंभीर होके नहीं कराए जिसका नतीजा हुआ जहर असर कर गया है मैं बहुत कमजोर हो गया हूं मेरा पेट बहुत भूल गया है गयस बहुत बन रही है और मुझे घबराहट होती है पसीना होता है अपनी तकलीफें फिर बताए कि कल मैं गिर गया था मुर्चित हो गया था तो जेल के लोगों ने फिर हमको यहां आस्पिटल भेजा है तो यह सारी जो बाते आप कह रहे हैं जो सरकार का जेल है प्रशासन है उसकी निगरानी में वो जेल में थे सरकार की जेल है उसमें वो कैदी थे तो यह सारे जो आप बातें कह रहे हैं तो इसके पीछे का कारण क्या है देखिए हमने पहले भी कहा अब भी बता रहा हैं कि पूरी सरकार और सरकार की मिशिनरी ये लगाई गई है कि किसी भी तरह से मुक्तार को खत्म किया जाए और बिर्जेश सिंग और तिर्भुण सिंग जो बहुत बड़े माफिया डान है उत्तर प्रदेश नहीं राश्टी जो दाउद इबराहीम के भी को अक्यूजड हैं बांबी जेजे हास्पीटल कांड में उनके विरुद एक मुकदमा था जिसमें मुक्तार वादी मुकदमा था 15 जुलाई 2001 को उनके उपर आक्रमण हुआ था उस आक्रमण में इनके गाड़ी में बैठे हुए इनके गनर और रुस्ता मुर्फ बाबू मारा गया था और हमलावरों की तरफ से भी एक व्यक्ती जो बचाओं में की गई जवाबी फाइरिंग में मारा गया था मौके पे तीन लोगों की मौत हुई थी उस मुकदमे का ट्रायल अब शुरू हो गया है बाईस तेईस साल के बाद तो उसक मुकदमा दर्च कराया गया एक घटना का दूसरा मुकदमा दूसरी कहानी के साथ कि वो जो 2001 में घटना हुई थी वास्तविक्ता यह ज Supare какая गया के इसको मुक्तार अंसारी 1300 दो तीन लोग गय थे और बकशर के हिले किसी गाउन में उठते हैं, वहां के निवासी हैं उनको उठा लाए थे असके पावजूद गवाही चलती रहीं, कोट ने आडर किया मुखतार को पेश किया जया गवाही के लिए अब योजन के गवाह के हैसित से वादी मुकदमा पेश किया जाए और गिरिस सचु चिफ सेग्रेटरी तक को पत्र लिखा लेकिन ये लोग नहीं पेश किये बहाना बाजी फोर्स लबो लबाब बिजेश सिंग तिर्भोन सिंग को बचाने का मकसद है उनके सारे मुकदमे गवाहों को तोड के या खरीत के या धमका के या अब्योजन की मिली भगत से उनको एक तरफ से क्लीन चिट मिलती चली जा रही है ये एक मुकदमा था जिसमें उन्हें भाय था कि मुक्तारन सारी गवाही करेंगे वो न बिकेंगे न डरेंगे तो बिर्जेश सिंग और तिर्भौन सिंग को बचाने का सपना पूरा नहीं हो पाएगा और इसलिए उन लोगों ने एक सुनियोजित घटना करम के तहट किन लोगों ने सरकार में बैठे हुए लोग आइडमिस्टेशन में बैठे हुए लोग जेल परशासन में बैठे हुए लोग और बिर्जेश और तिर्भौन की टीम के लोग यह सब लोगोंने मिल करके यह घटना अंजाम दिया है डाक्टर ने कहा कि हम लोग इनका एलाज कर रहे हैं तीन डाक्टरों का पैनल है लेकिन जब हमने कहा कौन लोग हैं हम मिल ले तो हमारे सामने जो दो लोग आए वो फार्मेसिस्ट थे और एक जो डाक्टर इंचार्ज से उनके हमने पूछा कि आप क्या करते हैं आप मेडिसिन के हैं यह कहने हम सर्जन हैं तो हमने कहा कहे कि सर्जरी करते हैं सर्जन तो आर्थोपेटिक भी होता है सर्जन तो नियुरोलोजी में भी है काडियोलोजी आप क्या है तो कहा हरनिया वगएर है तो हमने कहा कि तो य उन्होंने कहा कि देखिए इनको सरजरी का कोई मामला नहीं है फिर भी हमको इंचार्ज बनाए गया है तो हम जो हो रहा तो हमने का मेडिसिन का आप क्या करते हैं कहें हम टेली फून से अपने मित्र डाक्टरों से सला करके तब दवा देते हैं तो हमने कहा कि अभी क्या हो इस थे और हम उमीद कर रहे हैं कि जल्दी दो-तीन दिन में इनको कंट्रोल कर लेंगे हमका अगर कंट्रोल के बाहर हो तो इसको रीफर कर दीजेगा और अगर यह समस्या होगी कि कि किसी बड़े आस्पिटल में भेजेंगे तो खर्च कौन बहन करेगा तो परिजन खर् रहते हैं उनको जहर हुआ है मुझसे आज भी कहा है यहीं आस्पिटल में भी कहा है तो उनका ने मैं समय रहते हुए अगर ऐसी इस्थिति आएगी तो रीफर कर दूगा हम लोग मिल करके आए अभी रास्ते ही में थे दो घंटा हुआ बस वहां से चले हुए जब तक बताया गया कि सभी डाक्टरों ने उनको लिख दिया कि यह फिट हैं और वील चेयर पे बैठा करके जो आदमी अपनी पै जेल के अंदर डाल दिया गया और मीडिया के मादम से एक खबर चलवाई गई कि मुखतार बिल्कुल फिट हो चुके हैं सारे टेस्ट उनके वो गया है कोई रोग नहीं है अगर कोई रोग नहीं था तो 24 घंटा बीतने के बाद ऐसा घाता का टैक कैसे आ गया जिसमें उनकी जानी चली गई अगर वो फिट थे और मेडिकल कालेज के नव डाक्टर उनको फिट घोशित कर रहे हैं तो 24 घंटे के अंदर ये क्या हो गया आप ही के कश्टडी में है रिस्पॉंसिविल्टी आप की है वो डाक्टर जो हमसे कह रहा है कि हम दो तीन दिन में इनको ठीक कर लेंगे नहीं तो रिफर कर देंगे उस डाक्टर से आपने उसी दिन जिस दिन मेरी बात हुँ इसके दो घंटे के बाद लिखवा लिया कि ये फिट है वो डाक्टर जो कह रहा है कि इनको जो समस्या है मेरे विभाग की नहीं है मैं तो सरजन हूँ खाक के दरमियान आप में और यहां के जिलाधिकारी में बहुत तूतुमे में हुआ बहुत जोर जबर जस्ती हुई क्या कुछ कहने की बहुत वो नहीं है वो शायद उन्हें नहीं पता है और वो यहीं कह रही थी कि अब जत्ते लोग मिट्टी दे लिए बस और लोग थोड़ी रोक सकते हैं कि कोई अपने धार्मिक जो सिश्टम है अब आप कह सकते हैं क्या किसी का शौव अगर दास अंसकार में जा रहा है एक बार हुआ है जब यहां करोना लगा था तब भी ऐसा थोड़ी था कि लोग खुद से ही भीड़ लेके नहीं जाते थे डर गए थे घर के परिवार के लाश और जनाजे को लोग जलाते नहीं थे इसे ही परवाह करके जल परवाह भाग जाते थे और जैसी भी से गड़ा खुद पिर आपने क्या का यह कोई उलंगन नहीं है इसकी परमीशन की अवशक्ता नहीं है हम उनके परिजन है और उनकी मिटी हुई है तो मिटी देने के लिए दूर दरास से जो हमारे रिष्टे नते अजीज कारीब सबाय हुए हैं वो एक लोग प्रिया आदमी थे हमारा परिवार एक बहुत पुराना एतिहासिक परिवार है मुखतार अंसारी की इस असवभाविक मौत से जो कहीं न कहीं मिली भगत से सबके हुई है तो इस घटना से लोगों में कितना आक्रोश है इसका अंदाजा तो आप कहीं भी साज देख लीजिए तू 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 मैं में एक तरीके से नोग जोक हुई नहीं नहीं ऑजिए हम का यार मुड़ा दफन करने मुड़ा जलाने शवयात्रा निकालने या जनाजा ले जाके नम जनाजे की नमास पढ़ने इसके लिए मैं नहीं समझता कि कोई परमिशन किया वशक्ता है ये हमारे धार्मिक प्रियोजन है और इसको हम कर रहे हम पूरा सायोग कर र उपर से डांट पड़ रही थी कि एत्ते लोग आये कैसे तो अब उसके लिए हम क्या कर सकते हैं आप बताइए जो जहां सुन रहा वो चल दे रहा है उसकी सहनभूती मुखतारन सारी और उनके परिवार के परती है कि इन लोगों के साथ बड़ा अन्याय हुआ है अब आप घ लाने नहीं हमसे तो जिन लोगों ने पूछा क्या बज़े मिट्टी होगी क्या होगी हमने मनाई किया यार की बहुत जादा तीन दिन हो गया एक तो वहां से पुस्माटम लाश आते आते रात में तो डेड़ बज़े आई है तो लोगों में उत्सुकता थी गए हैं लोग हम समझते हैं कि पचीस बीस परसेंट लोग मिट्टी दे पाए हैं आसि परसेंट लोग तो बिना नित्टी दी अभी लोड गये हैं एक सवाल आखरी हैं अगर कोई यह चाहता है कि 10-20 परसेंट भी लोग जो आये हुए हैं कहां कहां से आए हुए हैं उनको घुरुप तलब से भगा दिया जाए तो ये मुनासिब नहीं है नाजाइज है उस सरकार या सरकार की मनशा के अनुसार कोई परशासनिक अधिकारी भी ऐसा करता है तो वो देश के कानून और सम्मिधान के खिलाफ है ये पहले ऐसी सरकार है और पहले ऐसी सरकार के आम जनता में घेना की दिर्श से देखा जा रहा उस कारवाई को उपनी उपलब्धी मानते हैं खाम्यादा भुगतते हैं ये बुल्डोजर लेके किसी का घर गिरा दें स्कूल गिरा दें अस्पताल गिरा दें जंग जमीन कुड कर दें नजाइस तरीके से जूटे मुकद खड़ा करके लोगों को दराया जाए कि यह देखो बुल्डोजर यह है यही वो है पड़ाम क्या होता है गाजीपूर में साथ विदान सभा की सीटे हैं शुन्य मिली थी भाजपा के खाते में शुन्य अगर आँख नहीं खुली है तो इस लोक सभा के चुनाओं में अहंक अहंकार तो देखिए कंश को भी अहंकार था जो उसने यह तरीका बना लिया था कि जो उसका विरोध करेगा मतुरा का राजा वो उसको जेल में डाल देगा या माड डालेगा उसने अपने बाप को जिन्होंने उसके गलत नीतियों और उसकी जातियों का विरोध किया तो पिता को जेल में डाल दिया था लेकिन आखिर उसकी सत्ता का और उसका भी अंथुआ तो जब तक कोई कंश वाला नशा किसी के उपर है तो ये नशा भी उतरेगा ऐसा थोड़ी है कि नहीं उतरेगा इसको भी उतरना है 24 में लोकसभा का क्या परिणाम होगा गाजीपूर में? मुख्तार ने खुद अपने वकील के जरीए पत्र दिया उनके वकील ने कोट में वो दर्खास डाली उसके बाद कोट की तरफ से डायरिक्शन भी हुआ हमने 19 तारीख की बात है हमने 20 तारीख को सुपरेटेंडेंट जेल से बात किया उन्होंने का कि हाँ तबियत उनकी खराब है लेकिन हमने काल किया था हमारे अस्पताल के डाक्टर ने कहा था कि बाहर के डाक्टर बुलाए जाए तो हमने काल कर लिया था बाहर के दो डाक्टर आये थे और आज ही मैं उनके बैरिक में उनके सामने डाक्टरों को और उनको कर दिया हूँ टेस्ट शुरू हो गया है और दवावी शुरू हो गई है हमारे उनके बीच में जो बात हुई वो रिकार्ट पर है आज भी हमारे पास है साक्ष के रूप में मैंने उनसे खोल के ये बात कही कि डग साब अरे सुपरिटेनल साब आप इट्मिनान दिला रहें कि दो डाक्टर और आ गए हैं और जेल वाला भी डाक्टर है सब लोग इलाज कर रहे हैं लेकिन हमें सूचना मिली है कि उनको जहर दिया गया है खाने में और इससे पहले भी उनके साथ ऐसा हुआ था तो उनका नहीं यह गलत बात है हम लोग खाना टेश्ट टोस्ट करके तब देते हैं हमने का टेश्ट करने के लिए जो बंधी रक्षक लगाया गया था और एक डिप्टी जेलर था जो उनका खाना टेश्ट करके खिलाता था लगबख 40 दिन पहले उनका खाना जो आया था उसमें जहर था और इन दोनों ने टेश्ट किया और दोनों जहर का खाना खा करके बीमार पड़े और मुझे मालूम है कि ये बंधी रक्षक और डिप्टी जेलर जो मुक्तार के बारिक के लिए था ये दवा इलाज से ठीक नहीं हुए इनको मेडिकल कालेज में भरती कराया गया जहां उनका कई दिनों तक इलाज हुआ तो उन्होंने एक्सेप्ट किया है हाँ ऐसा हुआ था लेकिन सब का टेस्ट कराया गया तो किसी की रिपोर्ट आई कि फूट बाइजनिंग है किसी का रिपोर्ट आई कि गैस्टिक का मामला था किसी का कुछ है सबकी एक तरह से रिपोर्ट नहीं आई खाना बनाने वाला बीमार हो रहा खाना चकने वाला बीमार हो रहा खान अब जो शुरू किया है बाहरी डाक्टर भी आ गया वो ठीक हो जाएंगे ये बीस तारीक के बात है 19 को उनको जहर दिया गया था 20 के बाद 21, 22, 23, 24, 25 तक कोई माकूल एलाज नहीं हुआ 26 को हालत बिल्कुल खराब हो गई तब इन लोगों ने खुछ सुपरेटेंट से मेरी बात हुई है उसका भी रेकार्ड मेरे पास है दो बजे रात में जेल सुपरेटेंट ने डाक्टरों के एडवाईज के आदूसाद उनको मेडिकल कालेज भेजा मेडिकल कालेज के डाक्टरों ने उनकी गंभीर इस्थिती को देख करके तुरंत आईस्यू में उनको अड्मिट किया उनकी गहन परिक्षण हुए एलाज शुरू हुआ हम लोगों को एक टेलीग्राम भेजा उन्होंने हमारे मुहमदाबाद थाने पे यहां से पुलिस के लोग आए उनका मुखतार साथ बहुत सक्त बीमार है यह टेलीग्राम है और आप ततकाल बांदा मेडिकल कालेज जाईए मैंने वो टेलीग्राम पढ़ा सुपर्टेंडन की तरफ से टेलीग्राम था हम लोग तुरंत आदे घंटे के अंदर बांदा के लिए निकल लिए आठ घंटे का सफर है बांदा पहुंचे मेडिकल कालेज गए तो उस समय मुक्तार से जब मुलाकात का मौका मिला तो वो होश मे थे और उन्होंने हमको फिर वही बात कही कि भाया हमने आपको बताया था ना हमको यह सब जहर दे दिये हैं और हमारा इलाज ये गंभीर होके नहीं कराए जिसका नतीजा हुआ जहर असर कर गया है मैं बहुत कमजोर हो गया हूँ मेरा पेट बहुत भूल गया है गैस बहुत बन रही है और मुझे घबराहट होती है, पसीना होता है, अपनी तकलीफें फिर बताए कि कल मैं गिर गया था, मुर्चित हो गया था तो जेल के लोगों ने फिर हमको यहां आस्पिटल बेजा है तो यह सारी जो बाते आप कह रहे हैं, जो सरकार का जेल है, प्रशासन है, उसकी निगरानी में वो जेल में थे, सरकार की जेल है, उसमें वो कैदी थे, तो यह सारे जो आप बातें कह रहे हैं, तो इसके पीछे का कारण क्या है? देखिए हमने पहले भी कहा अब भी बता रहा हैं कि पूरी सरकार और सरकार की मिशिनरी ये लगाई गई है कि किसी भी तरह से मुक्तार को खत्म किया जाए और बिर्जेश सिंग और तिर्भुण सिंग जो बहुत बड़े माफिया डान है उत्तर प्रदेश नहीं राश्टी जो दाउद इबराहीम के भी को अक्यूजड हैं बांबी जेजे हास्पीटल कांड में उनके विरुद एक मुकदमा था जिसमें मुक्तार वादी मुकदमा था 15 जुलाई 2001 को उनके उपर आक्रमण हुआ था उस आक्रमण में इनके गाड़ी में बैठे हुए इनके गनर और रुस्ता मुर्फ बाबू मारा गया था और हमलावरों की तरफ से भी एक व्यक्ति जो बचाओं में की गई जवाबी फाइरिंग में मारा गया था मौके पे तीन लोगों की मौत हुई थी उस मुकदमे का ट्रायल अब शुरू हो गया है बाईस तेईस साल के बाद तो उसक प्रिजेस को बचाने के लिए सब काम किया है और उसमें मुल्जिम सारे गवाहों को बना लिया गया जो इंजर्ड विटनेस थे नौ लोगों को गोली लगी थी जो इंजर्ड विटनेस थे दो मर गए थे नौ इंजर्ड विटनेस थे उनको मुल्जिम बना दिया कि गवाही से बाद आ जाएंगे उसके बावजूद गवाही चलती रही है कोट ने आडर किया मुखतार को पेश किया जाए गवाही के लिए अब योजन के गवाह के हैसित से वादी मुकदमा पेश किया जाए और गिरिस सची और चिफ सेग्रेटरी तक को पतर लिखा लेकिन ये लोग नहीं पेश किये बहानाबाजी फोर्स लबो लबाब क्या है लबो लबाब बिरिजेश सिंग तिर्भोन सिंग को बचाने का मकसद है उनके विरुस सारे मुकदमे गवाहों को तोड के या खरीत के या धमका के या अभियोजन की मिली भगत से उनको एक तरफ से क्लीन चिट मिलती चली जा रही है ये एक मुकदमा था जिसमें उन्हें भाय था कि मुक्तारन सारी गवाही करेंगे वो न बिखेंगे न डरेंगे तो बिर्जेश सिंग और तिर्भौन सिंग को बचाने का सपना पूरा नहीं हो पाएगा और इसलिए उन लोगों ने एक सुनियोजित घटना करम के तहट किन लोगों ने सरकार में बैठे हुए लोग अड्मिस्टेशन में बैठे हुए लोग जेल परशासन में बैठे हुए लोग और बिर्जेश और तिर्भौन की टीम के लोग यह सब लोगों ने मिल करके घटना अंजाम दिया है डाक्टर ने कहा कि हम लोग इनका एलाज कर रहे हैं तीन डाक्टरों का पैनल है लेकिन जब हमने कहा कौन लोग हैं हम मिल ले तो हमारे सामने जो दो लोग आए वो फार्मेसिस्ट थे और एक जो डाक्टर इंचार्ज थे उनके हमने पूछा कि आप क्या करते हैं आप मेड काडियोलोजी, आप क्या है तो कहा हरनिया वगेर तो हमने कहा कि तो यह मुखतार का इलाज आप ही हेड हो, तो आपके समस्च से कैसा है, तो उन्होंने कहा कि देखिये इनको सरजरी का कोई मामला नहीं है, फिर भी हमको इंचार्ज बनाये गया है तो हम जो गोड़ा तो अमने का मेडिसिन का आप क्या करते हैं कहे हम टेली फून से अपने मित्र डाक्टरों से सलाह करके तब दवा देते हैं तो हमने कहा कि अभी क्या इस्थिति है तो कहें देखिए होश में हैं आये थे तो बेहोश थे और हम उमीद कर रहे हैं कि जल्दी दो-तीन दिन में इनको कंट्रोल कर लेंगे हमका अगर कंट्रोल के बाहर हो तो इसक कि दे दे रहा हूं आप समय रहते रीफर कर दीजिएगा ऐसा नहों कि यहां की दवा से उनको फाइदा भी नहों और इस तरह की इस्थिति है कि वो कहते हैं उनको जहर हुआ है मुझसे आज भी कहा है यहीं आस्पिटल में भी कहा है तो उनका ने मैं समय रहते हुए अगर कर ऐसी स्थिति आएगी तो रीफर कर दूगा हम लोग मिल करके आए अभी रास्ते में थे दो घंटा हुआ बस वहां से चले हुए जब तक बताया गया कि सभी डाक्टरों ने उनको लिख दिया कि यह फिट हैं और वीलचेयर पर बैठा करके जो आदमी अपनी पैलों पर और मीडिया के माद्यम से एक खबर चलवाई गई कि मुक्तार बिल्कुल फिट हो चुके हैं सारे टेस्ट उनके वो गया है कोई रोग नहीं है अगर कोई रोग नहीं था तो 24 घंटा बीतने के बाद ऐसा घातक अटेक कैसे आ गया जिसमें उनकी जानी चली गई अगर वो फिट थे और मेडिकल कालेज के नव डाक्टर उनको फिट घोशित कर रहे हैं तो 24 घंटे के अंदर ये क्या हो गया आप ही के कश्टडी में है रिस्पॉंसिविल्टी आपकी है वो डाक्टर जो हम से कह रहा है कि हम 2-3 दिन में इनको ठीक कर लेंगे नहीं तो रिफर कर देंगे उस डाक्टर से आपने उसी दिन जिस दिन मेरी बात हुँ इसके 2 घंटे के बाद लिखवा लिया कि ये फिट है वो डाक्टर जो कह रहा कि इनको जो समस्या है मेरे विभाग की नहीं है मैं तो सरजन हूँ खाक के दरमियान आप में और यहां के जिलाधिकारी में बहुत तुमे में हुआ बहुत जोर जबरदस्ती वही क्या है कुछ कहने की बहुत तो नहीं है वो शायद उन्हें नहीं पता है और वो यही कह रही थी कि अब जत्ते लोग मिट्टी दे लिए बस और लोग मिट्टी नहीं देंगे हमने का यह क्यों आप इसके लिए थोड़ी रोक सकते हैं कि कोई अपने धार्मिक जो सिश्टम है अब आ सकते हैं क्या किसी का शोव अगर दास अंसकार में जा रहा है एक बार हुआ है जब यहां करोना लगा था तब भी ऐसा थोड़ी था कि लोग खुद से ही भीड़ लेके नहीं जाते थे डर गय थे घर के परिवार के लाशो जनाजे को लोग जलाते नहीं थे इसे परवाह कर बाता नहीं है हम उनके परिजन है और उनकी मिटी हुई है तो मिटी देने के लिए दूर दरास से जो हमारे रिष्टे नाते अजीज कारीब सबाय हुए हैं वो एक लोग प्रिया आदमी थे हमारा परिवार एक बहुत पुराना एतिहासिक परिवार है मुखतार अंसारी की इस असवभाविक मौत से जो कहीं न कहीं मिली भगत से सबके हुई है तो इस घटना से लोगों में कितना आक्रोष है इसका अंदाजा तो आप कहीं भी साज देख लिजीए तो तूतू मैं मैं एक तरीके से नोग जोग हुई नहीं नहीं नोग जोग नहीं उनका कहना था कि आचार संगता लागू है दफाः चौवालिस लागू है परमीशन लेना चाहिए हम का यार मुर्दा दफन करने, मुर्दा जलाने, शवयात्रा निकालने या जनाज़े की नमाज पढ़ने इसके लिए मैं नहीं समझता कि कोई permission किया वशक्ता है ये हमारे धार्मिक प्रियोजन है और इसको हम कर रहे हैं हम पूरा सहयोग कर रहे थे हमने बहुत सहयोग किया है जिस तरह से भी लोगों ने चाहा उस तरह से सब कुछ किया है इसी से तो उपर से डांट पड़ रही थी कि एत्ते लोग आये कैसे तो अब उसके लिए हम क्या कर सकते हैं आप बताइए जो जहां सुन रहा वो चल दे रहा है उसकी सहनभूती मुखतारन सारी और उनके परिवार के परती है कि इन लोगों के साथ बड़ा अन्याय हुआ है अब आप घुरुप तडप करके उसको रोक दीजिए सारी रात कल से पूरे चप्पे चप्पे पे रोका गया है अब लोग आ रहे हैं हम तो कोई को बुलाने नहीं हमसे तो जिन लोगों ने पूछा के बज़े मिट्टी होगी क्या होगी हमने मनई किया यार की बहुत जादा तीन दिन हो गया एक तो वहां से पुस्माटम लाश आते आते रात में तो डेड़ बज़े आई है तो लोगों में उत्सुकता थी गए हैं लोग हम समझते हैं कि 25-50 लोग मिट्टी दे पाए हैं 80 परसेंट लोग तो बिना मिट्टी दिये अभी लोट गये हैं ये मनासिब नहीं है नाजाइज है उस सरकार या सरकार की मनशा के अनुसार कोई परशासनी का अधिकारी भी ऐसा करता है तो वो देश के कानून और सम्मिधान के खिलाफ है ये पहले ऐसी सरकार है और पहले ऐसी सरकार के कुछ ऐसे अधिकारी और ऐसे समझ के उनके समर्थक ह जो जिस कारवाई को आम जनता में घेना की दिरिश्ट से देखा जा रहा उस कारवाई को उपनी उपलब्धी मानते हैं खाम्यादा भुगतते हैं यह बुल्डोजर लेके किसी का घर गिरा दें, स्कूल गिरा दें, अस्पताल गिरा दें जंग जमीन कुर्क कर दें, नजाइस तरीके से जूटे मुकदमें फसा दें, अखूब धेडोरा पीठे, बुल्डोजर बुल्डोजर बुल्डोजर, नाम रख लें बाबा बुल्डोजर, सभा अस्थर पर बुल्डोजर खड़ा करके लोगों को दराया जाए कि यह देखो बुल्डोजर यह है, यही वो है, पड़ाम क्या होता है, गाजीपूर में साथ विदान सभा की सीटे हैं, शुन्य मिली थी, भाजपा के खाते में शुन्य, अगर आँख नहीं खुली है, तो इस लोग सभा के चुनाओं में अहंकार तो देखिए, कंश को भी अहंकार था, जो उसने यह तरीका बना लिया था कि जो उसका विरोध करेगा, मत्हुरा का राजा, वो उसको जेल में डाल देगा या माड डालेगा, उसने अपने बाप को, जिन्होंने उसके गलत नीतियों और उसकी जातियों का विरोध किया, तो उसके पिता को जेल में डाल दिया था लेकिन आखिर उसकी सत्ता का और उसका भी अंत्वा तो जब तक कोई कंश वाला नशा किसी के उपर है तो ये नशा भी उत्रेगा ऐसा थोड़ी है कि नहीं उत्रेगा इसको भी उतरना है लोकसभा का क्या परिणाम होगा गाजीपूर में जो 37 भाजपा के लोग जानते हैं सूची आई थी 195 आदमी की घुशना आई थी कि 400 सीड़ जीतेंगे उत्तर प्रदेश में सूची आई थी 55 लोगों की और घुशना कर दी थी कि 80 सीड़ जीत रहें और अभी तक नाम बताने कि इस्तिती में नहीं है कि गाजीपूर बलिया में कौन चुनाव लड़ेगा मेरे पास पोखता सुबूत है कि मुख्तार को जेल में जहर दिया गया मुख्तार ने खुद अपने वकील के जरिये पत्र दिया उनके वकील ने कोट में वो दर्खास डाली उसके बाद कोट की तरफ से डाइरिक्शन भी हुआ हमने उन्नीस तारीख की बात है हमने बीस तारीख को सुपरेटेंडन जेल से बात किया उन्होंने कहा कि हाँ तबियत उनकी खराब है लेकिन हमने कॉल किया था हमरे अस्पताल के डाक्टर ने कहा था कि बाहर के डाक्टर बुलाए जाए ज टिए था बाहर के दो डख्टराय थे और आज ही मैं अज भी धिंट कर नहीं को कर दिया हूं परले हुख ल कि हमारे अज हमारे नुह कर दीं इस आप इस यह तेधे भूल सhाब कि डग सब अरे सुपरेटेनल साहब आप इत्विनान दिला रहें कि दो डाक्टर और आ गये हैं और जेल वाला भी डाक्टर है सब लोग इलाज कर रहे हैं लेकिन हमें सूचना मिली है कि उनको जहर दिया गया है खाने में और इससे पहले भी उनके साथ ऐसा हुआ था तो उनका नहीं यह गलत बात है हम लोग खाना टेश्ट टोस्ट करके तब देते हैं हमने का टेश्ट करने के लिए जो बंधी रक्षक लगाया गया था और एक डिप्टी जेलर था जो उनका खाना टेश्ट करके खिलाता था लगबख चालीस दिन पहले उनका खाना जो आया था उसमें जहर था और इन दोनों ने टेश्ट किया और दोनों जहर का खाना खा करके बीमार पड़े और मुझे मालूम है कि ये बंधीर एक चख और डिप्टी जेलर जो मुक्तार के बारिक के लिए था ये दवा इलाज से ठीक नहीं हुए इनको मेडिकल कालेज में भरती कराया गया जहां उनका कई दिनों तक इलाज हुआ तो उन्होंने एकसेप्ट किया है हाँ ऐसा हुआ था लेकिन सब का टेस्ट कराया गया तो किसी की रिपोर्ट आई कि फूट बाइजनिंग है किसी का रिपोर्ट आई कि गैस्टिक का मामला था किसी का कुछ है सबकी एक तरह से रिपोर्ट नहीं आई खाना बनाने वाला बीमार हो रहा खाना चकने वाला बीमार हो रहा खान ने अब जो शुरू किया है बाहरी डाक्टर भी आ गया वो ठीक हो जाएंगे ये बीस तारीक के बात है उननीस को उनको जहर दिया गया था बीस के बाद एककईस, बाईस, तेईस, चौबिस, पच्चीस तक कोई माकूल एलाज नहीं हुआ, छबिस को हालत बिलकुल खराब हो गई, तब इन लोगों ने खुद सुपरेटेंट से मेरी बात हुई है, उसका भी रेकार्ड मेरे पास है, दो बज़े रात में जेल सुपरेटेंट ने डाक्टरों के एडवाईस के आजनुसाद, उनको मेडिकल कालेज भेजा, मेडिकल कालेज के डाक्टरों ने उनकी गं परिक्षन हुए एलाज शुरू हुआ हम लोगों को एक टेलीग्राम भेजा उन्होंने हमारे मुहमदाबाद थाने पे यहां से पुलिस के लोग आए उनका मुख्तार साथ बहुत सक्त बीमार हैं यह टेलीग्राम है और आप तत्काल बांदा मिदकल हकाले जाईए मैंने वो टेलीग्राम पढ़ा सुपर्टेंडन की तरफ से टेलीग्राम था हम लोग तुरन आदे घंटे के अंदर बांदा के लिए निकल यह आठ घंटे का सफर है बांदा पहुंचे मिडिकल कालेज गए तो उस समय मुख्तार से जब मुलाकात का मौका मिला तो वो होश मे थे और उन्होंने हमको फिर वही बात कई कि भाईया हमने आपको बताया था ना हमको यह सब जहर दे दिये हैं और हमारा एलाज यह गंभीर होके नहीं कराए जिसका नतीज़ा हुआ जहर असर कर गया है मैं बहुत कमजोर हो गया हूँ मेरा पेट बहुत भूल गया है गाइस बहु को यहां आस्पिटल बेजा है तो यह सारी जो बाते आप कह रहे हैं जो सरकार का जेल है प्रशासन है उसकी निगरानी में वो जेल में थे सरकार की जेल है उसमें वो कैदी थे तो यह सारे जो आप बातें कह रहे हैं तो इसके पीछे का कारण क्या है देखिए हमने पहले भी कहा अब भी बता रहा हैं कि पूरी सरकार और सरकार की मिशिनरी ये लगाई गई है कि किसी भी तरह से मुक्तार को खत्म किया जाए और बिर्जेश सिंग और तिर्भुण सिंग जो बहुत बड़े माफिया डान है उत्तरप्रदेश नहीं राश्टी जो दाउद इबराहीम के भी को अक्यूजड हैं बांबी जेजे हास्पीटल कांड में उनके विरुद एक मुकदमा था जिसमें मुक्तार वादी मुकदमा था 15 जुलाई 2001 को उनके उपर आक्रमण हुआ था उस आक्रमण में इनके गारी में बैठे हुए इनके गनर और हुए थी उस मुकदमे का ट्राइल अब शुरू हो गया है बाईस तेईस साल के बाद तो उसको बचाने के लिए तो एक कोशिश ये किया आगया मिली भगत से सरकार और अपरादियों की सबकी उन लोगों ने ये किया कि एक जूट्या मुकदमा दर्ज कराये गया एक घटना का दूसरा मुकदमा दूसरी कहानी के साथ कि वो जो 2001 में घटना हुई थी वास्तविक्ता यह है कि वो जो उसमें हमलावर मारा गया उसको दिखाये गया है कि इसको मुक्तार अंसारी के ड्राइवर और दो-तीन लोग गय थे और बकसर जिले में किसी गाउं में उरहते हैं वहां की निवासी हैं उनको उठा लाए थे ब्रिजेस को बचाने के लिए सब काम किया और उसमें मुल्जिम सारे गवाहों को बना लिया गया जो इंजड विटनेस थे नौ लोगों को गोली लगी थी जो इंजड विटनेस थे दो मर गय थे नौ इंजड विटन है अब योजन के गवा के हैसित से वादी मुकदमा पेश किया जाए और गिरिस सच्चु चिफ सेग्रेटरी तक को पत्र लिखा लेकिन ये लोग नहीं पेश किये बहाना बाजी फोर्स लबो लुबाब क्या है लबो लबाब बिजेश सिंग तिर्भोन सिंग को बचाने का मक पूरा नहीं हो पाएगा और इसलिए उन लोगों ने एक सूनियोजित घटना करम के तहट किन लोगों ने सरकार में बैठे हुए लोग आडमिस्टेशन में बैठे हुए लोग जेल परशासन में बैठे हुए लोग और विर्जेस और तिर्भोन की टीम के लोग ये सिद लोगों दो लोग आए वो फार्मेसिस्ट थे, एक जो डॉक्तर-इंचाज थे, उनके हमने पूछा कि आप क्या करते हैं, मेटिसिन के हैं, या कहीं हम सर्जन है, तो हमने का है कि सर्जरिय करते हैं, सर्जन तो आर्थोपेटिक भी होता है, सर्जन तो नियूरोलोजी में भी है, काडि पी हेड हो तो आपके समझ से कैसा है तो उन्होंने कहा कि देखिए इनको सरजरी का कोई मामला नहीं है पिर भी हमको इंचार्ज बनाए गया है तो हम जो हो रहा है तो हमने का मेडिसिन का आप क्या करते हैं कहें हम टेली फून से अपने मित्र डाक्टरों से सलाह करके तब दवा देते हैं तो हमने कहा कि अभी क्या इस्तिति है तो कहें देखिए होश में हैं आये थे तो बेहोश थे और हम उमीद कर रहे हैं कि जल्दी दो तीन दिन में इनको कंट्रोल कर लेंगे हमका अगर कंट्रोल के बाहर हो तो इसको रीफर कर दीजेगा और अगर ये समस्या होगी कि कि किसी बड़े आस्पिटल में भेजेंगे तो खर्च कौन बहन करेगा तो परिजन खर्च बहन करने के लिए तयार है मैं लिख के दे दे रहा हूँ आप समझ रहते रीफर कर दीजेगा ऐसा नहों कि यहां की दवा से उनको फाइदा भी नहों और इस तरह की इस्थिति है कि वो कहते हैं उनको जहर हुआ है मुझसे आज भी कहा है यहीं आस्पिटल में भी कहा है तो उनका ने मैं समझ रहते हुए अगर ऐसी इस्थिति आएगी तो रीफर कर दूँगा हम लोग मिल करके आए अभी रास्ते में थे दो घंटा हुआ बस वहां से चले हुए जब तक बताया गया कि सभी डाक्टरों ने उनको लिख दिया कि यह फिट हैं और वीलचेयर पर बैठा करके जो आदमी अपनी पै जेल के अंदर डाल दिया गया और मीडिया के माद्यम से एक खबर चलवाई गई कि मुखतार बिल्कुल फिट हो चुके हैं सारे टेस्ट उनके वो गया है कोई रोग नहीं है अगर कोई रोग नहीं था तो 24 घंटा बीतने के बाद ऐसा घातक अटेक कैसे आ गया जिसमें उनकी जानी चली गई अगर वो फिट थे और मेडिकल कालेज के नव डाक्टर उनको फिट घोशित कर रहे हैं तो 24 घंटे के अंदर ये क्या हो गया आप ही के कश्टडी में है रिस्पॉंसबिल्टी आपकी है वो डाक्टर जो हम से कह रहा है कि हम दो-तीन दिन में इनको ठीक कर लेंगे नहीं तो रिफर कर लेंगे उस डाक्टर से आपने उसी दिन जिस दिन मेरी बात हुँ इसके दो घंटे के बाद लिखवा लिया कि ये फिट है वो डाक्टर जो कह रहा है कि इनको जो समस्या है मेरे विभाग की नहीं है मैं तो सर्जन हूँ खाक के दर्मियान आप में और यहां के जिलाधिकारी में बहुत तूतुमे में हुआ बहुत जोर जबरदस्ती हुई क्या कुछ कहने की बहुत वो नहीं है वो शायद उन्हें नहीं पता है और वो यहीं कह रही थी कि अब जत्ते लोग मिट्टी दे लिए बस और लोग मिट् सकते हैं कि कोई अपने धार्मिक जो सिश्टम है अब आप कह सकते हैं क्या किसी का शोव अगर दास अंसकार में जा रहा है एक बार हुआ है जब यहां करोना लगा था तब भी ऐसा थोड़ी था कि लोग खुद से ही भीड़ देके नहीं जाते थे डर गय थे घर के परिवा करके जल पर भाग जाते थे और जैसीवी से गड़ा खुद फिर आपने क्या का मैंने का यह कोई उलंगन नहीं है इसकी परमीशन की अवश्यक्ता नहीं है हम उनके परिजन है और उनकी मिट्टी हुई है तो मिट्टी देने के लिए दूर दरास से जो हमारे रिष्टे नत के अजीज कारीब सबाय हुए हैं वो एक लोक प्रिया आदमी थे हमारा परिवार एक बहुत पुराना एतिहासिक परिवार है मुखतार अंसारी की इस असवभाविक मौत से जो कहीं न कहीं मिली भगत से सबके हुई है तो इस घटना से लोगों में कितना आक्रोश है इसका अंदाजा तो आप कहीं भी सहज देख लीजिए तो तू तू मैं में एक तरीके से नोग जोक हुई नै नै तू तू मैं में नोग जोक नहीं उनका कहना था कि आचार संगिता लागू है दफाच वालिस लागू है परमीशन लेना चाहिए हम का यार मुर्दा दफन करने धार्मिक प्रियोजन है और इसको हम कर रहे हैं हम पूरा सायोग कर रहे थे हमने बहुत सायोग किया है जिस तरह से भी लोगों ने चाहा उस तरह से सब कुछ किया है इसी से तो उपर से डांट पड़ रही थी कि एत्ते लोग आये कैसे तो अब उसके लिए हम क्या कर सकते ह आप बताईए जो जहां सुन रहा वो चल दे रहा है उसकी सहनभूती मुखतारन सारी और उनके परिवार के परती है कि इन लोगों के साथ बड़ा अन्याय हुआ है अब आप घुरुप तडप करके उसको रोक दीजिए सारी रात कल से पूरे चप्पे चप्पे पे रोका गय है अब लोग आ रहे हैं हम तो कोई को बुलाने नहीं हम से तो जिन लोगों ने पूछा के बज़े मिट्टी होगी क्या होगी हमने मनाई किया यार की बहुत जादा तीन दिन हो गया एक तो वहां से पोस्माटम लाश आते आते रात में तो डेड़ बज़े आई है तो अगर कोई ये चाहता है कि दस बीस परसेंट भी लोग जो आए हुए है कहां कहां से आए हुए हैं उनको घुरुप तड़प से भगा दिया जाए तो ये मनासिब नहीं है नाजायज है उस सरकार या सरकार की मनशा के अनुसार कोई परशासनी का अधिकारी भी ऐसा करता है तो वो देश के कानूनों सब्मिधान के खिलाफ है ये पहले ऐसी सरकार है और पहले ऐसी सरकार के कुछ अइसे अधिकारी आईसे समझ के उनके समरतक हैं जो जिस कारुई को आम जनता में घ्रिणा की दिरिश्च से देखा जा रहा उस कारुई को उपनी उपलब्दी मानते हैं खाम्यादा भूगुत्त हैं ये बुलडोजर लेके किसी का घर गशिे में चुछ गिर दे स्कूल घर दे स्कूल अस्पटाल गिरा दे समया स्ठलकी कर दें नजायश तरीके से जुटे मंकर्थ में फसा दें ऱ खूप और आपीठे बुल्डोजर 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 नाम रखने बाबा बुल्डोजर सभा अस्थर पर बुल्डोजर खड़ा करके लोगों को दराया जाए कि यह देखो बुल्डोजर यह है यही वो है पड़ाम क्या होता है गाजीपूर में साथ विदान सभा की सीटे हैं शुन्य मिली थी भाजपा के खाते में शुन्य अगर आँख नहीं खुली है तो इस लोक सबा के चुनाओं में अहंकार तो देखिए कंश को भी अहंकार था जो उसने यह तरीका बना लिया था कि जो उसका विरोध करेगा मतुरा का राजा वो उसको जेल में डाल देगा या माड डालेगा उसने अपने बाप को जिन्होंने उसके गलत नीतियों और उसकी जातियों का विरोध किया तो उसके पिता को जेल में डाल दिया था लेकिन आखिर उसकी सत्ता का और उसका भी अन्थुआ तो जब तक कोई कंश वाला नशा किसी के उपर है तो ये नशा भी उतरेगा ऐसा थोड़ी है कि नहीं उतरेगा इसको भी उतरना है लोगसभा का क्या परिणाम होगा गाजीपूर में? जोती सास भाजपा के लोग जानते हैं सूची आई थी एक सो पंचानवे आदमी की घुशना आई थी कि चार सो सीड़ जीतेंगे उत्तर प्रदेश में सूची आई थी एक क्यावन लोगों की और घुशना कर दी थी कि असी सीड़ जीत रहे और अभी तक नाम बताने की स्थिती में नहीं है कि गाजीपूर बलिया में कौन चुनाव लड़ेगा मेरे पास पोखता सुबूत है कि मुक्तार को जेल में जहर दिया गया मुक्तार ने खुद अपने वकील के जरिये पत्र दिया उनके वकील ने कोट में वो दर्खास डाली उसके बाद कोट की तरफ से डाइरिक्शन भी हुआ हमने उन्नीस तारीख की बात है हमने बीस तारीख को सुपरेटेंडन जेल से बात किया उन्होंने कहा कि हाँ तबीयत उनकी खराब है लेकिन हमने कॉल किया था हमारे अस्पताल के डाक्टर ने कहा था कि बाहर के डाक्टर बुलाए जाए तो हमने कॉल कर लिया था बाहर के दो डाक्टर आये थे और आज ही मैं उनके बायरिक्ट में अनके सामने डक्टरों को और उनको कर दिया हो टेस्ट शुरू हो गया है और दवा भी शुरू हो जाई है हमारे उनके बीच में जो बात हुई पूरेकार्ट पर है आज भी हमारे पास है साक्ष के रूप में मैंने उनसे खोल के यह बात कही सब लोग इलाज कर रहे हैं लेकिन हमें सूचना मिली है कि उनको जहर दिया गया है खाने में और इससे पहले भी उनके साथ ऐसा हुआ था तो नुन का नहीं यह गलत बात है हम लोग खाना टेश्ट टोस्ट करके तब देते हैं हमने का टेश्ट करने के लिए जो बंधी रक्षक लगाया गया था और एक डिप्टी जेलर था जो उनका खाना टेश्ट करके खिलाता था लगबख 40 दिन पहले उनका खाना जो आया था उसमें जहर था और इन दोनों ने टेश्ट किया और दोनों जहर का खाना खा करके बीमार पड़े और मुझे मालूम है कि यह बंधी रक्षक और डिप्टी जेलर जो मुक्तार के बारिक के लिए था यह दवा इलाज से ठीक नहीं हुए इनको मेडिकल कालेज में भरती कराया गया जहां उनका कई दिनों तक इलाज हुआ तो उन्होंने एकसेप्ट किया है हाँ ऐसा हुआ था लेकिन सबका टेश्ट कराया गया तो किसी की रिपोर्ट आई कि फूट बाइजनिंग है किसी का रिपोर्ट आई कि गयस्टिक का मामला था किसी का कुछ है सबकी एक तरह से रिपोर्ट नहीं आई खाना बनाने वाला बीमार हो रहा खाना चकने वाला बीमार हो रहा खाना पकवाने का सुपर वीजन करने वाला बीमार हो रहा और मुखतार ने यह सारी बातें हमको फून स से बताई थी तब ही हमने सुप्रेटरेनर से कहा उन्होंने हम से कहा कि देखिया हमने अब जो शुरू किया है बाहरी डाक्टर भी आ गया वो ठीक हो जाएंगे ये बीस तारीक के बात है उननीस को उनको जहर दिया गया था बीस के बाद 21, 22, 23, 24, 25 तक कोई माकूल इलाज नहीं हुआ 26 को हालत बिलकुल खराब हो गई तब इन लोगों ने खुछ सुप्रेटरेनर्ट से मेरी बात हुई है उसका भी रेकार्ड मेरे पास है दो बज़े रात में जेल सुप्रेटरेनर्ट ने डाक्टरों के एडवाईज के आदुसाद उनको मेडिकल कालेज भेजा मेडिकल कालेज के डाक्टरों ने उनकी गंभीर इस्थिती को देख करके तुरंत आई-स्यू में उनको अड्मिट किया उनकी गहन परिक्षण हुए एलाज शुरू हुआ हम लोगों को एक टेली ग्राम भेजा उन्होंने हमारे मुहमदाबाद थाने पे यहां से पुलिस के लोग आए उनका मुखतार साथ बहुत सक्त बीमार है यह टेली ग्राम है और आप ततकाल बांदा मिडिकल कालिज जाईए है मैंने वो टेली ग्राम पढ़ा सुपर्टेंडन की तरफ से टेली ग्राम था हम लोग तुरंत आदे घंटे के अंदर बांदा के लिए निकल लिए आठ घंटे का सफर है बांदा पहुंचे मिडिकल कालिज गए तो उस समय मुखतार से जब मुलाकात का मुखा मिला तो वो होश मे थे और उन्होंने हमको फिर वही बात कही कि भाया हमने आपको बताया था ना हमको ये सब जहर दे दिये हैं और हमारा इलाज ये गंभीर होके नहीं कराए जिसका नतीजा हुआ जहर असर कर गया है मैं बहुत कमजोर हो गया हूँ मेरा पेट बहुत भूल गया है गैस बहुत बन रही है और और मुझे घबराहट होती है, पसीना होता है, अपनी तकलीफें फिर बताए कि कल मैं गिर गया था, मुर्चित हो गया था, तो जेल के लोगों ने फिर हमको यहां आस्पिटल भेजा है, तो यह सारी जो बाते आप कह रहे हैं, जो सरकार का जेल है, प्रशासन है, उसकी निग देखिए हमने पहले भी कहा, अब भी बता रहे हैं कि पूरी सरकार और सरकार की मिशिनरी, यह लगाई गई है कि किसी भी तरह से मुक्तार को खत्म किया जाए, और बिर्जेश सिंग और तिर्भून सिंग जो बहुत बड़े माफिया डान है, उत्तरप्रदेश नहीं, पंदरह जुलाई 2001 को उनके उपर आक्रमण हुआ था, उस आक्रमण में इनके गाड़ी में बैठे हुए इनके गनर और रुस्ता मुर्फ बाबू मारा गया था, और हमलावरों की तरफ से भी एक व्यक्ति जो बचाओं में की गई जवाबी फाइरिंग में मारा गया था, म मिली भगत से सरकार और अपरादियों की सबकी, उन लोगों ने ये किया कि एक जूटिया मुकदमा दर्ज कराया गया, एक घटना का दूसरा मुकदमा, दूसरी कहानी के साथ, कि वो जो 2001 में घटना हुई थी, वास्तविक्ता ये है कि वो जो उसमें हमलावर मारा गया, उस को मुक्तार अंसारी के ड्राइवर और दो-तीन लोग गय थे और बकसर जिले में किसी गाउं में उरहते हैं, वहां की निवासी हैं, उनको उठा लाए थे, ब्रिजेस को बचाने के लिए सब काम किया, और उसमें मुल्दिम सारे गवाहों को बना लिया गया, जो इंजर्ड विटनेस थे, दो मर गय थे, नौ इंजर्ड विटनेस थे, उनको मुल्दिम बना दिया, कि गवाही से बाज आ जाएंगे, उसके मावजूद गवाही चलती रही, कोर्ट ने आडर किया मुक्तार को पेश किया जाए गवाही के लिए, अब योजन के गवाह के हैस्यत से वा लबो लबाब बिर्जेश सिंग तिर्भोन सिंग को बचाने का मकसद है, उनके विरूद सारे मुकदमे गवाहों को तोड के या खरीत के या धमका के या अब योजन की मिली भगत से उनको एक तरफ से क्लीन चिट मिलती चली जा रही है, ये एक मुकदमा था, जिसमें उन् और इसलिए उन लोगों ने एक सुनियोजित घटना करम के तहट, किन लोगों ने, उन्हें सरकार में बैठे हुए लोग, आइडमिस्टेशन में बैठे हुए लोग, जेल परशासन में बैठे हुए लोग, और बिर्जेश और तिर्भोन की टीम के लोग, ये सब लोगों मिल करके यह घटना अंजाम दिया है डाक्टर ने कहा कि हम लोग इनका एलाज कर रहे हैं तीन डाक्टरों का पैनल है लेकिन जब हमने कहा कौन लोग हैं हम मिल लें तो हमारे सामने जो दो लोग आए वो फार्मेसिस्ट थे और एक जो डाक्टर इंचार्ज थे उनके हमने भी होता है सरजन्ट तो नीरोलोजी में भी है काडियोलोजी का आप क्या है तो कहारनिया वगएरउ हमने कहा कि तो यह मुख्तार का एलाज आप ही हेड हो तो आपके समझ से कैसा है तो उन्होंने कहा कि देखिए इनको सर्जरी का कोई मामला नहीं है पिर भी हम को इंचार् करते हैं कि हम टेली फून से अपने मित्र डाक्टरों से सला करके तब दवा देते हैं तो हमने कहा कि अभी क्या इस्थिति है तो कहें देखिए होश में हैं आये थे तो बेहोश थे और हम उमीद कर रहे हैं कि जल्दी दो-तीन दिन में इनको कंट्रोल कर लेंगे हम का अगर कं समस्या होगी कि कि किसी बड़े आस्पिटल में भेजेंगे तो खर्च कौन बहन करेगा तो परिजन खर्च बहन करने के लिए तैयार है मैं लिख के दे दे रहा हूँ आप समझ रहते रीफर कर दीजिएगा ऐसा नहों कि यहां की दवा से उनको फाइदा भी नहों और इस तरह की इस्थिति है कि वो कहते हैं उनको जहर हुआ है मुझसे आज भी कहा है यहीं आस्पिटल में भी कहा है तो उनका ने मैं समझ रहते हुए अगर ऐसी इस्थिति आएगी तो रीफर कर दूँगा हम लोग मिल करके आए अभी रास्ते ही में थे दो घंटा हुआ बस वहां से चले हुए जब तक बताया गया कि सभी डाक्टरों ने उनको लिख दिया कि यह फिट हैं और वील चेयर पे बैठा करके जो आदमी अपनी पेलों पे खड़े होने की इस्तिति में नहीं था जो अपने दम पर बेड़ पे बैठने की इस्तिति में नहीं था उसको फिट घोसिट करके सीधे आई सीउ से जेल के अंदर डाल दिया गया और मीडिया के मादम से एक खबर चलवाई गए कि मुखतार बिल्कुल फिट हो चुके हैं सारे टेस्ट उनके वो गया है कोई रोग नहीं है अगर कोई रोग नहीं था तो चौविस घंटा बीतने के बाद ऐसा घातक अटेक कैसे आ गया जिसमें उनकी जानी चली गई अगर वो फिट थे और मेडिकल कालेज के नव डाक्टर उनको फिट घोशित कर रहे हैं तो चौविस घंटे के अंदर ये क्या हो गया आप ही के कश्टडी में है responsibility आपकी है वो डाक्टर जो हमसे कह रहा है कि हम दो तीन दिन में इनको ठीक कर लेंगे नहीं तो refer कर देंगे उस डाक्टर से आपने उसी दिन जिस दिन मेरी बात हुँ इसके दो घंटे के बाद लिखवा लिया कि ये fit है वो डाक्टर जो कह रहा है कि इनको जो समस्या है मेरे विभाग की नहीं है मैं तो सर्जन हूँ खाक के दरमियान आप में और यहां के जिलाधिकारी में बहुत तूतुमें में हुआ बहुत जोर जबर दस्ती हुई क्या कुछ कहने कि बहुत वो नहीं है वो शायद उन्हें नहीं पता है और वो यहीं कह रही थी कि अब जत्ते लोग मिट्टी दे लिए बस और लोग मिट्टी नहीं देंगे हमने का यह क्यों आप इसके लिए थोड़ी रोक सकते हैं कि कोई अपने धार्मिक जो सिश्टम है अब आप कह सकते हैं क्या किसी का शौव अगर दास अंसकार में जा रहा है एक बार हुआ है जब यहां करोना लगा था तब भी ऐसा थोड़ी था कि लोग खुद से ही भीड़ दे के नहीं जाते थे डर गए थे घर के परिवार के लाश और जनाजे को लोग जलाते नहीं थे इसे परवा करके जल परवा भाग जाते थे और जैसी भी से गड़ा खुद पिर आपने क्या का मैंने का ये कोई उलंगर नहीं है इसकी परमीशन की अवशक्ता नहीं है हम उनके परिजन है और उनकी मिट्टी हुई है तो मिट्टी देने के लिए दूर दरास से जो हमारे रिष्टे नते अजीज कारीब सबाय हुए हैं वो एक लोग प्रिया आदमी थे हमारा परिवार एक बहुत पुराना एतिहासिक परिवार है मुखतार अंसारी की इस असवभाविक मौत से जो कहीं न कहीं मिली भगत से सबके हुई है तो इस घटना से लोगों में कितना आक्रोश है इसका अंदाजा तो आप कहीं भी साज देख लीजिए तो तू तू मैमें एक तरीके से नोग जोग हुई नए ने तू मैमें नोग जोग ने उनका कहना था कि आचार संगिता लागू है दफाच वालिस लागू है परमिशन लेना चाहिए हम का यार मुर्दा दफन करने मुर्दा जलाने शवयात्रा निकालने या जनाजा ले जाके जनाजे की नमाज पढ़ने इसके लिए मैं नहीं समझता कि कोई परमिशन किया वशक्ता है यह हमारे धार्मिक प्रियोजन है और इसको हम कर रहे हैं हम पूरा सायोग कर रहे थे हमने बहुत सायोग किया है जिस तरह से भी लोगों ने चाहा उस तरह से सब कुछ किया है इड़ बहुत थी इसी से तो ऊ रहा है उसकी सहनभूती मुखतारन सारी और उनके परिवार के परती है कि इन लोगों के साथ बड़ा अन्याय हुआ है अब आप घुरुप तड़प करके उसको रोक दीजिए सारी रात कल से पूरे चप्पे चप्पे पर रोका गया है अब लोग आ रहे हैं हम तो कोई को बुलाने नहीं हमसे तो जिन लोगों ने पूछा कई बज़े मिट्टी होगी क्या होगी हमने मनाई किया यार की बहुत जादा तीन दिन हो गया एक तो वहां से पुस्माटम लाश आते आते रात में तो डेड़ बज़े आई है तो लोगों में उच्शुकता थी गए हैं लोग हम समझते हैं कि पाठीस बीस परषेंट लोग मिट्टी दे पाए हैं असी पर्षेंट लोग तो भिना मिट्टी दिए अभी लोड गए है एक सवाल आखरी है अगर कोई ये चाहता है कि दस बीस परसेंट भी लोग जो आए हुए है कहां कहां से आए हुए हैं उनको घुरुप तड़प से भगा दिया जाए तो ये मनासिब नहीं है नाजाइज है उस सरकार या सरकार की मनशा के अनुसार कोई प कुछ ऐसे अधिकारी और ऐसे समझ के उनके समर्थक हैं जो जिस कारवाई को आम जनता में घेना की दिरिश्ट से देखा जा रहा है उस कारवाई को उपनी उपलब्धी मानते हैं खाम्यादा भुगतते हैं ये बुल्डोजर लेके किसी का घर गिरा दें स्कूल गिरा दें जंगा जमीन कुर्ख कर दें नजाज तरीके से जुटे मुकद्में फसा दें अखूब धेड़ो अपीठे बुल्डोजर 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 नाम रखने बाबा बुल्डोजर सभा अस्थर पर बुल्डोजर खड़ा करके लोगों को दराया जाए कि यह देखो बुल्डोजर यह है यही वो है पड़ाम क्या होता है गाजीपूर में साथ विदान सभा की सीटे हैं शुन्य मिली थी भाजपा के खाते में शुन्य अगर आँख नहीं खुली है तो इस लोग सभा के चुनाओं में अहंकार तो देखिए कंश को भी अहंकार था जो उसने यह तरीका बना लिया था कि जो उसका विरोध करेगा मतुरा का राजा वो उसको जेल में डाल देगा या माड डालेगा उसने अपने बाप को जिन्होंने उसके गलत नीतियों और उसकी जातियों का विरोध किया तो उसने पिता को जेल में डाल दिया था लेकिन आखिर उसकी सत्ता का और उसका भी अंथुआ तो जब तक कोई कंश वाला नशा किसी के उपर है तो ये नशा भी उतरेगा ऐसा थोड़ी है कि नहीं उतरेगा इसको भी उतरना है जोति सास्त भाजपा के लोग जानते हैं सूची आई थी 195 आदमी की घुशना आई थी कि 400 सीड जीतेंगे उतर परदेश में सूची आई थी एक क्यावन लोगों की और घुशना कर दी थी कि 80 सीड जीत रहे और अभी तक नाम बताने की स्थिती में नहीं है कि गाजपूर बलिया में कौन चुनाव लड़ेगा मेरे पास पोखता सुबूत है कि मुख्तार को जेल में जहर दिया गया मुख्तार ने खुद अपने वकील के जर्ये पत्र दिया उनके वकील ने कोट में गुदर खास डाली उसके बाद कोट की तरफ से डायरिक्शन भी हुआ हमने उन्नीस तारीख की बात है हमने बीस तारीख को सुपरेटेंडन्ट जेल से बात किया उन्ने कहा कि हाँ तबीयत उनकी खराब है लेकिन हमने कॉल किया था हमारे अस्पताल के डाक्टर ने कहा था कि बाहर के डाक्टर बुलाए जाए तो हमने काल कर लिया था बाहर के दो डाक्टर आये थे और आज ही मैं उनके बाइरिक में उनके सामने डाक्टरों को और उनको कर दिया हूँ टेस्ट शुरू हो गया है और दवा भी शुरू हो जाई है हमारे उनके बीच में जो बात हुई वो रिकार्ट पर है आज भी हमारे पास है सक्ष के रूप में मैंने उनसे खोल के ये बात कही कि ड़क साब अरे सुप्रेटेनल साब आप इट्मिनान दिला रहें कि दो डाक्टर और आ गए हैं और जेल वाला भी डाक्टर है सब लोग इलाज कर रहे हैं लेकिन हमें सूचना मिली है कि उनको जहर दिया गया है खाने में और इससे पहले भी उनके साथ ऐसा हुआ था तो उनका नहीं यह गलत बात है हम लोग खाना टेस्ट टोस्ट करके तब देते हैं हमने का टेस्ट करने के लिए जो बंधी रक्षक लगाया गया था और एक डिप्टी जेलर था जो उनका खाना टेस्ट करके खिलाता था लगबख चालीस दिन पहले उनका खाना जो आया था उसमें जहर था और इन दोनों ने टेस्ट किया और दोनों जहर का खाना खा करके बीमार पड़े और मुझे मालूम है कि ये बंधी रक्षक और डिप्टी जेलर जो मुक्तार के बारिक के लिए था ये दवा इलाज से ठीक नहीं हुए इनको मेडिकल कालेज में भरती कराया गया जहां उनका कई दिनों तक इलाज हुआ तो उन्होंने एक्सेप्ट किया है हाँ ऐसा हुआ था लेकिन सबका टेस्ट कराया गया तो किसी की रिपोर्ट आई कि फूट बाइजनिंग है किसी का रिपोर्ट आई कि गये स्टिक का मामला था किसी का कुछ है सबकी एक तरह से रिपोर्ट नहीं आई खाना बनाने वाला बीमार हो रहा खाना चकने वाला बीमार हो रहा खा कि हमने अब जो शुरू किया है बाहरी डाक्टर भी आ गया वो ठीक हो जाएंगे ये बीस तारीक के बात है उननीस को उनको जहर दिया गया था बीस के बाद एककईस बाइस तेईस चौबिस पच्चीस तक कोई माकूल इलाज नहीं हुआ चब्विस को हालत बिलकुल खराब ह गई तब इन लोगोंने खुट सुपरेटेंट्डेंट से मेरी बात हुए उसका भी रेकार्ड मेरे पास है दो बज़े रात में जेल सुपरेटेंट्डेंट ने डाक्टरों के ड़्वाईज के आदुसार उनको मेडिकल कालेज भेज आ Medical College के डाक्टरों ने उनकी गंभीर इस्थिती को देख करके तुरंत ICU में उनको अडमिट किया उनकी गहन परिक्षण हुए, इलाज शुरू हुआ हम लोगों को एक टेलिग्राम भेजा उन्होंने, हमारे मुहमदाबाद थाने पे यहां से पुलिस के लोग आए, उनका मुखतार साथ बहुत सक्त बीमार है, यह टेलिग्राम है और आप तत्काल बांदा Medical College जाएए, मैंने वो टेलिग्राम पढ़ा, सुपर्टेंडर्ड की तरफ से टेलिग्राम था हम लोग तुरंट आदे घंटे के अंदर बांदा के लिए निकल लिए, आठ घंटे का सफर है बांदा पहुंचे, Medical College गए, तो उस समय मुखतार से जब मुलाकात का मुखा मिला, तो वो होश मे थे और उन्होंने हमको फिर वही बात कई कि भाया, हमने आपको बताया था ना, हमको ये सब जहर दे दिये हैं और हमारा इलाज ये गंभीर होके नहीं कराए, जिसका नतीजा हुआ जहर असर कर गया है मैं बहुत कमजोर हो गया हूँ, मेरा पेट बहुत भूल गया है, गैस बहुत बन रही है और मुझे घबराहट होती है, पसीना होता है, अपनी तकलीफें फिर बताए कि कल मैं गिर गया था, मुर्चित हो गया था तो जेल के लोगों ने फिर हमको यहां आस्पिटल बेजा है तो यह सारी जो बाते आप कह रहे हैं, जो सरकार का जेल है, प्रशासन है, उसकी निगरानी में वो जेल में थे सरकार की जेल है उसमें वो कैदी थे तो ये सारे जो आप बातें कह रहे हैं तो इसके पीछे का कारण क्या है देखिए हमने पहले भी कहा अब भी बता रहे हैं कि पूरी सरकार और सरकार की मिशिनरी ये लगाई गई है कि किसी भी तरह से मुखतार को खत्म किया जाए और बिर्जेश सिंग और तिर्भुवन सिंग जो बहुत बड़े माफिया डान है उत्तरप्रदेश नहीं राश्टी अस्तर के जो दाउद इबराहीम के भी को अक्यूजड हैं बंबी जेजे हास्पीटल कांड में उनके विरुद एक मुकदमा था जिसमें मुक्तार वादी मुकदमा था पंदरह जुलाई 2001 को उनके उपर आक्रमण हुआ था उस आक्रमण में इनके गाड़ी में बैठे हुए इनके गनर और रुस्ता मुर्फ बाबू मारा गया था और हमलावरों की तरफ से भी एक व्यक्ती जो बचाओं में की गई जवाबी फाइरिंग में मारा गया था मौके पे तीन लोगों की मौत हुई थी उस मुकदमे का ट्राइल अब शुरू हो गया है बाइस तेईस साल के बाद तो उसको बचाने के लिए तो एक कोशिश ये किया आगया मिली भगत से सरकार और अपरादियों की सबकी उन लोगों ने ये किया कि एक जूटिया मुकदमा दर्ज कराए गया एक घटना का दूसरा मुकदमा दूसरी कहानी के साथ कि वो जो 2001 में घटना हुई थी वास्तविक्ता ये है कि वो जो उसमें हमलावर मारा गया उसको दिखाये गया है कि इसको मुक्तार अंसारी के ड्राइवर और दो तीन लोग गय थे और बकसर जिले में किसी गाउं में को उठा लाए थे ब्रिजेस को बचाने के लिए सब काम किया और उसमें मुल्जिम सारे गवाहों को बना लिया गया जो इंजर्ड विटनेस थे नौ लोगों को गोली लगी थी जो इंजर्ड विटनेस थे दो मर गय थे नौ इंजर्ड विटनेस थे उनको मुल्जिम बना से वादी मुकदमा पेश किया जाए और गिरिश सचु चिफ सेग्रेटरी तक को पत्र लिखा लेकिन ये लोग नहीं पेश किये बहाना बाजी फोर्स लबो लुबाब क्या है लबो लबाब बिर्जेश सिंग तिर्भोन सिंग को बचाने का मकसद है उनके विरू सारे मुकद में गवाहों को तोड के या खरीत के या धमका के या अभ्योजन की मिली भगत से उनको एक तरफ से क्लीन चिट मिलती चली जा रही है ये एक मुकदमा था जिसमें उन्हें भाय था कि मुक्तारन सारी गवाही करेंगे वो न बिकेंगे न डरेंगे तो पिर्जेश सिंग और और तिर्भौन सिंग को बचाने का सपना पूरा नहीं हो पाएगा और इसलिए उन लोगों ने एक सुनियोजित घटना करम के तहट किन लोगों ने सरकार में बैठे हुए लोग आडमिस्टेशन में बैठे हुए लोग जेल परशासन में बैठे हुए लोग और का पैनल है लेकिन जब हमने कहा कौन लोग हैं हम मिल लें तो हमारे सामने जो दो लोग आए वो फार्मेसिस्ट है और एक जो डाक्टर इंचार्ज थे उनके हमने पूछा कि आप क्या करते हैं आप मेडिसिन के हैं या कह नहीं हम सर्जन हैं तो हमने कह कि सर्जरी करते हैं सर सर्जन तो अर्थोपेटिक भी होता है सर्जन तो नियूरोलोजी में भी है कारियोलोजी आप क्या है तो कहारंया वगरत वन मैं था ऑपके थो यह मुख़्तार का इलाज आप ही हेड हो तो आप के समझ से कैसा है तो उन्हों ने कहा कि देखिए इनको सरजरी का कोई मामला नहीं है फिर भी हमको इंचार्ज बनाए गया है तो हम जो हो रहा तो हमने का मेडिसिन का आप क्या करते हैं कि हम टेली फून से अपने मित्र डाक्टरों से सला करके तब दवा देते हैं तो हमने कहा कि अभी क्या इस्थिती है त थे तो बेहोस्त है और हम उमीद कर रहे हैं कि जल्दी दो तीन दिन में इनको कंट्रोल कर लेंगे हमका अगर कंट्रोल के बाहर हो तो इसको रीफर कर दीजेगा और अगर यह समस्या होगी कि कि किसी बड़े आस्पिटर में भेजेंगे तो खर्च कौन बहन करेगा तो पर रहते हैं उनको जहर हुआ है मुझसे आज भी कहा है यहीं आस्पिटल में भी कहा है तो उनका ने मैं समय रहते हुए अगर ऐसी इस्थिति आएगी तो रीफर कर दूगा हम लोग मील करके आए अभी रास्ते ही में थे दो घंटा हुआ बस वहां से चले हुए जब तक बताया गया कि सभी डाक्टरों ने उनको लिख दिया कि यह फिट हैं और वील चेयर पे बैठा करके जो आदमी अपनी पै से जेल के अंदर डाल दिया गया और मीडिया के मादम से एक खबर चलवाई गई कि मुखतार बिल्कुल फिट हो चुके हैं सारे टेस्ट उनके वो गया है कोई रोग नहीं है अगर कोई रोग नहीं था तो 24 घंटा बीतने के बाद ऐसा घातक अटेक कैसे आ गया जिसमें उनकी जानी चली गई अगर वो फिट थे और मेडिकल कालेज के नव डाक्टर उनको फिट घोशित कर रहे हैं तो 24 घंटे के अंदर ये क्या हो गया आप ही के कश्टडी में है रिस्पॉंसविल्टी आपकी है वो डाक्टर जो हमसे कह रहा है कि हम दो-तीन दिन में इनको ठीक कर लेंगे नहीं तो रिफर कर देंगे उस डाक्टर से आपने उसी दिन जिस दिन मेरी बात हुँ इसके दो घंटे के बाद लिखवा लिया कि ये फिट है वो डाक्टर जो कह रहा है कि इनको जो समस्या है मेरे विभाग की नहीं है मैं तो सरजन हूँ खाक के दरमियान आप में और यहां के जिलाधिकारी में बहुत तूतुमे में हुआ बहुत जोर जबर जस्ती हुई क्या कुछ कहने की बहुत वह नहीं है वो शायद उन्हें नहीं पता है और वो यहीं कह रही थी कि अब जत्ते लोग मिट्टी दे लिए बस और लोग मिट्टी नहीं देंगे हमने का यह क्यों आप इसके लिए थोड़ी रोक सकते हैं कि कोई अपने धार्मिक जो सिश्टम है अब आप कह सकते हैं क्या किसी का शौव अगर दास अंसकार में जा रहा है एक बार हुआ है जब यहां करोना लगा था तब भी ऐसा थोड़ी था कि लोग खुद से ही भीड लेके नहीं जाते थे डर गए थे घर के परिवार के लाश और जनाजे को लोग जलाते नहीं थे इसे ही परवाह करके जल परवाह भाग जाते थे और जैसी भी से गड़ा खुद पिर आपने क्या का यह कोई उलंगन न ही है हम उनके परिजन है और उनकी मिट्टी हुई है तो मिट्टी देने के लिए दूर दरास से जो हमारे रिष्टे नते अजीज कारीब सबाय हुए हैं वो एक लोग प्रिया आदमी थे हमारा परिवार एक बहुत पुराना एतिहासिक परिवार है मुखतार अंसारी की इस असवभाविक मौत से जो कहीं न कहीं मिली भगत से सबके हुई है तो इस घटना से लोगों में कितना आक्रोश है इसका अंदाजा तो आप कहीं भी सहज देख लीजे तो तू तू मैं में एक तरीके से नोग जोक हुई ने ने तू मैं में नोग जोक नहीं उनका कहना था कि आचार संगिता लागू है दफा चवालिस लागू है परमीशन लेना चाहिए हम का यार मुर्दा दफन करने मुर्दा जलाने शवयात्रा निकालने या जनाजा ले जाके जनाजे की नमाज पढ़ने इसके लिए मैं न समझता कि कोई permission किया वशकता है यह हमारे धार्मिक पर्योजन है इसको हम कर रहे हैं हम पुरा सायोक कर रहे थे हमने बहुत सायोक किया है जिस तरह से भी लोगों ने चाहा उस तरह से सब कुछ किया है लीड बहुत थी इसी से तो ऊपर से डांट पड़ रही थी कि एत्ते लोग आये कैसे तो अब उसके लिए हम क्या कर सकते हैं आप बताइए जो जहां सुन रहा वो चल दे रहा है उसकी सहनभूती मुखतारन सारी उनके परिवार के परती है कि इन लोगों क साथ बड़ा अन्याय हुआ है अब आप घुरुप तडप करके उसको रोक दीजिये सारी रात कल से पूरे चप्पे चप्पे पर रोका गया है अब लोग आ रहे हैं हम तो कोई को बुला ले नहीं हमसे तो जिन लोगों ने पूछा कह बज़े मिठी होगी क्या होगी हमने म रिकता थी गए हैं लोग हम समझते हैं कि पाचीस बीस परसेंट लोग मिठी दे पाए हैं स्वाल अखरी है कि दस बीस परसेंट भी लोग जो आये हुए है कहां-कहां से आये हुए हैं उनको घुरुप तलब से भगा दिया जाए तो ये मुनासिब नहीं है नाजाइज है उस सरकार या सरकार की मनशा के अनुसार कोई परशासनिक अधिकारी भी ऐसा करता है तो वो देश के कानून और सम्मिधान के खिलाफ है ये पहले ऐसी सरकार है और पहले ऐसी सरकार के आम जनता में घेना की दिरिश्ट से देखा जा रहा उस कारवाई को उपनी उपलब्धी मानते हैं खाम्यादा भुगतते हैं ये बुल्डोजर लेके किसी का घर गिरा दें स्कूल गिरा दें अस्पताल गिरा दें जंग जमीन कुड़क कर दें नजाइस तरीके से जूटे मुकदमें फसादें खूब धेडोरा पीठे बुल्डोजर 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 नाम रखने बाबा बुल्डोजर सभा अस्थर पर बुल्डोजर खड़ा करके लोगों को दराया जाए कि ये देखो बुल्डोजर यह है यही वो है पड़ाम क्या हो गाजीपूर में साथ विधान सभा की सीटे हैं शुन्य मिली थी भाजपा के खाते में शुन्य अगर आँख नहीं खुली है तो इस लोग सभा के चुनाओं में अहंकार तो देखिए कंश को भी अहंकार था जो उसने ये तरीका बना लिया था कि जो उसका विरोध करेगा मतुरा का राजा वो उसको जेल में डाल देगा या माड डालेगा उसने अपने बाप को जिनोंने उसके गलत नीतियों और उसकी जातियों का विरोथ किया तो उसने पिता को जेल में डाल दिया था लेकिन आखिर उसकी सत्ता का और उसका भी अंथुआ तो जब तक कोई कंश वाला नशा किसी के उपर है तो ये नशा भी उतरेगा ऐसा थोड़ी है कि नहीं उतरेगा इसको भी उतरना है लोकसभा का क्या परिणाम होगा गाजीपूर में जोति सास्त भाजपा के लोग जानते हैं सूची आई थी 195 आदमी की घुशना आई थी कि 400 सीड जीतेंगे उतर परदेश में सूची आई थी एक क्यावन लोगों की और घुशना कर दी थी कि 80 सीड जीत रहें और अभी तक नाम बताने की स्थिती में नहीं है कि गाजीपूर बलिया में कौन चुनाव लड़ेगा मेरे पास पोखता सुबूत है कि मुख्तार को जेल में जहर दिया गया मुख्तार ने खुद अपने वकील के जर्ये पत्र दिया उनके वकील ने कोट में वो दर्खास डाली उसके बाद कोट की तरफ से डायरिक्शन भी हुआ हमने 19 तारीख की बात है हमने 20 तारीख को सुपरेटरिंडंड जेल से बात किया उन्होंने का कि हाँ तबेद्ट उनकी खराब है लेकिन हमने कॉल किया था हमारे अस्पताल के डाक्टर ने कहा था कि बाहर के डाक्टर बुलाई जाय तो हमने काल कर लिया था बाहर के दो डाक्टर आये थे और आज ही मैं उनके बाइरिक में उनके सामने डाक्टरों को और उनको कर दिया हूँ टेस्ट शुरू हो गया है और दवावी शुरू हो गई है हमारे उनके बीच में जो बात हुई वो रिकार्ट पर है आज भी हमारे पास है साक्ष के रूप में मैंने उनसे खोल के ये बात कही कि डग साब अरे सुपरिटेनल साब आप इट्मिनान दिला रहें कि दो डाक्टर और आ गए हैं और जेल वाला भी डाक्टर है सब लोग इलाज कर रहे हैं लेकिन हमें सूचना मिली है कि उनको जहर दिया गया है खाने में और इससे पहले भी उनके साथ ऐसा हुआ था तो उनका नहीं यह गलत बात है हम लोग खाना टेश्ट टोस्ट करके तब देते हैं हमने का टेश्ट करने के लिए जो बंधी रक्षक लगाया गया था और एक डिप्टी जेलर था जो उनका खाना टेश्ट करके खिलाता था लगबख 40 दिन पहले उनका खाना जो आया था उसमें जहर था और इन दोनों ने टेश्ट किया और दोनों जहर का खाना खा करके बीमार पड़े और मुझे मालूम है कि ये बंधी रक्षक और डिप्टी जेलर जो मुक्तार के बारिक के लिए था ये दवाए लाज से ठीक नहीं हुए इनको मेडिकल कालेज में भरती कराया गया जहां उनका कई दिनों तक इलाज हुआ तो उन्होंने एक्सेप्ट किया है हाँ ऐसा रिपोर्ट आई कि फूट बाइजनिंग है किसी का रिपोर्ट आई कि गैस्टिक का मामला था किसी का कुछ है सबकी एक तरह से रिपोर्ट नहीं आई खाना बनाने वाला बीमार हो रहा खाना चखने वाला बीमार हो रहा खाना पकवाने का सुपर वीजन करने वाला बीमार हो रहा और मुख्तार ने ये सारी बाते हमको फून से बताई थी तब ही हमने सुपर टेरिनर से कहा तो उन्होंने हम से कहा कि देखिया हमने अब जो शुरू किया है बाहरी डाक्टर भी आ वो ठीक हो जाएंगे ये बीस तारीक के बात है उन्निस को उनको जहर दिया गया था बीस के बाद एककईस बाईस तेईस चौबिस पच्चीस तक कोई माकूल इलाज नहीं हुआ चप्विस को हालत बिलकुल खराब हो गई तब इन लोगों ने खुद सुपरेटरिनेंट से मे वाईस के आदुसार उनको मेडिकल कालेज भेजा मेडिकल कालेज के डाक्टरों ने उनकी गंभीर इस्तिती को देख करके तुरंत आईस्यू में उनको अड्मिट किया उनकी गहन परिक्षण हुए एलाज शुरू हुआ हम लोगों को एक टेलीगराम भेजा उन्होंने हमा मेडिकल कालेज जाईए मैंने वो टेलीगराम पढ़ा सुपर्टेंडन की तरफ से टेलीगराम था हम लोग तुरंत आदे घंटे के अंदर बादा के लिए निकल लिए आठ घंटे का सफर है बादा पहुंचे मेडिकल कालेज गए तो उस समय मुक्तार से जब मुलाकात का म नहीं कराए जिसका नतीजा हुआ जहर असर कर गया है मैं बहुत कमजोर हो गया हूं मेरा पेट बहुत भूल गया है गैस बहुत बन रही है और मुझे घबराहट होती है पसीना होता है अपनी तकलीफें फिर बताए कि कल मैं गिर गया था मुर्चित हो गया था तो जेल के लोगों ने फिर हमको यहां आस्पिटल भेजा है यह सारी जो बाते आप कह रहे हैं जो सरकार का जेल है प्रशासन है उसकी निगरानी में वो जेल में थे सरकार की जेल है उसमें वो कैदी थे तो यह सारे जो आप बातें कह रहे हैं तो इसके पीछे का कारण क्या है देखिए हमने पहले भी कहा अब भी बता रहा हैं कि पूरी सरकार और सरकार की मिशिनरी ये लगाई गई है कि किसी भी तरह से मुक्तार को खत्म किया जाए और बिर्जेश सिंग और तिर्भुण सिंग जो बहुत बड़े माफिया डान है उत्तरप्रदेश नहीं राश्टी जो दाउद इबराहीम के भी को अक्यूजड हैं बांबी जेजे हास्पीटल कांड में उनके विरुद एक मुकदमा था जिसमें मुक्तार वादी मुकदमा था 15 जुलाई 2001 को उनके उपर आक्रमण हुआ था उस आक्रमण में इनके गारी में बैठे हुए इनके गनर और हुए थी उस मुकदमे का ट्राइल अब शुरू हो गया है बाईस तेईस साल के बाद तो उसको बचाने के लिए तो एक कोशिश ये किया आगया मिली भगत से सरकार और अपरादियों की सबकी उन लोगों ने ये किया कि एक जूट्या मुकदमा दर्ज कराया गया एक घटना का दूसरा मुकदमा दूसरी कहानी के साथ कि वो जो 2001 में घटना हुई थी वास्तविक्ता यह है कि वो जो उसमें हमलावर मारा गया उसको दिखाये गया है कि इसको मुक्तार अंसारी के ड्राइवर और दो-तीन लोग गय थे और बकसर जिले में किसी गाउं में को उठा लाए थे ब्रिजेस को बचाने के लिए सब काम किया और उसमें मुल्जिम सारे गवाहों को बना लिया गया जो इंजड विटनेस थे नौ लोगों को गोली लगी थी जो इंजड विटनेस थे दो मर गय थे नौ इंजड विटनेस थे उनको मुल्जिम बना दिया कि गवाही से बाज आ जाएंगे उसके बावजूद गवाही चलती रही है कोट ने आडर किया मुखतार को पेश किया जाए गवाही के लिए अब योजन के गवाह के हिस्यत से वादी मुकदमा पेश किया जाए और गिरिश सची और चिफ सेगरेटरी तक को पतर लिखा लेकिन ये लोग नहीं पेश किये बहानाबाजी फोर्स लबो लुबाब क्या है लबो लबाब बिरिश सिंग तिर्भोन सिंग को बचाने का मकसद है उनके विरुद सारे मुकदमे गवाहों को तोड के या खरीत के या धमका के या अब्योजन की मिली भगत से उनको एक तरफ से क् मुकदमा था जिसमें उन्हें भाय था कि मुक्तारन सारी गवाही करेंगे वो न बिकेंगे न डरेंगे तो बिर्जेश सिंग और तिर्भोन सिंग को बचाने का सपना पूरा नहीं हो पाएगा और इसलिए उन लोगों ने एक सूनियोजित घटना करम के तहत किन लोगों न सरकार में बैठे हुए लोग, आड्मिस्टेशन में बैठे हुए लोग, जेल परशासन में बैठे हुए लोग और बिर्जेश और तिर्भोन की टीम के लोग, ये सब लोगों ने मिल करके घटना अंजाम दिया है, डाक्टर ने कहा कि हम लोग इनका एलाज कर रहे हैं, ती ज्या करते हैं, आप मेबसिन के हैं, यह क्के लया हम सर्जन हैं, तो हमने कहा कहे की सर्जरी करते हैं, सर्जन तो IP आर्थोपेटिक भी होता है, सरजन तो नियूरोलोजी में भी है, काड़ी अलो, आप क्या हैं, तो कहा हारनिया वगएरग 같습니다, तो हमने कहा कि तो यह मुफ़ सरजरी का कोई मामला नहीं है, फिर भी हमको इंचार्ज बनाए गया है, तो हम जो घोरा, तो हमने का मेडिसिन का आप क्या करते हैं, कहे हम टेली फून से अपने मित्र डाक्टरों से सला करके तब दवा देते हैं, तो हमने कहा कि अभी क्या इस्थिति है, तो कहे देखिए है थे तो बेहोस थे, और हम उमीद कर रहे हैं कि जल्दी दो-तीन दिन में इनको कंट्रोल कर लेंगे, हमका अगर कंट्रोल के बाहर हो, तो इसको रीफर कर दीजिएगा, और अगर ये समस्या होगी कि कि किसी बड़े आस्पिटल में भेजेंगे, तो खर्च कौन बहन तो परिजन खर्च बहन करने के लिए तयार है, मैं लिख के दे दे रहा हूं, आप समय रहते रीफर कर दीजिएगा, ऐसा नहो कि यहां की दवा से उनको फाइदा भी नहों, और इस तरह की इस्थिति है कि वो कहते हैं उनको जहर हुआ है, मुझसे आज भी कहा है, यहीं आ पास्ते ही में थे, दो घंटा हुआ बस वहां से चले हुए, जब तक बताया गया कि सभी डाक्टरों ने उनको लिख दिया कि यह फिट हैं, और वील्चेयर पर बैठा करके, जो आदमी अपनी पैलों पर खड़े होने की इस्तिति में नहीं था, जो अपने दम पर बेड़ पर बैठने की इस्तिति में नहीं था, उसको फिट घोसिट करके, सीधे आई सीउ से जेल के अंदर डाल दिया गया, और मीडिया के माद्यम से एक खबर चलवाई गई कि मुक्तार बिल्कुल फिट हो चुके हैं, सारे टेस्ट उनके हो गया है, कोई रोग नहीं है, अगर को कोई रोग नहीं था, तो चौविस घंटा बीतने के बाद, ऐसा घातक अटेक कैसे आ गया, जिसमें उनकी जानी चली गई, अगर वो फिट थे, और मेडिकल कालेज के नव डाक्टर उनको फिट घोशित कर रहे हैं, तो चौविस घंटे के अंदर ये क्या हो गया, आप ही क कश्टडी में है, रिस्पॉंसिविल्टी आपकी है, वो डाक्टर जो हम से कह रहा है कि हम दो तीन दिन में इनको ठीक कर लेंगे, नहीं तो रिफर कर देंगे, उस डाक्टर से आपने उसी दिन, जिस दिन मेरी बात हुँ, इसके दो घंटे के बाद लिखवा लिया, कि ये कहने की बहुत वो नहीं है, वो शायद उन्हें नहीं पता है, और वो यहीं कह रही थी कि अब जत्ते लोग मिट्टी दे लिए, बस और लोग मिट्टी नहीं देंगे, हमने का ये क्यों आप इसके लिए थोड़ी रोक सकते हैं कि कोई अपने धार्मिक जो सिष्टम है, एक बार हुआ है, जब यहां करोना लगा था, तब भी ऐसा थोड़ी था कि लोग खुद से ही भीड़ दे के नहीं जाते थे, डर गए थे, घर के परिवार के लाश और जनाजे को लोग जलाते नहीं थे, इसे ही परवाह करके जल परवाह भाग जाते थे, और जेसी भी से गड़ा खुद फिर आपने क्या का? मैंने का यह कोई उलंगन नहीं है, इसकी परमीशन की अवशक्ता नहीं है, हम उनके परिजन हैं और उनकी मिट्टी हुई है, तो मिट्टी देने के लिए दूर दरास से जो हमारे रिष्टे नाते अजीज कारीब सबाय हुए हैं, वो एक लोग प्रिया आदमी थे, हमारा परिवार एक बहुत पुराना एतिहासिक परिवार है, मुख्तार अंसारी की इस असवभाविक मौत से, जो कहीं न कहीं मिली भगत से सबके हुई है, तो इस घटना से लोगों में कितना आक्रोश है, इसका अंदाजा तो आप कहीं भी स अंदाज देख लीजिए, फिर तूतू मैं में एक तरीके से नोग जोक हुई, नयूआ नयूआ तूतू मैं में नोग जोक थोक ने, उनका कहना था कि आचार संगिता लागु है, दफाँ क्वालिस लागु है, परमिशन लेना चाहिए, हम का यार मुर्दा दफन करने, म शौयत्रा निकालने या जनाजह ले ले जाके जनाजे की नमाज पढ़ने। इसके लिए मैं नहीं समझता कि पर्मिशन किया वच्छता है। ये हमारे धार्मिक प्रियोजन है। इसको हम कर रहे हैं। हम पुरा सहयोग कर रहे थे। हमने बहुत सहयोग किया है। जिस तरह से लोगों ने चाहा उस तरह से सब कुछ किया है इड़ बहुत थी इसी से तो उपर से डाट पड़ रही थी कि एत्ते लोग आये कैसे तो अब उसके लिए हम क्या कर सकते हैं आप बताइए जो जहां सुन रहा वो चल दे रहा है उसकी सहनभूती मुखतारन सारी उनके परिवार के परती है कि इन लोगों के साथ बड़ा अन्याय हुआ है अब आप घुरुप तडप करके उसको रोक दीजिए सारी रात कल से पूरे चप्पे चप्पे पे रोका गया है अब लोग आ रहे हैं हम तो कोई को बुलाने नहीं हमसे तो जिन लोगों ने पूछा कह बज़े मि हैं उसकता थी गये हैं लोग हम समझते हैं कि पचीस बिस पर्सेंट लोग मिट्टी दे पाए हैं 80 पर्सेंट लोग तो बिना मिट्टी दिये अभी लवड गये हैं एक सवाल आखरी है कि दस बीस परसेंट भी लोग जो आए हुए हैं कहां कहां से आए हुए हैं उनको घुलूप तड़प से भगा दिया जाए तो ये मनासिब नहीं है नाजाएज है उस सरकार या सरकार की मनशा के अनुसार कोई परशासनी का अधिकारी भी ऐसा करता है तो वो देश के कानून सम्मिधान के खिलाफ है ये पहले ऐसी सरकार है और पहले ऐसी सरकार के कुछ आएसे अधिकारी आएसे समच के उनके समर्थक हैं जो जिस कारवाई को आम जनता में घेर्णा की दिरिश्ट से देखा जा रहा उस कारवाई को उपनी उपलब्धी मानते हैं खाम्याजा जंग जमीन कुर्क कर दें नजाइस तरीके से जूटे मुकदमें फसा दें खूब धेडोरा पीठें बुल्डोजर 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 नाम रखलें बाबा बुल्डोजर सभा अस्थर पर बुल्डोजर खड़ा करके लोगों को दराया जाए कि ये देखो बुल लिए है तो इस लोक सभा के चुनाओं में अहंकार तो देखिए कंश को भी अहंकार था जो उसने यह तरीका बना लिया था कि जो उसका विरोध करेगा मतुरा का राजा वो उसको जेल में डाल देगा या माड डालेगा उसने अपने बाप को जिन्हों ने उसके गलत नीतियों और उसकी जातियों का विरोध किया तो उसने पिता को जेल में डाल दिया था लेकिन आखिर उसकी सत्ता का और उसका भी अंथुआ तो जब तक कोई कंश वाला नशा किसी के उपर है तो ये नशा भी उतरेगा ऐसा थोड़ी है कि नहीं उतरेगा इसको भी उतरना है 24 में लोकसभा का क्या परिणाम होगा गाजीपूर में जो 37 भाजपा के लोग जानते हैं सूची आई थी 195 आदमी की घुशना आई थी कि 400 सीड जीतेंगे उत्तर प्रदेश में सूची आई थी 55 लोगों की और घुशना कर दी थी कि 80 सीड जीत रहें और अभी तक नाम बताने कि इस्तिती में नहीं है कि गाजीपूर बलिया में कौन चुनाव लड़ेगा मेरे पास पोखता सुबूत है कि मुखतार को जेल में जहर दिया गया मुखतार ने खुद अपने वकील के जरीय पत्र दिया उनके वकील ने कोट में वो दर्खास डाली उसके बाद कोट की तर से डायरिक्शन भी हुआ हमने उन्नीस तारीख की बात है हमने बीस तारीख को सुपरेटेंडन जेल से बात किया उन्ने कहा कि हाँ तबियत उनकी खराब है लेकिन हमने कॉल किया था हमारे अस्पताल के डाक्टर ने कहा था कि बाहर के डाक्टर बुलाए जाए तो हमने कॉल कर लिया था बाहर के दो डाक्टर आये थे और आज ही मैं उनके बैरिक में उनके सामने डक्टरों को और उनको कर दिया हूँ टेस्ट शुरू हो गया है और दवा भी शुरू हो जई है हमारे उनके बीच में जो बात हुई पूरेकार्ट पर है, आज भी हमारे पास है सक्ष के रूप में मैंने उनसे खोल के ये बात कही कि अरे सुप्रेटेनल साहब आप इत्विनान दिला रहें कि दो डाक्टर और आ गये हैं और जेल वाला भी डाक्टर है सब लोग इलाज कर रहे हैं लेकिन हमें सूचना मिली है कि उनको जहर दिया गया है खाने में और इससे पहले भी उनके सा इसा हुआ था तो उनका नहीं यह गलत बात है हम लोग खाना टेश्ट करके तब देते हैं हमने का टेश्ट करने के लिए जो बंधी रक्षक लगाया गया था और एक डिप्टी जेलर था जो उनका खाना टेश्ट करके खिलाता था लगबख 40 दिन पहले उनका खाना जो आय पड़े और मुझे मालूम है कि यह बंदीर एक छक और डिप्टी जेलर जो मुखतार के बारिक के लिए था यह दवा इलाज से ठीक नहीं हुए इनको मेडिकल कालेज में भरती कराया गया जहां उनका कई दिनों तक इलाज हुआ तो उन्होंने एक्सेप्ट किया है हाँ ऐ एक तरह से रिपोर्ट नहीं आई खाना बनाने वाला बीमार हो रहा खाना चकने वाला बीमार हो रहा खाना पकवाने का सुपर वीजन करने वाला बीमार हो रहा और मुखतार ने यह सारी बाते हमको फून से बताई थी तब ही हमने सुपर ट्रेनर से कहा उन्होंने हम से कहा है बाहरी डाक्टर भी आ गया वो ठीक हो जाएंगे ये बीस तारीक के बात है उननीस को उनको जहर दिया गया था बीस के बाद एककईस बाईस तेईस चौबिस पच्चीस तक कोई माकूल एलाज नहीं हुआ चब्विस को हालत बिल्कुल खराब हो गई तब इन लोगों ने खुद सुपरेटेंट से मेरी बात हुई है उसका भी रेकार्ड मेरे पास है दो बज़े रात में जेल सुपरेटेंट ने डाक्टरों के एडवाईज के आदुसाद उनको मेडिकल कालेज भेजा मेडिकल कालेज के डाक्टरों ने उनकी गंभीर इस्थिती को देख करके तुरंत आईस्यू में उनको अड्मिट किया उनकी गहन परिक्षण हुए इलाज शुरू हुआ हम लोगों को एक टेलीगराम भेजा उन्होंने हमारे मुहमदाबाद थाने पे यहां से पुलिस के लोग आए उनका मुक्तार साथ बहुत सक्त बीमार है यह टेलीगराम है और आप ततकाल बांदा मेडिकल कालेज जाईए मैंने वो टेलीगराम पढ़ा सुपर्टेंडर्ड की तरफ से टेलीगराम था हम लोग तुरंत आदे घंटे के अंदर बादा के लिए निकल यह आठ गंटे का सफर है बांदा पहुंचे मेडिकल कालेज गए तो उस समय मुक्तार से जब मुलाकात का मौका मिला तो वो होश में थे और उन्होंने हमको फिर वही बात कही कि भाया हमने आपको बताया था ना हमको यह सब जहर दे दिये हैं और हमारा इलाज यह गंभीर होके नह मुझे घबराहट होती है पसीना होता है अपनी तकलीफें फिर बताए कि कल मैं गिर गया था मुर्चित हो गया था तो जेल के लोगों ने फिर हमको यहां आस्पिटल भेजा है तो यह सारी जो बाते आप कह रहे हैं जो सरकार का जेल है प्रशासन है उसकी निगरानी में वो जेल में थे सरकार की जेल है उसमें वो कैदी थे तो यह सारे जो आप बातें कह रहे हैं तो इसके पीछे का कारण क्या देखिए हमने पहले भी कहा आप भी बता रहे हैं कि इसी भी तरह से मुक्तार को खत्म किया जाए और बिर्जेश सिंग और तिर्भुवन सिंग जो बहुत बड़े माफिया डान है उत्तरप्रदेश नहीं राश्टी अस्तर के जो दाउद इबराहीम के भी को अक्यूजड हैं बांबी जेजे हास्पीटल कांड में उनके विरु और हमलावरों की तरफ से भी एक व्यक्ती जो बचाओं में की गई जवाबी फाइरिंग में मारा गया था मौके पे तीन लोगों की मौत हुई थी उस मुकदमे का ट्राइल अब शुरू हो गया है 22-23 साल के बाद तो उसको बचाने के लिए तो एक कोशिश ये किया गया मि एक घटना का दूसरा मुकदमा दूसरी कहानी के साथ कि वो जो 2001 में घटना हुई थी वास्तविक्ता यह है कि वो जो उसमें हमलावर मारा गया उसको दिखाये गया है कि इसको मुक्तार अंसारी के ड्राइवर और दो-तीन लोग गय थे और बकसर जिले में किसी गाउं में उठा लाए थे ब्रिजेस को बचाने के लिए सब काम किया और उसमें मुल्जिम सारे गवाहों को बना लिया गया जो इंजड विटनेस थे नौ लोगों को गोली लगी थी जो इंजड विटनेस थे दो मर गय थे नौ इंजड विटनेस थे उनको मुल्जिम बना दिया कि ग नावजूद गवाही चलती रही है। कोट ने आडर किया मुखतार को पेश किया जाए गवाही के लिए। अब योजन के गवाह के हैसित से वादी मुकदमा पेश किया जाए। और गिरिस सची और चिफ सेग्रेटरी तक को पतर लिखा। लेकिन ये लोग नहीं पेश किये। बहानबाजी फोर्ट लबो लबाब बिर्जेश सिंग तिर्भोन सिंग को बचाने का मकसद है। उनके सारे मुकदमे गवाहों को तोड़ के या खरीत के या धमका के या अब योजन की मिली भगत से उनको एक तरफ से क्लीन चिट मिलती चली जा रही है। ये एक मुकदमा तो बिर्जेश सिंग और तिर्भोन सिंग को बचाने का सपना पूरा नहीं हो पाएगा। और इसलिए उन लोगों ने एक सूनियोजी घटना करम के तहट किन लोगों ने सरकार में बैठे हुए लोग, आड्मिस्टेशन में बैठे हुए लोग, जेल परशासन में बैठे ह लोग, ये सब लोग उने मिल करके घटना अंजाम दिया है, डाक्टर ने कहा कि हम लोग इनका एलाज कर रहे हैं, तीन डाक्टरों का पैनल है, लेकिन जब हमने कहा कौन लोग हैं हम मिल लें, तो हमारे सामने जो दो लोग आए वो फार्मेसिस्ट थे, और एक जो डाक्टर इंचार्ज थे, उनके हमने पूछा कि आप क्या करते हैं, आप मेडिसिन के हैं, या कहने हम सर्जन हैं, तो हमने कहा कहे की सर्जरी करते हैं, सर्जन तो आर्थोपेटिक भी होता है, सर्जन तो निरोलोजी में भी है, काडियोलोजी, आप क्या हैं, तो कहा हारनिया वगएर तो हमने कहा कि तो यह मुखतार का इलाज आप ही हेड हो तो आपके समझ से कैसा है तो उन्होंने कहा कि देखिए इनको सरजरी का कोई मामला नहीं है फिर भी हमको इंचार्ज बनाए गया है तो हम जो गोरा तो हमने कहा मेडिसिन का आप क्या करते हैं कहें हम टेलीफून से अपने मित्र डाक्टरों से सला करके तब दवा देते हैं तो हमने कहा कि अभी क्या इस्तिति है तो कहें देखिए होश में हैं आये थे तो बेहोश थे और हम उमीद कर रहे हैं कि जल्दी दो-तीन दिन में इनको कंट्रोल कर लेंगे हमका अगर कंट्रोल के बाहर हो तो इसको रीफर कर दीजेगा और अगर ये समस्या होगी कि कि किसी बड़े आस्पिटल में भेजेंगे तो खर्च कौन बहन करेगा तो परिजन खर्च बहन करने के लिए तयार हैं मैं लिक के दे दे रहा हूँ आप समझ रहते रीफर कर दीजेगा ऐसा नहो कि यहां की दवा से उनको फाइदा भी नहो और इस तरह की इस्थिति है कि वो कहते हैं उनको जहर हुआ है मुझसे आज भी कहा है यहीं आस्पिटल में भी कहा है तो उनका ने मैं समझ रहते हुए अगर ऐसी इस्थिति आएगी तो रीफर कर दूगा हम लोग मिल करके आए अब रास्ते में थे दो घंटा हुआ बस वहां से चले हुए जब तक बताया गया कि सभी डाक्टरों ने उनको लिख दिया कि ये फिट हैं और वीलचेयर पर बैठा करके जो आदमी अपनी पैनों प से जेल के अंदर डाल दिया गया और मीडिया के माद्यम से एक खबर चलवाई गई कि मुखतार बिल्कुल फिट हो चुके हैं सारे टेस्ट उनके वो गया है कोई रोग नहीं है अगर कोई रोग नहीं था तो चौविस घंटा बीतने के बाद ऐसा घातक अटेक कैसे आ गया जिसमें उनकी जानी चली गई अगर वो फिट थे और मेडिकल कालेज के नव डाक्टर उनको फिट घोशित कर रहे हैं तो चौविस घंटे के अंदर ये क्या हो गया आप ही के कश्टडी में है रिस्पॉंसविल्टी आपकी है वो डाक्टर जो हमसे का रहा है कि हम दो तीन दिन में इनको ठीक कर लेंगे नहीं तो रिफर कर देंगे उस डाक्टर से आपने उसी दिन जिस दिन मेरी बात हुँ इसके दो घंटे के बाद लिखवा लिया कि ये फिट है वो डाक्टर जो कह रहा है कि इनको जो समस्या है मेरे विभाग की नहीं है मैं तो सर्जन हूँ अब जत्ते लोग मिट्टी दे लिए बस और लोग मिट्टी नहीं देंगे हमने का ये क्यों आप इसके लिए थोड़ी रोख सकते हैं कि कोई अपने धार्मिक जो सिश्टम है अब आप कह सकते हैं कि किसी का शौव अगर दास अंसकार में जा रहा है एक बार हुआ है जब यहां करोना लगा था तब भी ऐसा थोड़ी था कि लोग खुद से ही भीड़ देके नहीं जाते थे डर गय थे घर के परिवार के लाश और जनाजे को लोग जलाते नहीं थे इसे ही परवाह करके जल परवाह भाग जाते थे और जैसीवी से गड़ा खुद फिर आपने क्य मैंने का यह कोई उलंगर नहीं है इसकी परमीशन की अवशक्ता नहीं है हम उनके परिजन है और उनकी मिट्टी हुई है तो मिट्टी देने के लिए दूर दरास से जो हमारे रिष्टे नते अजीज कारीब सबाय हुए हैं वो एक लोग प्रिया आदमी थे हमारा परिवार एक बहुत पुराना एतिहासिक परिवार है मुखतार अंसारी की इस असवभाविक मौत से जो कहीं न कहीं मिली भगत से सबके हुई है तो इस घटना से लोगों में कितना आक्रोश है इसका अंदाजा तो आप कहीं भी साज देख लीजे तो तू तू मैं में एक तरीके से शोक हुई नै नै तू तू मैं में नोग जोक नहीं उनका कहना था कि आचार संगिता लागू है दफा़ चोवालिस लागू है परमीशन लेना चाहिए हम का यार मुर्दा दफन करने मुर्दा जलाने शवयात्रा निकालने या जनाज़ा ले जाके जनाज़े की नमाज किया है जिस तरह से भी लोगों ने चाहा उस तरह से सब कुछ किया है इड़ बहुत थी इसी से तो उपर से डांट पड़ रही थी कि एत्ते लोग आये कई से तो अब उसके लिए हम क्या कर सकते हैं आप बताईए जो जहां सुन रहा वो चल दे रहा है उसकी सहनभूती मुख तारंसारी और उनके परिवार के परती है कि इन लोगों के साथ बड़ा अन्याय हुआ है अब आप घुरुप तडप करके उसको रोक दीजिए सारी रात कल से पूरे चप्पे चप्पे पे रोका गया है अब लोग आ रहे हैं हम तो कोई को बुलाने नहीं हमसे तो जिन लो तो लोगों में उच्छुकता थी गए हैं लोग हम समझते हैं कि पचीस बीस परसेंट लोग मिट्टी दे पाए हैं असी परसेंट लोग तो बिना मिट्टी दिये अभी लवड गये हैं एक सवाल आखरी है अगर कोई ये चाहता है कि दस बीस परसेंट भी लोग जो आए कहां से आए हुए हैं उनको घुरुप तलब से भगा दिया जाए तो ये मनासिब नहीं है नाजाएज है उस सरकार या सरकार की मनशा के अनुसार कोई परशासनी का अधिकारी भी ऐसा करता है तो वो देश के कानून और सम्मिधान के खिलाफ है ये पहले ऐसी सरकार है और ऐसी सरकार के कुछ ऐसे अधिकारी और ऐसे समच के उनके समर्थक हैं जो जिस कारवाई को आम जनता में घेना की दिरिश्ट से देखा जा रहा उस कारवाई को उपनी उपलब्धी मानते हैं खाम्यादा भुगते हैं ये बुल्डोजर लेके किसी का घर गिरा दें स्कूल गिरा दें अस्पताल गिरा दें जंग जमीन कुर्क कर दें नजाइस तरीके से जूटे मुकदमें फसा दें खूब धेडोरा पीठें बुल्डोजर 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 नाम रखनें बाबा बुल्डोजर सभा अस्थर पर बुल्डोजर खड़ा करके लोगों को दराया जाए कि ये देखो बुल्डोजर ये है यही वो है पड़ाम क्या होता है गाजीपूर में साथ विदान सभा की सीटे हैं शुन्य मिली थी भाजपा के खाते में शुन्य अगर आँख नहीं खुली है तो इस लोक सभा के चुनाओं में अहंकार तो देखिए कंश को भी अहंकार था जो उसने ये तरीका बना लिया था कि जो उसका विरोध करेगा मतुरा का राजा वो उसको जेल में डाल देगा या माड डालेगा उसने अपने बाप को जिन्होंने उसके गलत नीतियों और उसकी जातियों का विरोध किया तो उसके पिता को जेल में डाल दिया था लेकिन आखिर उसकी सत्ता का और उसका भी अंथुआ तो जब तक कोई कंश वाला नशा किसी के उपर है तो यह नशा भी उत्रेगा ऐसा थोड़ी है कि नहीं उत्रेगा इसको भी उतरना है लोकसभा का क्या परिणाम होगा गाजीपूर में? मुख्तार ने खुद अपने वकील के जरीए पत्र दिया उनके वकील ने कोट में वो दर्खास डाली उसके बाद कोट की तरफ से डारिक्शन भी हुआ हमने उन्नीस तारीख की बात है हमने बीस तारीख को सुप्रेटेंडन्ट जेल से बात किया उन्होंने कहा कि हाँ तबियत उनकी खराब है लेकिन हमने कॉल किया था हमारे अस्पताल के डाक्टर ने कहा था कि बाहर के डाक्टर बुलाए जाए तो हमने कॉल कर लिया था बाहर के दो डाक्टर आये थे और आज ही मैं उनके बैरिक में उनके सामने डाक्टरों को और उनको कर दिया हूँ टेस्ट शुरू हो गया है और दवा भी शुरू हो जई है हमारे उनके बीच में जो बात हुई वो रिकार्ट पर है आज भी हमारे पास है साक्ष के रूप में मैंने उनसे खोल के ये बात कही कि अरे सुप्रेटरेनल साहब आप इत्मिनान दिला रहें कि दो डाक्टर और आ गये हैं और जेल वाला भी डाक्टर है सब लोग इलाज कर रहे हैं लेकिन हमें सूचना मिली है कि उनको जहर दिया गया है खाने में और इससे पहले भी उनके सा इसा हुआ था तो नुन का नहीं यह गलत बात है हम लोग कि खाना टेश्ट करके तब देते हैं हमने का टेश्ट करने के लिए जो बंधी रक्षक लगाया गया था और एक डिप्टी जेलर था जो उनका खाना टेश्ट करके खिलाता था लगभक 40 दिन पहले उनका खाना जो पड़े और मुझे मालूम है कि ये बंधी रक्षक और डिप्टी जेलर जो मुक्तार के बारिक के लिए था ये दवा इलाज से ठीक नहीं हुए इनको मेडिकल कालेज में भरती कराया गया जहां उनका कई दिनों तक इलाज हुआ तो उन्होंने एक्सेप्ट किया है हाँ ऐ एक तरह से रिपोर्ट नहीं आई खाना बनाने वाला बीमार हो रहा खाना चकने वाला बीमार हो रहा खाना पकवाने का सुपर वीजन करने वाला बीमार हो रहा और मुक्तार ने ये सारी बाते हमको फून से बताई थी तब ही हमने सुपर ट्रेनर से कहा तो उन्होंने हम से का कि देखिए हमने अब जो शुरू किया है बाहरी डाक्टर भी आ गया वो ठीक हो जाएंगे ये बीस तारीक के बात है उन्निस को उनको जहर दिया गया था बीस के बाद 21, 22, 23, 24, 25 तक कोई माकूल इलाज नहीं हुआ 26 को हालत बिलकुल खराब हो गई तब इन लोगों ने खुछ सुपरेटरिनेंट से मेरी बात हुई है उसका भी रेकार्ड मेरे पास है दो बजे रात में जेल सुपरेटरिनेंट ने डाक्टरों के एडवाईज के आजनुसाद उनको मेडिकल कालेज भेजा मेडिकल कालेज के डाक्टरों ने उनकी गंभीर इस्थिती को देख करके तुरंत आईस्यू में उनको अड्मिट किया उनकी गहन परिक्षण हुए एलाज शुरू हुआ हम लोगों को एक टेली ग्राम भेजा उन्होंने हमारे मुहमदाबाद थाने पे यहां से पुलिस के लोग आए उनका मुखतार साथ बहुत सक्त बीमार है यह टेली ग्राम है और आप ततकाल बांदा मिडिकल कालिज जाईए है मैंने वो टेली ग्राम पढ़ा सुपर्टेंडन की तरफ से टेली ग्राम था हम लोग तुरंत आदे घंटे के अंदर बांदा के लिए निकल लिए आठ घंटे का सफर है बांदा पहुंचे मिडिकल कालिज गए तो उस समय मुखतार से जब मुलाकात का मुखा मिला तो वो होश मे थे और उन्होंने हमको फिर वही बात कही कि भाया हमने आपको बताया था ना हमको ये सब जहर दे दिये हैं और हमारा इलाज ये गंभीर होके नहीं कराए जिसका नतीजा हुआ जहर असर कर गया है मैं बहुत कमजोर हो गया हूं मेरा पेट भूल गया है गैस बहुत बन रही है और मुझे घबराहट होती है, पसीना होता है, अपनी तकलीफें फिर बताए कि कल मैं गिर गया था, मुर्चित हो गया था, तो जेल के लोगों ने फिर हमको यहां आस्पिटल भेजा है, तो यह सारी जो बाते आप कह रहे हैं, जो सरकार का जेल है, प्रशासन है, उसकी निगरान में वो जेल में थे, सरकार की जेल है, उसमें वो कैंदी थे, तो यह सारे जो आप बातें कह रहे हैं, तो इसके पीछे का कारण क्या है? देखिए हमने पहले भी कहा, अब भी बता रहे हैं कि पूरी सरकार और सरकार की मिशिनरी, यह लगाई गई है कि किसी भी तरह से मुक्तार को खत्म किया जाए, और बिर्जेश सिंग और तिर्भून सिंग जो बहुत बड़े माफिया डान है, उत्तरप्रदेश नहीं, पंदरह जुलाई 2001 को उनके उपर आक्रमण हुआ था, उस आक्रमण में इनके गाड़ी में बैठे हुए इनके गनर और रुस्ता मुर्फ बाबू मारा गया था, और हमलावरों की तरफ से भी एक व्यक्ति जो बचाओं में की गई जवाबी फाइरिंग में मारा गया था, म मिली भगत से सरकार और अपरादियों की सबकी, उन लोगों ने ये किया कि एक जूटिया मुकदमा दर्ज कराया गया, एक घटना का दूसरा मुकदमा, दूसरी कहानी के साथ, कि वो जो 2001 में घटना हुई थी, वास्तविक्ता ये है कि वो जो उसमें हमलावर मारा गया, उस उसको देखाया गया है कि इसको मुक्तार अंसारी के ड्राइवर और दो तीन लोग गय थे और बकसर जिले में किसी गाउं में उरहते हैं, वहां की निवासी हैं, उनको उठा लाए थे, ब्रिजेस को बचाने के लिए सब काम किया, और उसमें मुल्दिम सारे गवाहों को ब जा जाएंगे, उसके बावजूद गवाही चलती रही, कोट ने आडर किया मुक्तार को पेश किया जाए गवाही के लिए, अब योजन के गवाह के हैसित से वादी मुकदमा पेश किया जाए, और गिरिस सच्चु चिफ सग्रेटरी तक को पतर लिखा, लेकिन ये लोग न पोड़ के या खरीत के या धमका के या अब योजन की मिली भगत से उनको एक तरफ से क्लीन चिट मिलती चली जा रही है, ये एक मुकदमा था, जिसमें उन्हें भाहे था कि मुक्तारन सारी गवाही करेंगे, वो न बिगेंगे न डरेंगे, तो पिरजेश सिंग और तिरभ करकार में बैठे हुए लोग, आइडमिस्टेशन में बैठे हुए लोग, जेल परशासन में बैठे हुए लोग, और बिरजेश और तिरभुन की टीम के लोग, ये सब लोग उने मिल करके ये घटना अंजाम दिया है, डाक्टर ने कहा कि हम लोग इनका इलाज कर रहे हैं, तीन डाक्टरों का पैनल है, लेकिन जब हमने कहा कौन लोग हैं हम मिल लें, तो हमारे सामने जो दो लोग आए वो फार्मेसिस्ट थे, और एक जो डाक्टर इंचार्ज थे, उनके हमने पूछा कि आप क्या करते हैं, आप मेडिसिन के हैं, ये कह नहीं हम सर्जन हैं, तो हम हमने कहा कि तो ही मुखतार का इलाज आप ही हेड हो, तो आपके समझ से कैसा है, तो उन्होंने कहा कि देखिए इनको सरजरी का कोई मामला नहीं है, फिर भी हमको इंचार्ज बनाए गया है, तो हम जो घुरा, तो हमने कहा मेडिसिन का आप क्या करते हैं, कहे हम टेली फून स सला करके तब दवा देते हैं, तो हमने कहा कि अभी क्या इस्तिती है, तो कहें देखिए होश में हैं, आए थे तो बेहोश थे, और हम उमीद कर रहे हैं कि जल्दी दो-तीन दिन में इनको कंट्रोल कर लेंगे, हम का अगर कंट्रोल के बाहर हो, तो इसको रीफर कर दीजेग और अगर ये समस्या होगी कि कि किसी बड़े आस्पिटल में भेजेंगे, तो खर्च कौन बहन करेगा, तो परिजन खर्च बहन करने के लिए तयार हैं, मैं लिख के दे दे रहा हूं, आप समय रहते रीफर कर दीजेगा, ऐसा नहों कि यहां की दवा से उनको फाइदा भी अगर ऐसी इस्थिति आएगी तो रीफर कर दूगा, हम लोग मिल करके आए, अब रास्ते ही में थे, दो घंटा हुआ बस वहां से चले हुए, जब तक बताया गया कि सभी डाक्टरों ने उनको लिख दिया कि ये फिट हैं, और वील चेयर पे बैठा करके, जो आदमी अप जेल के अंदर डाल दिया गया, और मीडिया के मादम से एक खबर चलवाई गयी कि मुक्तार बिल्कुल फिट हो चुके हैं, सारे टेस्ट उनके वो गया है, कोई रोग नहीं है, अगर कोई रोग नहीं था, तो चौविस घंटा बीतने के बाद, ऐसा घाता का टैक कैसे आ ग होशित कर रहे हैं, तो चौविस घंटे के अंदर ये क्या हो गया, आप ही के कश्टडी में है, रिस्पॉंस्विल्टी आपकी है, वो डाक्टर जो हम से कह रहा है कि हम दो तीन दिन में इनको ठीक कर लेंगे, नहीं तो रिफर कर देंगे, उस डाक्टर से आपने उसी दिन जिस दिन मेरी बात हुँ, इसके दो घंटे के बाद लिखवा लिया, कि ये फिट है, वो डाक्टर जो कह रहा है कि इनको जो समस्या है, मेरे विभाग की नहीं है, मैं तो सर्जन हूँ खाक के दरमियान आप में और यहां के जिलाधिकारी में बहुत तूतुमे में हुआ, बहुत जोर जबर जस्ती हुई, क्या कुछ कहने कि बहुत वो नहीं है, वो शायद उन्हें नहीं पता है, और वो यहीं कह रही थी, कि अब जत्ते लोग मिट्टी दे लिए, बस और लो धार्मिक जो सिश्टम है, अब आप कह सकते हैं, क्या किसी का शोव अगर दासंसकार में जा रहा है, एक बार हुआ है, जब यहां करोना लगा था, तब भी ऐसा थोड़ी था कि लोग खुद से ही भीड़ दे के नहीं जाते थे, डर गय थे, घर के परिवार के लाश और जन ने का ये कोई उलंगर नहीं है, इसकी परमीशन की अवशक्ता नहीं है, हम उनके परिजन हैं, और उनकी मिटी हुई है, तो मिटी देने के लिए दूर दरास से, जो हमारे रिष्टे नते अजीज कारीब सबाय हुए हैं, वो एक लोग प्रिया आदमी थे, हमारा परिवार एक बहुत पुराना एतिहासिक परिवार है, मुखतार अंसारी की इस असवभाविक मौत से, जो कहीं न कहीं मिली भगत से सबके हुई है, तो इस घटना से लोगों में कितना आक्रोश है, इसका अंदाजा तो आप कहीं भी साज देख लीजे, तो तू तू मैमें एक तरीक कैसे नोग जोग हुई, नै नै तू मैमें नोग जोग नहीं, उनका कहना था कि आचार संगिता लागू है, दफा चवालीस लागू है, पर्मिशन लेना चाहिए, हम का यार, मुर्दा दफन करने, मुर्दा जलाने, शवयात्रा निकालने, या जनाजा ले जाके जनाजे की नमाज पढ़ने, इसके लिए मैं नहीं समझता कि कोई पर्मिशन किया वशक्ता है, ये हमारे धार्मिक प्रियोजन है, और इसको हम कर रहे हैं, हम पूरा सहयोग कर रहे थे, हमने बहुत सहयोग किया है, जिस तरह से भी लोगों ने चाहा, उस तरह से सब कुछ किया है, ली वो चल दे रहा है, उसकी सहनभूती मुखतारन सारी और उनके परिवार के परती है कि इन लोगों के साथ बड़ा अन्याय हुआ है, अब आप घुरुप तडप करके उसको रोक दीजिये, सारी रात कल से पूरे चपे चपे पे रोका गया है, अब लोग आ रहे हैं, हम तो क वहां से पुस्माटम लाश आते आते, रात में तो डेड़ बज़े आई है, तो लोगों में उसकता थी, गए हैं लोग, हम समझते हैं कि पचीस, बीस परसेंट लोग मिट्टी दे पाए हैं, असी परसेंट लोग तो बिना मिट्टी दिये, अभी लोड गये हैं, एक सवाल दिया जाये, तो ये मनासिब नहीं है, नाजायज है, उस सरकार या सरकार की मनशा के अनुसार, कोई परशासनिक अधिकारी भी ऐसा करता है, तो वो देश के कानून और सम्मिधान के खिलाफ है, ये पहले ऐसी सरकार है, और पहले ऐसी सरकार के कुछ आईसे अधिकारी और उनके समर्थक हैं जो जिस कारवाई को आम जनता में घेना की दिरिश्ट से देखा जा रहा उस कारवाई को उपनी उपलब्धी मानते हैं खाम्यादा भुगतते हैं यह बुल्डोजर लेके किसी का घर गिरा दें, इस्कूल गिरा दें, अस्पताल गिरा दें, जंग जमीन जूटे मुकदमें फसादें, खूब धेडोरा पीठें, बुल्डोजर, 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 नाम रखनें बाबा बुल्डोजर, सभा अस्थर पर बुल्डोजर खड़ा करके लोगों को दराया जाए कि यह देखो बुल्डोजर यह है, यही व अहंकार तो देखिए कंश को भी अहंकार था जो उसने ये तरीका बना लिया था कि जो उसका विरोध करेगा मत्वरा का राजा वो उसको जेल में डाल देगा या माड डालेगा उसने अपने बाप को जिनोंने उसके गलत नीतियों और उसकी जातियों का विरोध किया तो उसने पिता को जेल में डाल दिया था लेकिन आखिर उसकी सत्ता का और उसका भी अन्थुआ तो जब तक कोई कंश वाला नशा किसी के उपर है तो ये नशा भी उतरेगा ऐसा थोड़ी है कि नहीं उतरेगा इसको भी उतरना है 24 में लोकसभा का क्या परिणाम होगा गाजीपूर में? मुक्तार ने खुद अपने वकील के जरीए पत्र दिया उनके वकील ने कोट में गोदर्खास डाली उसके बाद कोट की तरफ से डायरिक्शन भी हुआ हमने उन्नीस तारीख की बात है हमने बीस तारीख को सुपरेटेंडन्ट जेल से बात किया उन्ने कहा कि हाँ तबीयत उनकी खराब है लेकिन हमने कॉल किया था हमारे अस्पताल के डाक्टर ने कहा था कि बाहर के डाक्टर बुलाए जाए तो हमने काल कर लिया था बाहर के दो डाक्टर आये थे और आज ही मैं उनके बायरिक में उनके सामने डाक्टरों को और उनको कर दिया हूँ टेस्ट शुरू हो गया है और दवा भी शुरू हो जई है हमारे उनके बीच में जो बात हुई पुरेकाट पर है आज भी हमारे पास है साक्ष के रूप में मैंने उनसे खोल के यह बात कही कि डाक्ट साब अरे सुपरेटरेनल साब आप इट्विनान दिला रहें कि दो डाक्टर और आ गये हैं और जेल वाला भी डाक्टर है सब लोग इलाज कर रहे हैं लेकिन हमें सूचना मिली है कि उनको जहर दिया गया है खाने में और इससे पहले भी उनके साथ ऐसा हुआ था तो नुन का नहीं यह गलत बात है हम लोग खाना टेस्ट टोस्ट करके तब देते हैं हमने का टेस्ट करने के लिए जो बंधी रक्षक लगाया गया था और एक डिप्टी जेलर था जो उनका खाना टेस्ट करके खिलाता था और दोनों जहरी जहर का खाना खा करके बीमार पड़े और मुझे मालूम है कि यह बंदीर एक छक और डिप्टी जेलर जो मुक्तार के बारिक के लिए था यह दवा इलाज से ठीक नहीं हुए इनको मेडिकल कालेज में भरती कराया गया जहां उनका कई दिनों तक इलाज हाँ ऐसा हुआ था लेकिन सब का टेस्ट कराया गया तो किसी की रिपोर्ट आई कि फूट बाइजनिंग है किसी का रिपोर्ट आई कि गैस्टिक का मामला था किसी का कुछ है सबकी एक तरह से रिपोर्ट नहीं आई खाना बनाने वाला बीमार हो रहा खाना चकने वाला बी हो रहा है और मुखतार ने ये सारी बाते हमको फून से बताई थी तब ही हमने सुपर ट्रेनर से कहा उन्होंने हम से कहा कि देखिया हमने अब जो शुरू किया है बाहरी डाक्टर भी आ गया वो ठीक हो जाएंगे ये बीस तारीक के बात है उन्निस को उनको जहर दिया गया था बीस के बाद एककईस बाईस तेईस चौबिस पच्चीस तक कोई माकूल इलाज नहीं हुआ चपविस को हालत बिलकुल खराब हो गई तब इन लोगों ने खुछ के डाक्टरों के एडवाईस के अनुसार उनको मेडिकल कालेज भेजा मेडिकल कालेज के डाक्टरों ने उनकी गंभीर इस्तिती को देख करके तुरंत आईस्यू में उनको अड्मिट किया उनकी गहन परिक्षन हुए एलाज शुरू हुआ हम लोगों को एक टेलीग्राम भेजा उन्होंने हमारे मुहमदाबाद थाने पे यहां से पुलिस के लोग आए उनका मुखतार साथ बहुत सक्त बीमार हैं यह टेलीग्राम है और आप ततकाल बांदा मेडिकल कालेज जाईए मैंने वो टेलीग्राम पढ़ा सुपर्टेंडन की तरफ से टेलीग्राम था हम लोग तुरन आदे घंटे के अंदर बांदा के लिए निकल लिए आठ घंटे का सफर है बांदा पहुंचे मेडिकल कालेज गए तो उस समय मुखतार से जब मुलाकात का मौका मिला तो वो होश मे थे और उन्होंने हमको फिर वही बात कही कि भाया हमने आपको बताया था हम को ये सब जहर दे दिये हैं और हमारा इलाज ये गंभीर हो के नहीं कराए जिसका नतिजा हुआ जहर असर कर गया उपको के लिए और और मुझे घबराहट होती है, पसीना होता है, अपनी तकलीफें फिर बताए कि कल मैं गिर गया था, मुर्चित हो गया था, तो जेल के लोगों ने फिर हमको यहाँ आस्पिटल भेजा है. यह सारी जो बाते आप कह रहे हैं, जो सरकार का जेल है, प्रशासन है, उसकी निगरानी में वो जेल में थे, सरकार की जेल है, उसमें वो कैदी थे, तो यह सारे जो आप बातें कह रहे हैं, तो इसके पीछे का कारण क्या है? देखिए हमने पहले भी कहा अब भी बता रहा हैं कि पूरी सरकार और सरकार की मिशिनरी ये लगाई गई है कि किसी भी तरह से मुक्तार को खत्म किया जाए और बिर्जेश सिंग और तिर्भुण सिंग जो बहुत बड़े माफिया डान है उत्तरप्रदेश नहीं राश्टी इस्तर के जो दाउद इबराहीम के भी को अक्यूजड हैं बांबी जेजे हास्पीटल कांड में उनके विरुद एक मुकदमा था जिसमें मुक्तार वादी मुकदमा था 15 जुलाई 2001 को उनके उपर आक्रमण हुआ था उस आक्रमण में इनके गाड़ी में बैठे हुए इनक पर तीन लोगों की मौत हुई थी उस मुकदमे का ट्राइल अब शुरू हो गया है बाईस तेईस साल के बाद तो उसको बचाने के लिए तो एक कोशिश ये किया आगया मिली भगत से सरकार और अपरादियों की सब की उन लोगों ने ये किया कि एक जूट्या मुकदमा दर इसरी कहानी के साथ कि वो जो 2001 में घटना हुई थी वास्तविक्ता यह है कि वो जो उसमें हमलावर मारा गया उसको देखाये गया है कि इसको मुक्तार अंसारी के ड्राइवर और दो-तीन लोग गय थे और बकसर जिले में किसी गाउं में उरहते हैं वहां की निवासी हैं उ दो इंजर्ड विटनेस थे दो मर गय थे नौ इंजर्ड विटनेस थे उनको मुली मना दिया कि गवाही से बाज आ जाएंगे उसके बावजूद गवाही चलती रही है कोट ने आडर किया मुक्तार को पेश किया जाए गवाही के लिए अब योजन के गवाह के हैसित से वादी मुकदमा पेश किया जाए और गिरिस सच्चु चिफ सगरेटरी तक को पतर लिखा लेकिन ये लोग नहीं पेश किये बहा को तोड़ के या खरीत के या धमका के या अब योजन की मिली भगत से उनको एक तरफ से क्लीन चिट मिलती चली जा रही है ये एक मुकदमा था जिसमें उन्हें भाय था कि मुक्तारन सारी गवाही करेंगे वो न बिकेंगे न डरेंगे तो पिर जैस सिंग और तिर्भौन स उन्हें सरकार में बैठे हुए लोग, आडमिस्टेशन में बैठे हुए लोग, जेल परशासन में बैठे हुए लोग और बिर्जेस और तिर्भौन की टीम के लोग ये सब लोगों ने मिल करके गटना अंजाम दिया है डाक्टर ने कहा कि हम लोग इनका एलाज कर रहे हैं आप मेटस्न के हैं या कैंने हम सर्जन हैं तो हमने का है कि सर्जरि एकरते हैं सर्जन तो और अद्व्टिक क्या है तो है हरनिया वगएर तो हमने कहा कि तो यह मुख्तार का ilas you पही हेड हो तो आपके समझ से कैसा है तो उन्होंने कहा कि देखिए इनको सरजरी का कोई मामला नहीं है फिर भी हमको इंचार्ज बनाए गया है तो हम जो हो रहा है तो हमने कहा मेडिसिन का अब क्या करते है कहें हम टेलीफून से अपने मित्र डाक्टरों से सलाह करके तब दवा देते हैं तो हमने कहा कि अभी क्या इस्थिती है तो कहें देखिए होश में हैं आये थे तो बेहोश थे और हम उमीद कर रहे हैं कि जल्दी दो-तीन दिन में इनको कंट्रोल कर लेंगे हमका अगर कंट्रोल के बाहर हो तो इसको रीफर कर दीजेगा और अगर ये समस्या होगी कि कि किसी बड़े आस्पिटल में भेजेंगे तो खर्च कौन बहन करेगा तो परिजन खर्च बहन करने के लिए तयार है मैं लिख के दे दे रहा हूँ आप समझ रहते रीफर कर दीजेगा ऐसा नहो कि यहां की दवा से उनको फाइदा भी नहोँ और इस तरह की इस्थिति है कि वो कहते है उनको जहर हुआ है मुझसे आज भी कहा है यहीं आस्पिटल में भी कहा है तो उनका ने मैं समझ रहते हुए अगर ऐसी इस्थिति आएगी तो रीफर कर दूगा हम लोग मिल करके आए अभी रास्ते ही में थे दो घंटा हुआ बस वहां से चले हुए जब तक बताया गया कि सभी डाक्टरों ने उनको लिख दिया कि यह फिट है और वीलचेयर पे बैठा करके जो आदमी अपनी पेलों पे खड़े होने की इस्तिति में नहीं था जो अपने दम पर बेड़ पे बैठने की इस्तिति में नहीं था उसको फिट घोसिट करके सीधे आई सीउ से जेल के अंदर डाल दिया गया और मीडिया के मादम से एक खबर चलवाई गए कि मुखतर बिल्कुल फिट हो चुके हैं सारे टेस्ट उनके वो गया है कोई रोग नहीं है अगर कोई रोग नहीं था तो 24 घंटा बीतने के बाद ऐसा घातक अटेक कैसे आ गया जिसमें उनकी जानी चली गई अगर वो फिट थे और मेडिकल कालेज के नव डाक्टर उनको फिट घोशित कर रहे हैं तो 24 घंटे के अंदर ये क्या हो गया आप ही के कश्टडी में है रिस्पॉंसिविल्टी आपकी है वो डाक्टर जो हमसे का रहा है कि हम दो-तीन दिन में इनको ठीक कर लेंगे नहीं तो रिफर कर देंगे उस डाक्टर से आपने उसी दिन जिस दिन मेरी बात हुँ इसके दो घंटे के बाद लिखवा लिया कि ये फिट है वो डाक्टर जो कह रहा है कि इनको जो समस्या है मेरे विभाग की नहीं है मैं तो सर्जन हूँ खाक के दर्मियान आप में और यहां के जिलाधिकारी में बहुत तूमें में हुआ बहुत जोर जबरदस्ती हुई क्या कुछ कहने की बहुत वो नहीं है वो शायद उन्हें नहीं पता है और वो यही कह रही थी कि अब जत्ते लोग मिट्टी दे लिए बस और लोग मिट्टी नहीं देंगे हमने का यह क्यों आप इसके लिए थोड़ी रोक सकते हैं कि कोई अपने धार्मिक जो सिश्टम है अब आप कह सकते हैं किसी का शोव अगर दास अंसकार में जा रहा है एक बार हुआ है जब यहां करोना लगा था तब भी ऐसा थोड़ी था कि लोग खुद से ही भीड़ दे के नहीं जाते थे डर गय थे घर के परिवार के लाश और जनाजे को लोग जलाते नहीं थे इसे ही परवाह करके जल परवाह भाग जाते थे और जेसीवी से गड़ा खुद के फिर आपने क्या था मैंने का यह कोई उलंगन नहीं है इसकी परमीशन की अवश्यक्ता नहीं है हम उनके परिजन है और उनकी मिटी हुई है तो मिटी देने के लिए दूर दरास से जो हमारे रिष्टे नते अजीज कारीब सबाय हुए है वो एक लोग प्रिया आदमी थे हमारा परिवार एक बहुत पुराना एतिहासिक परिवार है मुखतार अंसारी की इस असवभाविक मौत से जो कहीं न कहीं मिली भगत से सबके हुई है तो इस घटना से लोगों में कितना आक्रोश है इसका अंदाजा तो आप कहीं भी सहज देख लिए तो तू तू मेहमें एक तरीके से नोक जोक हुई नय नय तू तू मेहमें नोक जोक नहीं उनका कहना था कि आचार संगिता लागू है दफ़ा चवालीस लागू है पर्मिशन लेना चाहिए हम का यार मुर्दा दफ़न करने मुर्दा जलाने शवयात्रा निकालने या जनाज़ा ले जाके जनाज़े की नमाज पढ़ने इसके लिए मैं नहीं समझता कि कोई पर्मिशन की वशकता है यह हमारे धार्मिक प्रियोजन है और इसको हम कर रहे हैं हम पुरा सहयोग कर रहे थे हमने बहुत सहयोग किया है जिस तरह से भी लोगों ने चाहा उस तरह से सब कूछ किया है इसी से तो उपर से डांट पड़ रही थी कि एत्ते लोग आये कई से तो अब उसके लिए हम क्या कर सकते हैं आप बताइए जो जहां सुन रहा वो चल दे रहा है उसकी सहनभूती मुखतारन सारी और उनके परिवार के परती है कि इन लोगों के साथ बड़ा अन्याय हुआ है अब आप घुरुप तड़प करके उसको रोक दीजिये सारी रात कल से पूरे चप्पे चप्पे पे रोका गया है अब लोग आ रहे हैं हम तो कोई को बुलाने नहीं गया हमसे तो जिन लोगों ने पूछा क्या बज़े मिटी होगी क्या होगी हमने मनाई किया यार की यह 25-20 परसेंट लोग मिटी दे पाए हैं 80 परसेंट लोग तो बिना मिटी दिये अभी लोड गये हैं एक सवाल आखरी है अगर कोई यह चाहता है कि 10-20 परसेंट भी लोग जो आये हुए हैं कहां कहां से आये हुए हैं उनको घुरुप तलप से भगा दिया जाए तो यह म मनशा के अनुसार कोई परशासनी का अधिकारी भी ऐसा करता है तो वो देश के कानून और सम्मिधान के खिलाफ है यह पहले ऐसी सरकार है और पहले ऐसी सरकार के कुछ आईसे अधिकारी और ऐसे समच के उनके समर्थक हैं जो जिस कारवाई को आम जनता में घेना की से देखा जा रहा उस कारवाई को उपनी उपलब्धी मानते हैं खाम्यादा भुगते हैं यह बुल्डोजर लेके किसी का घर गिरा दें स्कूल गिरा दें अस्पताल गिरा दें जंग जमीन कुर्क कर दें नजाइस तरीके से जूटे मुकदमें फसा दें खूब धेडोरा प पुल्डोजर यह है यही वो है पड़ाम क्या होता है गाजीपूर में साथ विदान सभा की सीटे हैं शुन्य मिली थी भाजपा के खाते में शुन्य अगर आँख नहीं खुली है तो इस लोग सभा के चुनाओं में अहंकार तो देखिए कंश को भी अहंकार था जो उसने यह तरीका बना लिया था कि जो उसका विरोध करेगा मथुरा का राजा वो उसको जेल में डाल देगा या माड़ा लेगा उसने अपने बाप को जिनोंने उसके गलत नीतियों और उसकी जातियों का विरोथ किया तो उसने पिता को जेल में डाल दिया था लेकिन आखिर उसकी सत्ता का और उसका भी अंथुआ तो जब तक कोई कंश वाला नशा किसी के उपर है तो ये नशा भी उतरेगा ऐसा थोड़ी है कि नहीं उतरेगा इसको भी उतरना है लोकसभा का क्या परिणाम होगा गाजीपूर में? मुक्तार ने खुद अपने वकील के जरीए पत्र दिया उनके वकील ने कोट में बोदर खास डाली उसके बाद कोट की तरफ से डायरिक्शन भी हुआ हमने उन्नीस तारीख की बात है हमने बीस तारीख को सुपरेटेंडन्ट जेल से बात किया उन्ने का कि हाँ तबीयत उनकी खराब है लेकिन हमने कॉल किया था हमारे अस्पताल के डाक्टर ने कहा था कि बाहर के डाक्टर बुलाए जाए तो हमने काल कर लिया था बाहर के दो डाक्टर आये थे और आज ही मैं उनके बैरिक में उनके सामने डाक्टरों को और उनको कर दिया हूँ टेस्ट शुरू हो गया है और दवा भी शुरू हो जई है हमारे उनके बीच में जो बात हुई पूरेकार्ट पर है आज भी हमारे पास है साक्ष के रूप में मैंने उनसे खोल के ये बात कही कि डग सब अरे सुपरिटेनल साहब आप इत्मिनान दिला रहें कि दो डाक्टर और आ गए हैं और जेल वाला भी डाक्टर है सब लोग इलाज कर रहे हैं लेकिन हमें सूचना मिली है कि उनको जहर दिया गया है खाने में और इससे पहले भी उ खाना टेस्ट थोस्ट करके तब देते हैं हमने कर टेस्ट करने के लिए जो बंदीर अफ्चक लगाया गया था और एक डिप्टी जेलर था जो उनका खाना टेस्ट करके खिलाता था लगवर्ग चालीस दिन पहले उनका खाना जो आया था उसमें जहर था और इन दोनोंने जहर का खाना खा करके बीमार पड़े और मुझे मालूम है कि ये बंदीर एक छक और डिप्टी जेलर जो मुक्तार के बारिक के लिए था ये दवा इलाज से ठीक नहीं हुए इनको मेडिकल कालेज में भरती कराया गया जहां उनका कई दिनों तक इलाज हुआ तो उन्होंने एक्सेप्ट किया है हाँ ऐसा हुआ था लेकिन सब کا टेष्ट कराया गया तो किसी की रिपोर्ट आई कि फूड बाइजर नंग है किसी का रिपोर्ट आई कि गयस टिक का मामला था किसी का कुछ है सब की एक तरह से रिपोर्ट नहीं आई खाना बनाने वाला बيمार हुगा ख का कि देखिए हमने अब जो शुरू किया है बाहरी डाक्टर भी आ गया वो ठीक हो जाएंगे ये बीस तारीक के बात है उन्निस को उनको जहर दिया गया था बीस के बाद 21, 22, 23, 24, 25 तक कोई माकूल इलाज नहीं हुआ 26 को हालत बिलकुल खराब हो गई तब इन लोगों ने खुछ सुपरेटरिनेंट से मेरी बात हुई है उसका भी रेकार्ड मेरे पास है दो बजे रात में जेल सुपरेटरिनेंट ने डाक्टरों के एडवाईज के आजनुसाद उनको मेडिकल कालेज भेजा मेडिकल कालेज के डाक्टरों ने उनकी गंभीर इस्थिती को देख करके तुरंत आईस्यू में उनको अड्मिट किया उनकी गहन परिक्षण हुए एलाज शुरू हुआ हम लोगों को एक टेली ग्राम भेजा उन्होंने हमारे मुहमदाबाद थाने पे यहां से पुलिस के लोग आए उनका मुखतार साथ बहुत सक्त बीमार है यह टेली ग्राम है और आप ततकाल बांदा मिडिकल कालिज जाईए है मैंने वो टेली ग्राम पढ़ा सुपर्टेंडन की तरफ से टेली ग्राम था हम लोग तुरंत आदे घंटे के अंदर बांदा के लिए निकल लिए आठ घंटे का सफर है बांदा पहुंचे मिडिकल कालिज गए तो उस समय मुखतार से जब मुलाकात का मुखा मिला तो वो होश मे थे और उन्होंने हमको फिर वही बात कही कि भाया हमने आपको बताया था ना हमको यह सब जहर दे दिये हैं और हमारा इलाज यह गंभीर होके नहीं कराए जिसका नतीजा हुआ जहर असर कर गया है मैं बहुत कमजोर हो गया हूँ मेरा पेट बहुत भूल गया है गैस बहुत बन रही है और और मुझे घबराहट होती है, पसीना होता है, अपनी तकलीफें फिर बताए कि कल मैं गिर गया था, मुर्चित हो गया था, तो जेल के लोगों ने फिर हमको यहां आस्पिटल भेजा है, तो यह सारी जो बाते आप कह रहे हैं, जो सरकार का जेल है, प्रशासन है, उसकी निग देखिए हमने पहले भी कहा, अब भी बता रहे हैं कि पूरी सरकार और सरकार की मिशिनरी, यह लगाई गई है कि किसी भी तरह से मुक्तार को खत्म किया जाए, और बिर्जेश सिंग और तिर्भून सिंग जो बहुत बड़े माफिया डान है, उत्तर प्रदेश नहीं, आदी मुकदमा था, 15 जुलाई 2001 को उनके उपर आक्रमण हुआ था, उस आक्रमण में इनके गाड़ी में बैठे हुए इनके गनर और रुस्ता मुर्फ बाबू मारा गया था, और हमलावरों की तरफ से भी एक व्यक्ति जो बचाओं में की गई जवाबी फाइरिंग में मा गया था, मौके पे तीन लोगों की मौत हुई थी, उस मुकदमे का ट्राइल अब शुरू हो गया है, 22-23 साल के बाद, तो उसको बचाने के लिए तो एक कोशिश ये किया आगया, मिली भगत से सरकार और अपरादियों की सब की, उन लोगों ने ये किया कि एक जूठिया परच कराया गया, एक घटना का दूसरा मुकदमा, दूसरी कहानी के साथ, कि वो जो 2001 में घटना हुई थी, वास्तविक्ता ये है कि वो जो उसमें हमलावर मारा गया, उसको दिखाया गया है कि इसको मुक्तार अंसारी के ड्राइवर और दो तीन लोग गय थे और बकसर जि जो इंजर्ड विटनेस थे, नव लोगों को गोली लगी थी, जो इंजर्ड विटनेस थे, दो मर गय थे, नव इंजर्ड विटनेस थे, उनको मुल्जी मना दिया कि गवाही से बाज आ जाएंगे, उसके बावजूद गवाही चलती रही, कोट ने आडर किया मुक्तार को जाए गवाही के लिए अब योजन के गवाह के हिस्यत से वादी मुकदमा पेश किया जाए और गिरिश सचु चिफ सग्रेटरी तक को पत्र लिखा लेकिन ये लोग नहीं पेश किये बहानाबाजी फोर्ट लबो लुबाब क्या है लबो लबाब बिर्जेश सिंग तिर्भो से क्लीन चिट मिलती चली जा रही है ये एक मुकदमा था जिसमें उन्हें भाय था कि मुक्तारन सारी गवाही करेंगे वह न बिगेंगे न डरेंगे तो बिर्जेश सिंग और तिर्भोन सिंग को बचाने का सपना पूरा नहीं हो पाएगा और इसलिए उन लोगों ने एक स तिर्भोन की टीम के लोग ये सब लोगोंने मिल करके घटना अंजाम दिया है डाक्टर ने कहा कि हम लोग इनका एलाज कर रहे हैं तीन डाक्टरों का पैनल है लेकिन जब हमने कहा कौन लोग हैं मिल लें तो हमारे सामने जो दो लोग आए वो फार्मेसिस्ट थे और एक ज हम सर्जन हैं तो हमने कहा का है कि सर्जरी करते हैं सर्जन तो आर्थोपेटिक भी होता है सर्जन तो निरोलोजी में भी है काडियोलोजी आप क्या है तो कहा हारनिया वगएर तो हमने कहा कि तो यह मुखतार का इलाज आप ही हेड हो तो आपके समझ से कैसा है तो उन्होंने कहा कि देखिए इनको सरजरी का कोई मामला नहीं है फिर भी हम को इंचार्ज बनाए गया है तो हम जो हो रहा तो हमने का मेडिसिन का आप क्या करते हैं कहें हम टेली फून से अपने मित्र डाक्टरों से सला करके तब दवा देते हैं तो हमने कहा कि अभी क्या इस्थिति है तो कहें देखिए होश में हैं आये थे तो बेहोश थे और हम उमीद कर रहे हैं कि जल्दी दो-तीन दिन में इनको कंट्रोल कर लेंगे हम का अगर कंट्रोल के बाहर हो तो इसको रीफर कर दीजेगा और अगर ये समस्या होगी कि कि किसी बड़े आस्पिटल में भेजेंगे तो खर्च कौन बहन करेगा तो परिजन खर्च बहन करने के लिए प्यार है मैं लिख के दे दे रहा हूँ आप समय रहते रीफर कर दीजेगा इसा नहो कि यहां की दवा से उनको फाइदा भी नहों हो और इस तारह की इस्थिती है कि वो कहते हैं उनको जहर हुआ है मुझसे आज भी कहा, यहीं आस्पिटल में भी कहा, तो उनका ने मैं समय रहते हुए, अगर ऐसी इस्थिति आएगी तो रीफर कर दूँगा, हम लोग मिल करके आए, अब रास्ते ही में थे, दो घंटा हुआ, बस वहां से चले हुए, जब तक बताया गया, कि सभी डाक्टर बेड़ पे बैठने की इस्तिति में नहीं था, उसको फिट घोसिट करके, सीधे आईसी यू से जेल के अंदर डाल दिया गया, और मीडिया के मादम से एक खबर चलवाई गई, कि मुखतार बिल्कुल फिट हो चुके है, सारे टेस्ट उनके हो गया है, कोई रोग नहीं है, अगर कोई रोग नहीं था, तो चौविस घंटा बीतने के बाद, ऐसा घातक अटेक कैसे आ गया, जिसमें उनकी जानी चली गई, अगर वो फिट थे, और मेडिकल कालेज के नव डाक्टर उनको फिट घोशित कर रहे हैं, तो चौविस घंटे के अंदर ये क्या हो गया, आ तो डाक्टर जो हम से कह रहा है कि हम दो तीन दिन में इनको ठीक कर लेंगे, नहीं तो रिफर कर देंगे, उस डाक्टर से आपने उसी दिन, जिस दिन मेरी बात हुँ, इसके दो घंटे के बाद लिखवा लिया, कि ये फिट है, वो डाक्टर जो कह रहा है कि इनको जो समस् मेरे विभाग की नहीं है मैं तो सर्जन हूँ खाक के दरमियान आप में और यहां के जिलाधिकारी में बहुत तूतुमे में हुआ बहुत जोर जबर जस्ती हुई क्या कुछ कहने की बहुत वो नहीं है वो शायद उन्हें नहीं पता है और वो यही कह रही थी कि कि अब जत्ते लोग मिट्टी दे लिए बस और लोग मिट्टी नहीं देंगे हमने का यह क्यों आप इसके लिए थोड़ी रोख सकते हैं कि कोई अपने धार्मिक जो सिश्टम है अब आप कह सकते हैं क्या किसी का शौव अगर दास अंसकार में जा रहा है एक बार हुआ है देके नहीं जाते थे डर गए थे घर के परिवार के लाश और जनाजे को लोग जलाते नहीं थे इसे ही परवाह करके जल परवाह भाग जाते थे और जैसीवी से गड़ा खुट पिर आपने क्या का यह कोई उलंगन नहीं है इसकी परमीशन की अवशक्ता नहीं है हम उनके परिजन है और उनकी मिट्टी हुई है तो मिट्टी देने के लिए दूर दराज से जो हमारे रिष्टे नाते अजीज कारीब सबाय हुए हैं वो एक लोक प्रिया आदमी थे हमारा परिवार एक बहुत पुराना एतिहासिक परिवार है मुख्तार अंसारी की इस असवभाविक मौत से जो कहीं न कहीं मिली भगत से सबके हुई है तो इस घटना से लोगों में कितना आक्रोश है इसका अंदाजा तो आप कहीं भी सहज देख लीजिए तो तू तू मैमें एक तरीके से नोग जोग हुई ने ने तू मैमें नोग जोग नहीं उनका कहना था कि आचार संगिता लागू है दफ़ा चवालीस लागू है परमीशन लेना चाहिए हम का यार मुर्दा दफ़न करने मुर्दा जलाने शवयात्रा निकालने या जनाजा ले जाके जनाजे की नमाज पढ़ने इसके लिए मैं नहीं समझता कि कोई परमीशन किया वशक्ता है यह हमारे धार्मिक प्रियोजन है और इसको हम कर रहे हैं हम पूरा सहयोग कर रहे थे हमने बहुत सहयोग किया है जिस तरह से भी लोगों ने चाहा उस तरह से सब कुछ किया है इड़ बहुत थी इसी से तो उ चल दे रहा है उसकी सहनभूती मुखतारन सारी और उनके परिवार के परती है कि इन लोगों के साथ बड़ा अन्याय हुआ है अब आप घुरुप तडप करके उसको रोक दीजिए सारी रात कल से पूरे चप्पे चप्पे पे रोका गया है अब लोग आ रहे हैं हम तो कोई को बुलाने नहीं हमसे तो जिन लोगों ने पूछा के बज़े मिट्टी होगी क्या होगी हमने मनई किया यार की बहुत ज़ादा तीन दिन हो गया एक तो वहां से पुस्माटम लाश आते आते रात में तो डेड़ बज़े आई है तो अगर कोई ये चाहता है कि दस बीस परसेंट भी लोग जो आए हुए है कहां कहां से आए हुए हैं उनको घुरुप तलब से भगा दिया जाये तो ये मनासिब नहीं है नाजायज है उस सरकार या सरकार की मनशा के अनुसार कोई परशासनिक आदिकारी भी ऐसा करता है तो देश के कानून और सम्मिधान के खिलाफ है ये पहले ऐसी सरकार है और पहले ऐसी सरकार के कुछ आईसे अधिकारी और ऐसे समच के उनके समर्थक हैं जो जिस कारवाई को आम जनता में घेना की दिरिश से देखा जा रहा उस कारवाई को उपनी उपलब्धी मानते हैं खाम बुल्डोजर लेके किसी का घर गिरा दें, इस्कूल गिरा दें, अस्पताल गिरा दें, जंग जमीन कुर्क कर दें, नजाइस तरीके से जूटे मुकदमें फसा दें, खूब धेडोरा पीठें, बुल्डोजर, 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 नाम रख लें बाबा दोजर खड़ा करके लोगों को दराया जाए कि यह देखो बुलडोजर यह है यही वो है पड़ाम क्या होता है गाजीपूर में साथ विधान सभा की सीटे हैं शुन्य मिली थी भाजपा के खाते में शुन्य अगर आँख नहीं खुली है तो इस लोग सभा के चुनाओं में अहंकार तो देखिए कंश को भी अहंकार था जो उसने यह तरीका बना लिया था कि जो उसका विरोध करेगा मतुरा का राजा वो उसको जेल में डाल देगा या माड डालेगा उसने अपने बाप को जिन्होंने उसके गलत नीतियों और उसकी जातियों का विरोध किया तो पिता को जेल में डाल दिया था लेकिन आखिर उसकी सत्ता का और उसका भी अंथुआ तो जब तक कोई कंश वाला नशा किसी के उपर है तो यह नशा भी उतरेगा ऐसा थोड़ी है कि नहीं उतरेगा इसको भी उतरना है 24 में लोकसभा का क्या परिणाम होगा गाजीपूर में? मुख्तार ने खुद अपने वकील के जरीए पत्र दिया उनके वकील ने कोट में गोदर्खास डाली उसके बाद कोट की तरफ से डाइरिक्शन भी हुआ हमने उन्नीस तारीख की बात है हमने बीस तारीख को सुपरेटेंडन जेल से बात किया उन्ने का कि हाँ तबीयत उनकी खराब है लेकिन हमने काल किया था हमारे अस्पताल के डाक्टर ने कहा था कि बाहर के डाक्टर बुलाए जाए तो हमने काल कर लिया था बाहर के दो डाक्टर आये थे और आज ही मैं उनके बायरिक में उनके सामने डाक्टरों को और उनको कर दिया हूँ टेस्ट शुरू हो गया है और दवा भी शुरू हो जाई है हमारे उनके बीच में जो बात हुई वो रिकार्ट पर है आज भी हमारे पास है सक्ष के रूप में मैंने उनसे खोल के ये बात कही कि डग साब अरे सुप्रेटरेनल साब आप इट्मिनान दिला रहें कि दो डाक्टर और आ गए हैं और जेल वाला भी डाक्टर है सब लोग इलाज कर रहे हैं लेकिन हमें सूचना मिली है कि उनको जहर दिया गया है खाने में और इससे पहले भी उनके साथ ऐसा हुआ था तो उनका नहीं यह गलत बात है हम लोग खाना टेश्ट टोस्ट करके तब देते हैं हमने का टेश्ट करने के लिए जो बंधी रक्षक लगाया गया था और एक डिप्टी जेलर था जो उनका खाना टेश्ट करके खिलाता था लगबख 40 दिन पहले उनका खाना जो आया था उसमें जहर था और इन दोनों ने टेश्ट किया और दोनों जहर का खाना खा करके बीमार पड़े और मुझे मालूम है कि ये बंधी रक्षक और डिप्टी जेलर जो मुक्तार के बारिक के लिए था ये दवा इलाज से ठीक नहीं हुए इनको मेडिकल कालेज में भरती कराया गया जहां उनका कई दिनों तक इलाज हुआ तो उन्होंने एक्सेप्ट किया है हाँ ऐसा हुआ था लेकिन सब का टेस्ट कराया गया तो किसी की रिपोर्ट आई कि फूट बाइजनिंग है किसी का रिपोर्ट आई कि गैस्टिक का मामला था किसी का कुछ है सबकी एक तरह से रिपोर्ट नहीं आई खाना बनाने वाला बीमार हो रहा खाना चकने वाला बीमार हो रहा खान अब जो शुरू किया है बाहरी डाक्टर भी आ गया हम वो ठीक हो जाएंगे ये बीस तारीक के बात है उन्निस को उनको जहर दिया गया था बीस के बाद एककईस, बाईस, तेईस, चौबिस, पच्चीस तक कोई माकूल एलाज नहीं हुआ चौबिस को हालत बिलकुल खराब हो गई, तब इन लोगों ने खुछ सुपरेटेंट से मेरी बात हुई है, उसका भी रेकार्ड मेरे पास है दो बजे रात में जेल सुपरेटेंट ने डाक्टरों के एडवाईस के आदुसार उनको मेडिकल कालेज भेजा मेडिकल कालेज के डाक्टरों ने उनकी गंभीर इस्थिती को देख करके तुरंत आईस्यू में उनको अड्मिट किया उनकी गहन परिछन हुए, इलाज शुरू हुआ, हम लोगों को एक टेलिग्राम भेजा उन्होंने हमारे मुहमदाबाद थाने पे, यहां से पुलिस के लोग आए, उनका मुखतार साथ बहुत सक्त बीमार है, यह टेलिग्राम है और आप ततकाल बांदा मिटकल कालेज जाईए, मैंने वो टेलिग्राम पढ़ा, सुपर्टेंडन की तरफ से टेलिग्राम था, हम लोग तुरन आदे घंटे के अंदर बांदा के लिए निकल लिए, आठ घंटे का सफर है, बांदा पहुंचे मिटकल कालेज गए, तो उस स इलाज ये गंभीर होके नहीं कराए, जिसका नतीजा हुआ जहर असर कर गया है, मैं बहुत कमजोर हो गया हूँ, मेरा पेट बहुत भूल गया है, गैस बहुत बन रही है, और मुझे घबराहट होती है, पसीना होता है, अपनी तकलीफें फिर बताए कि कल मैं गिर गया था तो जेल के लोगों ने फिर हमको यहां आस्पिटल बेजा है तो ये सारी जो बाते आप कह रहे हैं जो सरकार का जेल है प्रशासन है उसकी निगरानी में वो जेल में थे सरकार की जेल है उसमें वो कैन्दी थे तो ये सारे जो आप बातें कह रहे हैं तो इसके पीछे का कारण क्या है देखिए हमने पहले भी कहा अब भी बता रहे हैं कि पूरी सरकार और सरकार की मिशिनरी ये लगाई गई है कि किसी भी तरह से मुखतार को खत्म किया जाए बांबी जेजे हास्पीटल कांड में उनके विरुद्ध एक मुकदमा था जिसमें मुक्तार वादी मुकदमा था 15 जुलाई 2001 को उनके उपर आक्रमण हुआ था उस आक्रमण में इनके गाड़ी में बैठे हुए इनके गनर और रुस्ता मुर्फ बाबू मारा गया था और हमलावरों की तरफ से भी एक व्यक्ती जो बचाओं में की गई जवाबी फाइरिंग में मारा गया था मौके पे तीन लोगों की मौत हुई थी उस मुकदमे का ट्रायल अब शुरू हो गया है 22-23 साल के बाद तो उसको बचाने के लिए तो एक कोशिश ये किया आगया मिली भगत से सरकार और अपरादियों की सबकी उन लोगों ने ये किया कि एक जूटिया मुकदमा दर्ज कराये गया एक घटना का दूसरा मुकदमा दूसरी कहानी के साथ कि वो जो 2001 में घटना होई थी वास्तविक्ता यह है कि वो जो उसमें हमलावर मारा गया उसको दिखाया गया है कि इसको मुक्तार अंसारी के ड्राइवर और दो-तीन लोग गय थे और बकसर जिले में किसी गाउँ में को उठा लाए थे ब्रिजेस को बचाने के लिए सब काम किया और उसमें मुल्जिम सारे गवाहों को बना लिया गया जो इंजर्ड विटनेस थे नौ लोगों को गोली लगी थी जो इंजर्ड विटनेस थे दो मर गए थे नौ इंजर्ड विटनेस थे उनको मुल्जिम बना द सिद्सेव वादी मुकदमा पेश किया जाए और गिरिश सचू चिफ सेगरेटरी तक को पत्र लिखा लेकिन ये लोग नहीं पेश किये बहाना बाजी फोर्स लबो लुबाब क्या है लबो लबाब बिर्जेश सिंग तिर्भोन सिंग को बचाने का मकसद है उनके विरू सारे मुकदमे गवाहों को तोड के या खरीत के या धमका के या अभ्योजन की मिली भगत से उनको एक तरफ से क्लीन चिट मिलती चली जा रही है ये एक मुकदमा था जिसमें उन्हें भाय था कि मुक्तारन सारी गवाही करेंगे वो न बिकेंगे न डरेंगे तो पिर्जेश सिं और तिर्भौन सिंग को बचाने का सपना पूरा नहीं हो पाएगा और इसलिए उन लोगों ने एक सुनियोजित घटना करम के तहट किन लोगों ने सरकार में बैठे हुए लोग आडमिस्टेशन में बैठे हुए लोग जेल परशासन में बैठे हुए लोग और का पैनल है लेकिन जब हमने कहा कौन लोग हैं हम मिल लें तो हमारे सामने जो दो लोग आए वो फार्मेसिस्ट है और एक जो डाक्टर इंचार्ज थे उनके हमने पूछा कि आप क्या करते हैं आप मेडिसिन के हैं या कहने हम सर्जन है तो हमने का है कि सर्जरी करते हैं अर्फोपेटिक भी होता है सर्जन्ट तो निरोलोजी में भी है काडियोलोजी आप क्या है तो कहा हर्णिया वगएर अपने कहा कि तो यह मुख्तार का इलाज आप ही हेड हो तो आपके समझ से कैसा है तो उन्होंने कहा कि देखिए इनको सरजरी का कोई मामला नहीं है पिर भी हमको इंचार्ज बनाये गया है तो हम जो हो रहा है तो अबने का मेडिसीन का आप क्या करते हैं कए हम टेली फून से अपने मित्र डाक्टरों से सला करके तब दवा देते हैं तो हमने कहा कि अभी क्या इस्थिति है तो कहें देखिए होश में हैं आये थे तो बेहोश थे और हम उमीद कर रहे हैं कि जल्दी दो-तीन दिन में इनको कंट्रोल कर लेंगे हम का अगर कंट्रोल के बाहर हो तो इसको रीफर कर दीजेगा और अगर ये समस्या होगी कि कि किसी नहीं कि यहां की दवा से उनको फाइदा भी नहीं हो और इस तरह की इस्तिति है कि वो कहते हैं उनको जहर हुआ है मुझसे आज भी कहा यहीं आस्पिटल में भी कहा है तो उनका ने मैं समय रहते हुए अगर ऐसी इस्थिति आएगी तो रीफर कर दूगा हम लोग मिल करके आए अब रास्ते में थे दो घंटा हुआ बस वहां से चले हुए जब तक बताया गया कि सभी डाक्टरों ने उनको लिख दिया कि ये फिट हैं और वील चेयर पे बैठा करके जो आदमी अपनी पैनों प से जेल के अंदर डाल दिया गया और मीडिया के माद्यम से एक खबर चलवाई गई कि मुक्तार बिल्कुल फिट हो चुके हैं सारे टेस्ट उनके वो गया है कोई रोग नहीं है अगर कोई रोग नहीं था तो 24 घंटा बीतने के बाद ऐसा घातक अटेक कैसे आ गया जिसमें उनकी जानी चली गई अगर वो फिट थे और मेडिकल कालेज के नव डाक्टर उनको फिट घोशित कर रहे हैं तो 24 घंटे के अंदर ये क्या हो गया आप ही के कश्टडी में है responsibility आपकी है वो डाक्टर जो हमसे का रहा है कि हम दो तीन दिन में इनको ठीक कर लेंगे नहीं तो refer कर देंगे उस डाक्टर से आपने उसी दिन जिस दिन मेरी बात हुँ इसके दो घंटे के बाद लिखवा लिया कि ये फिट है वो डाक्टर जो कह रहा है कि इनको जो समस्या है मेरे विभाग की नहीं है मैं तो सर्जन हूँ खाक के दर्मियान आप में और यहां के जिलाधिकारी में बहुत तूतुमे में हुआ बहुत जोर जबरदस्ती हुई क्या कुछ कहने की बहुत वो नहीं है वो शायद उन्हें नहीं पता है और वो यही कह रही थी कि अब जत्ते लोग मिट्टी दे लिए बस और लोग मिट्टी नहीं देंगे हमने का यह क्यों आप इसके लिए थोड़ी रोख सकते हैं कि कोई अपने धार्मिक जो सिश्टम है अब आप कह सकते हैं क्या किसी का शौव अगर दास अंसकार में जा रहा है एक बार हुआ है जब यहां करोना लगा था तब भी ऐसा थोड़ी था कि लोग खुद से ही भीड़ देके नहीं जाते थे डर गए थे घर के परिवार के लाश और जनाजे को लोग जलाते नहीं थे इसे ही परवाह करके जल परवाह भाग जाते थे और जैसी भी से गड़ा खुद फिर आपने क्या का मैंने का ये कोई उलंगन नहीं है इसकी परमीशन की अवशक्ता नहीं है हम उनके परिजन है और उनकी मिट्टी हुई है तो मिट्टी देने के लिए दूर दरास से जो हमारे रिष्टे नते अजीज कारीब सबाय हुए हैं वो एक लोग प्रिया आदमी थे हमारा परिवार एक बहुत पुराना एतिहासिक परिवार है मुखतार अंसारी की इस असवभाविक मौत से जो कहीं न कहीं मिली भगत से सबके हुई है तो इस घटना से लोगों में कितना आक्रोश है इसका अंदाजा तो आप कहीं भी साज देख लीजे तो तू तू मैं में एक तरीके से शोक हुई नए नए तू में नोक जोक नहीं उनका कहना था कि आचार संगितालागू है डफाचवालीस लागू है परिमिशन लेना चाहिए हम का यार मुर्दा दफन करने मुर्दा जलने शव्यातरा निकालने या जनादाने जनाजे की नमाज पर नहें इसके लिए मैं समझता कि कोई permission किया वशक्ता है यह हमारे धार्मिक प्रियोजन है और इसको हम कर रहे हैं हम पूरा सायोग कर रहे थे हमने बहुत सायोग किया है जिस तरह से भी लोगों ने चाहा उस तरह से सब कुछ किया है इड़ बहुत थी इसी से तो उपर से डांट पड़ रही थी कि कित्ते लोग आये कैसे तो अब उसके लिए हम क्या कर सकते हैं आप बताईए जो जहां सुन रहा वो चल दे रहा है उसकी सहनभूती मुखतारन सारी और उनके परिवार के परती है कि इन लोगों के साथ बड़ा अन्याय हुआ है अब आप घुरुप तडप करके उसको रोक दीजिए सारी रात कल से पूरे चप्पे चप्पे पे रोका गया है अब लोग आ रहे हैं हम तो कोई को बुला ले नहीं हमसे तो जिन लोगों ने पूछा कैवजे मिट्टी होगी क्या होगी हमने मनई किया यार की बहुत जादा तीन दिन हो गया एक तो वहां से पुस्मा पाए हैं असी परसेंट लोग तो बिना मिट्टी दिये अभी लोड गये हैं एक सवाल आखरी है अगर कोई ये चाहता है कि दस बीस परसेंट भी लोग जो आये हुए हैं कहां कहां से आये हुए हैं उनको घुरुप तलब से भगा दिया जाए तो ये मनासिब नहीं है पहले ऐसी सरकार है और पहले ऐसी सरकार के कुछ आइसे अधिकारी और ऐसे समझ के उनके समर्थक हैं जो जिस कारवाई को आम जनता में घेना की दिरिश्ट से देखा जा रहा उस कारवाई को उपनी उपलब्धी मानते हैं खाम्यादा भुगतते हैं ये बुल्डोजर ले नजाइस तरीके से जूटे मुकदमें फसा दें खूब धेडोरा पीठे बुल्डोजर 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 नाम रखने बाबा बुल्डोजर सभा अस्थर पर बुल्डोजर खड़ा करके लोगों को दराया जाए कि ये देखो बुल्डोजर यह है पड़ाम क्या होता है गाजीपूर में साथ विधान सभा की सीटे हैं शुन्य मिली थी भाजपा के खाते में शुन्य अगर आँख नहीं खुली है तो इस लोग सभा के चुनाओं में अहंकार तो देखिए कंश को भी अहंकार था जो उसने यह तरीका बना लिया था कि जो उसका विरोध करेगा मतुरा का राजा वो उसको जेल में डाल देगा या माड़ डालेगा उसने अपने बाप को जिन्होंने उसके गलत नीतियों और उसकी जातियों का विरोध किया तो उसके पिता को जेल में डाल दिया था लेकिन आखिर उसकी सत्ता का और उसका भी अंथुआ तो जब तक कोई कंश वाला नशा किसी के उपर है तो ये नशा भी उतरेगा ऐसा थोड़ी है कि नहीं उतरेगा इसको भी उतरना है 24 में लोकसभा का क्या परिणाम होगा गाजीपूर में जो 37 भाजपा के लोग जानते हैं सूची आई थी 195 आदमी की घुशना आई थी कि 400 सीड जीतेंगे उतर परदेश में सूची आई थी एक क्यावन लोगों की और घुशना कर दी थी कि 80 सीड जीत रहे और अभी तक नाम बताने की इस सिती में नहीं है कि गाजीपूर बलिया में कौन चुनाव लड़ेगा मेरे पास पोखता सुबूत है कि मुख्तार को जेल में जहर दिया गया मुख्तार ने खुद अपने वकील के जरिये पत्र दिया उनके वकील ने कोट में वो दर्खास डाली उसके बाद कोट की तरफ से डाइरिक्शन भी हुआ हमने 19 तारीछ की बात है हमने 20 तारीछ को सुपरेटंडन जेल से बात किया उन्होंने कहा कि हाँ अँ तबियत उनकी फराब है लेकिन हमने काल की ता हमरे ऐस्पताल के डाक्टर ने कहा था कि बाहर के डाक्टर बुलाइजाएए तो हमने काल कर लिया था बाहर के दो डाक्टर आये थे और आज ही मैं उनके बाइरिक में उनके सामने डाक्टरों को और उनको कर दिया हूं टेस्ट शुरू हो गया है और दवा भी शुरू हो गई है हमारे उनके बीच में जो बात हुई वो रिकार्ट पर है आज भी हमारे पास है साक्ष के रूप में मैंने उनसे खोल के ये बात कही कि ड़क साब अरे सुपरिटेनल साहब आप इत्मिनान दिला रहें कि दो डाक्टर और आ गये हैं और जेल वाला भी डाक्टर है सब लोग इलाज कर रहे हैं लेकिन हमें सूचना मिली है कि उनको जहर दिया गया है खाने में और इससे पहले भी उनके साथ ऐसा हुआ था तो उनका नहीं यह गलत बात है हम लोग खाना टेश्ट टोस्ट करके तब देते हैं हमने का टेश्ट करने के लिए जो बंधी रक्षक लगाया गया था और एक डिप्टी जेलर था जो उनका खाना टेश्ट करके खिलाता था लगबख 40 दिन पहले उनका खाना जो आया था उसमें जहर था और इन दोनों ने टेश्ट किया और दोनों जहर का खाना खा करके बीमार पड़े और मुझे मालूम है कि ये बंधी रक्षक और डिप्टी जेलर जो मुक्तार के बारिक के लिए था ये दवा इलाज से ठीक नहीं हुए इनको मेडिकल कालेज में भरती कराया गया जहां उनका कई दिनों तक इलाज हुआ तो उन्होंने एक्सेप्ट किया है हाँ ऐसा हुआ था लेकिन सब का टेस्ट कराया गया तो किसी की रिपोर्ट आई कि फूट बाइजनिंग है किसी का रिपोर्ट आई कि गैस्टिक का मामला था किसी का कुछ है सबकी एक तरह से रिपोर्ट नहीं आई खाना बनाने वाला बीमार हो रहा खाना चकने वाला बीमार हो रहा खान ने अब जो शुरू किया है बाहरी डाक्टर भी आ गया वो ठीक हो जाएंगे ये बीस तारीक के बात है उननीस को उनको जहर दिया गया था बीस के बाद 21, 22, 23, 24, 25 तक कोई माकूल एलाज नहीं हुआ 26 को हालत बिलकुल खराब हो गई तब इन लोगों ने खुछ सुपरेटेंट से मेरी बात हुई है उसका भी रेकार्ड मेरे पास है दो बजे रात में जेल सुपरेटेंट ने डाक्टरों के एडवाईज के आदुसार उनको मेडिकल कालेज भेजा मेडिकल कालेज के डाक्टरों ने उनकी गंभीर इस्थिती को देख करके तुरंत आईस्यू में उनको अड्मिट किया उनकी गहन परिछन हुए इलाज शुरू हुआ हम लोगों को एक टेलीगराम भेजा उन्होंने हमारे मुहमदाबाद थाने पे यहां से पुलिस के है और आप तत्काल बांदा मेडिकल कालेज जाईए मैंने वो टेलीगराम पढ़ा सुपर्टेंडन की तरफ से टेलीगराम था हम लोग तुरंत आदे घंटे के अंदर बादा के लिए निकल लिए आठ घंटे का सफर है बांदा पहुंचे मेडिकल कालेज गए तो उस समय म हमारा इलाज ये गंभीर होके नहीं कराए जिसका नतीजा हुआ जहर असर कर गया है मैं बहुत कमजोर हो गया हूं मेरा पेट बहुत भूल गया है गैस बहुत बन रही है और मुझे घबराहट होती है पसीना होता है अपनी तकलीफें फिर बताए कि कल मैं गिर गया था मुर्चित हो गया था तो जेल के लोगों ने फिर हमको यहां आस्पिटल भेजा है तो यह सारी जो बाते आप कह रहे हैं जो सरकार का जेल है प्रशासन है उसकी निगरानी में वो जेल में थे सरकार की जेल है उसमें वो कैदी थे तो यह सारे जो आप बातें कह रहे हैं तो इसके पीछे का कारण क्या है देखिए हमने पहले भी कहा अब भी बता रहा हैं कि पूरी सरकार और सरकार की मिशिनरी ये लगाई गई है कि किसी भी तरह से मुक्तार को खत्म किया जाए और बिर्जेश सिंग और तिर्भुण सिंग जो बहुत बड़े माफिया डान है उत्तर प्रदेश नहीं राश्टी जो दाउद इबराहीम के भी को अक्यूजड हैं बांबी जेजे हास्पीटल कांड में उनके विरुद एक मुकदमा था जिसमें मुक्तार वादी मुकदमा था 15 जुलाई 2001 को उनके उपर आक्रमण हुआ था उस आक्रमण में इनके गाड़ी में बैठे हुए इनके गनर और रुस्ता मुर्फ बाबू मारा गया था और हमलावरों की तरफ से भी एक व्यक्ति जो बचाओं में की गई जवाबी फाइरिंग में मारा गया था मौके पे तीन लोगों की मौत हुई थी उस मुकदमे का ट्रायल अब शुरू हो गया है बाईस तेईस साल के बाद तो उसक बुठ्या मुकदमा दर्ज कराये गया एक घटना का दूसरा मुकदमा दूसरी कहानी के साथ कि वो जो 2001 में घटना हुई थी वास्तविक्ता यह है कि वो जो उसमें हमलावर मारा गया उसको दिखाये गया है कि इसको मुक्तार अंसारी के ड्राइवर और दो-तीन लोग गय थे और बकसर जिले में किसी गाउं में उरहते हैं वहां की निवासी हैं उनको उठा लाए थे ब्रिजेस को बचाने के लिए इससब काम किया और उसमें मुल्जिम सारे गवाहों को बना लिया गया जो इंजड विटनेस थे नौ लोगों को गोली लगी थी जो इंजड या मुक्तार को पेश किया जाए गवाही के लिए अब योजन के गवाह के हैसित से वादी मुकदमा पेश किया जाए और गिरिस सच्चू चिफ सेग्रेटरी तक को पतर लिखा लेकिन ये लोग नहीं पेश किये बहानाबाजी फोर्स लबो लुब क्या है लबो लबाब ब प्रिजेश सिंग तिर्भौन सिंग को बचाने का मकसद है उनके विरुद सारे मुकदमे गवाहों को तोड के या खरीत के या धमका के या अब्योजन की मिली भगत से उनको एक तरफ से क्लीन चिट मिलती चली जा रही है ये एक मुकदमा था जिसमें उन्हें भाय था कि प्रिजेश सिंग और तिर्भौन सिंग को बचाने का सपना पूरा नहीं हो पाएगा और इसलिए उन लोगों ने एक सुनियोजित घटना करम के तहत किन लोगों ने सरकार में बैठे हुए लोग, आड्मिस्टेशन में बैठे हुए लोग, जेल परशासन में बैठे हुए के लोग और विर्जेश और तिर्भौन की टीम के लोग, यह सब लोगोंने मिल करके घटना अंजाम दिया है, डाक्टर ने कहा कि हम लोग इनका एलाज कर रहे हैं, तीन डाक्टरों का पैनल है, लेकिन जब हमने कहा कौन लोग हैं हम मिल लें, तो हमारे सामने जो दो लोग आए वो फार्मेसिस्ट है और एक जो डाक्टर इंचार्ज थे, उनके हमने पूछा कि आप क्या करते हैं, आप मेडसीन के हैं, यह कहीं हम सर्जन हैं, तो हमने कहा कहे कि सर्जरी करते हैं, सर्जन तो अर्थोपेटिक होता है, सर्जन तो निरोलोजी में भी है, हैं तो कहा हारनिया वगएर तो हमने कहा कि तो यह मुख्तार का इलाज आप ही हेड हो तो आपके समझ से कैसा है तो उन्होंने कहा कि देखिए इनको सरजरी का कोई मामला नहीं है है पिर भी हमको इन्चार्ज बनाये गया है तो हम जो भुरा तो अमने का मेडिसिन का हैं किया हम टेली फून से अपने मित्र डाक्टरों से सलाह करके तब द्वा देते हैं तो हमने कहा कि अभी क्या इस्थिति है तो कहें देखिए होश में हैं आये थे तो बेहोश थे और हम उमीद कर रहे हैं कि जल्दी दो तीन दिन में इनको कंट्रोल कर लेंगे हम का अगर कंट्रोल के बाहर हो तो इसको रीफर कर दीजेगा और अगर ये समस्या होगी कि कि किसी बड़े आस्पिटल में भेजेंगे तो खर्च कौन बहन करेगा तो परिजन खर्च बहन करने के लिए तयार है मैं लिख के दे दे रहा हूं आप समय रहते रीफर कर दीजेगा ऐसा नहों कि यहां की दवा से उनको फाइदा भी नहों और इस तरह की इस्थिति है कि वो कहते हैं उन कर दूँगा हम लोग मिल करके आए अभी रास्ते में थे दो घंटा हुआ बस वहां से चले हुए जब तक बताया गया कि सभी डाक्टरों ने उनको लिख दिया कि यह फिट हैं और वीलचेयर पर बैठा करके जो आदमी अपनी पैलों पर खड़े होने की इस्तिति में नही आगया और मीडिया के मादम से एक खबर चलवाई गए कि मुखतार बिल्कुल फिट हो चुके हैं सारे टेस्ट उनके वो गया है कोई रोग नहीं है अगर कोई रोग नहीं था तो चौबिस घंटा बीतने के बाद ऐसा घातक अटेक कैसे आ गया जिसमें उनकी जानी चली गई अगर वो फिट थे और मेडिकल कालेज के नव डाक्टर उनको फिट घोशित कर रहे हैं तो चौबिस घंटे के अंदर ये क्या हो गया आप ही के कश्टडी में है रिस्पोंसविल्टी आपकी है वो डाक्टर जो हमसे का रहा है कि हम दो तीन दिन में इनको ठीक कर देंगे नहीं तो रिफर कर देंगे उस डाक्टर से आपने उसी दिन जिस दिन मेरी बात हुँ इसके दो घंटे के बाद लिखवा लिया कि ये फिट है वो डाक्टर जो कह रहा है कि इनको जो समस्या है मेरे विभाग की नहीं है मैं तो सर्जन हूँ खाक के दर्मियान आप में और यहां के जिलाधिकारी में बहुत तुमें में हुआ बहुत जोर जबर दस्ति हुई क्या करें कुछ कहने की बहुत वो नहीं है वो शायद उन्हें नहीं पता है और वो यहीं कह रही थी कि अब जत्ते लोग मिट्टी दे लिए बस और लोग मिट्टी नहीं देंगे हमने का यह क्यों आप इसके लिए थोड़ी रोक सकते हैं कि कोई अपने धार्मिक जो सिश्टम है अब आप कह सकते हैं क्या किसी का शौव अगर दास अंसकार में जा रहा है एक बार हुआ है जब यहां करोना लगा था तब भी ऐसा थोड़ी था कि लोग खुद से ही भीड़ देके नहीं जाते थे डर गए थे घर के परिवार के लाश और जनाजे को लोग जलाते नहीं थे इसे परवाह करके जल परवाह भाग जाते थे और जैसी भी से गड़ा खुद फिर आपने क्या था मैंने का ये कोई उलंगन नहीं है इसकी परमीशन की अवशक्ता नहीं है हम उनके परिजन है और उनकी मिट्टी हुई है तो मिट्टी देने के लिए दूर दरास से जो हमारे रिष्टे नते अजीज कारीब सबाय हुए हैं वो एक लोग प्रिया आदमी थे हमारा परिवार एक बहुत पुराना एतिहासिक परिवार है मुखतार अंसारी की इस असवभाविक मौत से जो कहीं न कहीं मिली भगत से सबके हुई है तो इस घटना से लोगों में कितना आक्रोश है इसका अंदाजा तो आप कहीं भी साज देख लीजे तो तू तू मैमें एक तरीके से न अजे ने तू मैं में नोक जोक नहीं उनका कहना था कि आचार संगिता लागू है दफाच वालीस लागू है परमिशन लेना चाहिए हम का यार मुरदा दफन करने मुरदा जलाने शोयात्रा निकालने या जनाज़ा ले जाके जनाजे के नमाज पढ़ने इसके लिए मैं न किया है जिस तरह से भी लोगों ने चाहा उस तरह से सब कुछ किया है इड़ बहुत थी इसी से तो उपर से डांट पड़ रही थी कि एत्ते लोग आये कई से तो अब उसके लिए हम क्या कर सकते हैं आप बताईए जो जहां सुन रहा वो चल दे रहा है उसकी सहनभूती मुख दीजिए सारी रात कल से पूरे चप्पे चप्पे पे रोका गया है अब लोग आ रहे हैं हम तो कोई को बुलाने नहीं हमसे तो जिन लोगों ने पूछा कई बज़े मिट्टी होगी क्या होगी हमने मनाई किया यार की बहुत जादा तीन दिन हो गया एक तो वहां से पॉस परसेंट लोग मिट्टी दे पाए हैं 80% लोग तो बिना मिट्टी दिये अभी लवड़ गये हैं एक सवाल आखरी है अगर कोई ये चाहता है कि 10-20% भी लोग जो आये हुए हैं कहां कहां से आये हुए हैं उनको घुरुप तलब से भगा दिया जाए तो ये मनासिब नहीं है नाजाइज है उस सरकार या सरकार की मनशा के अनुसार कोई परशासनी का अधिकारी भी ऐसा करता है तो वो देश के कानून और सम्मिधान के खिलाफ है ये पहले ऐसी सरकार है और पहले ऐसी सरकार के कुछ ऐसे अधिकारी और ऐसे समझ के उनके समर्थक हैं जो जिस जनता में घेना की दिर्श से देखा जा रहा उस कारवाई को उपनी उपलब्धी मानते हैं खाम्यादा भुगते हैं यह बुल्डोजर लेके किसी का घर गिरा दें स्कूल गिरा दें अस्पताल गिरा दें जंग जमीन कुर्क कर दें नजाइस तरीके से जूटे मुकदमें फ खड़ा करके लोगों को दराया जाए कि यह देखो बुल्डोजर यह है यही वो है पड़ाम क्या होता है गाजीपूर में साथ विदान सभा की सीटे हैं शुन्य मिली थी भाजपा के खाते में शुन्य अगर आँख नहीं खुली है तो इस लोग सभा के चुनाओं में अहं जेनकार था जो उसने यह तरीका बना लिया था कि जो उसका विरोध करेगा मतुरा कराजा वो उसको जेल में डालेगा या मार डालेगा उसने अपने बाप को जिन्होंने उसके गलत नीतियों और उसकी जातियों का विरोध किया तो उतने पिता को जेल में डाल दिया था लेकिन आखिर उसकी सत्ता का और उसका भी अंथुआ तो जब तक कोई कंश वाला नशा किसी के उपर है तो ये नशा भी उतरेगा ऐसा थोड़ी है कि नहीं उतरेगा इसको भी उतरना है लोकसभा का क्या परिणाम होगा गाजीपूर में? मुक्तार ने खुद अपने वकील के जरीए पत्र दिया उनके वकील ने कोट में गोदरखास डाली उसके बाद कोट की तरफ से डायरिक्शन भी हुआ हमने उन्नीस तारीख की बात है हमने बीस तारीख को सुपरेटेंडन जेल से बात किया उन्ने का कि हाँ तबीयत उनकी खराब है लेकिन हमने कॉल किया था हमारे अस्पताल के डाक्टर ने कहा था कि बाहर के डाक्टर बुलाए जाए तो हमने काल कर लिया था बाहर के दो डाक्टर आये थे और आज ही मैं उनके बायरिक में उनके सामने डाक्टरों को और उनको कर दिया हूँ टेस्ट शुरू हो गया है और दवा भी शुरू हो जई है हमारे उनके बीच में जो बात हुई वो रिकार्ट पर है आज भी हमारे पास है सक्ष के रूप में मैंने उनसे खोल के यह बात कही कि डाक्ट साब अरे सुप्रेटेनल साहब आप इट्विनान दिला रहें कि दो डाक्टर और आ गये हैं और जेल वाला भी डाक्टर है सब लोग इलाज कर रहे हैं लेकिन हमें सूचना मिली है कि उनको जहर दिया गया है खाने में और इससे पहले भी उनके साथ हैसा हुआ था तो उनका नहीं यह गलत बात है हम लोग खाना टेश्ट टोस्ट करके तब देते हैं हमने का टेश्ट करने के लिए जो बंदीर अक्षक लगाया गया था और एक डिप्टी जेलर था जो उनका खाना टेश्ट करके खिलाता था लगबग 40 दिन पहले उनका खाना जो आया था उसमें जहर था और इन दोनों ने टेश्ट किया और दोनों जहर का खाना खा करके बीमार पड़े और मुझे मालूम है कि ये बंदीर एक छक और डिप्टी जेलर जो मुखतार के बारिक के लिए था ये दवा इलाज से ठीक नहीं हुए इनको मेडिकल कालेज में भरती कराया गया जहां उनका कई दिनों तक इलाज हुआ तो उन्होंने एकसेप्ट किया है हाँ ऐसा हुआ था लेकिन सबका टेश्ट कराया गया तो किसी की रिपोर्ट आई की फूड बाईजनिंग है किसी का रिपोर्ट आई की गयस्टिक का मामला था किसी का कुछ है सबकी एक तरह से रिपोर्ट नहीं आई खाना बनाने वाला बीमार हो रहा, खाना चखने वाला बीमार हो रहा, खाना पकवाने का सुपर वीजन करने वाला बीमार हो रहा और मुखतार ने ये सारी बाते हमको फून से बताई थी, तब ही हमने सुपर ट्रेनर से कहा तो उन्होंने हम से का कि देखिए हमने अब जो शुरू किया है बाहरी डाक्टर भी आ गया वो ठीक हो जाएंगे ये बीस तारीक के बात है 19 को उनको जहर दिया गया था 20 के बाद 21, 22, 23, 24, 25 तक कोई माकूल इलाज नहीं हुआ 26 को हालत बिल्कुल खराब हो गई तब इन लोगों ने खुछ सुपरेटरिनेंट से मेरी बात हुई है उसका भी रेकार्ड मेरे पास है दो बज़े रात में जेल सुपरेटरिनेंट ने डाक्टरों के एडवाईज के आजुसार उनको मेडिकल कालेज भेजा मेडिकल कालेज के डाक्टरों ने उनकी गंभीर इस्थिती को देख करके तुरंत आईस्यू में उनको अड्मिट किया उनकी गहन परिक्षण हुए एलाज शुरू हुआ हम लोगों को एक टेलिग्राम भेजा उन्होंने हमारे मुहमदाबाद थाने पे यहां से पुलिस के लोग आए उनका मुखतार साथ बहुत सक्त बीमार है यह टेलिग्राम है और आप ततकाल बांदा मेडिकल कालेज जाईए मैंने वो टेलिग्राम पढ़ा सुपरेटेंडन की तरफ से टेलिग्राम था हम लोग तुरंत आदे घंटे के अंदर बांदा के लिए निकल लिए आठ घंटे का सफर है बांदा पहुंचे मेडिकल कालेज गए तो उस समय मुखतार से जब मुलाकात का मुखा मिला तो वो ह कोश में थे और उन्होंने हमको फिर वही बात कई कि भया हमने आपको बताया था ना हमको यह सब जहर दे दिये हैं और हमारा इलाज यह गंभीर होके नहीं कराए जिसका नतीजा हुआ जहर असर कर गया है मैं बहुत कमजोर हो गया हूं मेरा पेट बहुत भूल गया है गैस बहुत बन रही है और मुझे घबराहट होती है पसीना होता है अपनी तकलीफे फिर बताए कि कल मैं गिर गया था मुर्चित हो गया था तो जेल के लोगों ने फिर हमको यहां आस्पिटल भेजा है तो यह सारी जो बाते आप कह रहे हैं जो सरकार का जेल है प्रशासन है उ सरकार की जेल है उसमें वो कैंदी थे तो यह सारे जो आप बातें कह रहे हैं तो इसके पीछे का कारण क्या है देखिए हमने पहले भी कहा अब भी बता रहे हैं कि पूरी सरकार और सरकार की मिशिनरी यह लगाई गई है कि किसी भी तरह से मुक्तार को खत्म किया जाए और सिंग और तिर्भुवन सिंग जो बहुत बड़े माफिया डान है उत्तर प्रदेश नहीं राश्टी अस्तर के जो दाउद इबराहीम के भी को अक्यूजड हैं बांबी जेजे हास्पीटल कांड में उनके विरुद एक मुकदमा था जिसमें मुक्तार वादी मुकदमा था 15 जुलाई 2001 को उनके उपर आक्रमण हुआ था उस आक्रमण में इनके गाड़ी में बैठे हुए इनके गनर और रुस्ता मुर्फ बाबू मारा गया था और हमलावरों की तरफ से भी एक व्यक्ती जो बचाओं में की गई जवाबी फाइरिंग में मारा गया था मौके पे त मिली भगत से सरकार और अपरादियों की सबकी उन लोगों ने ये किया कि एक जूट्या मुकदमा दर्ज कराया गया एक घटना का दूसरा मुकदमा दूसरी कहानी के साथ कि वो जो 2001 में घटना हुई थी वास्तविक्ता यह है कि वो जो एक उसमें हमलावर मारा गया उसको दिखाये गया है कि इसको मुक्तार अंसारी के ड्राइवर और दो तीन लोग गये थे और बकसर जिले में किसी गाउं में उरहते हैं वहां की निवासी हैं उनको उठा लाए थे ब्रिजेस को बचाने के लिए सब काम किया और उसमें मुल्जिम सारे गवाहों को बना लिया गया जो इंजर्ड विटनेस थे नौ लोगों को गोली लगी थी जो इंजर्ड विटनेस थे दो मर गये थे नौ इंजर्ड विटनेस थे उनको मुल्जिम बना दिया कि गवाही स बाज आ जाएंगे उसके बावजूद गवाही चलती रही है कोट ने आडर किया मुख्तार को पेश किया जाए गवाही के लिए अब योजन के गवाह के हैसित से वादी मुकदमा पेश किया जाए और गिरिस सच्चु चिफ सग्रेटरी तक को पतर लिखा लेकिन ये लोग न कोड़ के या खरीद के या धमका के या अब योजन की मिली भगत से उनको एक तरफ से क्लीन चिट मिलती चली जा रही है ये एक मुकदमा था जिसमें उन्हें भाहे था कि मुक्तारन सारी गवाही करेंगे वो न बिगेंगे न डरेंगे तो बिर्जेश सिंग और तिर्भौन सिंग को बचाने का सपना पूरा नहीं हो पाएगा और इसलिए उन लोगों ने एक सुनियोजित घटना करम के तहट किन लोगों ने सरकार में बैठे हुए लोग अड्मिस्टेशन में बैठे हुए लोग जेल परशासन में बैठे हुए लोग और बिर्जेश और तिर्भौन की टीम के लोग ये सब लोगों ने मिल करके घटना अंजाम दिया है डाक्टर ने कहा कि हम लोग इनका इलाज कर रहे हैं तीन डा हैं आप मेडिसीन के हैं या कई ने हम सरजन है तो हमने का कहे कि सरजरी करते हैं सरजन तो अर्थूपेटिक भी होता है सरजन तो नियूरोलोजी में भी है काडियू लूजी यह आप क्या हैं तो कहा हारनिया वगएरे तो हमने कहा कि तो यह मुख्तार का इलाज आप ही हेड हो तो आपके समझ से कैसा है तो उन्होंने कहा कि देखिए इनको सरजरी का कोई मामला नहीं है फिर भी हमको इन्चार्ज बनाए गया है तो हम जो हो रहा तो हमने चाहिए मेडिसिन का आप क्या करते हैं कहें हम टेली फून से अपने मित्र डाक्टरों से सला करके तब दवा देते हैं तो हमने कहा कि अभी क्या इस्तिती है तो कहें देखिए होश में हैं आये थे तो बेहोश थे और हम उमीद कर रहे हैं कि जल्दी दो-तीन दिन में इनको कंट्रोल कर लेंगे हमका अगर कंट्रोल के बाहर हो तो इसको रीफर कर दीजेगा और अगर ये समस्या होगी कि किसी यहां कि दवा से उनको फाइदा भी नहों और इस तरह की इस्तिती है कि वो कहते हैं उनको जहर हुआ है मुझसे आज भी कहा है यहीं आस्पिटल में भी कहा है तो उनका ने मैं समय रहते हुए अगर ऐसी इस्तिती आएगी तो रीफर कर दूगा हम लोग मिल करके आए अभी रास्ते में थे दो घंटा हुआ बस वहां से चले हुए जब तक बताया गया कि सभी डाक्टरों ने उनको लिख दिया कि ये फिट हैं और वील चेयर पे बैठा करके जो आदमी अपनी पैलों से जेल के अंदर डाल दिया गया और मीडिया के मादम से एक खबर चलवाई गई कि मुखतार बिल्कुल फिट हो चुके हैं सारे टेस्ट उनके वो गया है कोई रोग नहीं है अगर कोई रोग नहीं था तो 24 घंटा बीतने के बाद ऐसा घातक अटेक कैसे आ गया जिसमें उनकी जानी चली गई अगर वो फिट थे और मेडिकल कालेज के नव डाक्टर उनको फिट घोशित कर रहे हैं तो 24 घंटे के अंदर ये क्या हो गया आप ही के कश्टडी में है responsibility आपकी है वो डाक्टर जो हमसे कह रहा है कि हम दो तीन दिन में इनको ठीक कर लेंगे नहीं तो refer कर देंगे उस डाक्टर से आपने उसी दिन जिस दिन मेरी बात हुँ इसके दो घंटे के बाद लिखवा लिया कि ये fit है वो डाक्टर जो कह रहा है कि इनको जो समस्या है मेरे विभाग की नहीं है मैं तो सर्जन हूँ खाक के दरमियान आप में और यहां के जिलाधिकारी में बहुत तूतुमे में हुआ बहुत जोर जबर जस्ती हुई क्या कुछ कहने की बहुत वह नहीं है वो शायद उन्हें नहीं पता है और वो यहीं कह रही थी कि अब जद्ने लोग मिट्टी दे लिए बस और लोग मिट्टी नहीं देंगे हमने का यह क्यों आप इसके लिए थोड़ी रोक सकते हैं कि कोई अपने धार्मिक जो सिश्टम है अब आप कह सकते हैं क्या किसी का शौव अगर दास अंसकार में जा रहा है एक बार हुआ है जब यहां करोना लगा था तब भी ऐसा थोड़ी था कि लोग खुद से ही भीड़ लेके नहीं जाते थे डर गए थे घर के परिवार के लाश और जनाजे को लोग जलाते नहीं थे इसे ही परवाह करके जल परवाह भाग जाते थे और जैसी भी से गड़ा खुद पिर आपने क्या का मैंने का ये कोई उलंगन नहीं है इसकी परमीशन की अवशकता नहीं है हम उनके परिजन है और उनकी मिट्टी हुई है तो मिट्टी देने के लिए दूर दरास से जो हमारे रिष्टे नते अजीज कारीब सबाय हुए हैं वो एक लोग प्रिया आदमी थे हमारा परिवार बहुत पुराना एतिहासिक परिवार है मुखतार अंसारी की इस असवभाविक मौत से जो कहीं न कहीं मिली भगत से सबके हुई है तो इस घटना से लोगों में कितना आक्रोश है इसका अंदाजा तो आप कहीं भी साज देख लीजिए तो तू तू मैमें एक तरीके से नो जोक जोक नहीं उनका कहना था कि आचार संगिता लागू है दफ़ा चवालीस लागू है परमीशन लेना चाहिए हम का यार मुर्दा दफन करने मुर्दा जलाने शवयात्रा निकालने या जनाजा ले जाके जनाजे की नमाज पढ़ने इसके लिए मैं नहीं समझता कि कोई परमीशन किया वशकता है यह हमारे धार्मिक प्रियोजन है और इसको हम कर रहे हैं हम पूरा सायोग कर रहे थे हमने बहुत सायोग किया है जिस तरह से भी लोगों ने चाहा उस तरह से सब कुछ किया है बहुत थी अब इसी से तो उपर से डांट पड़ रही थी कि एत्ते लोग आये कैसे तो अब उसके लिए हम क्या कर सकते हैं आप बताइए जो जहां सुन रहा वो चल दे रहा है उसकी सहनभूती मुखतारन सारी और उनके परिवार के परती है कि इन लोगों के साथ बड़ा अन्याय है अब आप घुरुप तडप करके उसको रोक दीजिये सारी रात कल से पूरे चप्पे चप्पे पर रोका गया है अब लोग आ रहे हैं हम तो कोई को बुला ले नहीं हमसे तो जिन लोगों ने पूछा कई बज़े मिटी होगी क्या होगी हमने मनाई किया यार की बहुत ज लाश आते आते रात में तो डेड़ बज़े आई है तो लोगों में उत्सुकता थी गए हैं लोग हम समझते हैं कि पचीस बीस परसेंट लोग मिटी दे पाए हैं असी परसेंट लोग तो बिना मिटी दिये अभी लोड गये हैं एक सवाल आखरी है अगर कोई ये चाहता है कि दस बीस परसेंट भी लोग जो आए हुए हैं कहां कहां से आए हुए हैं उनको घुरुप तलब से भगा दिया जाए तो ये मनासिब नहीं है नाजायज है उस सरकार या सरकार की मनशा के अनुसार कोई परशासनिक अधिकारी भी ऐसा करता है तो वो देश के कानून और स समझ के उनके समर्थक हैं जो जिस कारवाई को आम जनता में घेना की दिरिश्ट से देखा जा रहा है उस कारवाई को उपनी उपलब्धी मानते हैं खाम्यादा भुगतते हैं ये बुलडोजर लेके किसी का घर गिरा दे इस्कूल गिरा दे अस्पताल गिरा दे जंगजमी कुड़क कर दें, नजाइस तरीके से जूटे मुकद्में फसा दें, खुब धेडवरा पीठें, बुल्डोजर, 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 नाम रखने बाबा बुल्डोजर, सभास्थर पर बुल्डोजर खड़ा करके लोगों को दराया जाए कि यह देखो बुल्डोजर यह है यही वो है पड़ाम क्या होता है गाजीपूर में साथ विधान सभा की सीटे हैं शुन्य मिली थी भाजपा के खाते में शुन्य अगर आँख नहीं खुली है तो इस लोग सभा के चुनाओं में अहंकार तो किके कश को भी एहंकार था जो उसने यह तरीका बना लिया था कि जो उसका विरोध करेगा मत्हुरा का राजा वो उसको जेल में डाल देगा या माड़ डालेगा उसने अपने बाप को जिरोंसे के गलत नीतियों और उसकी जातियों का विरोथ किया तो उतने पिता को जेल में डाल दिया था लेकिन आखिर उसकी सत्ता का और उसका भी अन्थुआ तो जब तक कोई कंश वाला नशा किसी के उपर है तो ये नशा भी उतरेगा ऐसा थोड़ी है कि नहीं उतरेगा इसको भी उतरना है 24 में लोकसभा का क्या परिणाम होगा गाजीपूर में? मुख्तार ने खुद अपने वकील के जरीए पत्र दिया उनके वकील ने कोट में वो दर्खास डाली उसके बाद कोट की तरफ से डायरिक्शन भी हुआ हमने उन्नीस तारीख की बात है हमने बीस तारीख को सुपरेटेंडन जेल से बात किया उन्ने का कि हाँ तबीयत उनकी खराब है लेकिन हमने कॉल किया था हमारे अस्पताल के डाक्टर ने कहा था कि बाहर के डाक्टर बुलाए जाए तो हमने काल कर लिया था बाहर के दो डाक्टर आये थे और आज ही मैं उनके बायरिक में उनके सामने डाक्टरों को और उनको कर दिया हूँ टेस्ट शुरू हो गया है और दवा भी शुरू हो जई है हमारे उनके बीच में जो बात हुई वो रिकार्ट पर है आज भी हमारे पास है साक्ष के रूप में मैंने उनसे खोल के ये बात कही कि डाक्ट साब अरे सुपरिटेनल साब आप इट्विनान दिला रहें कि दो डाक्टर और आ गये हैं और जेल वाला भी डाक्टर है सब लोग इलाज कर रहे हैं लेकिन हमें सुचना मिली है कि उनको जहर दिया गया है खाने में और इससे पहले भी उनके साथ ऐसा हुआ था तो उनका नहीं यह गलत बात है हम लोग खाना टेश्ट टोस्ट करके तब देते हैं हमने का टेश्ट करने के लिए जो बंधी रक्षक लगाया गया था और एक डिप्टी जेलर था जो उनका खाना टेश्ट करके खिलाता था लगबख 40 दिन पहले उनका खाना जो आया था उसमें जहर था और इन दोनों ने टेश्ट किया और दोनों जहर का खाना खा करके बीमार पड़े और मुझे मालूम है कि ये बंधी रक्षक और डिप्टी जेलर जो मुक्तार के बारिक के लिए था ये दवा इलाज से ठीक नहीं हुए इनको मेडिकल कालेज में भरती कराया गया जहां उनका कई दिनों तक इलाज हुआ तो उन्होंने एक्सेप्ट किया है हाँ ऐसा हुआ था लेकिन सब का टेस्ट कराया गया तो किसी की रिपोर्ट आई कि फूट बाइजनिंग है किसी का रिपोर्ट आई कि गैस्टिक का मामला था किसी का कुछ है सबकी एक तरह से रिपोर्ट नहीं आई खाना बनाने वाला बीमार हो रहा खाना चकने वाला बीमार हो रहा खान अब जो शुरू किया है बाहरी डाक्टर भी आ गया वो ठीक हो जाएंगे ये बीस तारीक के बात है उननीस को उनको जहर दिया गया था बीस के बाद एककईस, बाईस, तेईस, चोबिस, पच्चीस तक कोई माकूल एलाज नहीं हुआ, छबिस को हालत बिलकुल खराब हो गई तब इन लोगों ने, खुछ सुपरेटेंट से मेरी बात हुए, उसका भी रेकार्ड मेरे पास है, दो बजे रात में, जेल सुपरेटेंट ने, डाक्टरों के एडवाईस के आदुसाद, उनको मेडिकल कालेज भेजा, मेडिकल कालेज के डाक्टरों ने, उनकी गंभीर इ इस्यू में उनको अड्मिट किया, उनकी गहन परिक्षण हुए, इलाज शुरू हुआ, हम लोगों को एक टेलीगराम भेजा उन्होंने, हमारे मुहमदाबाद थाने पे, यहां से पुलिस के लोग आए, उनका मुखतार साफ बहुत सक्त बीमार हैं, ये टेलीगराम है, औ हैंने वो टेलीगराम पढ़ा, सुपर्टेंडन की तरफ से टेलीगराम था, हम लोग तुरंत आदे घंटे के अंदर बादा के लिए निकल लिए, आठ घंटे का सफर है, बादा पहुंचे, मिडिकल कालिज गए, तो उस समय मुखतार से जब मुलाकात का मौका मिला, तो व नतीजा हुआ जहर असर कर गया है, मैं बहुत कमजोर हो गया हूँ, मेरा पेट बहुत भूल गया है, गैस बहुत बन रही है, और मुझे घबराहट होती है, पसीना होता है, अपनी तकलीफें फिर बताए कि कल मैं गिर गया था, मुर्चित हो गया था, तो जेल के लोगों जेल में थे, सरकार की जेल है, उसमें वो कैन्दी थे, तो ये सारे जो आप बातें कह रहे हैं, तो इसके पीछे का कारण क्या है? देखिए हमने पहले भी कहा, अब भी बता रहे हैं कि पूरी सरकार और सरकार की मिशिनरी, ये लगाई गई है कि किसी भी तरह से मुक्तार को खत्म किया जाए, और बिर्जेश सिंग और तिर्भुवन सिंग जो बहुत बड़े माफिया डान है, उत्तर प्रदेश नहीं, र पादी मुकदमा था, 15 जुलाई 2001 को उनके उपर आक्रमण हुआ था, उस आक्रमण में इनके गाड़ी में बैठे हुए इनके गनर और रुस्ता मुर्फ बाबू मारा गया था, और हमलावरों की तरफ से भी एक व्यक्ती जो बचाओं में की गई जवाबी फाइरिंग में म मारा गया था, मौके पे तीन लोगों की मौत हुई थी, उस मुकदमे का ट्राइल अब शुरू हो गया है, बाईस तेईस साल के बाद, तो उसको बचाने के लिए तो एक कोशिश ये किया आगया, मिली भगत से सरकार और अपरादियों की सब की, उन लोगों ने ये किया कि एक जूठिया मुकदमा दर्ज कराये गया, एक घटना का दूसरा मुकदमा, दूसरी कहानी के साथ, कि वो जो 2001 में घटना हुई थी, वास्तविक्ता ये है कि वो जो उसमें हमलावर मारा गया, उसको दिखाये गया है कि इसको मुकतार अंसारी के ड्राइवर और दो तीन ल सारे गवाहों को बना लिया गया, जो इंजर्ड विटनेस थे, नौ लोगों को गोली लगी थी, जो इंजर्ड विटनेस थे, दो मर गए थे, नौ इंजर्ड विटनेस थे, उनको मुल्जिम बना दिया, कि गवाही से बाज आ जाएंगे, उसके बावजूद गवाही चलती पत्र लिखा लेकिन ये लोग नहीं पेश किये बहानाबाजी फोर्स लबो लुबाब क्या है लबो लबाब बिर्जेश सिंग तिर्भोन सिंग को बचाने का मकसद है उनके सारे मुकदमे गवाहों को तोड के या खरीद के या धमका के या अब्योजन की मिली भगत से उनको एक तरफ से क्लीन चिट मिलती चली जा रही है ये एक मुकदमा था जिसमें उन्हें भाय था कि मुक्तारन सारी गवाही करेंगे वो न बिकेंगे न डरेंगे तो पिर्जेश सिंग और तिर्भोन सिंग को बचाने का सपना पूरा नहीं हो पाएगा और इसलिए उन लोगों ने एक सूनियोचित घटना करम के तहद किन लोगों ने सरकार में बाहिः हुए लोग अइडमिस्टेशन में बैटे हुए लोग जेल परशासन में बैठे हुए लोग और बिर्जेस और तिर्भुन की टीम के लोग ये सब लोगों ने मिल करके ये घटना अंजाम दिया है डाक्टर ने कहा कि हम लोग इनका एलाज कर रहे हैं तीन डाक्टरों का पैनल है लेकिन जब हमने कहा कौन लोग हैं हम मिल लें तो हमारे सामने जो दो लोग आए वो फार्मेसिस्ट थे और एक जो डाक्टर इंचार्ज थे उनके हमने पूछा कि आप क्या करते हैं आप मेडिसिन के हैं या कहने हम सर्जन हैं तो हमने कहा है कि सर्जरी करते हैं सर्जन तो आर्थोपेटिक भी होता है सर्जन तो निरोलोज काडियोलोजी में भी है काडियोलोजी का आप क्या है तो कहा हारनिया वगएर तो हमने कहा कि तो यह मुख्तार का इलाज आप ही हेड हो तो आपके समझ से कैसा है तो उन्होंने कहा कि देखिए इनको सरजरी का कोई मामला नहीं है फिर भी हमको इंचार्ज बनाये गया है तो हम जो हो रा तो हमने का मेडिसिन का आप क्या करते हैं कहें हम टेली फून से अपने मित्र डाक्टरों से सलाह करके तब दवा देते हैं तो हमने कहा कि अभी क्या इस्थिति है तो कहें देखिए होश में हैं आये थे तो बेहोश थे और हम उमीद कर रहे हैं कि जल्दी दो-तीन दिन में इनको कंट्रोल कर लेंगे हम का अगर कंट्रोल के बाहर हो तो इसको रीफर कर दीजिएगा और अगर ये समस्या होगी कि कि इसी बड़े आस्पिटल में भेजेंगे तो खर्च कौन बहंद करेगा तो परिजन खर्च बहंद करने के लिए तयार है मैं लिख के दे दे रहा हूं आप समझ रहते रीफर कर दीजिएगा ऐसा नहों कि यहां की दवा से उनको फाइदा भी नहों और इस तरह की इस्थिति है कि वो कहते हैं उनको जहर हुआ है मुझसे आज भी कहा है यहीं आस्पिटल में भी कहा है तो उनका ने मैं समझ रहते हुए अगर ऐसी इस्थिति आएगी तो रीफर कर दूँगा हम लोग मिल करके आए अभी रास्ते में थे दो घंटा हुआ बस वहां से चले हुए जब तक बताया गया कि सभी डाक्टरों ने उनको लिख दिया कि यह फिट हैं और वील चेयर पे बैठा करके जो आदमी अपनी पै जेल के अंदर डाल दिया गया और मीडिया के माद्यम से एक खबर चलवाई गई कि मुक्तार बिल्कुल फिट हो चुके हैं सारे टेस्ट उनके वो गया है कोई रोग नहीं है अगर कोई रोग नहीं था तो 24 घंटा बीतने के बाद ऐसा घातक अटेक कैसे आ गया जिसमें उनकी जानी चली गई अगर वो फिट थे और मेडिकल कालेज के नव डाक्टर उनको फिट घोशित कर रहे हैं तो 24 घंटे के अंदर ये क्या हो गया आप ही के कश्टडी में है responsibility आपकी है वो डाक्टर जो हम से कह रहा है कि हम दो-तीन दिन में इनको ठीक कर लेंगे नहींतो रीफर कर देंगे उस डाक्टर से आपने उसी दिन जिस दिन मेरी बात हुँ इसके दो घंटे के बार लिखवा लिया कि ये फिट हैं वो डाक्टर जो कह रहा है कि इनको जो समस्या है मेरे विभाग की नहीं है मैं तो सरजन हूँ खाक के दर्मियान आप में और यहां के जिलाधिकारी में बहुत तुमे में हुआ बहुत जोर जबरदस्ती हुई क्या कहने की बहुत तो नहीं है वो शायद उन्हें नहीं पता है और वो यहीं कह रही थी कि अब जत्ते लोग मिट्टी दे लिए बस और लोग मिट्टी नहीं देंगे हमने का यह क्यों आप इसके लिए थोड़ी रोख सकते हैं कि कोई अपने धार्मिक जो सिश्टम है अब आप कह सकते हैं क्या किसी का शौव अगर दास अंसकार में जा रहा है एक बार हुआ है जब यहां करोना लगा था तब भी ऐसा थोड़ी था कि लोग खुद से ही भीड़ देके नहीं जाते थे डर गए थे घर के परिवार के लाश हो जनाजे को लोग जलाते नहीं थे इसे ही परवाह करके जल परवाह भाग जाते थे और जैसी भी से गड़ा खुद पिर आपने क्या था मैंने का ये कोई उलंगन नहीं है इसकी परमीशन की अवशकता नहीं है हम उनके परिजन है और उनकी मिट्टी हुई है तो मिट्टी देने के लिए दूर दरास से जो हमारे रिष्टे नते अजीज कारीब सबाय हुए हैं वो एक लोग प्रिया आदमी थे हमारा परिवार बहुत पुराना एतिहासिक परिवार है मुखतार अंसारी की इस असवभाविक मौत से जो कहीं न कहीं मिली भगत से सबके हुई है तो इस घटना से लोगों में कितना आक्रोश है इसका अंदाजा तो आप कहीं भी साज देख लीजिए तो तू तू मैं में एक तरीके से न नै नया तू मैं में नोक जोक नहीं उनका कहना था कि आचार संगिता लागू है दफ़ा चौवालिस लागू है परमीशन लेना चाहिए हम का यार मुर्दा दफ़न करने मुर्दा जलाने शोयात्रा निकालने या जनाजा ले जनाजे की नमाज पढ़ने इसके लिए मैं न योग किया है जिस तरह से भी लोगों ने चाहा उस तरह से सब कुछ किया है लीड बहुत थी इसी से तो उपर से डाट पड़ रही थी कि एत्ते लोग आये कैसे तो अब उसके लिए हम क्या कर सकते हैं आप बताइए जो जहां सुन रहा वो चल दे रहा है उसकी सहनभूती मु लोक दीजिये सारी रात कल से पूरे चप्पे चप्पे पर रोका गया है अब लोग आ रहे हैं हम तो कोई को बुलाने नहीं हमसे तो जिन लोगों ने पूछा क्या बज़े मिट्टी होगी क्या होगी हमने मनाई किया यार की बहुत जादा तीन दिन हो गया एक तो वहां से पॉस्माटम लाश आते आते रात में तो डेड़ बज़े आई है तो लोगों में उच्छुकता थी गए हैं लोग हम समझते हैं कि पचीस बीस परसेंट लोग मिट्टी दे पाए हैं असी परसेंट लोग तो बिना मिट्टी दिये अभी लवड गये हैं एक सवाल आखरी है कि दस बीस परसेंट भी लोग जो आए हुए हैं कहां कहां से आए हुए हैं उनको घुरुप तड़प से भगा दिया जाए तो ये मनासिब नहीं है नाजाएज है उस सरकार या सरकार की मनशा के अनुसार कोई परशासनी का अधिकारी भी ऐसा करता है तो वो देश के कानू और सम्मिधान के खिलाफ है ये पहले ऐसी सरकार है और पहले ऐसी सरकार के कुछ आएसे अधिकारी आएसे समझ के उनके समर्थक हैं जो जिस कारवाई को आम जनता में घेना की दिरिश्ट से देखा जा रहा उस कारवाई को उपनी उपलब्धी मानते हैं खाम्यादा जंग कर दे नजाइश तरीके से जूटे मुकदय साड़ें अखूब धेडोरा पीटे. बुल्डोजर बुल्डोजर, बुल्डोजर Also नाम रखने बाबा बुल्डोजर सभा अस्थर पर बुल्डोजर खड़ा करके लोगों को दराया जाए कि ये देखो बुल्डोजर ये है यही वो है पड़ाम क्या होता है गाजीपूर में साथ विदान सभा की सीटे हैं शुन्य मिली थी भाजपा के खाते में शुन्य अगर आँख नहीं खुली है तो इस लोग सभा के चुनाओं में अहंकार तो देखिए कंश को भी अहंकार था जो उसने ये तरीका बना लिया था कि जो उसका विरोध करेगा मतुरा का राजा वो उसको जेल में डाल देगा या माड डालेगा उसने अपने बाप को जिन्होंने उसके गलत नीतियों और उसकी जातियों का विरोध किया तो उसने पिता को जेल में डाल दिया था लेकिन आखिर उसकी सत्ता का और उसका भी अंथुआ तो जब तक कोई कंश वाला नशा किसी के उपर है तो ये नशा भी उतरेगा ऐसा थोड़ी है कि नहीं उतरेगा इसको भी उतरना है 24 में लोकसभा का क्या परिणाम होगा गाजीपूर में जो 37 भाजपा के लोग जानते हैं सूची आई थी 195 आदमी की गोशना आई थी कि 400 सीड जीतेंगे उत्तर प्रदेश में सूची आई थी 55 लोगों की और गोशना कर दी थी कि 80 सीड जीत रहें और अभी तक नाम बताने की इस्तिती में नहीं है कि गाजीपूर बलिया में कौन चुनाव लड़ेगा मेरे पास पोखता सुबूत है कि मुख्तार को जेल में जहर दिया गया मुख्तार ने खुद अपने वकील के जरीये पत्र दिया उनके वकील ने कोट में गोदर खास डाली उसके बाद कोट की तरफ से डायरिक्शन भी हुआ हमने उनीश तारीख की बात है हमने बीश तारीख को सूप्रेटेंडन जेल से बæत किया उनुंने कहा कि हाँ तबी20 उनकी खराब है लेकिन हमने कॉल किया था हमरे अस्पताल के डाक्टर ने कहा था कि बाहर के डाक्टर बलाए जाए तो हमने काल कर लिया था बाहर के दो डाक्टर आये थे और आज ही मैं उनके बैरिक में उनके सामने डाक्टरों को और उनको कर दिया हूँ टेस्ट शुरू हो गया है और दवावी शुरू हो जई है हमारे उनके बीच में जो बात हुई वो रिकार्ट पर है आज भी हमारे पास है साक्ष के रूप में मैंने उनसे खोल के ये बात कही कि डख सब अरे सुपरिटेनल साहब आप इट्विनान दिला रहें कि दो डाक्टर और आ गये हैं और जेल वाला भी डाक्टर है सब लोग इलाज कर रहे हैं लेकिन हमें सूचना मिली है कि उनको जहर दिया गया है खाने में और इससे पहले भी उनके साथ ऐसा हुआ था तो उनका नहीं यह गलत बात है हम लोग खाना टेस्ट टोस्ट करके तब देते हैं हमने का टेस्ट करने के लिए जो बंधी रक्षक लगाया गया था और एक डिप्टी जेलर था जो उनका खाना टेस्ट करके खिलाता था लगबख चालीस दिन पहले उनका खाना जो आया था उसमें जहर था और इन दोनों ने टेस्ट किया और दोनों जहर का खाना खा करके बीमार पड़े और मुझे मालूम है कि यह बंधीर एक च्छक और डिप्टी जेलर जो मुक्तार के बारिक के लिए था ये दवा इलाज से ठीक नहीं हुए इनको मेडिकल कालेज में भरती कराया गया जहां उनका कई दिनों तक इलाज हुआ तो उन्होंने एकसेप्ट किया है हाँ ऐसा हुआ था लेकिन सबका टेस्ट कराया गया तो किसी की रिपोर्ट आई कि फूट बाइजनिंग है किसी का रिपोर्ट आई कि गैस्टिक का मामला था किसी का कुछ है सबकी एक तरह से रिपोर्ट नहीं आई खाना बनाने वाला बीमार हो रहा, खाना चकने वाला बीमार हो रहा, खाना पकवाने का सुपर वीजन करने वाला बीमार हो रहा और मुखतार ने ये सारी बाते हमको फून से बताई थी, तब ही हमने सुपर टेरिनर से कहा तो उन्होंने हम से कहा कि देखिया हमने अब जो शुरू किया है बाहरी डाक्टर भी आ गया वो ठीक हो जाएंगे ये बीस तारीक के बात है 19 को उनको जहर दिया गया था बीस के बाद 21, 22, 23, 24, 25 तक कोई माकूल इलाज नहीं हुआ 26 को हालत बिलकुल खराब हो गई तब इन लोगों ने खुद सुपरेटरिनेंट से मेरी बात हुई है उसका भी रिकार्ड मेरे पास है दो बज़े रात में जेल सुपरेटरिनेंट ने डाक्टरों के एडवाईज के आजनुसाद उनको मेडिकल कालेज भेजा मेडिकल कालेज के डाक्टरों ने उनकी गंभीर इस्थिती को देख करके तुरंत आईश्यू में उनको अड्मिट किया उनकी गहन परिक्षण हुए एलाज शुरू हुआ हम लोगों को एक टेलीग्राम भेजा उन्होंने हमारे मुहमदाबाद थाने पे यहां से पुलिस के लोग आए उनका मुगतार साथ बहुत सक्त बीमार है यह टेलीग्राम है और आप ततकाल बांदा मिडिकल कालेज जाईए है मैंने वो टेलीग्राम पढ़ा सुपर्टेंडन की तरफ से टेलीग्राम था हम लोग तुरंत आदे घंटे के अंदर बांदा के लिए निकल लिए आठ घंटे का सफर है बांदा पहुंचे मिडिकल कालेज गए तो उस समय मुक्तार से जब मुलाकात का मौका मिला तो वो होश में थे और उन्होंने हमको फिर वही बात कही कि भाया हमने आपको बताया था ना हमको ये सब जहर दे दिये हैं और हमारा अलाज ये गंभीर होके नहीं कराए जिसका नतीजा हुआ जहर असर कर गया है मैं बहुत कमजोर हो गया हूँ, मेरा पेट बहुत भूल गया है, गैस बहुत बन रही है और मुझे घबराहट होती है, पसीना होता है, अपनी तकलीफें फिर बताए कि कल मैं गिर गया था, मुर्चित हो गया था, तो जेल के लोगों ने फिर हमको यहाँ आस्पिटल भेजा है तो यह सारी जो बाते आप कह रहे हैं, जो सरकार का जेल है, प्रशासन है, उसकी निगरानी में वो जेल में थे, सरकार की जेल है, उसमें वो कैदी थे, तो यह सारे जो आप बातें कह रहे हैं, तो इसके पीछे का कारण क्या है? देखिए हमने पहले भी कहा अब भी बता रहा हैं कि पूरी सरकार और सरकार की मिशिनरी ये लगाई गई है कि किसी भी तरह से मुक्तार को खत्म किया जाए और बिर्जेश सिंग और तिर्भुण सिंग जो बहुत बड़े माफिया डान है उत्तरप्रदेश नहीं राश्टी जो दाउद इबराहीम के भी को अक्यूजड हैं बांबी जेजे हास्पीटल कांड में उनके विरुद एक मुकदमा था जिसमें मुक्तार वादी मुकदमा था 15 जुलाई 2001 को उनके उपर आक्रमण हुआ था उस आक्रमण में इनके गारी में बैठे हुए इनके गनर और हुए थी उस मुकदमे का ट्राइल अब शुरू हो गया है बाईस तेईस साल के बाद तो उसको बचाने के लिए तो एक कोशिश ये किया आगया मिली भगत से सरकार और अपरादियों की सबकी उन लोगों ने ये किया कि एक जूट्या मुकदमा दर्ज कराया गया एक घटना का दूसरा मुकदमा दूसरी कहानी के साथ कि वो जो 2001 में घटना हुई थी वास्तविक्ता यह है कि वो जो उसमें हमलावर मारा गया उसको दिखाया गया है कि इसको मुकतार अंसारी के ड्राइवर और दो-तीन लोग गय थे और बकसर जिले में किसी गाउं में उ निवासी हैं उनको उठा लाए थे ब्रिजेस को बचाने के लिए सब काम किया और उसमें मुल्जिम सारे गवाहों को बना लिया गया जो इंजड विटनेस थे नौ लोगों को गोली लगी थी जो इंजड विटनेस थे दो मर गय थे नौ इंजड विटनेस थे उनको मुल्जि के गवा के हैसित से वादी मुकदमा पेश किया जाए और गिरिश सचू चिफ सेग्रेटरी तक को पत्र लिखा लेकिन ये लोग नहीं पेश किये बहाना बाजी फोर्ट लबो लबाब क्या है लबो लबाब बिजेश सिंग तिर्भोन सिंग को बचाने का मकसद है उनके जिसमें उन्हें भाय था कि मुक्तारन सारी गवाही करेंगे वो न बिखेंगे न डरेंगे तो बिर्जेश सिंग और तिर्भोन सिंग को बचाने का सपना पूरा नहीं हो पाएगा और इसलिए उन लोगों ने एक सूनियों जे घटना करम के तहत किन लोगों ने सरकार में बैठे हुए लोग अड्मिस्टेशन में बैठे हुए लोग जेल परशासन में बैठे हुए लोग और बिर्जेश और तिर्भोन की टीम के लोग यह सब लोग उने मिल करके घटना अंजाम दिया है डाक्टर ने कहा कि हम लोग इनका एलाज कर रहे हैं तीन डाक्टरों का पैनल है लेकिन जब हमने कहा कौण लोग हैं मिल लें तो हमारे सामने जो दो लोग आए वो फार्मेसिस्ट है और जो डाक्टर इंस तरह किया करते हैं हमसर्जन हैं करते हैं सर्जन तो हर्थोपेटिक भी होता है सर्जेंट तो नियूरोलोजी में भी है काडियोलोजी का आप क्या है तो कहा हारनिया वगएर तो हमने कहा कि तो यह मुखतार का इलाज आप ही हेड हो तो आपके समझ से कैसा है तो उन्होंने कहा कि देखिए इनको सरजरी का कोई मामला नहीं है फिर भी हमको इन्चार्ज बनाये गया है तो हम जो हो रहा है तो हमने का मेडिसिन का आप क्या करते हैं कहे हम टेली फून से अपने मित्र डाक्टरों से सला करके तब दवा देते हैं तो हमने कहा कि अभी क्या इस्थिति है तो कहें देखिए होश में हैं आये थे तो बेहोश थे और हम उमीद कर रहे हैं कि जल्दी दो तीन दिन में इनको कंट्रोल कर लेंगे हम का अगर कंट्रोल के बाहर हो तो इसको रीफर कर दीजिएगा और अगर ये समस्या होगी कि किसी बड़े आस्पिटल में भेजेंगे तो खर्च कौन बहन करेगा तो परिजन खर्च बहन करने के लिए तैयार हैं मैं लिख के दे दे रहा हूँ आप समझ रहते रीफर कर दीजिएगा ऐसा नहों कि यहां की दवा से उनको फाइदा भी नहों और इस तरह की इस्थिति है कि वो कहते हैं उनको जहर हुआ है मुझसे आज भी कहा है यहीं आस्पिटल में भी कहा है तो उनका ने मैं समझ रहते हुए अगर ऐसी इस्थिति आएगी तो रीफर कर दूँगा हम लोग मिल करके आए अभी रास्ते में थे दो घंटा हुआ बस वहां से चले हुए जब तक बताया गया कि सभी डाक्टरों ने उनको लिख दिया कि यह फिट हैं और वीलचेयर पर बैठा करके जो आदमी अपनी पै जेल के अंदर डाल दिया गया और मीडिया के माद्यम से एक खबर चलवाई गई कि मुखतार बिल्कुल फिट हो चुके हैं सारे टेस्ट उनके वो गया है कोई रोग नहीं है अगर कोई रोग नहीं था तो 24 घंटा बीतने के बाद ऐसा घातक अटेक कैसे आ गया जिसमें उनकी जानी चली गई अगर वो फिट थे और मेडिकल कालेज के नव डाक्टर उनको फिट घोशित कर रहे हैं तो 24 घंटे के अंदर ये क्या हो गया आप ही के कश्टडी में है responsibility आपकी है वो डाक्टर जो हम से कह रहा है कि हम दो-तीन दिन में इनको ठीक कर लेंगा नहीं तो refer कर लेंगा उस डाक्टर से आपने उसी दिन जिस दिन मेरी बात हुई इसके दो घंटे के बाद लिखवा लिया कि ये fit है वो डाक्टर जो कह रहा है कि इनको जो समस्या है मेरे विभाग की नहीं है मैं तो सर्जन हूँ आप में और यहां के जिलाधिकारी में बहुत तूतुमे में हुआ बहुत जोर जबरदस्ती हुई क्या कुछ कहने की बहुत वो नहीं है वो शायद उन्हें नहीं पता है और वो यहीं कह रही थी कि अब जत्ते लोग मिट्टी दे लिए बस और लोग मिट्टी नहीं देंगे हमने का यह क्यों आप इसके लिए थोड़ी रोक सकते हैं कि कोई अपने धार्मिक जो सिश्टम है अब आप कह सकते हैं क्या किसी का शौव अगर दास अंसकार में जा रहा है एक बार हुआ है जब यहां करोना लगा था तब भी ऐसा थोड़ी था कि लोग खुद से ही भीड़ दे के नहीं जाते थे डर गए थे घर के परिवार के लाश और जनाजे को लोग जलाते नहीं थे इसे परवाह करके जल परवाह भाग जाते थे और जैसी भी से गड़ाख फिर आपने क्या का मैंने का यह कोई उलंगन नहीं है इसकी परमीशन की अवशक्ता नहीं है हम उनके परिजन है और उनकी मिट्टी हुई है तो मिट्टी देने के लिए दूर दरास से जो हमारे रिष्टे नते अजीज कारीब सबाय हुए हैं वो एक लोग प्रिया आदमी थे हमारा परिवार एक बहुत पुराना एतिहासिक परिवार है मुखतार अंसारी की इस असवभाविक मौत से जो कहीं न कहीं मिली भगत से सबके हुई है तो इस घटना से लोगों में कितना आक्रोश है इसका अंदाजा तो आप कहीं भी साज देख लीजे तो तू तू मैं में एक तरीके से चोक हुई है नहीं में नोग जोक नहीं हुई उनका कहना था कि आचार संगिता लागू है दफाओ नबेगो फर्मिशन लेना चाहिए हम का यार मुर्दा दफन करने हैं नकालने शवयात्र मादने या जनाजा ले जाके नजनाजे की नमाज पढ़ने इसके लिए मैं नहीं समझता कि कोई permission किया वशकता है ये हमारे धार्मिक प्रियोजन है और इसको हम कर रहे हैं हम पूरा सायोग कर रहे थे हमने बहुत सायोग किया है जिस तरह से भी लोगों ने चाहा उस तरह से सब कुछ किया है इड बहुत थी इसी से सहनभूती मुख्तारन सारी और उनके परिवार के परती है कि इन लोगों के साथ बड़ा अन्याय हुआ है अब आप घुरुप तडप करके उसको रोक दीजिए सारी रात कल से पूरे चप्पे चप्पे पर रोका गया है अब लोग आ रहे हैं हम तो कोई को बुलाने नहीं गए हमसे तो जिन लोगों ने पूछा के बज़े मिट्टी होगी क्या होगी हमने मनई किया यार की बहुत जादा तीन दिन हो गया एक तो वहां से पुस्माटम लाश आते आते रात में तो डेड़ बज़े आई है तो लोगों में उत्सुकता थी गए हैं लोग हम समझते हैं कि पचीस बीस परसेंट लोग मिट्टी दे पाए हैं असी परसेंट लोग तो बिना मिट्टी दिये अभी लाउड गये हैं एक सवाल आखरी है कि दस बीस परसेंट भी लोग जो आए हुए हैं कहां कहां से आए हुए हैं उनको घुरुप तलब से भगा दिया जाए तो ये मनासिब नहीं है नाजाएज है उस सरकार या सरकार की मनशा के अनुसार कोई परशासनी का अधिकारी भी ऐसा करता है तो वो देश के कानून और सम्मिधान के खिलाफ है ये पहले ऐसी सरकार है और पहले ऐसी सरकार के कुछ आईसे अधिकारी और ऐसे समझ के उनके समर्थक है जो जिस कारवाई को आम जनता में घेना की दिरिश से देखा जा रहा उस कारवाई को अपनी उपलब्धी मानते हैं खाम्यादा भुगते हैं ये बुल्डोजर लेके किसी का घर गिरा दें स्कूल गिरा दें, अस्पताल गिरा दें जंग जमीन कुर्क कर दें नजाइस तरीके से जूटे मुकदमें फसा दें खूब धेडोरा पीठे बुल्डोजर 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 नाम रखने बाबा बुल्डोजर सभा अस्थर पर बुल्डोजर खड़ा करके लोगों को दराया जाए कि ये देखो बुल्डोजर ये है यही वो है पड़ाम क्या होता है गाजीपूर में साथ विधान सभा की सीटे हैं, शुन्य मिली थी, भाजपा के खाते में शुन्य, अगर आँख नहीं खुली है, तो इस लोग सभा के चुनाओं में अहंकार तो देखिए, कंश को भी अहंकार था, जो उसने ये तरीका बना लिया था कि जो उसका विरोध करेगा, मतुरा का राजा, वो उसको जेल में डाल देगा या माड डालेगा, उसने अपने बाप को, जिन्होंने उसके गलत नीतियों और उसकी जातियों का विरोध किया, तो उसके पिता को जेल में डाल दिया था, ले जब तक कोई कंश वाला नशा किसी के उपर है तो ये नशा भी उतरेगा ऐसा थोड़ी है कि नहीं उतरेगा इसको भी उतरना है लोगसभा का क्या परिणाम होगा गाजीपूर में जोति सास्त भाजपा के लोग जानते हैं सूची आई थी एक सो पंचानवे आदमी की गोशना आई थी कि चार सो सीड़ जीतेंगे उत्तर प्रदेश में सूची आई थी एक क्यावन लोगों की और गोशना कर दी थी कि 80 सीड़ जीत रहें और अभी तक नाम बताने की स्थिती में नहीं है कि गाजीपूर बलिया में कौन चुनाव लड़ेगा मेरे पास पोखता सुबूत है कि मुक्तार को जेल में जहर दिया गया मुक्तार ने खुद अपने वकील के जरिये पत्र दिया उनके वकील ने कोट में वो दर्खास डाली उसके बाद कोट की तरफ से डाइरिक्शन भी हुआ हमने उन्नीस तारीख की बात है हमने बीस तारीख को सुपरेटेंडन जेल से बात किया उन्ने कहा कि हाँ तबियत उनकी खराब है लेकिन हमने कॉल किया था हमारे अस्पताल के डाक्टर ने कहा था कि बाहर के डाक्टर बुलाए जाए तो हमने कॉल कर लिया था बाहर के दो डाक्टर आये थे और आज ही मैं उनके बाइरिक में उनके सामने डाक्टरों को और उनको कर दिया हूँ टेस्ट शुरू हो गया है और दवा भी शुरू हो जई है हमारे उनके बीच में जो बात हुई वो रिकार्ट पर है आज भी हमारे पास है साक्ष के रूप में मैंने उनसे खोल के ये बात कही कि डाक साब अरे सुपरेटरेनल साब आप इट्विनान दिला रहें कि दो डाक्टर और आ गए हैं और जेल वाला भी डाक्टर है सब लोग इलाज कर रहे हैं लेकिन हमें सूचना मिली है कि उनको जहर दिया गया है खाने में और इससे पहले भ खाना टेश्ट टोस्ट करके तब देते हैं हमने का टेश्ट करने के लिए जो बंधी रकच्छक लगाया गया था और एक डिप्टी जेलर था जो उनका खाना टेश्ट करके खिलाता था लगबख 40 दिन पहले उनका खाना जो आया था उसमें जहर था और इन दोनों ने लिए था यह दवा इलाज से ठीक नहीं हुए इनको मेडिकल कालेज में भरती कराया गया जहां उनका कई दिनों तक इलाज हुआ तो उन्होंने एकसेप्ट किया है हां ऐसा हुआ था लेकिन सब का टेस्ट कराया गया तो किसी की रिपोर्ट आई कि फूट बाइजनिंग है कि किसी का रिपोर्ट आई कि गयस्टिक कामामला था किसी का कुछ है सबकी एक तरह से रिपोर्ट नहीं आई खाना बनाने वाला बीमार हो रहा, खाना चकने वाला बीमार हो रहा, खाना पकवाने का सुपर वीजन करने वाला बीमार हो रहा और मुखतार ने ये सारी बाते हमको फून से बताई थी, तब ही हमने सुपर टेनर से कहा तो उन्होंने हम से का कि देखिया हमने अब जो शुरू किया है बाहरी डाक्टर भी आ गया वो ठीक हो जाएंगे ये बीस तारीक के बात है 19 को उनको जहर दिया गया था 20 के बाद 21, 22, 23, 24, 25 तक कोई माकूल इलाज नहीं हुआ 26 को हालत बिलकुल खराब हो गई तब इन लोगों ने खुछ सुपरेटेंट से मेरी बात हुई है उसका भी रेकार्ड मेरे पास है दो बज़े रात में जेल सुपरेटेंट ने डाक्टरों के एडवाईज के आजुसाद उनको मेडिकल कालेज भेजा मेडिकल कालेज के डाक्टरों ने उनकी गंभीर इस्थिती को देख करके तुरंत आईस्यू में उनको अड्मिट किया उनकी गहन परिक्षण हुए एलाज शुरू हुआ हम लोगों को एक टेलीगराम भेजा उन्होंने हमारे मुहमदाबाद थाने पे यहां से पुलिस के लोग आए उनका मुखतार साथ बहुत सक्त बीमार है यह टेलीगराम है और आप ततकाल बांदा मेडिकल कालेज जाईए मैंने वो टेलीगराम पढ़ा सुपरेटेंडन की तरफ से टेलीगराम था हम लोग तुरंत आदे घंटे के अंदर बांदा के लिए निकल लिए आठ घंटे का सफर है बांदा पहुंचे मेडिकल कालेज गए तो उस समय मुखतार से जब मुलाकात का मौका मिला तो वो होश में थे और उन्होंने हमको फिर वही बात कही कि भाईया हमने आपको बताया था ना हमको यह सब जहर दे दिये हैं और हमारा इलाज यह गंभीर होके नहीं कराए जिसका नतीजा हुआ जहर असर कर गया है मैं बहुत कमजोर हो गया हूँ मेरा पेट बहुत भूल गया है गैस कि लोगों ने फिर हमको यहां आस्पिटल बेजा है तो यह सारी जो बाते आप कह रहे हैं जो सरकार का जेल है प्रशासन है उसकी निग्रानी में वो जेल में थे सरकार की जेल है उसमें वो कैदी थे तो यह सारे जो आप बातें कह रहे हैं तो इसके पीछे का कारण क्या है देखिए हमने पहले भी कहा अब भी बता रहे हैं कि पूरी सरकार और सरकार की मिशिनरी ये लगाई गई है कि किसी भी तरह से मुक्तार को खत्म किया जाए और बिर्जेश सिंग और तिर्भुण सिंग जो बहुत बड़े माफिया डान है उत्तरप्रदेश नहीं राश्टी इस्तर के जो दाउद इबराहीम के भी को अक्यूजड हैं बांबी जेजे हास्पीटल कांड में उनके विरुद एक मुकदमा था जिसमें मुक्तार वादी मुकदमा था 15 जुलाई 2001 को उनके उपर आक्रमण हुआ था उस आक्रमण में इनके गाड़ी में बैठे हुए इनक पर तीन लोगों की मौत हुई थी उस मुकदमे का ट्राइल अब शुरू हो गया है बाईस तेईस साल के बाद तो उसको बचाने के लिए तो एक कोशिश ये किया आ गया मिली भगत से सरकार और अपरादियों की सब की उन लोगों ने ये किया कि एक जूटिया मुकदमा दर इसरी कहानी के साथ कि वो जो 2001 में घटना हुई थी वास्तविक्ता यह है कि वो जो उसमें हमलावर मारा गया उसको देखाये गया है कि इसको मुक्तार अंसारी के ड्राइवर और दो तीन लोग गय थे और बकसर जिले में किसी गाउं में उरहते हैं वहां की निवासी हैं उ इंजर्ड विटनेस थे दो मर गय थे नौग इंजर्ड विटनेस थे उनको मिल्जी मना दिया कि गवाही से बाज आ जायेंगे उसके बावजूद गवाही चलती रही कोट ने आडर किया zien मुथार को पेश किया जा गवाही के लिए अब योजन के गवाह के हैसित से वादी मुकदमा पेश किया जाए और गिरिस सच्चु चिफ सेग्रेटरी तक को पत्र लिखा लेकिन ये लोग नहीं पेश किये बहाना बाजी फोर्स लबो लबाब बिर्जेश सिंग तिर्भोन सिंग को बचाने का मकसद है उनके विरुस सारे मुकदमे गवाहों को तोड के या खरीट के या धमका के या अब्योजन की मिली भगत से उनको एक तरफ से क्लीन चिट मिलती चली जा रही है ये एक मुकदमा था जिसमें उन्हें भाय था कि मुक्तारन सारी गवाही करेंगे वो न बिखेंगे न डरेंगे तो बिर्जेश सिंग और तिर्भौन सिंग को बचाने का सपना पूरा नहीं हो पाएगा और इसलिए उन लोगों ने एक सुनियोजित घटना करम के तहट किन लोगों ने सरकार में बैठे हुए लोग आइडमिस्टेशन में बैठे हुए लोग जेल परशासन में बैठे हुए लोग और बिर्जेश और तिर्भौन की टीम के लोग ये सब लोगों ने मिल करके घटना अंजाम दिया है डाक्टर ने कहा कि हम लोग इनका इलाज कर रहे हैं तीन डाक्टरों का पैनल है लेकिन जब हमने कहा कौन लोग हैं हम मिल लें तो ह हमारे सामने जो दो लोग आए वो फार्मेसिस्ट थे और एक जो डाक्टर इंचार्ज थे उनके हमने पूछा कि आप क्या करते हैं आप मेडिसिन के हैं या कहने हम सर्जन हैं तो हमने का है की सर्जरी करते हैं सर्जन तो आर्थोपेटिक भी होता है सर्जन तो निरोलोजी म का इलाज आप ही हेड हो तो आपके समझ से कैसा है तो उन्हों ने कहा कि देखिए इनको सरजरी का कोई मामला नहीं है फिर भी हमको इंचार्ज बनाए गया है तो हम जो गोरा तो हमने का मेडिसिन का आप क्या करते हैं कहें हम टेली फून से अपने मित्र डाक्टरों से सला करके तब दवा देते हैं तो हमने कहा कि अभी क्या इस्तिती है तो कहें देखिए होश में हैं आये थे तो बेहोश थे और हम उमीद कर रहे हैं कि जल्दी दो-तीन दिन में इनको कंट्रोल कर लेंगे हमका अगर कंट्रोल के बाहर हो तो इसको रीफर कर दीजेगा और अगर यह समस्या होगी कि कि किसी बड़े आस्पिटल में भेजेंगे तो खर्च कौन बहन करेगा तो परिजन खर्च बहन करने के लिए तयार है मैं लिख के दे रहा हूं। आप समय रहते रीफर कर दीजिएगा ऐसा न न हो कि यहां कि दवा से उनको फाइदा भी नहां और इस तरह की इस्थिति है कि वह कहते हैं उनको जहर हुआ है मुझसे आज भी कहा है यहीं आस्पिटल में से चले हुए जब तक बताया गया कि सभी डाक्टरों ने उनको लिख दिया कि ये फिट हैं और वील चेयर पर बैठा करके जो आदमी अपनी पेलों पर खड़े होने की इस्तिती में नहीं था जो अपने दम पर बेट पर बैठने की इस्तिती में नहीं था उसको फिट हैं कोई रोग नहीं है अगर कोई रोग नहीं था तो 24 घंटा बीतने के बाद ऐसा घातक अटेक कैसे आ गया जिसमें उनकी जानी चली गई अगर वो फिट थे और मेडिकल कालेज के नव डाक्टर उनको फिट घोशित कर रहे हैं तो 24 घंटे के अंदर यह क्या हो गया आप ही के कश्टडी में है responsibility आपकी है वो डाक्टर जो हमसे कह रहा है कि हम दो तीन दिन में इनको ठीक कर लेंगे नहीं तो refer कर देंगे उस डाक्टर से आपने उसी दिन जिस दिन मेरी बात हुँ इसके दो घंटे के बाद लिखवा लिया कि यह फिट है वो डाक्टर जो कह रहा है कि इनको जो समस्या है मेरे विभाग की नहीं है मैं तो सर्जन हूँ खाक के दर्मियान आप में और यहां के जिलाधिकारी में बहुत तूतुमें में हुआ बहुत जोर जबर दस्ती हुई क्या कुछ कहने कि बहुत वो नहीं है वो शायद उन्हें नहीं पता है और वो यहीं कह रही थी कि अब जत्ते लोग मिट्टी दे लिए बस और लोग मिट्टी नहीं देंगे हमने का यह क्यों आप इसके लिए थोड़ी रोक सकते हैं कि कोई अपने धार्मिक जो सिश्टम है अब आप कह सकते हैं क्या किसी का शौव अगर दास अंसकार में जा रहा है एक बार हुआ है जब यहां करोना लगा था तब भी ऐसा थोड़ी था कि लोग खुद से ही भीड़ देके नहीं जाते थे डर गए थे घर के परिवार के लाश और जनाजे को लोग जलाते नहीं थे इसे ही परवाह करके जल परवाह भाग जाते थे और जैसी भी से गड़ा खुद फिर आपने क्या का मैंने का ये कोई उलंगन नहीं है इसकी परमीशन की अवशक्ता नहीं है हम उनके परिजन है और उनकी मिट्टी हुई है तो मिट्टी देने के लिए दूर दरास से जो हमारे रिष्टे नते अजीज कारीब सबाय हुए हैं वो एक लोग प्रिया आदमी थे हमारा परिवार एक बहुत पुराना एतिहासिक परिवार है मुखतार अंसारी की इस असवभाविक मौत से जो कहीं न कहीं मिली भगत से सबके हुई है तो इस घटना से लोगों में कितना आक्रोश है इसका अंदाजा तो आप कहीं भी साज देख लीजे तो तू तू मैमें एक तरीके से न का चैना है तू मैमें नोक जोक नहीं उनका कहना था कि आचार संगिता लागु है दफाँ लागु है परमिशन लेना चाहिए हमका यार मुर्दा दपन करने मुर्दा जलाने शोयत्रा निकालने या जनाज़ा ले जाके जनाजे की नमाज़त पढ़ने इसके लिए मैं नहीं समझता कि कोई परमीशन किया वशक्ता है यह हमारे धार्मिक प्रियोजन है और इसको हम करने था हम पूरा सहयोग कर रहे थे हमने बहुत सहयोग किया है जिस तरह से भी लोगों ने चाहा उस तरह से सब कुछ किया है इड़ बहुत थी इसी से तो उपर से डांट पड़ रही थी कि एत्ते लोग आये कई से तो अब उसके लिए हम क्या कर सकते हैं आप बताईए जो जहां सुन रहा वो चल दे रहा है उसकी सहनभूती मुखतारन सा सारी और उनके परिवार के परती है कि इन लोगों के साथ बड़ा अन्याय हुआ है अब आप घुरुप तडप करके उसको रोक दीजिए सारी रात कल से पूरे चप्पे चप्पे पे रोका गया है अब लोग आ रहे हम तो कोई को बुलाने नहीं हमसे तो जिन लोगों ने पूछा कई बजे मिट्टी होगी क्या होगी हमने मनाई किया यार कि बहुत जादा तीन दिन हो गया एक तो वहां से पुस्माटम लाश आते आते रात में तो डेड़ बजे आई है तो लोगों में उत्सुकता थी गए हैं लोग हम समझते हैं कि पचीस बीस परसेंट लोग मिट्टी दे पाए हैं असी परसेंट लोग तो बिना मिट्टी दिये अभी लोड गए हैं एक सवाल आखरी है अगर कोई ये चाहता है कि दस बीस परसेंट भी लोग जो आए हुए हैं कहां कहां से आए हुए हैं उनको घुरुप तड़प से भगा दिया जाए तो ये मनास करता है तो वो देश के कानून और सम Nano के खिलाफ हैं ये पहले ऐसी सरकार है और पहले ऐसी सरकार के कुछ ईए अइसे अधिकारी और इससे समझ के उनके समर्टक हैं जो जिस कारवाई को आम जनता में घेना की दिर्श से देखा जा रहा उस कारवाई को उपनी उपलब्धी मानते हैं खाम्यादा भुगते हैं यह बुल्डोजर लेके किसी का घर गिरा दें इस्कूल गिरा दें अस्पताल गिरा दें जंग जमीन कुड कर दें नजाइस तरीके से जूटे उदर खड़ा करके लोगों को दराया जाए कि यह देखो बुल्डोजर यह है यही वो है पड़ाम क्या होता है गाजीपूर में साथ विदान सभा की सीटे हैं शुन्य मिली थी भाजपा के खाते में शुन्य अगर आँख नहीं खुली है तो इस लोग सभा के चुनाओं मे अहंकार तो देखिये कनश को भी अहंकार था जो उसने यह तरीका बना लिया था कि जो उसका विरोध करेगा मथुरा का राजा वो उसको जेल में डाल देगा या माड़ डालेगा उसने अपने बाप को जिनोंने उसके गलत नीतियों और उसकी जातियों का विरोथ किया तो उसने पिता को जेल में डाल दिया था लेकिन आखिर उसकी सत्ता का और उसका भी अंथ हुआ तो जब तक कोई कंश वाला नशा किसी के उपर है तो ये नशा भी उतरेगा ऐसा थोड़ी है कि नहीं उतरेगा इसको भी उतरना है लोगसभा का क्या परिणाम होगा गाजीपूर में जोति सास्त भाजपा के लोग जानते हैं सूची आई थी एक सो पंचानवे आदमी की घुशना आई थी कि चार सो सीड जीतेंगे उत्तर प्रदेश में सूची आई थी एक क्यावन लोगों की और घुशना कर दी थी कि 80 सीड जीत रहे और अभी तक नाम बताने की स्थिती में नहीं है कि गाजीपूर बलिया में कौन चुनाव लड़ेगा मेरे पास पोखता सुबूत है कि मुक्तार को जेल में जहर दिया गया मुक्तार ने खुद अपने वकील के जर्ये पत्र दिया उनके वकील ने कोट में गुदर खास डाली उसके बाद कोट की तरफ से डायरिक्शन भी हुआ हमने उन्नीस तारीख की बात है हमने बीस तारीख को सुपरेटेंडन जेल से बात किया उन्ने कहा कि हाँ तबीयत उनकी खराब है लेकिन हमने कॉल किया था हमारे अस्पताल के डाक्टर ने कहा था कि बाहर के डाक्टर बुलाए जाए तो हमने कॉल कर लिया था बाहर के दो डाक्टर आये थे और आज ही मैं उनके बाइरिक अंके सांखने डाक्टरों को और उनको कर दिया हूँ टेस्ट शुरू हो गया है और दवा भी शुरू हो जाई है हमारे उनके बीच में जो बात हुई वो रिकार्ट पर है आज भी हमारे पास है सक्ष के रूप में मैंने उनसे खोल के ये बात कही कि अरे सुप्रेटेनल साथ आप इत्विनान दिला रहें कि दो डाक्टर और आ ग को जहर दिया गया है खाने में और इससे पहले भी उनके साथ ऐसा हुआ था तो नुन का नहीं यह गलत बात है हम लोग खाना टेस्ट टोस्ट करके तब देते हैं हमने का टेस्ट करने के लिए जो बंधी रक्षक लगाया गया था और एक डिप्टी जेलर था जो उनका खाना टेस्ट करके खिलाता था लगबख 40 दिन पहले उनका खाना जो आया था उसमें जहर था और इन दोनों ने टेस्ट कि और दोनों जहर का खाना खा करके बीमार पड़े और मुझे मालूम है कि ये बंदीर एक छक और डिप्टी जेलर जो मुक्तार के बारिक के लिए था ये दवा इलाज से ठीक नहीं हुए इनको मेडिकल कालेज में भरती कराया गया जहां उनका कई दिनों तक इलाज हुआ तो होने एकसेप्ट किया है हाँ ऐसा हुआ था लेकिन सब का टेस्ट कराया गया तो किसी की रिपोर्ट आई कि फूट बाइजनिंग है किसी का रिपोर्ट आई कि गये स्टिक का मामला था किसी का कुछ है सबकी एक तरह से रिपोर्ट नहीं आई खाना बनाने वाला बीमार हो खाना पकवाने का सूपर वीजन करने वाला बीमार हो रहा और मुक्तार ने ये सारी बाते हमको फून से बताई थी तब ही हमने सूपर ट्रेनर से कहा उन्होंने हम से कहा कि देखिया हमने अब जो शुरू किया है बाहरी डाक्टर भी आ गया वो ठीक हो जाएंगे ये बीस ता बिल्कुल एलाज नहीं हुआ चब्विस को हालत बिल्कुल खराब हो गई तब इन लोगों ने खुछ सूपरेटरिनेंट से मेरी बात हुई है उसका भी रेकार्ड मेरे पास है दो बज़े रात में जेल सूपरेटरिनेंट ने डाक्टरों के एडवाईज के आदुसार उन के गहन परिक्षण हुए एलाज शुरू हुआ हम लोगों को एक टेलीग्राम भेजा उन्होंने हमारे मुहमदाबाद थाने पे यहां से पुलिस के लोग आए उनका मुखतार साब बहुत सक्त बीमार है यह टेलीग्राम है और आप तत्काल बांदा में तकल हकाले जाईए मैंने वो टेलीग्राम पढ़ा सुपरेटेंडन की तरफ से टेलीग्राम था हम लोग तुरंत आदे घंटे के अंदर बांदा के लिए निकल लिए आठ घंटे का सफर है बांदा पहुंचे मेडिकल कालेज गए तो उस समय मुखतार से जब मुलाकात का मुखा मिला तो वो ह कोश में थे और उन्होंने हमको फिर वही बात कई कि भया हमने आपको बताया था ना हमको यह सब जहर दे दिये हैं और हमारा इलाज यह गंभीर होके नहीं कराए जिसका नतीजा हुआ जहर असर कर गया है मैं बहुत कमजोर हो गया हूं मेरा पेट बहुत भूल गया है गैस बहुत बन रही है और मुझे घबराहट होती है पसीना होता है अपनी तकलीफें फिर बताए कि कल मैं गिर गया था मुर्चित हो गया था तो जेल के लोगों ने फिर हमको यहां आस्पिटल बेजा है यह सारी जो बाते आप कह रहे हैं जो सरकार का जेल है प्रशासन है उसक सरकार की जेल है उसमें वो कैदी थे तो यह सारे जो आप बातें कह रहे हैं तो इसके पीछे का कारण क्या है देखिए हमने पहले भी कहा अब भी बता रहे हैं कि पूरी सरकार और सरकार की मिशिनरी यह लगाई गई है कि किसी भी तरह से मुखतार को खत्म किया जाए और ब बंबी जेजे हास्पीटल कांड में उनके विरुद एक मुकदमा था जिसमें मुकतार वादी मुकदमा था 15 जुलाई 2001 को उनके उपर आक्रमन हुआ था उस आक्रमन में इनके गारी में बैठे हुए इनके गनर और रुस्ता मुर्फ बाबू मारा गया था और हमलावरों की तरफ से भी एक व्यक्ती जो बचाओं में की गई जवाबी फाइरिंग में मारा गया था मौके पे तीन लोगों की मौत हुई थी उस मुकदमे का ट्रायल अब शुरू हो गया है बाईस तेईस साल के बाद तो उसको बचाने के लिए तो एक कोशिश ये किया गया मिली भग से सरकारों अपरादियों की सब की उन लोगोंने यह किया कि एक जूठ आ मुकदमा तरश कराये गया एक घटना का दूसरा मुकदमा दूसरी कहानी के साथ कि वो जो 2001 में घटना हुई थी वास्तविक्ता यह है कि वो जो उसमें हमलावर मारा गया उसको दिखाये गया है कि इसको मुक्तार अंसारी के ड्राइवर और दो-तीन लोग गए थे और बकसर जिले में किसी गाउं में उ निवासी हैं उनको उठा लाइए थे ब्रिजैस को बचाने के लिए सब काम किया और उसमें मुल्जिम सारे गवा हैं को बना लिया गया जो इंजर्ड विट्नेश थे नौव लोगों को गोली लगी थी जो इंजर्ड विट्नेस थे दो मर गये थे नव इंजर्ड विट्नेस थे उनको मुद्ह न बना दिया कि गभाई से बाज आ जाएंगे खू东 उसके बावजूद गवाही चलती रही है कोर्ट ने आडर किया मुखतार को पेश किया जाए गवाही के लिए अब योजन के गवाह के हिस्यत से वादी मुकदमा पेश किया जाए और गिरिस सचु चिफ सेग्रेटरी तक को पतर लिखा लेकिन ये लोग नहीं पेश किये बहाना बाजी फोर्ट लबो लबाब बिरिजेश सिंग तिर्भोन सिंग को बचाने का मकसद है उनके सारे मुकदमे गवाहों को तोड़ के या खरीत के या धमका के या अभियोजन की मिली भगत से उनको एक तरफ से क्लीन चिट मिलती चली जा रही है ये एक मुकदमा था जिसमें उन्हें भाय था कि मुक्तारन सारी गवाही करेंगे वो न बिकेंगे न डरेंगे तो बिर्जेश सिंग और तिर्भौन सिंग को बचाने का सपना पूरा नहीं हो पाएगा और इसलिए उन लोगों ने एक सुनियोजित घटना करम के तहट किन लोगों ने सरकार में बैठे हुए लोग, आइडमिस्टेशन में बैठे हुए लोग, जेल परशासन में बैठे हुए लोग और बिर्जेश और तिर्भौन की टीम के लोग ये सब लोगों ने मिल करके घटना अंजाम दिया है दाक्टर ने कहा कि हम लोग इनका एलाज कर रहे हैं है तीन डाक्टरों का पैनल है लेकिन जब हमने कहा कौंन हैं हम मिल ले तो हमारे सामने जो दो लोग आए वो फॉर्मेसिस्ट थे और एक जो doctor in charge थे उनके हमने पूछा कि आप क्या करते हैं आपAKE medicine के हैँ कई ने हम surgeon है सर्जन हैं तो हमने का ISBN की surgery करते हैं सर्जन तो फो आर्थोपेटिक भी होता है सर्जन तो निरोलोजी में भी है काडियोलोजी का आप क्या हैं तो कहा हारनिया वगएर है तो हमने कहा कि तो यह मुखतार का इलाज आप ही हेड हो तो आपके समझ से कैसा है तो उन्होंने कहा कि देखिए इनको सरजरी का कोई मामला नहीं है फिर भी हमको इन्चार्ज बनाये गया है तो हम जो हो रहा है तो हमने का मेडिसिन का आप क्या करते हैं कहे हम टेली फून से अपने मित्र डाक्टरों से सला करके तब दवा देते हैं तो हमने कहा कि अभी क्या इस्तिति है तो कहें देखिए होश में है आये थे तो बेहोश थे और हम उमीद कर रहे हैं कि जल्दी दो-तीन दिन में इनको कंट्रोल कर लेंगे हमका अगर कंट्रोल के बाहर हो तो इसको रीफर कर दीजेगा और अगर ये समस्या होगी कि कि किसी बड़े आस्पिटल में भेजेंगे तो खर्च कौन बहन करेगा तो परिजन खर्च बहन करने के लिए तयार है मैं लिख के दे दे रहा हूँ आप समय रहते रीफर कर दीजेगा ऐसा नहों कि यहां की दवा से उनको फाइदा भी नहों और इस तरह की इस्थिति है कि वो कहते हैं उनको जहर हुआ है मुझसे आज भी कहा है यहीं आस्पिटल में भी कहा है तो उनका ने मैं समय रहते हुए अगर ऐसी इस्थिति आएगी तो रीफर कर दूँगा हम लोग मिल करके आए अभी रास्ते ही में थे दो घंटा हुआ बस वहां से चले हुए दम पर बेड़ पर बैठने की इस्तिति में नहीं था उसको फिट घोसिट करके सीधे आई सीउ से जेल के अंदर डाल दिया गया और मीडिया के माद्यम से एक खबर चलवाई गई कि मुक्तार बिल्कुल फिट हो चुके हैं सारे टेस्ट उनके वो गया है कोई रोग नहीं है अगर कोई रोग नहीं था तो 24 घंटा बीतने के बाद ऐसा घातक अटेक कैसे आ गया जिसमें उनकी जानी चली गई अगर वो फिट थे और मेडिकल कालेज के नव डाक्टर उनको फिट घोशित कर रहे हैं तो 24 घंटे के अंदर यह क्या हो गया आप ही के कश्टडी में है रिस्पॉंसिविल्टी आपकी है वो डाक्टर जो हमसे कह रहा है कि हम दो-तीन दिन में इनको ठीक कर लेंगा नहीं तो रिफर कर लेंगा उस डाक्टर से आपने उसी दिन जिस दिन मेरी बात हुँ इसके दो घंटे के बाद लिखवा लिया कि ये फिट है वो डाक्टर जो कह रहा है कि इनको जो समस्या है मेरे विभाग की नहीं है मैं तो सर्जन हूँ खाक के दर्मियान आप में और यहां के जिलाधिकारी में बहुत तूतुमे में हुआ बहुत जोर जबरदस्ती हुई क्या कुछ कहने की बहुत वो नहीं है वो शायद उन्हें नहीं पता है और वो यहीं कह रही थी कि अब जत्ते लोग मिट्टी दे लिए बस और लोग मिट् सकते हैं कि कोई अपने धार्मिक जो सिश्टम है अब आप कह सकते हैं क्या किसी का शोव अगर दास अंसकार में जा रहा है एक बार हुआ है जब यहां करोना लगा था तब भी ऐसा थोड़ी था कि लोग खुद से ही भीड़ देके नहीं जाते थे डर गय थे घर के परिवा करके जल पर भाग जाते थे और जैसीवी से गड़ा खुद फिर आपने क्या था मैंने का यह कोई उलंगन नहीं है इसकी परमीशन की अवश्यक्ता नहीं है हम उनके परिजन है और उनकी मिट्टी हुई है तो मिट्टी देने के लिए दूर दरास से जो हमारे रिष्टे न एतिहासिक परिवार है मुखतार अंसारी की इस असवभाविक मौत से जो कहीं न कहीं मिली भगत से सबके हुई है तो इस घटना से लोगों में कितना आक्रोश है इसका अंदाजा तो आप कहीं भी सहज देख लीजिए तू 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 मैं में एक तरीके से नोग जोख हुई ने ने तू मैं में नोग जोख नहीं उनका कहना था कि आचार संगिता लागू है दफा चवालिस लागू है परमीशन लेना चाहिए हम का यार मुर्दा दफन करने मुर्दा जलाने शवयात्रा निकालने या जनाजा ले जाके जनाजे की नमाज पढ़ने इसके लिए मैं समझता की कोई परमीशन किया है यह हमारे धार्मिक परियोजन है वह पुरा सहयोग कर रहे थे हमने बहुत सहयोग किया है जिस तरह से भी लोगोंने चाहा उस तरह से सब कुछ किया है इसी से तो उपर से डांट पड़ रही थी कि एत्ते लोग आये कैसे तो अब उसके लिए हम क्या कर सकते हैं आप बताइए जो जहां सुन रहा वो चल दे रहा है उसकी सहनभूती मुखतारन सारी और उनके परिवार के परती है कि इन लोगों के साथ बड़ा अन्याय हुआ है अब आप घुड़ू तड़प करके उसको रोक दीजिए सारी रात कल से पूरे चप्पे चप्पे पे रोका गया है अब लोग आ रहे हैं हम तो कोई को बुलाने नहीं हमसे तो जिन लोगों ने पूछा क्या बज़े मिटी होगी क्या होगी हमने मनाई किया यार कि बहुत जादा तीन दिन हो गया एक तो महां से पोस्माटम लाश आते आते रात में तो डेड़ बज़े आई है तो लोगों में उच्छा थी गए हैं लोग हम समझते हैं कि पचीस बीस परसें ऐसा करता है तो वो देश के कानून और सम्मिधान के खिलाफ है ये पहले ऐसी सरकार है और पहली ऐसी सरकार के कुछ ऐसे अधिकारी और ऐसे समझ के उनके समर्थक हैं जो जिस कारवाई को आम जनता में घेना की दिरिश से देखा जा रहा है उस कारवाई को उपनी उपलब्धी मानते हैं खाम्यादा भुगते हैं ये बुल्डोजर लेके किसी का घर गिरा दे स्कूल किरा दे इस्पताल गिरा दे हैं जंगर जमीन कुण कर दे नजाइस तरीके से जूटे मुकद में फसा दे हैं खूम धेडोरा पीथे ऑंक मुल्डोजर बुल्डो बुल्डोजर बुल्डो ल Cambridge लें बाबा बुल्डोजर सभा अस्थर पर बुल्डोजर खड़ा करके लोगों को दराया जाए कि यह देखो बुल्डोजर यह है यही वो है पड़ाम क्या होता है गाजीपूर में साथ विदान सभा की सीटे हैं शुन्य मिली थी भाजपा के खाते में शुन्य अगर आख न उसने यह तरीका बना लिया था कि जो उसका विरोध करेगा मतुरा का राजा वो उसको जेल में डाल देगा या माड डालेगा उसने अपने बाप को जिन्होंने उसके गलत नीतियों और उसकी जातियों का विरोध किया तो उसके पिता को जेल में डाल दिया था लेकिन आखिर उसकी सत्ता का और उसका भी अंत्वा तो जब तक कोई कंश वाला नशा किसी के उपर है तो ये नशा भी उतरेगा ऐसा थोड़ी है कि नहीं उतरेगा इसको भी उतरना है 24 में लोकसभा का क्या परिणाम होगा गाजीपूर में जो 37 भाजपा के लोग जानते हैं सूची आई थी 195 आदमी की घुशना आई थी कि 400 सीड जीतेंगे उतर प्रदेश में सूची आई थी 55 लोगों की और घुशना कर दी थी कि 80 सीड जीत रहें और अभी तक नाम बताने की सिती में नहीं है कि गाजीपूर बलिया में कौन चुनाव लड़ेगा मेरे पास पोखता सुबूत है कि मुखतार को जेल में जहर दिया गया मुखतार ने खुद अपने वकील के जरीये पत्र दिया उनके वकील ने कोट में वो दर्खास डाली उसके बाद कोट की तरफ से डायरेक्शन भी हुआ हमने उन्नीस तारीख की बात है हमने बीस तारीख को सुपरेटेंडन जेल से बात किया उन्होंने कहा कि हाँ तबियत उनकी खराब है लेकिन हमने कॉल किया था हमारे अस्पताल के डाक्टर ने कहा था कि बाहर के डाक्टर बुलाए जाए तो हमने कॉल कर लिया था बाहर के दो डाक्टर आये थे और आज ही मैं उनके बाइरिक में उनके सामने डाक्टरों को और उनको कर दिया हूँ टेस्ट शुरू हो गया है और दवा भी शुरू हो जई है हमारे उनके बीच में जो बात हुई पूरेकाट पर है आज भी हमारे पास है सक्ष के रूप में मैंने उनसे खोल के यह बात कही कि अरे सुप्रेटेनल साहब आप इट्विनान दिला रहें कि दो डाक्टर और आ गये हैं और जेल वाला भी डाक्टर है सब लोग इलाज कर रहे हैं लेकिन हमें सूचना मिली है कि उनको जहर दिया गया है खाने में और इससे पहले भी उनके साथ ऐसा हुआ था तो नुन का नहीं यह गलत बात है हम लोग खाना टेस्ट टोस्ट करके तब देते हैं हमने का टेस्ट करने के लिए जो बंधी रक्षक लगाया गया था और एक डिप्टी जेलर था जो उनका खाना टेस्ट करके खिलाता था और दोनों जहर का खाना खा करके बीमार पड़े और मुझे मालूम है कि यह बंधी रक्षक और डिप्टी जेलर जो मुक्तार के बारिक के लिए था यह दवा इलाज से ठीक नहीं हुए इनको मेडिकल कालेज में भरती कराया गया जहां उनका कई दिनों तक इलाज हुआ त उन्होंने एकसेप्ट किया है हाँ ऐसा हुआ था लेकिन सब का टेस्ट कराया गया तो किसी की रिपोर्ट आई कि फूट बाइजनिंग है किसी का रिपोर्ट आई कि गैस्टिक का मामला था किसी का कुछ है सबकी एक तरह से रिपोर्ट नहीं आई खाना बनाने वाला बीमा हो रहा खाना पकवाने का सुपर वीजन करने वाला बीमार हो रहा और मुखतार ने ये सारी बाते हमको फून से बताई थी तब ही हमने सुपर ट्रेनर से कहा उन्होंने हम से कहा कि देखिया हमने अब जो शुरू किया है बाहरी डाक्टर भी आ वो ठीक हो जाएंगे ये बीस तारीक के बात है उन्निस को उनको जहर दिया गया था बीस के बाद एक कईस बाईस तेईस चौबिस पच्चीस तक कोई माकूल इलाज नहीं हुआ चप्विस को हालत बिलकुल खराब हो गई तब इन लोगों ने खुच सुपरेटरिनेंट से मे 12 के अनुसार उनको मेडिकल कालेज भेजा मेडिकल कालेज के डाक्टरों ने उनकी गंभीर इस्तिती को देख करके तुरंत आईस्यू में उनको अड्मिट किया उनकी गहन परिक्षण हुए एलाज शुरू हुआ हम लोगों को एक टेलीग्राम भेजा उन्होंने हमारे मु मेडिकल कालेज जाईए मैंने वो टेलीग्राम पढ़ा सुपर्टेंडन की तरफ से टेलीग्राम था हम लोग तुरंत आदे घंटे के अंदर बादा के लिए निकल लिए आठ घंटे का सफर है बादा पहुंचे मेडिकल कालेज गए तो उस समय मुक्तार से जब मुलाकात क मुक्ता मिला तो वो होश में थे और उन्होंने हमको फिर वही बात कही कि भाया हमने आपको बताया था ना हमको ये सब जहर दे दिये हैं और हमारा इलाज ये गंभीर होके नहीं कराए जिसका नतीजा हुआ जहर असर कर गया है मैं बहुत कमजोर हो गया हूं मेरा पेट बह चित हो गया था तो जेल के लोगों ने फिर हमको यहां आस्पिटल बेजा है तो ये सारी जो बाते आप कह रहे हैं जो सरकार का जेल है प्रशासन है उसकी निगरानी में वो जेल में थे सरकार की जेल है उसमें वो कैदी थे तो ये सारे जो आप बातें कह रहे हैं तो इसके की पीछे का कारण के आगा देखिए हमने पहले भी कहा आप भी बता रहा हैं कि पूरी सरकार और सरकार की मिशिनरी यह लगाई गई है कि किसी भी तरह से मुकतार को खत्म किया जाए और बिर्जेश सिंग और तिर्भुवन सिंग जो बहुत बड़े माफिया डान है उत्तरप्रदेश नहीं राश्टी अस्तर के जो दाउद इबराहीम के भी को अक्यूजड हैं बांबी जेजे हास्पीटल कांड में उनके विरुद एक मुकदमा था जिसमें मुक्तार वादी मुकदमा था 15 जुला कारी में बैठे हुए इनके गनर और रुस्ता मुर्फ बाबू मारा गया था और हमलावरों की तरफ से भी एक व्यक्ति जो बचाओं में की गई जवाबी फाइरिंग में मारा गया था मौके पे तीन लोगों की मौत हुई थी उस मुकदमे का ट्राइल अब शुरू हो गया हैं बाइस तेईस साल के बाद तो उसको बचाने के लिए तो एक कोशिश ये किया आगया मिली भगत से सरकार और अपरादियों की सबकी उन लोगों ने ये किया कि एक जूटिया मुकदमा दर्ज कराया गया एक घटना का दूसरा मुकदमा दूसरी कहानी के साथ कि वो जो 2001 में घटना हुई थी वास्तविक्ता यह है कि वो जो उसमें हमलावर मारा गया उसको दिखाया गया है कि इसको मुक्तार अंसारी के ड्राइवर और दो-तीन लोग गय थे और बकसर जिले में किसी गाउं में को उठा लाए थे ब्रिजेस को बचाने के लिए सब काम किया और उसमें मुल्जिम सारे गवाहों को बना लिया गया जो इंजर्ड विटनेस थे नौ लोगों को गोली लगी थी जो इंजर्ड विटनेस थे दो मर गये थे नौ इंजर्ड विटनेस थे उनको मुल्जिम बना द से वादी मुकदमा पेश किया जाए और गिरिस सची और चिफ सेगरेटरी तक को पत्र लिखा लेकिन ये लोग नहीं पेश किये बहाना बाजी फोर्स लबो लुबाब क्या है लबो लबाब बिजेश सिंग तिर्भोन सिंग को बचाने का मकसद है उनके सारे मुकदमे गवाह को तोड़ के या खरीद के या धमका के या अभियोजन की मिली भगत से उनको एक तरफ से क्लीन चिट मिलती चली जा रही है ये एक मुकदमा था जिसमें उन्हें भाय था कि मुक्तारन सारी गवाही करेंगे वो न बिकेंगे न डरेंगे तो पिर्जेश सिंग और तिर्भो किन लोगों ने सरकार में बैठे हुए लोग आइडमिस्टेशन में बैठे हुए लोग जेल परशासन में बैठे हुए लोग और विर्जेश और तिर्भोन की टीम के लोग ये सब लोगों ने मिल करके घटना अंजाम दिया है डाक्टर ने कहा कि हम लोग इनका एलाज कर तीन डाक्टरों का पैनल है लेकिन जब हमने कहा कौन लोग हैं हम मिल लें तो हमारे सामने जो दो लोग आए वो फार्मेसिस्ट थे और एक जो डाक्टर इंचार्ज थे उनके हमने पूछा कि आप क्या करते हैं आप मेडसिन के हैं या कहने हम सर्जन है तो हमने कहा है कि सर्ज हैं वगैरे हमने का कि तो यह मुखतार का इलाज आप ही हेड हो तो आपके समझ से कैसा है तो उन्होंने कहा कि देखिए इनको सरजरी का कोई मामला नहीं है फिर भी हमको इंचार्ज बनाए गया है तो हम जो घुरा तो मेडिसिन का आप क्या करते हैं कहें हम टेली फून से अपने मित्र डाक्टरों से सला करके तब दवा देते हैं तो हमने कहा कि अभी क्या इस्थिती है तो कहें देखिए होश में हैं आये थे तो बेहोश थे और हम उमीद कर रहे हैं कि जल्दी दो-तीन दिन में इनको कंट्रोल कर लेंगे हमका अगर कंट्रोल के बाहर हो तो इसको रीफर कर दीजेगा और अगर यह समस्या होगी कि कि किसी बड़े आस्पिटल में भेजेंगे तो खर्च कौन बहन करेगा तो परिजन खर्च बहन करने के लिए तयार हैं मैं लिख के दे रहा हूं आप समझ रहते रीफ अगर ऐसी इस्थिति आएगी तो रीफर कर दूगा हम लोग मिल करके आए अभी रास्ते ही में थे दो घंटा हुआ बस वहां से चले हुए जब तक बताया गया कि सभी डाक्टरों ने उनको लिख दिया कि यह फिट हैं और वीलचेयर पर बैठा करके जो आदमी अपनी पै था उसको फिट घोसिट करके सीधे आई सीउ से जेल के अंदर डाल दिया गया और मीडिया के मादम से एक खबर चलवाई गए कि मुक्तार बिल्कुल फिट हो चुके हैं सारे टेस्ट उनके वो गया है कोई रोग नहीं है अगर कोई रोग नहीं था तो 24 घंटा बीतने के ब गया जिसमें उनकी जानी चली गई अगर वो फिट थे और मेडिकल कालेज के नव डाक्टर उनको फिट घोशित कर रहे हैं तो 24 घंटे के अंदर यह क्या हो गया आप ही के कश्टडी में है रिस्पॉंसविल्टी आपकी है वो डाक्टर जो हमसे का रहा है कि हम दो तीन दि कुछी दिन जिस दिन मेरी बात हुँ इसके दो घंटे के बाद लिखवा लिया कि यह फिट है वो डाक्टर जो कह रहा है कि इनको जो समस्या है मेरे विभाग की नहीं है मैं तो सर्जन हूं खाक के दरमियान आप में और यहां के जिलाधिकारी में बहुत तूतुमे में हुआ बहुत जोर जबरदस्ती हुई क्या कुछ कहने की बहुत वो नहीं है वो शायद उन्हें नहीं पता है और वो यहीं कह रही थी कि अब जत्ते लोग मिट्टी दे लिए बस और लोग मिट नहीं देंगे हमने का यह क्यों आप इसके लिए थोड़ी रोक सकते हैं कि कोई अपने धार्मिक जो सिश्टम है अब आप कह सकते हैं क्या किसी का शौव अगर दास अंसकार में जा रहा है एक बार हुआ है जब यहां करोना लगा था कि तब भी ऐसा थोड़ी था कि लोग खुद से ही भीड़ देके नहीं जाते थे डर गए थे घर के परिवार के लाश और जनाजे को लोग जलाते नहीं थे इसे परवाह करके जल परवाह भाग जाते थे और जैसी भी से गड़ा खुद फिर आपने क्या था मैंने का यह के लिए दूर दरास से जो हमारे रिष्टे नाते अजीज कारीब सबाय हुए हैं वो एक लोग प्रिया आदमी थे हमारा परिवार एक बहुत पुराना एतिहासिक परिवार है मुखतार अंसारी की इस अस्वभाविक मौत से जो कहीं न कहीं मिली भगत से सबके हुई है तो इस घटना से लोगों में कितना आक्रोश है इसका अंदाजा तो आप कहीं भी सहज देख लीजिए तो तू तू मैमें एक तरीके से नोग जोग हुई ने ने तू मैं में नोग जोग नहीं उनका कहना था कि आचार संगिता लागू है दफाच वालीस लागू है परमीशन लेना चाहिए हम का यार मुर्दा दफन करने मुर्दा जलाने शवयात्रा निकालने या जनाजा ले जाके जनाजे की नमाज पढ़ने इसके लिए मैं नहीं समझता कि कोई परमीशन किया वशकता है यह हमारे धार्मिक प्रियोजन है तो इसको हम कर रहे हैं हम पूरा सायोग कर रहे थे हमने बहुत सायोग किया है जिस तरह से भी लोगों ने चाहा उस तरह से सब कुछ किया है इड़ बहुत थी इसी से तो उपर से डांट उसकी सहनभूती मुखतारन सारी और उनके परिवार के परती है कि इन लोगों के साथ बड़ा अन्याय हुआ है अब आप घुरुप तडप करके उसको रोक दीजिए सारी रात कल से पूरे चप्पे चप्पे पे रोका गया है अब लोग आ रहे हैं हम तो कोई को बुलाने नह आते रात में तो डेड़ बज़े आई है तो लोगों में उत्सुकता थी गए हैं लोग हम समझते हैं कि पचीस बीस परसेंट लोग मिट्टी दे पाए हैं असी परसेंट लोग तो बिना मिट्टी दिए अभी लौड गये हैं एक सवाल आखरी है अगर कोई ये चाहता है कि दस बीस परसेंट भी लोग जो आए हुए हैं कहां कहां से आए हुए हैं उनको घुरूप तड़प से भगा दिया जाए तो ये मनासिब नहीं है नाजायज है उस सरकार या सरकार की मनशा के अनुसार कोई परशासनी का अधिकारी भी ऐसा करता है तो वो देश के कानून औ सब्मिधान के खिलाफ है ये पहले ऐसी सरकार है और पहली ऐसी सरकार के कुछ जुष आएसे अधिकारी आइसे समच के उनके समर्थक हैं जो जिस कारवाई को आम जनता में घेणा की दृष से देखा जा रहा उस कारवाई को उपनी उपलब्धी मानते हैं खाम्यादा भुगते हैं ये बुल्डोजर लेके किसी का घर गिरा दें स्कूल गिरा दें, अस्पताल गिरा दें जंग जमीन कुड़ कर दें नजाइस तरीके से जूटे मुकदमें फसा दें खूब धेडोरा पीठे बुल्डोजर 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 नाम रखने बाबा बुल्डोजर सभा अस्थर पर बुल्डोजर खड़ा करके लोगों को दराया जाए कि ये देखो बुल्डोजर ये है यही वो है पड़ाम क्या होता है गाजीपूर में साथ विदान सभा की सीटे हैं शुन्य मिली थी भाजपा के खाते में शुन्य अगर आँख नहीं खुली है तो इस लोग सभा के चुनाओं में अहंकार तो देखिए कंश को भी अहंकार था जो उसने यह तरीका बना लिया था कि जो उसका विरोध करेगा मतुरा का राजा वो उसको जेल में डाल देगा या माड डालेगा उसने अपने बाप को जिन्होंने उसके गलत नीतियों और उसकी जातियों का विरोध किया तो उसने पिता को जेल में डाल दिया था लेकिन आखिर उसकी सत्ता का और उसका भी अन्थुआ तो जब तक कोई कंश वाला नशा किसी के उपर है तो ये नशा भी उतरेगा ऐसा थोड़ी है कि नहीं उतरेगा इसको भी उतरना है लोगसभा का क्या परिणाम होगा गाजीपूर में? जोती सास भाजपा के लोग जानते है सूची आई थी एक सो पंचानवे आदमी की गोशना आई थी कि चार सो सीड़ जीतेंगे उत्तर प्रदेश में सूची आई थी एक क्यावन लोगों की और गोशना कर दी थी कि असी सीड़ जीत रहे और अभी तक नाम बताने की स्थिती में नहीं है कि गाजीपूर बलिया में कौन चुनाव लड़ेगा मेरे पास पोखता सुबूत है कि मुक्तार को जेल में जहर दिया गया मुक्तार ने खुद अपने वकील के जरिये पत्र दिया उनके वकील ने कोट में गुदर खास डाली उसके बाद कोट की तरफ से डायरिक्शन भी हुआ हमने उन्नीस तारीख की बात है हमने बीस तारीख को सुपरेटेंडन जेल से बात किया उन्ने कहा कि हाँ तबीयत उनकी खराब है लेकिन हमने कॉल किया था हमारे अस्पताल के डाक्टर ने कहा था कि बाहर के डाक्टर बुलाए जाए तो हमने कॉल कर लिया था बाहर के दो डाक्टर आये थे और आज ही मैं उनके बायरिक में उनके सामने डाक्टरों को और उनको कर दिया हूँ टेस्ट शुरू हो गया है और दवा भी शुरू हो जाई है हमारे उनके बीच में जो बात हुई वो रिकार्ट पर है आज भी हमारे पास है साक्ष के रूप में मैंने उनसे खोल के ये बात कही कि डाक्ट साब अरे सुपरिटेनल साब आप इट्विनान दिला रहें कि दो डाक्टर और आ गये हैं और जेल वाला भी डाक्टर है सब लोग इलाज कर रहे हैं लेकिन हमें सूचना मिली है कि उनको जहर दिया गया है खाने में और इससे पहले भी उनके साथ हैसा हुआ था तो उनका नहीं यह गलत बात है हम लोग खाना टेस्ट टोस्ट करके तब देते हैं हमने का टेस्ट करने के लिए जो बंधी रक्षक लगाया गया था और एक डिप्टी जेलर था जो उनका खाना टेस्ट करके खिलाता था लगबख 40 दिन पहले उनका खाना जो आया था उसमें जहर था और इन दोनों ने टेस्ट किया और दोनों जहर का खाना खा करके बीमार पड़े और मुझे मालूम है कि यह बंधी रक्षक और डिप्टी जेलर जो मुक्तार के बारिक के लिए था ये दवा इलाज से ठीक नहीं हुए इनको मेडिकल कालेज में भरती कराया गया जहां उनका कई दिनों तक इलाज हुआ तो उन्होंने एकसेप्ट किया है हाँ ऐसा हुआ था लेकिन सब का टेस्ट कराया गया तो किसी की रिपोर्ट आई कि फूट बाइजनिंग है किसी का रिपोर्ट आई कि गैस्टिक का मामला था किसी का कुछ है सबकी एक तरह से रिपोर्ट नहीं आई खाना बनाने वाला बीमार हो रहा, खाना चखने वाला बीमार हो रहा, खाना पकवाने का सुपर वीजन करने वाला बीमार हो रहा और मुखतार ने ये सारी बाते हमको फून से बताई थी, तब ही हमने सुपर ट्रेनर से कहा तो उन्होंने हम से का कि देखिए हमने अब जो शुरू किया है बाहरी डाक्टर भी आ गया वो ठीक हो जाएंगे ये बीस तारीक के बात है 19 को उनको जहर दिया गया था 20 के बाद 21, 22, 23, 24, 25 तक कोई माकूल इलाज नहीं हुआ 26 को हालत बिल्कुल खराब हो गई तब इन लोगों ने खुछ सुपरेटरिनेंट से मेरी बात हुई है उसका भी रेकार्ड मेरे पास है दो बज़े रात में जेल सुपरेटरिनेंट ने डाक्टरों के एडवाईज के आजुसार उनको मेडिकल कालेज भेजा मेडिकल कालेज के डाक्टरों ने उनकी गंभीर इस्थिती को देख करके तुरंत आईस्यू में उनको अड्मिट किया उनकी गहन परिक्षण हुए एलाज शुरू हुआ हम लोगों को एक टेलीगराम भेजा उन्होंने हमारे मुहमदाबाद थाने पे यहां से पुलिस के लोग आए उनका मुखतार साथ बहुत सक्त बीमार है यह टेलीगराम है और आप ततकाल बांदा मेडिकल कालेज जाईए मैंने वो टेलीगराम पढ़ा सुपरेटेंडन की तरफ से टेलीगराम था हम लोग तुरन आदे घंटे के अंदर बांदा के लिए निकल लिए आठ घंटे का सफर है बांदा पहुंचे मेडिकल कालेज गए तो उस समय मुखतार से जब मुलाकात का मुखा मिला तो वो होश में थे और उन्होंने हमको फिर वही बात करी कि भाया हमने आपको बताया था ना हमको यह सब जहर दे दिये हैं और हमारा इलाज यह गंभीर होके नहीं कराए जिसका नतीजा हुआ जहर असर कर गया है मैं बहुत कमजोर हो गया हूं मेरा पेट बहुत भूल गया है गाइस बहुत बन रही है और मुझे घबराहट होती है पसीना होता है अपनी तकलीफें फिर बताए कि कल मैं गिर गया था मुर्चित हो गया था तो जेल के लोगों ने फिर हमको यहां आस्पिटल भेजा है तो यह सारी जो बाते आप कह रहे हैं जो सरकार का जेल है प्रशासन है उस सरकार की जेल है उसमें वो कैदी थे तो यह सारे जो आप बातें कह रहे हैं तो इसके पीछे का कारण क्या है देखिए हमने पहले भी कहा अब भी बता रहे हैं कि पूरी सरकार और सरकार की मिशिनरी यह लगाई गई है कि किसी भी तरह से मुक्तार को खत्म किया जाए और ब पंबी जेजे हास्पीटल कांड में उनके विरुद एक मुकदमा था जिसमें मुक्तार वादी मुकदमा था 15 जुलाई 2001 को उनके उपर आक्रमण हुआ था उस आक्रमण में इनके गाड़ी में बैठे हुए इनके गनर और रुस्ता मुर्फ बाबू मारा गया था और मुकदमे का ट्राइल अब शुरू हो गया है बाईस तेईस साल के बाद तो उसको बचाने के लिए तो एक कोशिश ये किया आगया मिली भगत से सरकार और अपरादियों की सब की उन लोगों ने ये किया कि एक जूट्या मुकदमा दर्ज कराया गया एक घटना का दूसरा मुकदमा दूसरी कहानी के साथ कि वो जो 2001 में घटना हुई थी वास्तविक्ता यह है कि वो जो इसमें हमलावर मारा गया उसको दिखाये गया है कि इसको मुक्तार अंसारी के ड्राइवर और दो तीन लोग गय थे और बकसर जिले में किसी गाउं में को उठा लाए थे दो मर गय थे नो इंजर्ड विटनेस थे उनको मुल्जिम बना दिया के घर्वी से बाज आ जाएंगे उसके बावजूद गवाही चलती रही, कोट ने आडर किया मुखतार को पेश किया जाए गवाही के लिए, अब योजन के गवाह के हैसित से वादी मुकदमा पेश किया जाए, और गिरिस सच्चु चिफ सग्रेटरी तक को पतर लिखा, लेकिन ये लोग नहीं पेश किये, ब या धमका के या अब योजन की मिली भगत से उनको एक तरफ से क्लीन चिट मिलती चली जा रही है, ये एक मुकदमा था, जिसमें उन्हें भाहे था कि मुक्तारन सारी गवाही करेंगे, वो न बिगेंगे न डरेंगे, तो पिर्जेश सिंग और तिर्भौन सिंग को बचाने का सपना पूरा नहीं हो पाएगा, और इसलिए उन लोगों ने एक सुनियोजित घटना करम के तहट, किन लोगों ने, उन्हें सरकार में बैठे हुए लोग, आइडमिस्टेशन में बैठे हुए लोग, जेल परशासन में बैठे हुए लोग, और बिर्जेश और कौन लोग हैं हम मिल लें, तो हमारे सामने जो दो लोग आए वो फार्मेसिस्ट है, और एक जो डाक्टर इंचार्ज थे, उनके हमने पूछा क्या करते हैं, मेडसिन के हैं, कह नहीं हम सर्जन है, तो हमने खाह कि सरजरी करते हैं, सर्जन तो आर्थोपेटिक भी होता है, सर इलाज आप ही हेड हो तो आपके समझ से कैसा है तो उन्होंने कहा कि देखिए इनको सरजरी का कोई मामला नहीं है फिर भी हमको इंचार्ज बनाए गया है तो हम जो हो रहा तो हमने का मेडिसिन का आप क्या करते हैं कहें हम टेलीफून से अपने मित्र डाक्टरों से सला करके तब दवा देते हैं तो हमने कहा कि अभी क्या इस्तिती है तो कहें देखिए होश में हैं आये थे तो बेहोश थे और हम उमीद कर रहे हैं कि जल्दी दो तीन दिन में इनको कंट्रोल कर लेंगे हमका अगर कंट्रोल के बाहर हो तो इसको रीफर कर दीजेगा और अगर ये समस्या होगी कि कि किसी बड़े आस्पिटल में भेजेंगे तो खर्च कौन बहन करेगा तो परिजन खर्च बहन करने के लिए तयार है मैं लिख के दे दे रहा हूँ आप समझ रहते रीफर कर दीजेगा ऐसा नहों कि यहां की दवा से उनको फाइदा भी नहों और इस तरह की इस्थिति है कि वो कहते हैं उनको जहर हुआ है मुझसे आज भी कहा है यहीं आस्पिटल में भी कहा है तो उनका ने मैं समझ रहते हुए अगर ऐसी इस्थिति आएगी तो रीफर कर दूँगा हम लोग मिल करके आए अभी रास्ते ही में थे दो घंटा हुआ बस वहां से चले हुए जब तक बताया गया कि सभी डाक्टरों ने उनको लिख दिया कि यह फिट है और वील चेयर पे बैठा करके जो आदमी अपनी प जेल के अंदर डाल दिया गया और मीडिया के मादम से एक खबर चलवाई गई कि मुखतार बिल्कुल फिट हो चुके हैं सारे टेस्ट उनके हो गया है कोई रोग नहीं है अगर कोई रोग नहीं था तो 24 घंटा बीतने के बाद ऐसा घाता का टैक कैसे आ गया जिसमें उनकी जानी चली गई अगर वो फिट थे और मेडिकल कालेज के नव डाक्टर उनको फिट घोशित कर रहे हैं तो 24 घंटे के अंदर ये क्या हो गया आप ही के कश्टडी में है रिस्पॉंसिविल्टी आपकी है वो डाक्टर जो हम से कह रहा है कि हम दो तीन दिन में इनको ठीक कर लेंगे नहीं तो रिफर कर देंगे उस डाक्टर से आपने उसी दिन जिस दिन मेरी बात हुए इसके दो घंटे के बाद लिखवा लिया कि ये फिट है वो डाक्टर जो कह रहा है कि इनको जो समस्या है मेरे विभाग की नहीं है मैं तो सर्जन हूँ खाक के दरमियान आप में और यहां के जिलाधिकारी में बहुत तूतुमे में हुआ बहुत जोर जबर जस्ती हुई क्या कुछ कहने की बहुत वह नहीं है वो शायद उन्हें नहीं पता है और वो यहीं कह रही थी कि अब जद्ने लोग मिट्टी दे लिए बस और लोग मिट्टी नहीं देंगे हमने का यह क्यों आप इसके लिए थोड़ी रोक सकते हैं कि कोई अपने धार्मिक जो सिश्टम है अब आप कह सकते हैं क्या किसी का शौव अगर दास अंसकार में जा रहा है एक बार हुआ है जब यहां करोना लगा था तब भी ऐसा थोड़ी था कि लोग खुद से ही भीड़ दे के नहीं जाते थे डर गय थे घर के परिवार के लाश और जनाजे को लोग जलाते नहीं थे इसे ही परवा करके जल परवा भाग जाते थे और जैसी भी से गड़ा खुद पिर आपने क्या का मैंने का ये कोई उलंगन नहीं है इसकी परमीशन की अवशक्ता नहीं है हम उनके परिजन है और उनकी मिट्टी हुई है तो मिट्टी देने के लिए दूर दरास से जो हमारे रिष्टे नते अजीज कारीब सबाय हुए हैं वो एक लोग प्रिया आदमी थे हमारा परिवार एक बहुत पुराना एतिहासिक परिवार है मुखतार अंसारी की इस असवभाविक मौत से जो कहीं न कहीं मिली भगत से सबके हुई है तो इस घटना से लोगों में कितना आक्रोश है इसका अंदाजा तो आप कहीं भी साज देख लीजे तो तू तू मैं में एक तरीके से जोक हुई ने ने तू मैं में नोग जोक नहीं उनका कहना था कि आचार संगिता लागू है दफा चवालीस लागू है परमीशन लेना चाहिए हम का यार मुर्दा दफन करने मुर्दा जलाने शवयात्रा निकालने या जनाजा ले जाके जनाजे की नमाज पढ़ने इसके लिए मैं नहीं समझता कि कोई परमीशन किया है यह हमारे धार्मिक प्र्योजन है और इसको हम कर रहे हैं हम पूरा सहयोग कर रहे थे हमने बहुत सहयोग किया है जिस तरह से भी लोगों ने चाहा उस तरह से सब कुछ किया है इड़ बहुत थी इसी से तो उपर से ढाट उसकी सहनभूती मुखतारन सारी और उनके परिवार के परती है कि इन लोगों के साथ बड़ा अन्याय हुआ है अब आप घुरुप तड़प करके उसको रोक दीजिये सारी रात कल से पूरे चप्पे चप्पे पे रोका गया है अब लोग आ रहे हैं हम तो कोई को बुलाने नहीं हमसे तो जिन लोगों ने पूछा के बज़े मिट्टी होगी क्या होगी हमने मनई किया यार की बहुत जादा तीन दिन हो गया एक तो वहां से पुस्माटम लाश आते आते रात में तो डेड़ बज़े आई है तो लोगों में उत्सुकता थी गए हैं लोग हम समझते हैं कि पचीस बीस परसेंट लोग मिट्टी दे पाए हैं असी परसेंट लोग तो बिना मिट्टी दिये अभी लोड गए हैं एक सवाल आखरी है अगर कोई ये चाहता है कि दस बीस परसेंट भी लोग जो आए हुए हैं कहां कहां से आए हुए हैं उनको घुरूप तड़ब से भगा दिया जाए तो ये मनासिब नहीं है के अनुसार कोई परशासनिक अदिकारी भी ऐसा करता है तो वो देश के कानून और सम्मिधान के खिलाफ है ये पहले ऐसी सरकार है और पहले ऐसी सरकार के कुछ आईसे अधिकारी और ऐसे समझ के उनके समर्थक हैं जो जिस कारवाई को आम जनता में घेना की दिरिश्ट से देखा जा रहा उस कारवाई को उपनी उपलब्धी मानते हैं खाम्यादा भुगतते हैं ये बुल्डोजर लेके किसी का घर गिरा दें स्कूल गिरा दें अस्पताल गिरा दें जंग जमीन कुर्क कर दें नजाइस तरीके से जूटे मुकदमें फसा दें खूब धेडोरा जाए कि ये देखो बुल्डोजर ये है यही वो है पड़ाम क्या होता है गाजीपूर में साथ विदान सभा की सीटे हैं शुन्य मिली थी भाजपा के खाते में शुन्य अगर आँख नहीं खुली है तो इस लोक सभा के चुनाओं में अहंकार तो देखिए कंश को भी अहं विरोध करेगा मत्हुरा का राजा वो उसको जेल में डाल देगा या माड डालेगा उसने अपने बाप को जिन्होंने उसके गलत नीतियों और उसकी जातियों का विरोध किया तो उसने पिता को जेल में डाल दिया था लेकिन आखिर उसकी सत्ता का और उसका भी अंथुआ तो जब तक कोई कंश वाला नशा किसी के उपर है तो ये नशा भी उतरेगा ऐसा थोड़ी है कि नहीं उतरेगा इसको भी उतरना है 27 में लोगसभा का क्या परिणाम होगा गाजीपूर में जो 37 भाजपा के लोग जानते हैं सूची आई थी 195 आदमी की गोशना आई थी कि 400 सीड़ जीतेंगे उत्तर परदेश में सूची आई थी 55 लोगों की और गोशना कर दी थी कि 80 सीड़ जीत रहे और अभी तक नाम बताने की इस सिती में नहीं है कि गाजीपूर बलिया में कौन चुनाव लड़ेगा मेरे पास पोखता सुबूत है कि मुख्तार को जेल में जहर दिया गया मुख्तार ने खुद अपने वकील के जरीए पत्र दिया उनके वकील ने कोट में वो दर्खास डाली उसके बाद कोट की तरफ से डाइरिक्शन भी हुआ हमने उनिस तारीश की बात है हमने बीड तारीश को सुबरेटेंडन जेल से बात किया अनुने ने कहा कि हाँ टबियत उनकी खराब है लेकिन हमने कॉल किया था हमारे असप्टाल के डाक्टर ने कहा था कि बाहर के डाक्टर बुलाए जाए तो हमने कल कर लिया था, बाहर के दो डाक्टर आये थे और आज ही मैं उनके बाइरिक में उनके सामने डाक्टरों को और उनको कर दिया हूँ, टेस्ट शुरू होगια है और दवाभी शुरू हो जई है हमारे उनके बीच में जो बात हुई वो रिकार्ट पर है आज भी हमारे पास है साक्ष के रूप में मैंने उनसे खोल के ये बात कही कि डग साब अरे सुपरिटेनल साहब आप इट्मिनान दिला रहें कि दो डाक्टर और आ गए हैं और जेल वाला भी डाक्टर है सब लोग इलाज कर रहे हैं लेकिन हमें सूचना मिली है कि उनको जहर दिया गया है खाने में और इससे पहले भी उनके साथ ऐसा हुआ था तो उनका नहीं यह गलत बात है हम लोग खाना टेश्ट टोस्ट करके तब देते हैं हमने का टेश्ट करने के लिए जो बंधी रक्षक लगाया गया था और एक डिप्टी जेलर था जो उनका खाना टेश्ट करके खिलाता था लगबख 40 दिन पहले उनका खाना जो आया था उसमें जहर था और इन दोनों ने टेश्ट किया और दोनों जहर का खाना खा करके बीमार पड़े और मुझे मालूम है कि ये बंधी रक्षक और डिप्टी जेलर जो मुक्तार के बारिक के लिए था ये दवा इलाज से ठीक नहीं हुए इनको मेडिकल कालेज में भरती कराया गया जहां उनका कई दिनों तक इलाज हुआ तो उन्होंने एक्सेप्ट किया है हाँ ऐसा हुआ लेकिन सब का टेस्ट कराया गया तो किसी की रिपोर्ट आई कि फूटबाइजन इसरुंग है कि सी का रिपोर्ट आई कि गैस्टिक का मामला था किसी का कुछ आया है सब की एक طरह से रिपोर्ट नहीं आई खाना बनाने वाला बीमार हो रहा, खाना चकने वाला बीमार हो रहा, खाना पकवाने का सुपरवीजन करने वाला बीमार हो रहा और मुखतार ने ये सारी बाते हमको फून से बताई थी, तब ही हमने सुपर्टेनर से कहा तो उन्होंने हम से कहा कि देखिए हमने अब जो शुरू किया है बाहरी डाक्टर भी आ गया हम वो ठीक हो जाएंगे ये बीस तारीक के बात है 19 को उनको जहर दिया गया था 20 के बाद 21, 22, 23, 24, 25 तक कोई माकूल इलाज नहीं हुआ 26 को हालत बिलकुल खराब हो गई तब इन लोगों ने खुछ सुपरेटेंट से मेरी बात हुई है उसका भी रेकार्ड मेरे पास है दो बजे रात में जेल सुपरेटेंट ने डाक्टरों के एडवाईज के आदुसार उनको मेडिकल कालेज भेजा मेडिकल कालेज के डाक्टरों ने उनकी गंभीर इस्थिती को देख करके तुरंट आईस्यू में उनको अड़मिट किया उनकी गहन परिछन हुए एलाज शुरू हुआ हम लोगों को एक टेलिग्राम भेजा उन्होंने हमारे मुहमदाबाद थाने पे यहां से पुलिस के लोग आए उनका मुखतार साथ बहुत सक्त बीमार है यह टेलिग्राम है और आप ततकाल बांदा मेडिकल कालेज जाईए मैंने वो टेलिग्राम पढ़ा सुपर्टेंडन की तरफ से टेलिग्राम था हम लोग तुरंत आदे घंटे के अंदर बांदा के लिए निकल लिए आठ घंटे का सफर है बांदा पहुंचे मेडिकल कालेज गए तो उस समय मुक्तार से जब मुलाकात का मौका मिला तो वो होश में थे और उन्होंने हमको फिर वही बात कही कि भाया हमने आपको बताया था ना हमको ये सब जहर दे दिये हैं और हमारा इलाज ये गंभीर होके नहीं कराए जिसका नतीजा हुआ जहर असर कर गया है मैं बहुत कमजोर हो गया हूँ मेरा पेट बहुत भूल गया है गैस बहुत बन रही है और मुझे घबराहट होती है, पसीना होता है, अपनी तकलीफें फिर बताए कि कल मैं गिर गया था, मुर्चित हो गया था, तो जेल के लोगों ने फिर हमको यहाँ आस्पिटल बेजा है तो यह सारी जो बाते आप कह रहे हैं, जो सरकार का जेल है, प्रशासन है, उसकी निगरानी में वो जेल में थे, सरकार की जेल है, उसमें वो कैदी थे, तो यह सारे जो आप बातें कह रहे हैं, तो इसके पीछे का कारण क्या है? देखिए हमने पहले भी कहा अब भी बता रहा हैं कि पूरी सरकार और सरकार की मिशिनरी ये लगाई गई है कि किसी भी तरह से मुक्तार को खत्म किया जाए और बिर्जेश सिंग और तिर्भुवन सिंग जो बहुत बड़े माफिया डान है उत्तर प्रदेश नहीं राश्टी अस्तर के जो दाउद इबराहीम के भी को अक्यूजड हैं बांबी जेजे हास्पीटल कांड में उनके विरुद एक मुकदमा था जिसमें मुक्तार वादी मुकदमा था 15 जुलाई 2001 को उनके उपर आक्रमण हुआ था उस आक्रमण में इनके गाड़ी में बैठे हुए इनक मुर्फ बाबू मारा गया था और हमलावरों की तरफ से भी एक व्यक्ती जो बचाओं में की गई जवाबी फाइरिंग में मारा गया था मौके पे तीन लोगों की मौत हुई थी उस मुकदमे का ट्राइल अब शुरू हो गया है बाईस तेईस साल के बाद तो उसको बचान मौकदमा दर्ज कराएं गया कि एक घटना का दूसरा मौकदमा दूसरी कहानी के साथ वो जो 2001 में घटना हुई थी वास्तविक्ता यह है कि वो जो उसमें हमलावर मारा गया उसको दीखाये गया कि इसको मौक्तार अंसारी के ड्राइवर और दो-तीन लोग गए थे और बकस जो injured witness थे, 9 लोगों को गोली लगी थी, जो injured witness थे, 2 मर गये थे, 9 injured witness थे, उनको मुल्जी मना दिया, कि गवाही से बाज आ जाएंगे, उसके बावजूद गवाही चलती रही, कोट ने आडर किया मुखतार को पेश किया जाए गवाही के लिए अब योजन के गवाह के हैसित से वादी मुकदमा पेश किया जाए और गिरिस सच्चू चिफ सेग्रेटरी तक को पतर लिखा लेकिन ये लोग नहीं पेश किये बहानाबाजी फोर्स लबो लबाब बिर्जेश सिंग तिर्भोन सिंग को बचाने का मकसद है उनके विरुस सारे मुकदमे गवाहों को तोड के या खरीत के या धमका के या अब योजन की मिली भगत से उनको एक तरफ से क्लीन चिट मिलती चली जा रही है ये एक मुकदमा था जिसमें उन्हें भाय था कि मुक्तारन सारी गवाही करेंगे वो न बिखेंगे न डरेंगे तो बिर्जेश सिंग और तिर्भोन सिंग को बचाने का सपना पूरा नहीं हो पाएगा और इसलिए उन लोगों ने एक सुनियोजित घटना करम के तहट किन लोगों ने उन्हें सरकार में बैठे हुए लोग आडमिस्टेशन में बैठे हुए लोग जेल परशासन में बैठे हुए लोग और विर्जेस और तिर्भुन की टीम के लोग ये सब लोगों ने मिल करके ये घटना अंजाम दिया है डाक्टर ने कहा कि हम लोग इनका एलाज कर रहे हैं तीन डाक्टरों का पैनल है लेकिन जब हमने कहा कौन लोग हैं हम मिल लें तो हमारे सामने जो दो लोग आए वो फार्मेसिस्ट थे और एक जो डाक्टर इंचार्ज थे उनके हमने पूछा कि आप क्या करते हैं आप मेडिसिन के हैं या कह ने हम सर्जन है तो हमने कहा है कि सर्जरी करते हैं सर्जन तो आर्थोपेटिक भी होता है सर्जन तो नियूरोलोजी में भी है काडियोलोजी का आप क्या है तो कहा हारनिया वगएर तो हमने कहा कि तो यह मुखतार का इलाज आप ही हेड हो तो आपके समझ से कैसा है तो उन्होंने कहा कि देखिए इनको सरजरी का कोई मामला नह ही है पिर भी हमको इंचार्ज बनाए गया है तो हम जो घोरा तो अपने का मेडिसीन का आप क्या करते हैं कहें हम टेली फून से अपने मित्र डाक्टरों से सलाह करके तब दवा देते हैं तो हमने कहा कि अभी क्या इस्थिति है तो कहें देखिए होश में हैं आये थे तो बेह अस्या होगी कि कि किसी बड़े आस्पिटल में भेजेंगे तो खर्च कौन बहन करेगा तो परिजन खर्च बहन करने के लिए तैयार है मैं लिख के दे रहा हूं आप समझ रहते रीफर कर दीजिएगा ऐसा नहों कि यहां की दवा से उनको फाइदा भी नहों और इस तरह की इस्थिति है कि वो कहते हैं उनको जहर हुआ है मुझसे आज भी कहा है यहीं आस्पिटल में भी कहा है तो उनका ने मैं समझ रहते हुए अगर ऐसी इस्थिति आएगी तो रीफर कर दूँगा हम लोग मील करके आए अभी रास्ते ही में थे दो घंटा हुआ बस वहां से चले हुए जब तक बताया गया कि सभी डाक्टरों ने उनको लिख दिया कि यह फिट हैं और वील चेयर पे बैठा करके जो आदमी अपनी पैनों पे खड़े होने की इस्तिति में नहीं था जो अपने दम पर बेड़ पे बैठने की इस्तिति में नहीं था उसको फिट घोसिट करके सीधे आई सीउ से जेल के अंदर डाल दिया गया और मीडिया के माद्यम से एक खबर चलवाई गई कि मुक्तार बिलकुल फिट हो गया जिसमें उनकी जानी चली गई अगर वो फिट थे और मेडिकल कालेज के नव डाक्टर उनको फिट घोशित कर रहे हैं तो चोबिस घंटे के अंदर यह क्या हो गया आप ही के कश्टडी में है रिस्पॉंस्विल्टी आपकी है वो डाक्टर जो हमसे का रहा है कि हम दो डाक्टर जो कह रहा है कि इनको जो समस्या है मेरे विभाग की नहीं है मैं तो सर्जन हूँ खाक के दरमियान आप में और यहां के जिलाधिकारी में बहुत तूमे में हुआ बहुत जोर जबर जस्ती हुई क्या कुछ कहने की बहुत तो नहीं है वो शायद उन्हें नहीं पता है और वो यहीं कह रही थी कि अब जत्ते लोग मिट्टी दे लिए बस और लोग मिट्ट ही नहीं देंगे हमने का यह क्यों आप इसके लिए थोड़ी रोख सकते हैं कि कोई अपने धार्मिक जो सिश्टम है अब आप कह सकते हैं क्या किसी का शौव अगर दास अंसकार में जा रहा है एक बार हुआ है जब यहां करोना लगा था तब भी ऐसा थोड़ी था कि लोग खुद से ही भीड़ी दे के नहीं जाते थे डर गय थे घर के परिवार के लाशो जनाज़े को लोग जलाते नहीं थे इसे ही परवाâte करके जल परवां भाग जाते थे और जेसी वी से गड़ कहूँ और फिर आपने क्या था? परिवार है, मुखतार अंसारी की इस असवभाविक मौत से, जो कहीं न कहीं मिली भगत से सबके हुई है, तो इस घटना से लोगों में कितना आक्रोश है, इसका अंदाजा तो आप कहीं भी सहज देख लीजिए। फिर वो तू-तू-तू-तू-तू-तू-तू-तू-तू-तू-त संगिता लागू है, दफ़ा चौवालिस लागू है, पर्मीशन लेना चाहिए। हम का यार, मुर्दा दफ़न करने, मुर्दा जलाने, शवयात्रा निकालने, या जनाजा ले जाके जनाजे की नमाज पढ़ने, इसके लिए मैं नहीं समझता कि कोई पर्मीशन किया वशकत है, ये हमारे धार्मीशन है, और इसको हम कर रहे हैं, और हम पूरा सहयोग कर रहे थे, हमने बहुत सहयोग किया है, जिस तरह से भी लोगों ने चाहा, उस तरह से सब कुछ किया है, जीड बहुत थी, इसी से तो ऊपर से डाट पड़ रही थी, कि एत्ते लोग आये कैसे, त मुखतारं सारी और उनके परिवार के परती है कि इन लोगों के साथ बड़ा अन्याय हुआ है अब आप घुड़ूप तडप करके उसको रोक दीजिए सारी रात कल से पूरे चप्पे चप्पे पे रोका गया है अब लोग आ रहे हैं हम तो कोई को बुलाने नहीं हमसे तो ज लेड़ बज़े आई है तो लोगों में उत्सुकता थी गये हैं लोग हम समझते हैं कि पचीस बीस परसेंट लोग मिट्टी दे पाए हैं असी परसेंट लोग तो बिना मिट्टी दिये अभी लवड गये हैं एक सवाल आखरी है अगर कोई ये चाहता है कि दस बीस हुए हैं कहां कहां से आए हुए हैं उनको घुरुप तड़प से भगा दिया जाए तो ये मनासिब नहीं है नाजाएज है उस सरकार या सरकार की मनशा के अनुसार कोई परशासनी का अधिकारी भी ऐसा करता है तो वो देश के कानून और सम्मिधान के खिलाफ है ये पहले इसी सरकार है और पहली आईसी सरकार के कुछ आएसे अधिकारी और एएसे समझ के उनके समर्थक हैं जो जिस कारवाई को आम जनता में घेना की दिरिश्ट से देखा जा रहा उस कारवाई को उपनी उपलब्धी मानते हैं खामियादा भुगतते हैं ये बुल्डोजर लेके किसी का घर गिरा दें इस्कूल गिरा दें अस्पताल गिरा दें जंग जमीन कुर्क कर दें नजाइस तरीके से जूटे मुकदमें फसा दें अखूब धेडोरा पीठे बुल्डोजर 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 नाम रखने बाबा बुल्डोजर सभा अस्थर पर बुल्डोजर खड़ा करके लोगों को दराया जाए कि ये देखो अगर आँख नहीं खुली है तो इस लोकसवा के चुनाओं में अहंकार तो देखिए कंश को भी अहंकार था जो उसने यह तरीका बना लिया था कि जो उसका विरोध करेगा मतुरा का राजा वो उसको जेल में डाल देगा या माड डालेगा उसने अपने बाप को जिनोंने उसके गलत नीतियों और उसकी जातियों का विरोध किया तो उसने पिता को जेल में डाल दिया था लेकिन आखिर उसकी सत्ता का और उसका भी अंठुआ तो जब तक कोई कंश वाला नशा किसी के उपर है तो यह नशा भी उतरेगा ऐसा नाम होगा गाजीपूर में जोतिस सास्त भाजपा के लोग जानते हैं सूची आई थी एक सो पंचानवे आदमी की घुशना आई थी कि चार सो सीड जीतेंगे उत्तर प्रदेश में सूची आई थी एक क्यावन लोगों की और घुशना कर दी थी कि 80 सीड जीत रहें और अभी मुक्तार ने खुद अपने वकील के जरिये पत्र दिया उनके वकील ने कोट में बोदर खास डाली उसके बाद कोट की तरफ से डाइरिक्शन भी हुआ हमने 19 तारीख की बात है हमने 20 तारीख को सूपरेटेंडन जेल से बात किया उन्होंने का कि हाँ तबियत उनकी खराब है लेकिन हमने कॉल किया था हमरे अस्पताल के डाक्टर ने कहा था कि बाहर के डाक्टर बुलाए जाए तो हमने कॉल कर लिया था बाहर के दो डाक्टर आये थे और आज ही मैं उनके बायरिक में उनके सामने डाक्टरों को और उन भी शुरू हो गई है हमारे उनके बीच में जो बात हुई वो रिकार्ट पर है आज भी हमारे पास है साक्ष के रूप में मैंने उनसे खोल के ये बात कही कि डग सब अरे सुप्रेटेनल साहब आप इत्विनान दिला रहें कि दो डाक्टर और आ गये हैं और जेल वाला भी ड जहर दिया गया है खाने में और इससे पहले भी उनके साथ ऐसा हुआ था तो नहीं का नहीं यह गलत बात है हम लोग खाना टेश्ट टोष्ट करके तब देते हैं हमने का टेश्ट करने के लिए जो बंधी रक्षक लगाया गया था और एक डिप्टी जेलर था जो उनका खाना टेश्ट करके खिलाता था लगबख 40 दिन पहले उनका खाना जो आया था उसमें जहर था और इन दोनों ने टेश्ट किया और दोनों जहर का खाना खा करके बीमार पड़े और मुझे मालूम है कि ये बंदीर एक छक और डिप्टी जेलर जो मुखतार के बारिक के लिए था ये दवा इलाज से ठीक नहीं हुए इनको मेडिकल कालेज में भरती कराया गया जहां उनका कई दिनों तक इलाज हुआ तो उन्होंने एकसेप्ट किया है हाँ ऐसा हुआ था लेकिन सबका टेस्ट कराया गया तो किसी की रिपोर्ट आई कि फूट बाइजनिंग है किसी का रिपोर्ट आई कि गैस्टिक का मामला था किसी का कुछ है सबकी एक तरह से रिपोर्ट नहीं आई खाना बनाने वाला बीमार हो रहा, खाना चकने वाला बीमार हो रहा, खाना पकवाने का सुपर वीजन करने वाला बीमार हो रहा और मुखतार ने ये सारी बाते हमको फून से बताई थी, तब ही हमने सुपर टेरिनर से कहा तो उन्होंने हम से कहा कि देखिया हमने अब जो शुरू किया है बाहरी डाक्टर भी आ गया वो ठीक हो जाएंगे ये बीस तारीक के बात है 19 को उनको जहर दिया गया था 20 के बाद 21, 22, 23, 24, 25 तक कोई माकूल इलाज नहीं हुआ 26 को हालत बिलकुल खराब हो गई तब इन लोगों ने खुछ सुपरेटरिनेंट से मेरी बात हुई है उसका भी रेकार्ड मेरे पास है दो बज़े रात में जेल सुपरेटरिनेंट ने डाक्टरों के एडवाईज के आज़ूसाद उनको मेडिकल कालेज भेजा मेडिकल कालेज के डाक्टरों ने उनकी गंभीर इस्थिती को देख करके तुरंत आईईस्यू में उनको अड्मिट किया उनकी गहन परिक्षण हुए इलाज शुरू हुआ हम लोगों को एक टेलीगराम भेजा उन्होंने हमारे मुहमदाबाद थाने पे यहां से पुलिस के लोग आए उनका मुखतार साथ बहुत सक्त बीमार है यह टेलीगराम है और आप ततकाल बांदा मेडिकल कालेज जाईए मैंने वो टेलीगराम पढ़ा सुपरेटेंडन की तरफ से टेलीगराम था हम लोग तुरंत आदे घंटे के अंदर बांदा के लिए निकल लिए आठ घंटे का सफर है बांदा पहुंचे मेडिकल कालेज गए तो उस समय मुखतार से जब मुलाकात का मुखा मिला तो वो प्रिजा हुआ जहर असर कर गया है मैं बहुत कमजोर हो गया हूँ मेरा पेट बहुत भूल गया है गैस बहुत बन रही है और मुझे घबराहट होती है पसीना होता है अपनी तकलीफें फिर बताए कि कल मैं गिर गया था मुर्चित हो गया था तो जेल के लोगों ने फिर हमको यहां आस्पिटल बेजा है तो यह सारी जो बाते आप कह रहे हैं जो सरकार का जेल है प्रशासन है उसकी निगरानी में वो जेल में थे सरकार की जेल है उसमें वो कैदी थे तो यह सारे जो आप बातें कह रहे हैं तो इसके पीछे का कारण किया है तारवादी मुकदमा था 15 जुलाई 2001 को उनके उपर आक्रमण हुआ था उस आक्रमण में इनके गाड़ी में बैठे हुए इनके गनर और रुस्ता मुर्फ बाबू मारा गया था और हमलावरों की तरफ से भी एक व्यक्ति जो बचाओं में की गई जवाबी फाइरिंग में मा पर आ गया था मौके पर तीन लोगों की मौत हुई थी उस मुकदमे का ट्रायल अब शुरू हो गया है बाईस तेईस साल के बाद तो उसको बचाने के लिए तो एक कोशिश ये किया आ गया मिली भगत से सरकार और अपरादियों की सबकी उन लोगों ने ये किया कि एक जू दो हजार एक में घटना हुई थी वास्तविक्ता यह है कि वो जो एक उसमें हमलावर मारा गया उसको देखाये गया है कि इसको मुक्तार अंसारी के ड्राइवर और दो तीन लोग गये थे और बकसर जिले में किसी गाउं में उरहते हैं वहां की निवासी हैं उनको उठा ल गये थे नौ इंजर्ड विटनिस थे उनको मुल्जी मना दिया कि गवाही से बाज आ जाएंगे उसके बावजूद गवाही चलती रही कोट ने आडर किया मुक्तार को पेश किया जाए गवाही के लिए अब योजन के गवाह के हैसित से वादी मुकदमा पेश किया जाए और गिरिस सची और चिफ सेग्रेटरी तक को पतर लिखा लेकिन ये लोग नहीं पेश किये बहाना बाजी फोर्स लबो लबाब क्या है लबो लबाब बिजेस सिंग तिर्भोन सिंग को बचाने का मकसद है उनके विए सारे मुकदमे गवाहों को तोड के या खरीत के या ध वाही करेंगे वो न बिगेंगे न डरेंगे तो बिर्जेस सिंग और तिर्भोन सिंग को बचाने का सपना पूरा नहीं हो पाएगा और इसलिए उन लोगों ने एक सूनियोजित घटना करम के तहत किन लोगों ने सरकार में बैठे हुए लोग, आड्मिस्टेशन में बैठ हुए लोग, जेल परशासन में बैठे हुए लोग, और बिर्जेस और तिर्भोन की टीम के लोग, यह सब लोग उने मिल करके घटना अंजाम दिया है, डाक्टर ने कहा कि हम लोग इनका इलाज कर रहे हैं, तीन डाक्टरों का पैनल है, लेकिन जब हमने कहा कौन लोग हैं हम मिल लें, तो हमारे सामने जो दो लोग आए वो फार्मेसिस्ट थे, और एक जो डाक्टर इंचार्ज थे, उनके हमने पूछा कि आप क्या करते हैं, आप मेडिसिन के हैं, यह कहने हम सर्जन हैं, तो हमने कहा है कि सर्जरी करते हैं, सर्जन तो आर्थोपेटिक भी होता है सर्जेंट तो नियूरोलोजी में भी है काडियोलोजी का आप क्या है तो कहा हारनिया वगएर तो हमने कहा कि तो यह मुखतार का इलाज आप ही हेड हो तो आपके समझ से कैसा है तो उन्होंने कहा कि देखिए इनको सरजरी का कोई मामला नहीं है फिर भी हमको इन्चार्ज बनाये गया है तो हम जो हो रहा है तो हमने का मेडिसिन का आप क्या करते है कहे हम टेली फून से अपने मित्र डाक्टरों से सला करके तब दवा देते हैं तो हमने कहा कि अभी क्या इस्तिती है तो कहे देखिए होश में हैं आये थे तो बेहोश थे और हम उमीद कर रहे हैं कि जल्दी दो-तीन दिन में इनको कंट्रोल कर लेंगे हमका अगर कंट्रोल के बाहर हो तो इसको रीफर कर दीजेगा और अगर ये समस्या होगी कि कि किसी बड़े आस्पिटल में भेजेंगे तो खर्च कौन बहन करेगा तो परिजन खर्च बहन करने के लिए तयार हैं मैं लिख के दे दे रहा हूँ आप समय रहते रीफर कर दीजेगा ऐसा नहों कि यहां की दवा से उनको फाइदा भी नहों और इस तरह की इस्थिति है कि वो कहते हैं उनको जहर हुआ है मुझसे आज भी कहा है यहीं आस्पिटल में भी कहा है तो उनका ने मैं समय रहते हुए अगर ऐसी इस्थिति आएगी तो रीफर कर दूँगा हम लोग मिल करके आए अब रास्ते ही में थे दो घंटा हुआ बस वहां से चले हुए जब तक बताया गया कि सभी डाक्टरों ने उनको लिख दिया कि यह फिट हैं और वील चेयर पे बैठा करके जो आदमी अपनी पैलों पे खड़े होने की इस्तिति में नहीं था जो अपने दम पर बेट पे बैठने की इस्तिति में नहीं था उसको फिट घोसिट करके सीधे आई सीउ से जेल के अंदर डाल दिया गया और मीडिया के मादम से एक खबर चलवाई गए कि मुखतर बिल्कुल फिट हो चुके हैं सारे टेस्ट उनके हो गया है कोई रोग नहीं है अगर कोई रोग नहीं था तो 24 घंटा बीतने के बाद ऐसा घातक अटेक कैसे आ गया जिसमें उनकी जानी चली गई अगर वो फिट थे और मेडिकल कालेज के नव डाक्टर उनको फिट घोशित कर रहे हैं तो 24 घंटे के अंदर ये क्या हो गया आप ही के कश्टडी में है responsibility आपकी है वो डाक्टर जो हमसे कह रहा है कि हम दो-तीन दिन में इनको ठीक कर लेंगे नहीं तो refer कर देंगे उस डाक्टर से आपने उसी दिन जिस दिन मेरी बात हुँ इसके दो घंटे के बाद लिखवा लिया कि ये fit है वो डाक्टर जो कह रहा है कि इनको जो समस्या है मेरे विभाग की नहीं है मैं तो सर्जन हूँ खाक के दरमियान आप में और यहां के जिलाधिकारी में बहुत तूतुमे में हुआ बहुत जोर जबर जस्ती हुई क्या कर देंगे कुछ कहने की बहुत वह नहीं है वो शायद उन्हें नहीं पता है और वो यही कह रही थी कि अब जत्ते लोग मिट्टी दे लिए बस और लोग मिट्टी नहीं देंगे हमने का यह क्यों आप इसके लिए थोड़ी रोक सकते हैं कि कोई अपने धार्मिक जो सिश्टम है अब आप कह सकते हैं क्या किसी का शोव अगर दास अंसकार में जा रहा है एक बार हुआ है जब यहां करोना लगा था तब भी ऐसा थोड़ी था कि लोग खुद से ही भीड़ लेके नहीं जाते थे डर गय थे घर के परिवार के लाश और जनाजे को लोग जलाते नहीं थे इसे ही परवा करके जल परवा भाग जाते थे और जेसी बी से गड़ा खुद पिर आपने क्या का था यह कोई उलंगर नहीं है इसकी पर्मीशन की अवशक्ता नहीं है हम उनके परिजन है और उनकी मिट्टी हुई है तो मिट्टी देने के लिए दूर दरास से जो हमारे रिष्टे नते अजीज कारीब सबाय हुए हैं वो एक लोग प्रिया आदमी थे हमारा परिवार एक बहुत पुराना एतिहासिक परिवार है मुखतार अंसारी की इस अस्वभाविक मौत से जो कहीं न कहीं मिली भगत से सबके हुई है तो इस घटना से लोगों में कितना आक्रोश है इसका अंदाजा तो आप कहीं भी साज देख लीजिए तो तू तू मैमें एक तरीके से नोग जोग हुई तू मैमें नोग जोग नहीं उनका कहना था कि आचार संगिता लागू है दफ़ा चवालीस लागू है परमीशन लेना चाहिए हम का यार मुर्दा दफ़न करने मुर्दा जलाने शवयात्रा निकालने या जनाजा ले जाके जनाजे की नमाज पढ़ने इसके लिए मैं नीं समझता कि कोई परमीशन किया वाśnieकता है यह हमारे धार्मिक प्रीयोजन है और इसको हम कर रहे हुं हम पुरा सायोग कर रहे थे हमने बहुत सा योग किया है जिस तरह से भी लोगों ने चाहा उस तरह से सब कुछ किया है लीड बहुत थी इसी से तो उपर से डांट पड़ रही थी कि एत्ते लोग आये कैसे तो अब उसके लिए हम क्या कर सकते हैं आप बताईए जो जहां सुन रहा वो चल दे रहा है उसकी सहन भूती मुखतारन सारी और उनके परिवार के परती है कि इन लोगों के साथ बड़ा अन्याय हुआ है अब आप घुरुप तडप करके उसको रोक दीजिए सारी रात कल से पूरे चप्पे चप्पे पे रोका गया है अब लोग आ रहे हैं हम तो कोई को बुला ले नहीं हम स देड़ बजे आई है तो लोगों में उत्सुक्ता थी गए हैं लोग हम समझते हैं कि पचीस बीस परसेंट लोग मिट्टी दे पाए हैं असी परसेंट लोग तो बिना मिट्टी दिये अभी लोड गये हैं एक सवाल आखरी है अगर कोई ये चाहता है कि दस बीस परसेंट लोग जो आए हुए हैं कहां कहां से आए हुए हैं उनको घुरुप तलब से भगा दिया जाए तो ये मुनासिब नहीं है नाजाएज है उस सरकार या सरकार की मनशा के अनुसार कोई परशासनी का अधिकारी भी ऐसा करता है तो वो देश के कानून और सम्मिधान के हैं जो जिस कारवाई को आम जनता में घेना की दिरिश्ट से देखा जा रहा है उस कारवाई को उपनी उपलब्धी मानते हैं खाम्यादा भुगतते हैं यह बुल्डोजर लेके किसी का घर गिरा दें स्कूल गिरा दें अस्पताल गिरा दें जंग जमीन कुर्क कर दें भुल्डोजर ने बाबा बुल्डोजर अस्थ्थर पर खड़ा करके लोगों को ऑयरा जाए कि देखो बुल्डोजर यह है यही वो है परण क्या होता है गाजीपूर में seven विदान सभा की सीटे हैं शुन्य मिली थी भाज़पा के खाते में शुन्य अगर आँख नहीं खुली है तो इस लोगसभा के चुनाओं में अहंकार तो देखिए कंश को भी अहंकार था जो तो उसने यह तरीका बना लिया था कि जो उसका वीरोथ करेगा मत्रा का राजा वो उसको जेल में डालेगा коп तो उसने अपने बाप को जिनोंने उसके गलत नीतियों और उसकी जातियों का विरोथ किया तो उतने पिता को जेल में डाल दिया था लेकिन आखिर उसकी सत्ता का और उसका भी अन्थुआ तो जब तक कोई कंश वाला नशा किसी के उपर है तो ये नशा भी उतरेगा ऐसा थोड़ी है कि नहीं उतरेगा इसको भी उतरना है 24 में लोकसभा का क्या परिणाम होगा गाजीपूर में? मुख्तार ने खुद अपने वकील के जरीए पत्र दिया उनके वकील ने कोट में वो दर्खास डाली उसके बाद कोट की तरफ से डायरिक्शन भी हुआ हमने उन्नीस तारीख की बात है हमने बीस तारीख को सुपरेटेंडन जेल से बात किया उन्नी कहा कि हाँ तबियत उनकी खराब है लेकिन हमने काल किया था हमारे अस्पताल के डाक्टर ने कहा था कि बाहर के डाक्टर बुलाए जाए तो हमने काल कर लिया था बाहर के दो डाक्टर आये थे और आज ही मैं उनके बैरिक में उनके सामने डाक्टरों को और उनको कर दिया हूँ, टेस्ट शुरू हो गया है और दवा भी शुरू हो गई है हमारे उनके बीच में जो बात हुई वो रिकार्ट पर है आज भी हमारे पास है सक्ष के रूप में मैंने उनसे खोल के ये बात कही कि डग सब अरे सुप्रेटरेनल साहब आप इत्विनान दिला रहें कि दो डाक्टर और आ गये हैं और जेल वाला भी डाक्टर है सब लोग विलाज कर रहे हैं लेकिन हमें सूचना मिली है कि उनको जहर दिया गया है खाने में और इससे पहले भी उनके साथ ऐसा हुआ था तो नहीं का नहीं यह गलत बात है हम लोग खाना टेस्ट टोस्ट कर के तब देते हैं हमने का टेस्ट करने के लिए जो बंधीर अख्छक लगाया गया था और एक डिप्टी जेलर था जो उनका खाना टेस्ट करके खिलाता था लगबख 40 दिन पहले उनका खाना जो आया था उसमें जहर था और इन दोणों ने बीमार पड़े और मुझे मालूम है कि ये बंदीर एक छक और डिप्टी जेलर जो मुक्तार के बारिक के लिए था ये दवा इलाज से ठीक नहीं हुए इनको मेडिकल कालेज में भरती कराया गया जहां उनका कई दिनों तक इलाज हुआ तो उन्होंने एक्सेप्ट किया है हा की एक तरह से रिपोर्ट नहीं आई खाना बनाने वाला बीमार हो रहा खाना चकने वाला बीमार हो रहा खाना पकवाने का सुपरवीजन करने वाला बीमार हो रहा और मुक्तार ने ये सारी बाते हमको फून से बताई थी तब ही हमने सुपरटेनर से कहा तो उन्होंने हम से का कि देखिए हमने अब जो शुरू किया है बाहरी डाक्टर भी आ गया वो ठीक हो जाएंगे ये बीस तारीक के बात है उन्निस को उनको जहर दिया गया था बीस के बाद एककईस बाईस तेईस चोबिस पच्चीस तक कोई माकूल इलाज नहीं हुआ छबिस को हालत बिलकुल खराब हो गई तब इन लोगों ने खुज सूपरेटरिनेंट से मेरी बात हुए उसका भी रिकार्ड मेरे पास है दो बजे रात में जेल सूपरेटरिनेंट ने डाक्टरों के एडवाईज के आदुसाद उनको मेडिकल कालेज भेजा मेडिकल कालेज के डाक्टरों ने उनकी गंभीर इस्थिती को देख करके तुरंट आईस्यू में उनको अड्मिट किया उनकी गहन परिक्षण हुए इलाज शुरू हुआ हम लोगों को एक टेलिग्राम भेजा उन्होंने हमारे मुहमदाबाद थाने पे यहां से पुलिस के लोग आए उनका मुखतार साथ बहुत सक्त बीमार है यह टेलिग्राम है और आप तदकाल बांदा मेडिकल कालेज जाईए मैंने वो टेलिग्राम पढ़ा सुपर्टेंडन की तरफ से टेलिग्राम था हम लोग तुरंत आदे घंटे के अंदर बांदा के लिए निकल लिए आठ घंटे का सफर है बांदा पहुंचे मेडिकल कालेज गए तो उस समय मुखतार से जब मुलाकात का मौका मिला तो वो होश मे थे और उन्होंने हमको फिर वही बात कही कि भईया हमने आपको बताया था ना हमको ये सब जहर दे दिये है और हमारा इलाज ये गंभीर होके नहीं कराए जिसका नतीजा हुआ जहर असर कर गया है मैं बहुत कमजोर हो गया हूँ मेरा पेट बहुत भूल गया है गैस बहुत बन रही है और मुझे घबराहट होती है पसीना होता है अपनी तकलीफें फिर बताए कि कल मैं गिर गया था मुर्चित हो गया था तो जेल के लोगों ने फिर हमको यहां आस्पिटल बेजा है यह सारी जो बाते आप कह रहे हैं जो सरकार का जेल है प्रशासन है उसकी निगरानी में वो जेल में थे सरकार की जेल है उसमें वो कैदी थे तो यह सारे जो आप बातें कह रहे हैं तो इसके पीछे का कारण क्या है देखिए हमने पहले भी कहा आप भी बता रहे हैं कि पूरी सरकार और सरकार की मिशिनरी ये लगाई गई है कि किसी भी तरह से मुक्तार को खत्म किया जाए और बिर्जेश सिंग और तिर्भुवन सिंग जो बहुत बड़े माफिया डान है उत्तर प्रदेश नहीं राश्टी अस्तर के जो दाउद इबर प्रदाई 2001 को उनके उपर आक्रमण हुआ था उस आक्रमण में इनके गाड़ी में बैठे हुए इनके गनर और रुस्ता मुर्फ बाबू मारा गया था और हमलावरों की तरफ से भी एक व्यक्ति जो बचाओं में की गई जवाबी फाइरिंग में मारा गया था मौके पे त प्रगत से सरकार और अपरादियों की सबकी उन लोगों ने ये किया कि एक जूट्या मुकदमा दर्ज कराया गया एक घटना का दूसरा मुकदमा दूसरी कहानी के साथ कि वो जो 2001 में घटना हुई थी वास्तविक्ता यह है कि वो जो एक उसमें हमलावर मारा गया उसको दि तीन लोग गय थे और बकसर जिले में किसी गाउं में उरहते हैं वहां की निवासी हैं उनको उठा लाए थे ब्रिजेस को बचाने के लिए सब काम किया और उसमें मुल्जिम सारे गवाहों को बना लिया गया जो इंजड विटनेस थे नव लोगों को गोली लगी थी जो इ आडर किया मुक्तार को पेश किया जाए गवाही के लिए अब योजन के गवाह के हैसित से वादी मुकदमा पेश किया जाए और गिरिस सच्चू चिफ सेगरेटरी तक को पतर लिखा लेकिन ये लोग नहीं पेश किये बहाना बाजी फोर्स लबो लुब क्या है लबो लब से उनको एक तरफ से क्लीन चिट मिलती चली जा रही है ये एक मुकदमा था जिसमें उन्हें भाय था कि मुक्तारन सारी गवाही करेंगे वो न बिखेंगे न डरेंगे तो पिरजेश सिंग और तिरभौन सिंग को बचाने का सपना पूरा नहीं हो पाएगा और इसलिए उन प्रशासन में बैठे हुए लोग और बिरजेश और तिरभौन की टीम के लोग ये सब लोगोंने मिल करके ये घटना अंजाम दिया है डाक्टर ने कहा कि हम लोग इनका एलाज कर रहे हैं तीन डाक्टरों का पैनल है लेकिन जब हमने कहा कौन लोग हैं हम मिल लें तो हमार का कहे कि सर्जरी करते हैं सर्जन तो आर्थोपेटिक भी होता है सर्जन तो नियूरोलोजी में भी है काडियोलोजी आप क्या है तो कहा हारनिया वगएर तो हमने कहा कि तो यह मुखतार का इलाज आप ही हेड हो तो आपके समझ से कैसा है तो उन्होंने कहा कि देखिए इनक पिर भी हमको इंचार्ज बनाये गया है तो हम जो घुरा तो हमने का मेडिसिन का आप क्या करते हैं का हम टेली फून से अपने मित्र डाक्टरों से सला करके तब दवा देते हैं तो हमने कहा कि अभी क्या इस्तिती है तो कहें देखिए होश में हैं आये थे तो बेहोश थे और हम उमीद कर रहे हैं कि जल्दी दो-तीन दिन में इनको कंट्रोल कर लेंगे हम का अगर कंट्रोल के बाहर हो तो इसको रीफर कर दीजेगा और अगर ये समस्या होगी कि किसी यहां कि दवा से उनको फाइदा भी नहों और इस तरह की इस्तिती है कि वो कहते हैं उनको जहर हुआ है मुझसे आज भी कहा है यहीं आस्पिटल में भी कहा है तो उनका ने मैं समझ रहते हुए अगर ऐसी इस्तिती आएगी तो रीफर कर दूगा हम लोग मील करके आए अभी रास्ते में थे दो घंटा हुआ बस वहां से चले हुए जब तक बताया गया कि सभी डाक्टरों ने उनको लिख दिया कि यह फिट हैं और वील चेयर पर बैठा करके जो आदमी अपनी पैलों से जेल के अंदर डाल दिया गया और मीडिया के माद्यम से एक खबर चलवाई गयी कि मुक्तार बिल्कुल फिट हो चुके हैं सारे टेस्ट उनके वो गया है कोई रोग नहीं है अगर कोई रोग नहीं था तो 24 घंटा बीतने के बाद ऐसा घातक अटेक कैसे आ गया जिसमें उनकी जानी चली गई अगर वो फिट थे और मेडिकल कालेज के नव डाक्टर उनको फिट घोशित कर रहे हैं तो 24 घंटे के अंदर ये क्या हो गया आप ही के कश्टडी में है रिस्पॉंसॉइल्टी आपकी है वो डाक्टर जो हमसे कह रहा है कि हम दो तीन दिन में इनको ठीक कर लेंगें नहीं तो रिफर कर लेंगें उस डाक्टर से आपने उसी दिन जिस दिन मेरी बात हुए इसके दो घंटे के बाद लिखवा लिया कि ये फिट है वो डाक्टर जो कह रहा है कि इनको जो समस्या है मेरे विभाग की नहीं है मैं तो सर्जन हूँ खाक के दर्मियान आप में और यहां के जिलाधिकारी में बहुत तूमे में हुआ बहुत जोर जबर दस्ती हुई कुछ कहने की बहुत तो नहीं है वो शायद उन्हें नहीं पता है और वो यहीं कह रही थी कि अब जत्ते लोग मिट्टी दे लिए बस और लोग मिट्टी नहीं देंगे हमने का यह क्यों आप इसके लिए थोड़ी रोख सकते हैं कि कोई अपने धार्मिक जो सिश्टम है अब आप कह सकते हैं क्या किसी का शौव अगर दास अंसकार में जा रहा है एक बार हुआ है जब यहां करोना लगा था तब भी ऐसा थोड़ी था कि लोग खुद से ही भीड़ देके नहीं जाते थे डर गए थे घर के परिवार के लाश हो जनाजे को लोग जलाते नहीं थे इसे ही परवाह करके जल परवाह भाग जाते थे और जैसी भी से गड़ा खुद फिर आपने क्या का यह कोई उलंगन नहीं है इसकी परमीशन की अवशक्ता नहीं है हम उनके परिजन है और उनकी मिटी हुई है तो मिटी देने के लिए दूर दरास से जो हमारे रिष्टे नते अजीज कारीब सबाय हुए हैं वो एक लोग प्रिया आदमी थे हमारा परिवार एक बहुत पुराना एतिहासिक परिवार है मुखतार अंसारी की इस असवभाविक मौत से जो कहीं न कहीं मिली भगत से सबके हुई है तो इस घटना से लोगों में कितना आक्रोश है इसका अंदाजा तो आप कहीं भी साज देख लीजिए तो तू तू मैं में एक तरीके से नोग जोक हुई नहीं नहीं नोग जोक नहीं उनका कहना था कि आचार संगिता लागू है दफाच वालिस लागू है परमीशन लेना चाहिए हम का यार मुर्दा दफन करने मुर्दा जलाने शवयात्रा निकालने या जनाजा ले जाके जनाजे की नमाज पढ़ने इसके लिए मैं नहीं समझता कि कोई किया वशक्ता है यह हमारे धार्मिक प्रियोजन है और इसको हम कर रहे हम पूरा सायोग कर रहे थे हमने बहुत सायोग किया है जिस तरह से भी लोगों ने चाहा उस तरह से सब कुछ किया है लीड बहुत थी इसी से तो उपर से डांट पड़ रही थी कि एत्ते लोग आये क क्या कर सकते हैं आप बताइए जो जहां सुन रहा वो चल दे रहा है उसकी सहनभूती मुख्तारन सारी और उनके परिवार के परती है कि इन लोगों के साथ बड़ा अन्याय हुआ है अब आप घुरुप तडप करके उसको रोक दीजिए सारी रात कल से पूरे चप्पे चप् अब लोग आ रहे हैं हम तो कोई को बुलाने नहीं हमसे तो जिन लोगों ने पूछा कई बजे मिट्टी होगी क्या होगी हमने मनई किया यार की बहुत जादा तीन दिन हो गया एक तो वहां से पुस्माटम लाश आते आते रात में तो डेड़ बजे आई है तो लोगों मे सुकता थी गए हैं लोग हम समझते हैं कि 25-20% लोग मिट्टी दे पाए हैं 80% लोग तो बिना मिट्टी दिये अभी लोड गए हैं एक सवाल आकरी है अगर कोई यह चाहता है कि 10-20% भी लोग जो आए हुए हैं कहां कहां से आए हुए हैं उनको घुरुप तड़प से भग कि अनुसार कोई प्रशासनिक अधिकारी भी ऐसा करता है तो देश के कानून और सम्मिधान के खिलाफ है ये पहले ऐसी सरकार है और पहले ऐसी सरकार के कुछ आइसे अधिकारी और ऐसे समझ के उनके समर्थक हैं जो जिस कारवाई को आम जनता में घेना की दिरिश्ट से खाम्यादा भुगते हैं यह बुल्डोजर लेके किसी का घर गिरा दें, इस्कूल गिरा दें, अस्पताल गिरा दें, जंग जमीन कुर्क कर दें, नजाइस तरीके से जूटे मुकदमें फसा दें, अखूब धेडोरा पीठें, बुल्डोजर, बुल्डोजर, बुल्डोजर सभा अस्थर पर बुल्डोजर खड़ा करके लोगों को दराया जाए कि यह देखो बुल्डोजर यह है यही वो है पड़ाम क्या होता है गाजीपूर में साथ विदान सभा की सीटे हैं शुन्य मिली थी भाजपा के खाते में शुन्य अगर आँख नहीं खुली है तो इस लो उसने यह तरीका बना लिया था कि जो उसका विरोध करेगा मतुरा का राजा वो उसको जेल में डाल देगा या माड डालेगा उसने अपने बाप को जिन्होंने उसके गलत नीतियों और उसकी जातियों का विरोध किया तो उसने पिता को जेल में डाल दिया था लेकिन आख तो ये नशा भी उतरेगा ऐसा थोड़ी है कि नहीं उतरेगा इसको भी उतरना है लोगसभा का क्या परिणाम होगा गाजीपूर में जो 37 भाजपा के लोग जानते हैं सूची आई थी 195 आदमी की घुशना आई थी कि 400 सीड जीतेंगे उतर परदेश में सूची आई थी एक क्यावन लोगों की और घुशना कर दी थी कि 80 सीड जीत रहे और अभी तक नाम बताने की स्थिती में नहीं है कि गाजीपूर बलिया में कौन चुनाव लड़ेगा मेरे पास पुखता सुबूत है कि मुख्तार को जेल में जहर दिया गया मुख्तार ने खुद अपने वकील के जरीय पत्र दिया उनके वकील ने कोट में गुदर खास डाली उसके बाद कोट की तरफ से डायरिक्शन भी हुआ हमने उन्नीस तारीख की बात है हमने बीस तारीख को सुपरेटेंडन जेल से बात किया उन्होंने का कि हाँ तबियत उनकी खराब है लेकिन हमने कॉल किया था हमरे अस्पताल के डाक्टर ने कहा था कि बाहर के डाक्टर बुलाए जाए तो हमने काल कर लिया था बाहर के दो डाक्टर आये थे और आज ही मैं उनके बैरिक में उनके सामने डाक्टरों को और उनको कर दिया हूँ टेस्ट शुरू हो गया है और दवावी शुरू हो जाई है हमारे उनके बीच में जो बात हुई वो रिकार्ट पर है आज भी हमारे पास है सक्ष के रूप में मैंने उनसे खोल के ये बात कही कि डग्साब अरे सुपरिटेनल साहब आप इट्विनान दिला रहें कि दो डाक्टर और आ गये हैं और जेल वाला भी डाक्टर है सब लोग इलाज कर रहे हैं लेकिन हमें सूचना मिली है कि उनको जहर दिया गया है खाने में और इससे पहले भी उनके साथ ऐसा हुआ था तो उनका नहीं यह गलत बात है हम लोग खाना टेश्ट टोस्ट करके तब देते हैं हमने का टेश्ट करने के लिए जो बंधी रक्षक लगाया गया था और एक डिप्टी जेलर था जो उनका खाना टेश्ट करके खिलाता था लगबख चालीस दिन पहले उनका खाना जो आया था उसमें जहर था और इन दोनों ने टेश्ट किया और दोनों जहर का खाना खा करके बीमार पड़े और मुझे मालूम है कि यह बंधीर एक च्छक और डिप्टी जेलर जो मुक्तार के बारिक के लिए था ये दवा इलाज से ठीक नहीं हुए इनको मेडिकल कालेज में भरती कराया गया जहां उनका कई दिनों तक इलाज हुआ तो उन्होंने एकसेप्ट किया है हाँ ऐसा हुआ था लेकिन सबका टेस्ट कराया गया तो किसी की रिपोर्ट आई कि फूट बाइजनिंग है किसी का रिपोर्ट आई कि गैस्टिक का मामला था किसी का कुछ है सबकी एक तरह से रिपोर्ट नहीं आई खाना बनाने वाला बीमार हो रहा, खाना चकने वाला बीमार हो रहा, खाना पकवाने का सुपर वीजन करने वाला बीमार हो रहा और मुखतार ने ये सारी बाते हमको फून से बताई थी, तब ही हमने सुपर टेरिनर से कहा तो उन्होंने हम से कहा कि देखिया हमने अब जो शुरू किया है बाहरी डाक्टर भी आ गया वो ठीक हो जाएंगे ये बीस तारीक के बात है 19 को उनको जहर दिया गया था 20 के बाद 21, 22, 23, 24, 25 तक कोई माकूल इलाज नहीं हुआ 26 को हालत बिलकुल खराब हो गई तब इन लोगों ने खुछ सुपरेटरिनेंट से मेरी बात हुई है उसका भी रेकार्ड मेरे पास है दो बज़े रात में जेल सुपरेटरिनेंट ने डाक्टरों के एड़वाईज के आदुसार उनको मेडिकल कालेज भेजा मेडिकल कालेज के डाक्टरों ने उनकी गंभीर इस्थिती को देख करके तुरंत आईस्यू में उनको अड्मिट किया उनकी गहन परिक्षण हुए इलाज शुरू हुआ हम लोगों को एक टेलीगराम भेजा उन्होंने हमारे मुहमदाबाद थाने पे यहां से पुलिस के लोग आए उनका मुखतार साथ बहुत सक्त बीमार है यह टेलीगराम है और आप ततकाल बांदा मेडिकल कालेज जाईए मैंने वो टेलीगराम पढ़ा सुपर्टेंडन की तरफ से टेलीगराम था हम लोग तुरंत आदे घंटे के अंदर बांदा के लिए निकल लिए आठ घंटे का सफर है बांदा पहुंचे मेडिकल कालेज गए तो उस समय मुखतार से जब मुलाकात का मौका मिला तो वो होश में थे और उन्होंने हमको फिर वही बात कही कि भया हमने आपको बताया था ना हमको ये सब जहर दे दिये हैं और हमारा एलाज ये गंभीर होके नहीं कराए जिसका नतीजा हुआ जहर असर कर गया है मैं बहुत कमजोर हो गया हूं मेरा पेट बहुत भूल गया है गैस देगो ने फिर हमको यहाँ आस्पिटल भेजा है जो सरकार जेल है प्रशासन है उसकी निगरानी में वो जेल में थे सरकार की जेल है उसमें वो कैदी थे ये सारे जो आप बातें कहर रहे हैं डू इसके पीछे का कारण क्या है देखिए हमने पहले भी कहा अब भी बता रहे हैं कि पूरी सरकार और सरकार की मिशिनरी ये लगाई गई है कि किसी भी तरह से मुक्तार को खत्म किया जाए और बिर्जेश सिंग और तिर्भुण सिंग जो बहुत बड़े माफिया डान है उत्तरप्रदेश नहीं राश्टी जो दाउद इबराहीम के भी को अक्यूजड हैं बांबी जेजे हास्पीटल कांड में उनके विरुद एक मुकदमा था जिसमें मुक्तार वादी मुकदमा था 15 जुलाई 2001 को उनके उपर आक्रमण हुआ था उस आक्रमण में इनके गाड़ी में बैठे हुए इनके गनर और रुस्ता मुर्फ बाबू मारा गया था और हमलावरों की तरफ से भी एक व्यक्ति जो बचाओं में की गई जवाबी फाइरिंग में मारा गया था मौके पे तीन लोगों की मुत हुई थी उस मुकदमे का ट्राइल अब शुरू हो गया है बाइस तेईस साल के बाद तो उसको बचाने के लिए तो एक कोशिश ये किया आगया मिली भगत से सरकार और अपरादियों की सबकी उन लोगों ने ये किया कि एक जूट्छा मुकदमा दर्ज कराया गया एक घटना का दूसरा मुकदमा दूसरी कहानी के साथ कि वो जो 2001 में घटना हुई थी वास्तविक्ता यह है कि वो जो उसमें हमलावर मारा गया उसको दिखाये गया है कि इसको मुक्तार अंसारी के ड्राइवर और दो-तीन लोग गये थे और बकसर जिले में किसी गाउं में उरहते हैं वहां की निवासी हैं उनको उठा लाए थे ब्रिजेस को बचाने के लिए सब काम किया और उसमें मुल्जिम सारे गवाहों को बना लिया गया जो इंजड विटनेस थे नव लोगों को गोली लगी थी जो इंजड विटनेस थे दो मर गये थे नव इंजड विटनेस थे उनको मुल्जिम बना दिया कि गवाही से बाज आ जाए और गिरिस सची और चिफ सेग्रेटरी तक को पत्र लिखा लेकिन ये लोग नहीं पेश किये बहाना बाजी फोर्स लबो लुबाब क्या है लबो लबाब बिजेश सिंग तिर्भोन सिंग को बचाने का मकसद है उनके विरू सारे मुकदमे गवाहों को तोड के या खरी सारी गवाही करेंगे वो न बिखेंगे न डरेंगे तो बिर्जेश सिंग और तिर्भोन सिंग को बचाने का सपना पूरा नहीं हो पाएगा और इसलिए उन लोगों ने एक सूनियोजित घटना करम के तहट किन लोगों ने सरकार में बैठे हुए लोग आड्मिस्टेशन म बैठे हुए लोग और बिर्जेश और तिर्भोन की टीम के लोग यह सब लोग उने मिल करके घटना अंजाम दिया है डाक्टर ने कहा कि हम लोग इनका एलाज कर रहे हैं तीन डाक्टरों का पैनल है लेकिन जब हमने कहा कौन लोग हैं मिल लें तो हमारे सामने जो दो से लिक करते हैं सुरसर्जन तो आर्थोपेटिक भी होता है से जन तो नियूरो लोगी में भी है काडियूलोजी काप क्या है तो कहा हरनिया वगए रगए थो अजय आप ही हेड हो तो आपके समझ से कैसा है दो इन्होंने कहा कि देखिए इनको सरजरी कोई मामला नहीं है पिर भी हमको इंचार्ज बनाए गया है तो हम जो गुरा तौह ने medicine का आप क्या करते हैं कए हम telephone से अपने मित्र डाक्टरों से सला करके तब दवा देते हैं तो हमने कहा कि अभी क्या इस्थिति है तो कहें देखिए होश में हैं आये थे तो बेहोश थे और हम उमीद कर रहे हैं कि जल्दी दो तीन दिन में इनको कंट्रोल कर लेंगे हमका अगर कंट्रोल के बाहर हो तो इसको रीफर कर दीजेगा और अगर यह समस्या होगी कि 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 बड़े आस्पिटल में भेजेंगे तो खर्च कौन बहन करेगा तो परिजन खर्च बहन करने के लिए तयार हैं मैं लिख के दे दे रहा हूँ आप समय रहते रीफर कर दीजेगा ऐसा नहों कि यहां की दवा से उनको फाइदा भी नहों और इस तरह की इस्थिति है कि वो कहते हैं उनको जहर हुआ है मुझसे आज भी कहा है यहीं आस्पिटल में भी कहा है तो उनका ने मैं समय रहते हुए अगर ऐसी इस्थिति आएगी तो रीफर कर दूँगा हम लोग मिल करके आए अभी रास्ते ही में थे दो घंटा हुआ बस वहां से चले हुए जब तक बताया गया कि सभी डाक्टरों ने उनको लिख दिया कि यह फिट हैं और वील चेयर प पर खड़े होने की इस्तिति में नहीं था जो अपने दम पर बेट पर बैठने की इस्तिति में नहीं था उसको फिट घोसिट करके सीधे आई सीउ से जेल के अंदर डाल दिया गया और मीडिया के माद्यम से एक खबर चलवाई गई कि मुखतार बिल्कुल फिट हो चुके ह सारे टेस्ट उनके हो गया कोई रोग नहीं है अगर कोई रोग नहीं था तो 24 घंटा बीतने के बाद ऐसा घातक अटेक कैसे आ गया जिसमें उनकी जानी चली गई अगर वो फिट थे और मेडिकल कालेज के नव डाक्टर उनको फिट घोशित कर रहे हैं तो 24 घंटे के कि है रिस्पॉंसिविल्टी आपकी है वो डाक्टर जो हमसे कह रहा है कि हम दो-तीन दिन में इनको ठीक कर लेंगे नहीं तो रिफर कर देंगे उस डाक्टर से आपने उसी दिन जिस दिन मेरी बात हुँ इसके दो घंटे के बाद लिखवा लिया कि ये फिट है वो डाक्ट कुछ कहने की बहुत वो नहीं है वो शायद उन्हें नहीं पता है और वो यहीं कह रही थी कि अब जत्ते लोग मिट्टी दे लिए बस और लोग मिट्टी नहीं देंगे हमने का यह क्यों आप इसके लिए थोड़ी रोख सकते हैं कि कोई अपने धार्मिक जो सिश्टम है अब आप कह सकते हैं किया किसी का शौव अगर दास अंसकार में जा रहा है एक बार हुआ है जब यहां करोना लगा था तब भी ऐसा थोड़ी था कि लोग खुद से ही भीर देके नहीं जाते थे डर गय थे घर के परिवार के लाश और जनाजे को लोग जलाते नहीं थे इसे परवाह करके जल परवाह भाग जाते थे और जैसी भी से गड़ा खुद फिर आपने क्या का यह कोई उलंगन नहीं ह हम उनके परिजन हैं और उनकी मिटी हुई है तो मिटी देने के लिए दूर दरास से जो हमारे रिष्टे नते अजीज कारीब सबाए हुए हैं वो एक लोग प्रिया आदमी थे हमारा परिवार एक बहुत पुराना एतिहासिक परिवार है मुखतार अंसारी की इस असवभाविक मौत से जो कहीं न कहीं मिली भगत से सबके हुई है तो इस घटना से लोगों में कितना आक्रोश है इसका अंदाजा तो आप कहीं भी सहज देख लीजिए तो तू तू मैमें एक तरीके से नोग जोग हुई नहीं नहीं तू मैमें नोग जोग ने हुई उनका कहना था कि आचार संगिता लागो है ड़फा चवालिस लागो है परमीशन लेना चाहिए हम का यार मुर्दा दफन करने मुर्दा जलाने शवयातरा निकालने या जनाजा ले जाके जनाजे की नमाज पढ़ने इसके लिए मैं नहीं समझता कि कोई पर्मिशन किया वशकता है ये हमारे धार्मिक प्रियोजन है और इसको हम कर रहे हैं हम पूरा सायोग कर रहे थे हमने बहुत सायोग किया है जिस तरह से भी लोगों ने चाहा उस तरह से सब कुछ किया है इसी से तो उपर से डांट पड़ रही थी कि एत्ते लोग आये कैसे तो अब उसके लिए हम क्या कर सकते हैं आप बताइए जो जहां सुन रहा वो चल दे रहा है उसकी सहनभूती मुखतारन सारी और उनके परिवार के परती है कि इन लोगों के साथ बड़ा अन्याय हुआ है अब आप घुरूप तरप करके उसको रोग दीजिए सारी रात कल से पूरे चप्पे चप्पे पे रोका गया है अब लोग आ रहे हैं हम तो कोई को बुलाने नहीं हमसे तो जिन लोगों ने पूछा कैबेजमिती होगी क्या होगी हमने मनई किया यार की बहुत ज़्यादा तीन दिन हो गया एक तो वहां से पॉस्टमाटम लाश आते आते रात में तो डेड़ बज़े आई है तो लोगों में उच्छुकता थी गए हैं लोग हम समझते हैं कि 25-20 परसेंट लोग मिट्टी दे पाए हैं 80 परसेंट लोग तो बिना मिट्टी दिये अभी लवड गए है एक सवाल आखरी है अगर कोई ये चाहता है कि 10-20 परसेंट भी लोग जो आए हुए हैं कहां कहां से आए हुए हैं उनको घुरुप तलब से भगा दिया जाए तो ये मनासिब नहीं है नाजाइज है उस सरकार या सरकार की मनशा के अनुसार कोई परशासनी का अधिकारी भ कुछ ऐसे अधिकारी और ऐसे समझ के उनके समर्थक हैं जो जिस कारवाई को आम जनता में घेना की दिरिश्ट से देखा जा रहा उस कारवाई को उपनी उपलब्धी मानते हैं खाम्यादा भुगतते हैं ये बुल्डोजर लेके किसी का घर गिरा दें स्कूल गिरा दें अ फसादें खूब धेडोरा पीठें बुल्डोजर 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 नाम रखने बाबा बुल्डोजर सभा अस्थर पर बुल्डोजर खड़ा करके लोगों को दराया जाए कि ये देखो बुल्डोजर यह है यही वो है पड़ाम क्या होता है हंकार तो देखिये कंश को भी हंकार था जो इसने ये तरीका बना लिया था कि जो उसका विरोध करेगा मत्वरा का राजा वो उसको जेल में डाल देगा या माडा डालेगा उसने अपने बाप को जिनों ने उसके गलत नीतियों और उसकी जातियों का विरोथ किया तो उतने पिता को जेल में डाल दिया था लेकिन आखिर उसकी सत्ता का और उसका भी अंथुआ तो जब तक कोई कंश वाला नशा किसी के उपर है तो यह नशा भी उतरेगा ऐसा थोड़ी यह कि नहीं उतरेगा इसको भी उतरना ह लोकसभा का क्या परिणाम होगा गाजीपूर में? मुक्तार ने खुद अपने वकील के जरीए पत्र दिया उनके वकील ने कोट में वो दर्खास डाली उसके बाद कोट की तरफ से डाइरिक्शन भी हुआ हमने उन्नीस तारीख की बात है हमने बीस तारीख को सुपरेटेंडन्ट जेल से बात किया इन्ने कहा कि हाँ तबीयत उनकी खराब है लेकिन हमने कॉल किया था हमारे अस्पटाल के डाक्टर ने कहा था की बाहर के डाक्टर बुलाए जाए तो हमने कॉल कर लिया था के दो डाक्टर आये थे, और आज ही मैं उनके बारीत। में उनके सामने डाक्टरों को और उनको कर दिया हूं, है टेस्ट शुरू हो गया है, और दवावी शुरू हो जाए है। हमारे उनके बीच में जो बात हुई व रिकार्ट पर है, ऐज भी हमारे पास है, in दक्ष के रूप में, मैंने उनसे खोल के ये बात कही कि डक्षाब, अरे सुपरिटेनल साहब आप इत्मिनान दिला रहें कि दो डक्टर और आ गये हैं और जेल वाला भी डक्टर है, सब लोग इलाज कर रहे हैं, लेकिन हमें सूचना मिली है कि उनको जहर दिया गया है खाने में, और इससे पहले भी उनके साथ ऐसा हुआ था, तो उनका नहीं यह गलत बात है, हम लोग खाना टेस्ट करके तब देते हैं, हमने का टेस्ट करने के लिए जो बंधी रक्षक लगाया गया था, और एक डिप्टी जेलर था जो उनका खाना टेस्ट करके खिलाता था, इन दोनों ने टेस्ट किया और दोनों जहर का खाना खा करके बीमार पड़े, और मुझे मालूम है कि यह बंधी रिक्षक और डिप्टी जेलर जो मुक्तार के बारिक के लिए था, यह दवा इलाज से ठीक नहीं हुए, इनको मेडिकल कालेज में भरती कराया गया, जहां उ कई दिनों तक इलाज हुआ, तो उन्होंने एकसेप्ट किया है, हाँ ऐसा हुआ था, लेकिन सब का टेस्ट कराया गया, तो किसी की रिपोर्ट आई कि फूट बाइजनिंग है, किसी का रिपोर्ट आई कि गैस्टिक का मामला था, किसी का कुछ है, सब की एक तरह से रिपोर थी तब ही हमने सुपरेटरेनर से कहा तो उन्होंने हम से कहा कि देखिया हमने अब जो शुरू किया है बाहरी डाक्टर भी आ गया वो ठीक हो जाएंगे ये बीस तारीक के बात है 19 को उनको जहर दिया गया था 20 के बाद 21, 22, 23, 24, 25 तक कोई माकूल इलाज नहीं हुआ 26 को हालत बिलकुल खराब हो गई तब इन लोगों ने खुछ सुपरेटरेनर्ट से मेरी बात हुई है उसका भी रिकार्ड मेरे पास है दो बज़े रात में जेल सुपरेटरेनर्ट ने कालेज भेजा मेडिकल कालेज के डाक्टरों ने उनकी गंभीर इस्थिती को देख करके तुरंत आईस्यू में उनको अड्मिट किया उनकी गहन परिक्षन हुए इलाज शुरू हुआ हम लोगों को एक टेलीगराम भेजा उन्होंने हमारे मुहमदाबाद थाने पे यहां स सक्त बीमार हैं यह टेलीगराम है और आप ततकाल बांदा मेडिकल कालेज जाईए मैंने वो टेलीगराम पढ़ा सुपर्टेंडन की तरफ से टेलीगराम था हम लोग तुरंत आदे घंटे के अंदर बादा के लिए निकल लिए आठ घंटे का सफर है बांदा पहुंचे मे यह सब जहर दे दिए हैं और हमारा इलाज यह गमभीर हो के नहीं कराएं जिसका नतीजा हुआ जहर असर कर गया है मैं बहुत कमजोर हो गया हूं मैरा पेट बहुत भूल गया है गैस बहुत बन रही है और मुझे घबराहट होती है पसीना होता है अपनी तकलीफें फिर बताए कि कल मैं गिर गया था मुर्चित हो गया था तो जेल के लोगों ने फिर हमको यहाँ आस्पिटल भेजा है तो यह सारी जो बाते आप कह रहे हैं जो सरकार का जेल है प्रशासन है उसकी निगरानी में वो जेल में थे सरकार की जेल है उसमें वो कैदी थे तो यह सारे जो आप बातें कह रहे हैं तो इसके पीछे का कारण क्या देखिए हमने पहले भी कहा आप भी बता रहे हैं कि पूर और बिर्जेश सिंग और तिर्भुवन सिंग जो बहुत बड़े माफिया डान है उत्तरप्रदेश नहीं राश्टी अस्तर के जो दाउद इबराहीम के भी को अक्यूजड हैं बांबी जेजे हास्पीटल कांड में उनके विरुद एक मुकदमा था जिसमें मुक्तार वादी मुकदमा था 15 जुलाई 2001 को उनके उपर आक्रमण हुआ था उस आक्रमण में इनके गाड़ी में बैठे हुए इनके गनर और रुस्ता मुर्फ बाबू मारा गया था और हमलावरों की तरफ से भी एक व्यक्ति जो बचाओं में की गई जवाबी फाइरिंग में मारा गया थ मौके पे तीन लोगों की मौत हुई थी उस मुकदमे का ट्राइल अब शुरू हो गया है बाइस तेईस साल के बाद तो उसको बचाने के लिए तो एक कोशिश ये किया आगया मिली भगत से सरकार और अपरादियों की सबकी उन लोगों ने ये किया कि एक जूठा मुकदमा दर्च कराए गया एक घटना का दूसरा मुकदमा दूसरी कहानी के साथ कि वो जो 2001 में घटना हुई थी वास्तविक्ता यह है कि वो जो उसमें हमलावर मारा गया उसको दिखाए गया है कि इसको मुक्तार अंसारी के ड्राइवर और दो तीन लोग गय थे और बकसर जिले मे किसी गाउं में उरहते हैं वहां की निवासी हैं उनको उठा लाये थे ब्रिजेस को बचाने के लिए सब काम किया और उसमें मुल्जिम सारे गवाहों को बना लिया गया जो इंजर्ड विटनेस थे नव लोगों को गोली लगी थी जो इंजर्ड विटनेस थे दो मर गये थे नौग इंजर्ड विट्निस थे उनको मुल्जी मना दिया कि गवाही से बाज आ जाएंगे उसके बावजूद गवाही चलती रही कोट ने आडर किया मुखतार को पेश किया जाए गवाही के लिए अब योजन के गवाह के हैसित से वादी मुकदमा पेश किया जाए और गिर प्रद है उनके विरुद सारे मुकदमे गवाहों को तोड के या खरीद के या धमका के या अब योजन की मिली भगत से उनको एक तरफ से क्लीन चिट मिलती चली जा रही है यह एक मुकदमा था जिसमें उन्हें भाहे था कि मुक्तारन सारी गवाही करेंगे वो न बिकेंग घटना करम के तहट किन लोगों ने सरकार में बैठे हुए लोग आइडमिस्टेशन में बैठे हुए लोग जेल परशासन में बैठे हुए लोग और बिरजेस और तिर्भून की टीम के लोग यह सब लोगों ने मिल करके यह घटना अंजाम दिया है डाक्टर ने कहा कि हम लोग इनका एलाज कर रहे हैं, तीन डाक्टरों का पैनल है, लेकिन जब हमने कहा कौन लोग हैं हम मिल लें, तो हमारे सामने जो दो लोग आए वो फार्मेसिस्ट थे, और एक जो डाक्टर इंचार्ज थे, उनके हमने पूछा कि आप क्या करते हैं, आप मेडिसिन के हैं, या आप क्या हैं, तो कहें हारनिया वगएरे, तो हमने कहा कि तो यह मुखतार का इलाज आप ही हेड हो, तो आपके समझ से कैसा है, तो उन्होंने कहा कि देखिए इनको सरजरी का कोई मामला नहीं है, फिर भी हमको इंचार्ज बनाए गया है, तो हम जो गोरा, तो हमने का मेडि से सलाह करके तब दवा देते हैं, तो हमने कहा कि अभी क्या इस्तिती है, तो कहें देखिए होश में हैं, आए थे तो बेहोश थे, और हम उमीद कर रहे हैं कि जल्दी दो-तीन दिन में इनको कंट्रोल कर लेंगे, हम का अगर कंट्रोल के बाहर हो, तो इसको रीफर कर दीज हूँ, आप समय रहते रीफर कर दीजिएगा, ऐसा नहो कि यहां की दवा से उनको फाइदा भी नहों, और इस तरह की इस्तिती है कि वो कहते हैं, उनको जहर हुआ है, मुझसे आज भी कहा है, यहीं आस्पिटल में भी कहा है, तो उनका ने मैं समय रहते हुए, अगर ऐसी हैगी, तो रीफर कर दूँगा, हम लोग मिल करके आए, अभी रास्ते ही में थे, दो घंटा हुआ, बस वहां से चले हुए, जब तक बताया गया, कि सभी डाक्टरों ने उनको लिख दिया कि यह फिट हैं, और वील चेयर पर बैठा करके, जो आदमी अपनी पैलों पर लिखिया के मादम से एक खबर चलवाई गए, कि मुखतार बिल्कुल फिट हो चुके हैं, सारे टेस्ट उनके हो गया है, कोई रोग नहीं है, अगर कोई रोग नहीं था, तो चौबिस घंटा बीतने के बाद, ऐसा घातक अटेक कैसे आ गया, जिसमें उनकी जानी चली गई अगर वो फिट थे, और मेडिकल कालेज के नव डाक्टर उनको फिट घोशित कर रहे हैं, तो चौबिस घंटे के अंदर ये क्या हो गया, आप ही के कश्टडी में है, रिस्पॉंसविल्टी आपकी है, वो डाक्टर जो हमसे कह रहा है, कि हम दो तीन दिन में इनको ठीक कर देंगे, नहीं तो रिफर कर देंगे, उस डाक्टर से आपने उसी दिन, जिस दिन मेरी बात हुँ, इसके दो घंटे के बाद लिखवा लिया, कि ये फिट है, वो डाक्टर जो कह रहा है कि इनको जो समस्या है, मेरे विभाग की नहीं है, मैं तो सर्जन हूँ, खाक के दरम और वो यही कह रही थी कि अब जत्ते लोग मिट्टी दे लिए, बस और लोग मिट्टी नहीं देंगे, हमने का ये क्यों आप इसके लिए थोड़ी रोक सकते हैं कि कोई अपने धार्मिक जो सिश्टम है, अब आप कह सकते हैं क्या किसी का शोव अगर दास अंसकार में जा रहा है, एक बार हुआ है, जब यहाँ करोना लगा था, तब भी ऐसा थोड़ी था कि लोग खुद से ही भीड़ देके नहीं जाते थे, डर गय थे घर के परिवार के लाश और जनाजे को लोग जलाते नहीं थे, इसे ही परवाह कर के जल परवाह भाग जाते थे, और जैसी परिजन है और उनकी मिट्टी हुई है तो मिट्टी देने के लिए दूर दराज से जो हमारे रिष्टे नाते अजीज कारीब सबाय हुए हैं वो एक लोग प्रिया आदमी थे हमारा परिवार एक बहुत पुराना एतिहासिक परिवार है मुखतार अंसारी की इस असवभाविक मौत से जो कहीं न कहीं मिली भगत से सबके हुई है तो इस घटना से लोगों में कितना आक्रोश है इसका अंदाजा तो आप कहीं भी सहज देख लीजिए तो तू तू मैमें एक तरीके से नोग जोग हुई तू मैमें नोग जोग नहीं उनका कहना था कि आचार संगिता लागू है दफा चवालीस लागू है परमीशन लेना चाहिए हम का यार मुर्दा दफन करने मुर्दा जलाने शवयात्रा निकालने या जनाजा ले जाके जनाजे की नमाज पढ़ने इसके लिए मैं नहीं समझता कि कोई परमीशन किया वशक्ता है यह हमारे धार्मिक प्रियोजन है और इसको हम कर रहे हैं हम पूरा सहयोग कर रहे थे हमने बहुत सहयोग किया है जिस तरह से भी लोगों ने चाहा उस तरह से सब कुछ किया है इड़ बहुत थी इसी से तो उ उस जहां सुन रहा वो चल दे रहा है उसकी सहनभूती मुखतारन सारी और उनके परिवार के परती है कि इन लोगों के साथ बड़ा अन्याय हुआ है अब आप घुरुप तडप करके उसको रोक दीजिए सारी रात कल से पूरे चप्पे चप्पे पे रोका गया है अब लोग आ रहे हैं हम तो कोई को बुलाने नहीं हमसे तो जिन लोगों ने पूछा क्या बज़े मिट्टी होगी क्या होगी हमने मनाई किया यार की बहुत जादा तीन दिन हो गया एक तो वहां से पुस्माटम लाश आते आते रात में तो डेड़ बज़े आई है तो लो अगर कोई ये चाहता है कि दस बीस परसेंट भी लोग जो आए हुए हैं कहां कहां से आए हुए हैं उनको घुरुप तलब से भगा दिया जाये तो ये मनासिब नहीं है नाजायज है उस सरकार या सरकार की मनशा के अनुसार कोई परशासनिक आदिकारी भी ऐसा करता है तो वो देश के कानून और सम्मिधान के खिलाफ है ये पहले ऐसी सरकार है और पहले ऐसी सरकार के कुछ आईसे अधिकारी और ऐसे समच के उनके समर्थक हैं जो जिस कारवाई को आम जनता में घेना की दिरिश से देखा जा रहा उस कारवाई को उपनी उपलब्धी मानते हैं खामियाजा भूगउते हैं ये बुलडोजर लेके किसी का घर गिरा देैं इस्कूल गिरा दें अस्पटाल गिरादें जंग जमीन कुडक करदें नजाईस तरीके से जूटे मुकदमें फसा दें खूब धीलोरा पीठें बुलडोजर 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 नाम रखल में साथ विदान सभा की सीटे हैं शुन्य मिली थी भाजपा के खाते में शुन्य अगर आँख नहीं खुली है तो इस लोग सभा के चुनाओं में अहंकार तो देखिए कंश को भी अहंकार था जो तो उसने यह तरीका बना लिया था कि जो उसका विरोध करेगा मतुरा का राजा वो उसको जेल में डाल देगा या माड डालेगा उसने अपने बाप को जिन्होंने उसके गलत नीतियों और उसकी जातियों का विरोध किया तो उसने पिता को जेल में डाल दिया था लेकिन कंश वाला नशा किसी के उपर है तो ये नशा भी उतरेगा ऐसा थोड़ी है कि नहीं उतरेगा इसको भी उतरना है लोगसभा का क्या परिणाम होगा गाजीपूर में जोतिस सास्त भाजपा के लोग जानते हैं सूची आई थी एक सव पन्चानबे आदमी की घुशना आई थी कि चारसो सीड जीतेंगे उतर प्रदेश में सूची आई थी एक क्यावन लोगों की और घुशना कर दी थी कि ऐसी सीड जीत रहें और अभी तक नाम बताने की इस्थिती में नहीं है कि गाजी पूर बलिया में कौन चुनाव लड़ेगा मेरे पास पोखता सुबूत है कि मुख्तार को जेल में जहर दिया गया मुख्तार ने खुद अपने वकील के जर्ये पत्र दिया उनके वकील ने कोट में गुदर खास डाली उसके बाद कोट की तरफ से डायरिक्शन भी हुआ हमने उन्नीस तारीख की बात है हमने बीस तारीख को सुपरेटेंडन्ट जेल से बात किया उन्ने कहा कि हाँ तबीयत उनकी खराब है लेकिन हमने कॉल किया था हमरे अस्पताल के डाक्टर ने कहा था कि बाहर के डाक्टर बुलाए जाए तो हमने कॉल कर लिया था बाहर के दो डाक्टर आये थे और आज ही मैं उनके बायरिक में उनके सामने डाक्टरों को और उनको कर दिया हूँ, टेस्ट शुरू हो गया है और दवा भी शुरू हो जाई है, हमारे उनके बीच में जो बात हुई, वो रिकार्ट पर है, आज भी हमारे पास है सक्ष के रूप में, मैंने उनसे खोल के ये बात कही, कि डाक्ट साब, अरे स तो प्रिटेनल साब आप इट्विनान दिला रहें कि दो डाक्टर और आ गये हैं, और जेल वाला भी डाक्टर है, सब लोग इलाज कर रहे हैं, लेकिन हमें सूचना मिली है कि उनको जहर दिया गया है, खाने में, और इससे पहले भी उनके साथ ऐसा हुआ था, तो उनका न करने के लिए जो बंदीरब्गछग लगाया गया था, और एक डिप्टी जेलर थो उनका खाना टेस्ट करके खिलाता था, लगवग 40 दिन पहले, उनका खाना जो आया था, उसमें जहर था, और इन्दोनों ने टेस्ट किया, और दोनों जहरी, जहर का खाना खाकर के बिमार पड़े और मुझे मालूम है कि ये बंदीर एक छक और डिप्टी जेलर जो मुक्तार के बारिक के लिए था ये दवा इलाज से ठीक नहीं हुए इनको मेडिकल कालेज में भरती कराया गया जहां उनका कई दिनों तक इलाज हुआ तो उन्होंने एकसेप्ट किया है हाँ ऐसा ह हुआ था लेकिन सब का टेस्ट कराया गया तो किसी की रिपोर्ट आई कि फूट बाइजनिंग है किसी का रिपोर्ट आई कि गयस्टिक का मामला था किसी का कुछ है सबकी एक तरह से रिपोर्ट नहीं आई खाना बनाने वाला बीमार हो रहा खाना चकने वाला बीमार हो रह खाना पकवाने का सूपर वीजन करने वाला बीमार हो रहा और मुक्तार ने ये सारी बाते हमको फून से बताई थी तब ही हमने सूपर ट्रेनर से कहा उन्होंने हम से कहा कि देखिया हमने अब जो शुरू किया है बाहरी डाक्टर भी आ गया वो ठीक हो जाएंगे ये बीस ता बिल्कुल एलाज नहीं हुआ चब्विस को हालत बिल्कुल खराब हो गई तब इन लोगों ने खुछ सूपरेटेंट से मेरी बात हुई है उसका भी रेकार्ड मेरे पास है दो बजे रात में जेल सूपरेटेंट ने डाक्टरों के एडवाईज के आदुसार उनको मेडिक मेडिकल कालेज भेजा मेडिकल कालेज के डाक्टरों ने उनकी गंभीर इस्थिती को देख करके तुरंत आईस्यू में उनको अड्मिट किया उनकी गहन परिक्षण हुए एलाज शुरू हुआ हम लोगों को एक टेलीगराम भेजा उन्होंने हमारे मुहमदाबाद थाने यहां से पुलिस के लोग आए उनका मुखतार साथ बहुत सक्त बीमार है यह टेलीगराम है और आप ततकाल बांदा मेडिकल कालेज जाईए मैंने वो टेलीगराम पढ़ा सुपरेटेंडर की तरफ से टेलीगराम था हम लोग तुरंत आदे घंटे के अंदर बादा के फिर वही बात कही कि भाया हमने आपको बताया था ना हमको यह सब जहर दे दिये हैं और हमारा इलाज यह गंभीर होके नहीं कराए जिसका नतीजा हुआ जहर असर कर गया है मैं बहुत कमजोर हो गया हूं मेरा पेट बहुत भूल गया है गैस बहुत बन रही है और मुझे घबराहट होती है पसीना होता है अपनी तकलीफें फिर बताए कि कल मैं गिर गया था मुर्चित हो गया था तो जेल के लोगों ने फिर हमको यहां आस्पिटल बेजा है तो यह सारी जो बाते आप कह रहे हैं जो सरकार का जेल है प्रशासन है उसकी निगरानी में व उसमें वो कैन्दी थे तो यह सारे जो आप बातें कह रहे हैं तो इसके पीछे का कारण क्या है देखिए हमने पहले भी कहा अब भी बता रहे हैं कि पूरी सरकार और सरकार की मिशिनरी यह लगाई गई है कि किसी भी तरह से मुक्तार को खत्म किया जाए और बिर्जे सिंग और तिर्भुवन सिंग जो बहुत बड़े माफिया डान है उत्तर प्रदेश नहीं राष्टी अस्तर के जो दाउद इबराहीम के भी को अक्यूजड हैं बांबी जेजे हास्पीटल कांड में उनके विरुद एक मुकदमा था जिसमें मुक्तार वादी मुकदमा था 15 जु मुलावरों की तरफ से भी एक व्यक्ती जो बचाओं में की गई जवावी फाइरिंग में मारा गया था मौके पे तीन लोगों की मौत हुई थी उस मुकदमे का ट्रायल अब शुरू हो गया है बाईस तेईस साल के बाद तो उसको बचाने के लिए तो एक कोशिश ये किया गया मिली भगत से सरकार अपरादियों की सबकी उन लोगों ने ये किया कि एक जूठिया मुकदमा दर्ज कराया गया एक घटना का दूसरा मुकदमा दूसरी कहानी के साथ कि वो जो 2001 में घटना हुई थी वास्तविक्ता यह है कि वो जो इक उसमें हमलावर मारा गया उसको दिखाये गया है कि इसको मुक्तार अंसारी के ड्राइवर और दो तीन लोग गये थे और बकसर जिले में किसी गाउं में उरहते हैं वहां की निवासी हैं उनको उठा लाए थे ब्रिजेस को बचाने के लिए सब काम किया और उसमें मुल्जिम सारे गवाहों को बना लिया गया जो इंजर्ड विटनेस थे नौ लोगों को गोली लगी थी जो इंजर्ड विटनेस थे दो मर गये थे नौ इंजर्ड विटनेस थे उनको मुल्जिम बना दिया कि गवाही से बाज आ जाएंगे उसके बावजूद गवाही चलती रही कोट ने आडर किया मुखतार को पेश किया जाए गवाही के लिए अब योजन के गवाह के हैसित से वादी मुकदमा पेश किया जाए और गिरिस सच्चु चिफ सग्रेटरी तक को पतर लिखा लेकिन ये लोग नहीं पेश किये बहानाबाजी फोर्स लबो लबाब क्या है लबो लबाब बिर्जेश सिंग तिर्भोन सिंग को बचाने का मकसद है उनके विरुस सारे मुकदमे गवाहों को तोड के या खरीत के या धमका के या अब्योजन की मिली भगत से उनको एक तरफ से क्लीन चिट मिलती चली जा रही है ये एक मुकदमा था जिसमें उन्हें भाय था कि मुक्तारन सारी गवाही करेंगे वो न बिगेंगे न डरेंगे तो बिर्जेश सिंग और तिर्भोन सिंग को बचाने का सपना पूरा नहीं हो पाएगा और इसलिए उन लोगों ने एक सूनियोजित घटना क कि लोगों ने सरकार में बैठे हुए लोग आड्मिस्टेशन में बैठे हुए लोग जेल पर शासंथ में बैठे हुए लोग और बिर ज्री 52 की टीम के लोग यह सब लोगोंने मिल करके यह घटना अंजाम दिया है डाक्टर ने कहा कि हम लोग इनका एलाज कर रहे हैं तीन डाक्टरों का पैनल है लेकिन जब हमने कहा कौन लोग हैं हम मिल ले तो हमारे सामने जो दो लोग आए वो फार्मेसिस्ट थे और एक जो डाक्टर इंचार्ज से उनके हमने पूछा कि आप क्या करते हैं आप मेडिसिन के हैं यह कहने हम सर्जन हैं तो हमने कहा कहे कि सर्जरी करते हैं सर्जन तो आर्थोपेटिक भी होता है सर्जन तो नियुरोलोजी में भी है काडियोलोजी आप क्या है तो कहा हरनिया वगएर तो हमने कहा कि तो यह म कि देखिए इनको सरजरी का कोई मामला नहीं है फिर भी हमको इंचार्ज बनाए गया है तो हम जो हो रहा तो हमने का मेडिसिन का आप क्या करते हैं कहें हम टेली फून से अपने मित्र डाक्टरों से सला करके तब दवा देते हैं तो हमने कहा कि अभी क्या इस्थिति है तो कहे और हम उमीद कर रहें कि जल्दी दो तीन दिन में इनको कंट्रोल कर लेंगे हमका अगर कंट्रोल के बाहर हो तो इसको रیफर कर दीजेगा और अगर ये समस्या होगी कि कि किसी बड़े आस्पिटर में भेजेंगें तो खर्चकौन करेगा तो परिजयं कर्च बहन करने के हाले तयार है मैं लग के दे दे रहा हूं है कि आप समय रहते रीफर कर दीजएगा ऐसा नहँ कि यहां की दवा से उनको फाइदा भी नहों और इस तरह की इस्थिति है कि वो कहते हैं उनको जहर हुआ है मुझसे आज भी कहा है यहीं आस्पिटल में भी कहा है तो उनका ने मैं समय रहते हुए अगर ऐसी इस्थिति आएगी तो रीफर कर दूगा हम लोग मील करके आए अभी रास्ते में थे दो घंटा हुआ बस वहां से चले हुए जब तक बताया गया कि सभी डाक्टरों ने उनको लिख दिया कि यह फिट हैं और वील चेयर पे बैठा करके जो आदमी अपनी पैनों पर खड़े होने की स्थिति में नहीं था जो अपने दम पर बेड़ पर बैठने की स्थिति में नहीं था उसको फिट घोसिट करके सीधे आई सीउ से जेल के अंदर डाल दिया गया और मीडिया के माद्यम से एक खबर चलवाई गई कि मुखतार बिल्कुल फिट हो चुके ह सारे टेस्ट उनके हो गया कोई रोग नहीं है अगर कोई रोग नहीं था तो 24 घंटा बीतने के बाद ऐसा घातक अटेक कैसे आ गया जिसमें उनकी जानी चली गई अगर वो फिट थे और मेडिकल कालेज के नव डाक्टर उनको फिट घोशित कर रहे हैं तो 24 घंटे के वो डाक्टर जो हम से कह रहा है कि हम दो तीन दिन में इनको ठीक कर लेंगे नहीं तो रिफर कर देंगे उस डाक्टर से आपने उसी दिन जिस दिन मेरी बात हुँ इसके दो घंटे के बाद लिखवा लिया कि ये फिट है वो डाक्टर जो कह रहा है कि इनको जो समस्या है मे मेरे विभाग की नहीं है मैं तो सर्जन हूँ खाक के दर्मियान आप में और यहां के जिलाधिकारी में बहुत तूमे में हुआ बहुत जोर जबरदस्ती हुई क्या कुछ कहने की बहुत वह नहीं है वो शायद उन्हें नहीं पता है और वो यही कह रही थी कि अब जत्ते लो के बस और लोग मिट्टी नहीं देंगे हमने का यह क्यों आप इसके लिए थोड़ी रोक सकते हैं कि कोई अपने धार्मिक जो सिश्टम है अब आप कह सकते हैं क्या किसी का शौव अगर दास अंसकार में जा रहा है एक बार हुआ है जब यहां करोना लगा था तब भी ऐसा थोड़ी था कि लोग खुद से ही भीड़ देके नहीं जाते थे डर गए थे घर के परिवार के लाश हो जनाजे को लोग जलाते नहीं थे इसे ही परवाह करके जल परवाह भाग जाते थे और जैसी भी से गड़ा खुद फिर आपने क्या का यह कोई उलंगन नहीं है इसकी परमीशन की अवशक्ता नहीं है हम उनके परिजन है और उनकी मिटी हुई है तो मिटी देने के लिए दूर दरास से जो हमारे रिष्टे नाते अजीज कारीब सबाय हुए हैं वो एक लोग प्रिया आदमी थे हमारा परिवार एक बहुत पुराना एतिहासिक परिवार है मुखतार अंसारी की इस असवभाविक मौत से जो कहीं न कहीं मिली भगत से सबके हुई है तो इस घटना से लोगों में कितना आक्रोश है इसका अंदाजा तो आप कहीं भी सहज देख लीजिए तो तू तू मैं में एक तरीके से नोग जोग हुई नहीं नहीं चाहिए हम का यार मुर्दा दफन करने मुर्दा जलाने शवयात्रा निकालने या जनाजा ले जाके जनाजे की नमाज पढ़ने इसके लिए मैं नहीं समझता कि कोई पर्मिशन किया वशकता है ये हमारे धार्मिक प्रियोजन है और इसको हम कर रहे हैं हम पूरा सहयोग कर है जिस तरह से भी लोगों ने चाहा उस तरह से सब कुछ किया है जीड बहुत थी इसी से तो उपर से डांट पड़ रही थी कि एत्ते लोग आये कैसे तो अब उसके लिए हम क्या कर सकते हैं आप बताईए जो जहां सुन रहा वो चल दे रहा है उसकी सहनभूती मुखतारं सारी और उनके परिवार के परती है कि इन लोगों के साथ बड़ा अन्याय हुआ है अब आप घुड़ूप तडप करके उसको रोक दीजिए सारी रात कल से पूरे चप्पे चप्पे पे रोका गया है अब लोग आ रहे हैं हम तो कोई को बुलाने नहीं हमसे तो जिन लोग है तो लोगों में उच्छुकता थी गये हैं लोग हम समझते हैं कि पचीस बीस परसेंट लोग मिट्टी दे पाए हैं असी परसेंट लोग तो बिना मिट्टी दिये अभी लोड़ गये हैं एक सवाल आखरी है अगर कोई यह चाहता है कि दस बीस परसेंट भी लोग जो कहां कहां से आए हुए हैं उनको घुरुप तड़प से भगा दिया जाए तो यह मनासिब नहीं है नाजाएज है उस सरकार या सरकार की मनशा के अनुसार कोई परशासनी का अधिकारी भी ऐसा करता है तो वो देश के कानून और सम्मिधान के खिलाफ है यह पहले ऐसी सरका के कुछ ऐसे अधिकारी और ऐसे समझ के उनके समर्थक हैं जो जिस कारवाई को आम जनता में घेर्णा की दिरिश्ट से देखा जा रहा उस कारवाई को उपनी उपलब्धी मानते हैं खाम्यादा भुगतते हैं यह बुल्डोजर लेके किसी का घर गिरा दें स्कूल गिरा अस्पताल गिरा दें जंग जमीन कुर्क कर दें नजाइस तरीके से जूटे मुकदमें फसा दें खूब धेडोरा पीठें बुल्डोजर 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 नाम रखलें बाबा बुल्डोजर सभा अस्थर पर बुल्डोजर खड़ा करके लोगों को दराया जा कि यह देखो बुल्डोजर यह है यही वो है पड़ाम क्या होता है गाजीपूर में साथ विधान सभा की सीटे हैं शुन्य मिली थी भाजपा के खाते में शुन्य अगर आँख नहीं खुली है तो इस लोग सभा के चुनाओं में अहंकार तो देखिए कंश को भी अहंकार था जो उसने यह तरीका बना लिया था कि जो उसका विरोध करेगा मत्हुरा का राजा वो उसको जेल में डाल देगा या माड डालेगा उसने अपने बाप को जिन्होंने उसके गलत नीतियों और उसकी जातियों का विरोध किया तो उसने पिता को जेल में डाल दिया था लेकि आखिर उसकी सत्ता का और उसका भी अंथुआ तो जब तक कोई कंश वाला नशा किसी के उपर है तो ये नशा भी उतरेगा ऐसा थोड़ी है कि नहीं उतरेगा इसको भी उतरना है 27 में लोकसभा का क्या परिणाम होगा गाजीपूर में? मुख्तार ने खुद अपने वकील के जरीए पत्र दिया उनके वकील ने कोट में गोदरखास डाली उसके बाद कोट की तरफ से डाइरिक्शन भी हुआ हमने 19 तारीख की बात है हमने 20 तारीख को सुपरेटेंडन्ट जेल से बात किया उन्होंने का कि हाँ तबियत उनकी खराब है लेकिन हमने काल किया था हमारे अस्पताल के डाक्टर ने कहा था कि बाहर के डाक्टर बुलाए जाए तो हमने काल कर लिया था बाहर के दो डाक्टर आये थे और आज ही मैं उनके बाइरिक में उनके सामने डाक्टरों को और उनको कर दिया हूँ टेस्ट शुरू हो गया है और दवा भी शुरू हो जाई है हमारे उनके बीच में जो बात हुई वो रिकार्ट पर है आज भी हमारे पास है साक्ष के रूप में मैंने उनसे खोल के ये बात कही कि अरे सुप्रेटेनल साहब आप इत्विनान दिला रहें कि दो डाक्टर और आ गये हैं और जेल वाला भी डाक्टर है सब लोग इलाज कर रहे हैं लेकिन हमें सूचना मिली है कि उनको जहर दिया गया है खाने में और इससे पहले भी उनके साथ ऐसा हुआ था तो उनका नहीं यह गलत बात है हम लोग खाना टेस्ट टोस्ट करके तब देते हैं हमने का टेस्ट करने के लिए जो बंधी रक्षक लगाया गया था और एक डिप्टी जेलर था जो उनका खाना टेस्ट करके खिलाता था लगबख चालीस दिन पहले उनका खाना जो आया था उसमें जहर था और इन दोनों ने टेस्ट किया और दोनों जहर का खाना खा करके बीमार पड़े और मुझे मालूम है कि यह बंधीर एक च्छक और डिप्टी जेलर जो मुक्तार के बारिक के लिए था ये दवा इलाज से ठीक नहीं हुए इनको मेडिकल कालेज में भरती कराया गया जहां उनका कई दिनों तक इलाज हुआ तो उन्होंने एकसेप्ट किया है हाँ ऐसा हुआ था लेकिन सब का टेस्ट कराया गया तो किसी की रिपोर्ट आई कि फूट बाइजनिंग है किसी का रिपोर्ट आई कि गैस्टिक का मामला था किसी का कुछ है सबकी एक तरह से रिपोर्ट नहीं आई खाना बनाने वाला बीमार हो रहा, खाना चकने वाला बीमार हो रहा, खाना पकवाने का सुपर वीजन करने वाला बीमार हो रहा और मुखतार ने ये सारी बाते हमको फून से बताई थी, तब ही हमने सुपर टेरिनर से कहा तो उन्होंने हम से कहा कि देखिया हमने अब जो शुरू किया है बाहरी डाक्टर भी आ गया वो ठीक हो जाएंगे ये बीस तारीक के बात है 19 को उनको जहर दिया गया था 20 के बाद 21, 22, 23, 24, 25 तक कोई माकूल इलाज नहीं हुआ 26 को हालत बिल्कुल खराब हो गई तब इन लोगों ने खुछ सुपरेटरिनेंट से मेरी बात हुई है उसका भी रेकार्ड मेरे पास है दो बज़े रात में जेल सुपरेटरिनेंट ने डाक्टरों के एड़वाईज के आदुसार उनको मेडिकल कालेज भेजा मेडिकल कालेज के डाक्टरों ने उनकी गंभीर इस्थिती को देख करके तुरंत आईस्यू में उनको अड़मिट किया उनकी गहन परिक्षण हुए एलाज शुरू हुआ हम लोगों को एक टेलीगराम भेजा उन्होंने हमारे मुहमदाबाद थाने पे यहां से पुलिस के लोग आए उनका मुखतार साथ बहुत सक्त बीमार है यह टेलीगराम है और आप ततकाल बांदा मेडिकल कालेज जाईए मैंने वो टेलीगराम पढ़ा सुपरेटेंडन की तरफ से टेलीगराम था हम लोग तुरंत आदे घंटे के अंदर बांदा के लिए निकल लिए आठ घंटे का सफर है बांदा पहुंचे मेडिकल कालेज गए तो उस समय मुखतार से जब मुलाकात का मौका मिला तो वो होश में थे और उन्होंने हमको फिर वही बात कही कि भैया हमने आपको बताया था ना हमको ये सब जहर दे दिये हैं और हमारा यलाज ये गंभीर होके नहीं कराए जिसका नतीज़ा हुआ जहर असर कर गया है मैं बहुत कमजोर हो गया हूं मेरा पेट बहुत भूल गया है गैस बहुत बन रही है और मुझे घबराहट होती है पसीना होता है अपनी तकलीफे फिर बताए कि कल मैं गिर गया था मुर्चित हो गया था तो जेल के लोगों ने फिर हमको यहां आस्पिटल भेजा है तो यह सारी जो बाते आप कह रहे हैं जो सरकार का जेल है प्रशासन है उसक सरकार की जेल है उसमें वो कैंदी थे तो यह सारे जो आप बातें कह रहे हैं तो इसके पीछे का कारण क्या है देखिए हमने पहले भी कहा अब भी बता रहे हैं कि पूरी सरकार और सरकार की मिशिनरी यह लगाई गई है कि किसी भी तरह से मुक्तार को खत्म किया जाए और सिंग और तिर्भुवन सिंग जो बहुत बड़े माफिया डान है उत्तरप्रदेश नहीं राश्टी अस्तर के जो दाउद इबराहीम के भी को अक्यूजड हैं बांबी जेजे हास्पीटल कांड में उनके विरुद एक मुकदमा था जिसमें मुक्तार वादी मुकदमा था 15 जुलाई 2001 को उनके उपर आक्रमण हुआ था उस आक्रमण में इनके गाड़ी में बैठे हुए इनके गनर और रुस्ता मुर्फ बाबू मारा गया था और हमलावरों की तरफ से भी एक व्यक्ती जो बचाओं में की गई जवाबी फाइरिंग में मारा गया था मौके पे त मिली भगत से सरकार और अपरादियों की सबकी उन लोगों ने ये किया कि एक जूट्या मुकदमा दर्ज कराया गया एक घटना का दूसरा मुकदमा दूसरी कहानी के साथ कि वो जो 2001 में घटना हुई थी वास्तविक्ता यह है कि वो जो उसमें हमलावर मारा गया उसको के ड्राइवर और दो-तीन लोग गय थे और बकसर जिले में किसी गाउं में उरहते हैं वहां की निवासी हैं उनको उठा लाए थे ब्रिजेस को बचाने के लिए सब काम किया और उसमें मुल्दिम सारे गवाहों को बना लिया गया जो इंजड विटनेस थे नव लोगों को करती रही हैं कोट ने आडर किया मुखतार को पेश किया जाए गवाही के लिए अब योजन के गवाह के हैसित से वादी मुकदमा पेश किया जाए और गिरिस सच्चू चिफ सग्रेटरी तक को पतर लिखा लेकिन ये लोग नहीं पेश किये बहाना बाजी फोर्स लबो अब बिर्जेश सिंग तिर्भोन सिंग को बचाने का मकसद है उनके विरुद सारे मुकदमे गवाहों को तोड के या खरीत के या धमका के या अब योजन की मिली भगत से उनको एक तरफ से क्लीन चिट मिलती चली जा रही है ये एक मुकदमा था जिसमें उन्हें भाहे था कि मुक्तारन सारी गवाही करेंगे वो न बिगेंगे न डरेंगे तो बिर्जेश सिंग और तिर्भोन सिंग को बचाने का सपना पूरा नहीं हो पाएगा और इसलिए उन लोगों ने एक सूनियोजित घटना करम के तहत किन लोगों ने सरकार में बैठे हुए लोग आइड हटना अंजाम दिया है डाक्टर ने कहा कि हम लोग इनका एलाज कर रहे हैं तीन डाक्टरों का पैनल है लेकिन जब हमने कहा कौन लोग है हम मिलने तो हमारे सामने जो दो लोग आए वो फार्मेसिस्ट थे और एक जो डाक्टर इंचार्ज थे उनके हमने पूछा कि आप क् सिन के हैं या कहने हम सर्जन हैं तो हमने काहे की सर्जरी करते हैं सर्जन सर्जन तो आर्थोपेटिक भी होता है सर्जन तो नियूरोलोजी में भी है काडियोलोजी आप क्या है तो कहा हार्निया वगएर तो हमने कहा कि तो यह मुखतार का इलाज आप ही हेड हो तो आपके सम से कैसा है तो उन्होंने कहा कि देखिए इनको सरजरी का कोई मामला नहीं है पिर भी हमको इंचार्ज बनाए गया है तो हम जो हो रहा है तो हमने का मेडिसिन का आप क्या करते हैं कि हम टेली फून से अपने मित्र डाक्टरों से सला करके तब दवा देते हैं तो हमने कहा कि का अगर कंट्रोल के बाहर हो तो इसको रीफर कर दीजेगा और अगर ये समस्या होगी कि कि किसी बड़े आस्पिटल में भेजेंगे तो खर्च कौन बहन करेगा तो परिजन खर्च बहन करने के लिए तयार है मैं लिक के दे दे रहा हूं आप समझ रहते रीफर कर इस्थिति है कि वो कहते हैं उनको जहर हुआ है मुझसे आज भी कहा है यहीं आस्पिटल में भी कहा है तो उनका ने मैं समय रहते हुए अगर ऐसी इस्थिति आएगी तो रीफर कर दूगा हम लोग मिल करके आए अभी रास्ते में थे दो घंटा हुआ बस वहां से चले हुए जब तक बताया गया कि सभी डाक्टरों ने उनको लिख दिया कि यह फिट हैं और वीलचेयर पर बैठा करके जो आदमी अपनी पैनों पर खड़े होने की इस्तिति में नहीं था जो अपने दम पर बेड़ पर बैठने की इस्तिति में नहीं था उसको फिट घोसिट करके सीधे आई सीउ से जेल के अंदर डाल दिया गया और मीडिया के माद्यम से एक खबर चलवाई गई कि मुखतार बिल्कुल फिट हो चुक जिसमें उनकी जानी चली गई अगर वो फिट थे और मेडिकल कालेज के नव डाक्टर उनको फिट घोशित कर रहे हैं तो 24 घंटे के अंदर ये क्या हो गया आप ही के कश्टडी में है रिस्पॉंसिविल्टी आपकी है वो डाक्टर जो हमसे कह रहा है कि हम दो तीन दिन मे इनको ठीक कर लेंगे नहीं तो रिफर कर देंगे उस डाक्टर से आपने उसी दिन जिस दिन मेरी बात हुँ इसके दो घंटे के बाद लिखवा लिया कि ये फिट है वो डाक्टर जो कह रहा है कि इनको जो समस्या है मेरे विभाग की नहीं है मैं तो सर्जन हूँ खाक के दरमियान आप में और यहां के जिलाधिकारी में बहुत तूतुमे में हुआ बहुत जोर जबरदस्ती हुई क्या कुछ कहने की बहुत वो नहीं है वो शायद उन्हें नहीं पता है और वो यहीं कह रही थी कि अब जत्ते लोग मिट्टी दे लिए बस और लोग मिट नहीं देंगे हमने का यह क्यों आप इसके लिए थोड़ी रोक सकते हैं कि कोई अपने धार्मिक जो सिश्टम है अब आप कह सकते हैं कि किसी का शौव अगर दास अंसकार में जा रहा है एक बार हुआ है जब यहां करोना लगा था तब भी ऐसा थोड़ी था कि लोग खुद से ही भीड़ देके नहीं जाते थे डर गए थे घर के परिवार के लाश और जनाजे को लोग जलाते नहीं थे इसे ही परवाह करके जल परवाह भाग जाते थे और जैसी भी से गड़ा खूट फिर आपने क्या का यह कोई उलंगन नहीं है इसकी परमीशन की अवशक्ता नहीं है हम उनके परिजन है और उनकी मिट्टी हुई है तो मिट्टी देने के लिए दूर दरास से जो हमारे रिष्टे नते अजीज कारीब सबाय हुए हैं वो एक लोग प्रिया आदमी थे हमारा परिवार एक बहुत पुराना एति हासिक परिवार है मुखतार अंसारी की इस असवभाविक मौत से जो कहीं न कहीं मिली भगत से सबके हुई है तो इस घटना से लोगों में कितना आक्रोश है इसका अंदाजा तो आप कहीं भी सहज देख लीजिए तो तू तू मैमें एक तरीके से नोग जोक हुई नहीं न चार संगिता लागू है दफा चौवालिस लागू है परमीशन लेना चाहिए हम का यार मुर्दा दफन करने मुर्दा जलाने शवयातरा निकालने या जनाजा ले जाके जनाजे की नमास पढ़ने इसके लिए मैं नहीं समझता कि कोई परमीशन किया वशकता है ये हमारे ध तरह से सब कुछ किया है इड बहुत थी इसी से तो ऊपर से डाट पड़ रही थी कि एत्ते लोग आये कई से तो अब उसके लिए हम क्या कर सकते हैं आप बताइए जो जहां सुन रहा वो चल दे रहा है उसकी सहनभूती मुखतारन सारी उनके परिवार के परती है कि इन लोग तड़क करके उसको रोक दीजिये सारी रात कल से पूरे चप्पे चप्पे पे रोका गया है अब लोग आ रहे हैं हम तो कोई को बुला ले नहीं हमसे तो जिन लोगों ने पूछा क्या बज़े मिटी होगी क्या होगी हमने मनाई किया यार कि बहुत जादा तीन दिन हो गय आते रात में तो डेड़ बज़े आई है तो लोगों में उत्सुकता थी गये हैं लोग हम समझते हैं कि पचीस बीस परसेंट लोग मिटी दे पाए हैं असी परसेंट लोग तो बिना मिटी दिये अभी लवड गये हैं एक सवाल आखरी है अगर कोई ये चाहता है कि दस बी हुए हैं कहां कहां से आए हुए हैं उनको घुरुप तलब से भगा दिया जाए तो ये मनासिब नहीं है नाजाएज है उस सरकार या सरकार की मनशा के अनुसार कोई परशासनी का अधिकारी भी ऐसा करता है तो वो देश के कानून और सम्मिधान के खिलाफ है ये पहले ऐस सरकार है और पहली ऐसी सरकार के कुछ ऐसे अधिकारी और ऐसे समझ के उनके समर्थक हैं जो जिस कारवाई को आम जनता में घेना की दिरिश्ट से देखा जा रहा है उस कारवाई को उपनी उपलब्धी मानते हैं खाम्यादा भुगतते हैं ये बुल्डोजर लेके किसी का घर गिरा दें, इस्कूल गिरा दें, अस्पताल गिरा दें, जंग जमीन कुड़ कर दें, नजाएस तरीके से जूटे मुकदे में फसा दें, खुब धर बुल्डोजर, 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 सभा अस्थर पर बुल्डोजर खड़ा करके लोगों को दराया जाए कि यह देखो बुल्डोजर यह है यही वो है पड़ाम क्या होता है गाजीपूर में साथ विदान सभा की सीटे हैं शुन्य मिली थी भाजपा के खाते में शुन्य अगर आँख नहीं खुली है तो इस लो उसने यह तरीका बना लिया था कि जो उसका विरोध करेगा मतुरा का राजा वो उसको जेल में डाल देगा या माड डालेगा उसने अपने बाप को जिन्होंने उसके गलत नीतियों और उसकी जातियों का विरोध किया तो उसकी पिता को जेल में डाल दिया था लेकिन आख तो ये नशा भी उत्रेगा ऐसा थोड़ी है कि नहीं उत्रेगा इसको भी उत्रना है लोगसभा का क्या परिणाम होगा गाजीपूर में जो 37 भाजपा के लोग जानते हैं सूची आई थी 195 आदमी की गोशना आई थी कि 400 सीड जीतेंगे उत्रप्रदेश में सूची आई थी एक क्यावन लोगों की और गोशना कर दी थी कि 80 सीड जीत रहे और अभी तक नाम बताने की स्थिती में नहीं है कि गाजीपूर बलिया में कौन चुनाव लड़ेगा मेरे पास पोखता सुबूत है कि मुख्तार को जेल में जहर दिया गया मुख्तार ने खुद अपने वकील के जरीए पत्र दिया उनके वकील ने कोट में बो दर्खास डाली उसके बाद कोट की तरफ से डारिक्शन भी हुआ हमने 19 तारिक्श की बात है हमने 20 तारिक्श को सूपरेटेंडन जेल से बात किया उन्होंने कहा कि हाँ तब्यत उनकी खराब है लेकिन हमने कॉल किया था हमरे अस्पताल के डाक्टर ने कहा था कि बाहर के डाक्टर बुलाए जाए तो हमने काल कर लिया था बाहर के दो डाक्टर आये थे और आज ही मैं उनके बाइरिक में उनके सामने डाक्टरों को और उनको कर दिया हूँ टेस्ट शुरू हो गया है और दवा भी शुरू हो जई है हमारे उनके बीच में जो बात हुई वो रिकार्ट पर है आज भी हमारे पास है साक्ष के रूप में मैंने उनसे खोल के ये बात कही कि ड़क साब अरे सुपरेटरेनल साब आप इट्मिनान दिला रहें कि दो डाक्टर और आ गए हैं और जेल वाला भी डाक्टर है सब लोग इलाज कर रहे हैं लेकिन हमें सूचना मिली है कि उनको जहर दिया गया है खाने में और इससे पहले भी उनके साथ ऐसा हुआ था तो उनका नहीं यह गलत बात है हम लोग खाना टेश्ट टोस्ट करके तब देते हैं हमने का टेश्ट करने के लिए जो बंधी रक्षक लगाया गया था और एक डिप्टी जेलर था जो उनका खाना टेश्ट करके खिलाता था लगभग चालीस दिन पहले उनका खाना जो आया था उसमें जहर था और इन दोनों ने टेश्ट किया और दोनों जहर का खाना खा करके बीमार पड़े और मुझे मालूम है कि ये बंधी रक्षक और डिप्टी जेलर जो मुखतार के बारिक के लिए था ये दवा इलाज से ठीक नहीं हुए इनको मेडिकल कालेज में भरती कराया गया जहां उनका कई दिनों तक इलाज हुआ तो उन्होंने एक्सेप्ट किया है हाँ ऐसा हुआ था लेकिन सबका टेस्ट कराया गया तो किसी की रिपोर्ट आई कि फूट बाइजनिंग है किसी का रिपोर्ट आई कि गये स्टिक का मामला था किसी का कुछ है सबकी एक तरह से रिपोर्ट नहीं आई खाना बनाने वाला बीमार हो रहा खाना चकने वाला बीमार हो रहा खा हमने अब जो शुरू किया है बाहरी डाक्टर भी आ गया हम वो ठीक हो जाएंगे ये बीस तारीक के बात है उन्निस को उनको जहर दिया गया था बीस के बाद 21, 22, 23, 24, 25 तक कोई माकूल इलाज नहीं हुआ 26 को हालत बिलकुल खराब हो गई तब इन लोगों ने खुछ सुपरेटरिनेंट से मेरी बात हुई है उसका भी रेकार्ड मेरे पास है दो बज़े रात में जेल सुपरेटरिनेंट ने डाक्टरों के एडवाईज के आजुसाद उनको मेडिकल कालेज भेजा मेडिकल कालेज के डाक्टरों ने उनकी गंभीर इस्थिती को देख करके तुरंत आईस्यू में उनको अडमिट किया उनकी गहन परिक्षण हुए एलाज शुरू हुआ हम लोगों को एक टेली ग्राम भेजा उन्होंने हमारे मुहमदाबाद थाने पे यहां से पुलिस के लोग आए उनका मुखतार साथ बहुत सक्त बीमार है यह टेली ग्राम है और आप ततकाल बांदा मिडिकल कालिज जाईए है मैंने वो टेली ग्राम पढ़ा सुपर्टेंडन की तरफ से टेली ग्राम था हम लोग तुरंत आदे ग्हंटे के अंदर बांदा के लिए निकल लिए आठ ग्हंटे का सफर है बांदा पहुंचे मिडिकल कालिज गए तो उस समय मुखतार से जब मुलाकात का मुखा मिला तो वो होश मे थे और उन्होंने हमको फिर वही बात कही कि भाया हमने आपको बताया था ना हमको ये सब जहर दे दिये हैं और हमारा इलाज ये गंभीर होके नहीं कराए जिसका नतीजह हुआ जहर असर कर गया है मैं बहुत कमजोर हो गया हूं मेरा पेट बहुत भूल गया है गैस बहुत बन रही है और मुझे घबराहट होती है, पसीना होता है, अपनी तकलीफें फिर बताए कि कल मैं गिर गया था, मुर्चित हो गया था, तो जेल के लोगों ने फिर हमको यहां आस्पिटल भेजा है यह सारी जो बाते आप कह रहे हैं, जो सरकार का जेल है, प्रशासन है, उसकी निगरानी में वो जेल में थे, सरकार की जेल है, उसमें वो कैदी थे, तो यह सारे जो आप बातें कह रहे हैं, तो इसके पीछे का कारण क्या है? देखिए हमने पहले भी कहा अब भी बता रहा हैं कि पूरी सरकार और सरकार की मिशिनरी ये लगाई गई है कि किसी भी तरह से मुक्तार को खत्म किया जाए और बिर्जेश सिंग और तिर्भुण सिंग जो बहुत बड़े माफिया डान है उत्तरप्रदेश नहीं राश्टी जो दाउद इबराहीम के भी को अक्यूजड हैं बांबी जेजे हास्पीटल कांड में उनके विरुद एक मुकदमा था जिसमें मुक्तार वादी मुकदमा था 15 जुलाई 2001 को उनके उपर आक्रमण हुआ था उस आक्रमण में इनके गाड़ी में बैठे हुए इनके गनर और रुस्ता मुर्फ बाबू मारा गया था और हमलावरों की तरफ से भी एक व्यक्ती जो बचाओं में की गई जवाबी फाइरिंग में मारा गया था मौके पे तीन लोगों की मौत हुई थी उस मुकदमे का ट्रायल अब शुरू हो गया है बाईस तेईस साल के बाद तो उसक मुकदमा दर्ज कराया गया एक घटना का दूसरा मुकदमा दूसरी कहानी के साथ कि वो जो 2001 में घटना हुई थी वास्तविक्ता यह है कि वो जो उसमें हमलावर मारा गया उसको दिखाया गया है कि इसको मुक्तार अंसारी के ड्राइवर और दो तीन लोग गय थे और बकस लिया गया जो इंजर्ड विटनेस थे नव लोगों को गोली लगी थी जो इंजर्ड विटनेस थे दो मर गए थे नव इंजर्ड विटनेस थे उनको मुल्जी मना दिया कि गवाही से बाज आ जाएंगे उसके बावजूद गवाही चलती रही कोट ने आडर किया मुखतार को पेश किया जाए गवाही के लिए अब योजन के गवाह के हैसित से वादी मुकदमा पेश किया जाए और गिरिस सचु चिफ सेग्रेटरी तक को पत्र लिखा लेकिन ये लोग नहीं पेश किये बहानाबाजी फोर्स लबो लुबाब क्या है लबो लबाब बिर्जेश सिंग तिर्भोन सिंग को बचाने का मकसद है उनके सारे मुकदमे गवाहों को तोड के या खरीत के या धमका के या अब योजन की मिली भगत से उनको एक तरफ से क्लीन चिट मिलती चली जा रही है ये एक मुकदमा था जिसमें उन्हें भाय था कि मुक्तारन सारी गवाही करेंग वो न बिगेंगे न डरेंगे तो बिर्जेश सिंग और तिर्भोन सिंग को बचाने का सपना पूरा नहीं हो पाएगा और इसलिए उन लोगों ने एक सुनियोजित घटना करम के तहत किन लोगों ने सरकार में बैठे हुए लोग, आइडमिस्टेशन में बैठे हुए और बिर्जेश और तिर्भोन की टीम के लोग, यह सब लोगों ने मिल करके घटना अंजाम दिया है, डाक्टर ने कहा कि हम लोग इनका एलाज कर रहे हैं, तीन डाक्टरों का पैनल है, लेकिन जब हमने कहा कौन लोग हैं हम मिल लें, तो हमारे सामने जो दो लोग आए वो फार्मेसिस्ट है, और एक जो डाक्टर इंचार्ज थे, उनके हमने पूछा कि आप क्या करते हैं, आप मेडिसिन के हैं, यह कहने हम सर्जन हैं, तो हमने कहा कहे कि सर्जरी करते हैं, सर्जन तो आर्थोपेटिक भी होता है, सर्जन तो निरोलोजी में भी है, काडियोलोजी कि आप क्या है तो कहा हार्णिया बोगेर वड़र के तो अपने किसा है तो उन्हें ने कहा कि देखिये इनको सरजरी का कोई मामला नहीं है पिर भी हमको इंचार्ज बनाये गया है तो हम जो हो रहा तो हमने का मेडिसिन का आप क्या करते हैं कि हम टेली फून से अपने मित्र डाक्टरों से सला करके तब दवा देते हैं तो हमने कहा कि अभी क्या इस्तिती है तो कहें देखिए होश में हैं आए थे तो बेहोस थे और हम उमीद कर रहे हैं कि जल्दी दो-तीन दिन में इनको कंट्रोल कर लेंगे हमका अगर कंट्रोल के बाहर हो तो इसको रीफर कर दीजेगा और अगर ये समस्या होगी कि कि किसी बड़े इस्थिति है कि वो कहते हैं उनको जहर हुआ है मुझसे आज भी कहा है यहीं आस्पिटल में भी कहा है तो उनका ने मैं समय रहते हुए अगर ऐसी इस्थिति आएगी तो रीफर कर दूँगा हम लोग मिल करके आए अभी रास्ते ही में थे दो घंटा हुआ बस वहां से चले हुए जब तक बताया गया कि सभी डाक्टरों ने उनको लिख दिया कि ये फिट हैं और वील चेयर पर बैठा करके जो आदमी अपनी पेलों पर खड़े होने की इस्तिति में नहीं था जो तो अपने दम पर बेड़ पर बैठने की इस्तिति में नहीं था उसको फिट घोसिट करके सीधे आईसी यू से जेल के अंदर डाल दिया गया और मीडिया के मादम से एक खबर चलवाई गए कि मुखतार बिल्कुल फिट हो चुके हैं सारे टेस्ट उनके हो गया कोई कोई रोग नहीं है अगर कोई रोग नहीं था तो चौविस घंटा बीतने के बाद ऐसा घातक अटेक कैसे आ गया जिसमें उनकी जानी चली गई अगर वो फिट थे और मेडिकल कालेज के नव डाक्टर उनको फिट घोशित कर रहे हैं तो चौविस घंटे के अंदर यह क्य कैस्विल्टी आपकी है। वह डाक्टर जो हम से कह रहा हुए कि हम दो तीन दिन में इनको ठीक कर देंगे नहीं तो रीफर कर देंगे। उस डाक्टर से आपने उसी दिन जिस धिन मेरी बात हूँ इसके दो घंटे के बाद लिखवा लिया कि ये फिट हैं वो डाक्टर जो कह रहा कि इनको जो समस्या है मेरे विभाग की नहीं है मैं तो सर्जन हूँ खाक के दर्मियान आप में और यहां के जिलाधिकारी में बहुत तूतुमे में हुआ बहुत जोर जबर जस्ती हुई क्या कुछ कहने की बहुत वो नहीं है वो शायद उन्हें नहीं पता है और वो यहीं कह रही थी कि अब जत्ते लोग मिट्टी दे लिए बस और लोग मिट् सकते हैं कि कोई अपने धार्मिक जो सिश्टम है अब आप कह सकते हैं क्या किसी का शोव अगर दास अंसकार में जा रहा है एक बार हुआ है जब यहां करोना लगा था तब भी ऐसा थोड़ी था कि लोग खुद से ही भीड़ देके नहीं जाते थे डर गय थे घर के परिवा करके जल परवाश भाग जाते थे और जैसीवी से गड़ा खुद फिर आपने क्या का मैंने का यह कोई उलंगन नहीं है इसकी परमीशन की अवशक्ता नहीं है हम उनके परिजन है और उनकी मिटी हुई है तो मिटी देने के लिए दूर दरास से जो हमारे रिष्टे नाते अजीज कारीब सबाय हुए हैं वो एक लोग प्रिया आदमी थे हमारा परिवार एक बहुत पुराना एतिहासिक परिवार है मुखतार अंसारी की इस असवभाविक मौत से जो कहीं न कहीं मिली भगत से सबके हुई है तो इस घटना से लोगों में कितना आक्रोश है इसका अंदाजा तो आप कहीं भी सहज देख लीजिए फिर वो तू तू मैं में एक तरीके से नोग जोक हुई नै नै तू तू मैं में नोग जोक नहीं उनका कहना था कि आचार संगिता लागू है दफाच वालीस लागू है परमीशन लेना चाहिए हम का यार मुर्दा दफन कर करने मुर्दा जलाने शवयात्रा निकालने या जनाजा ले जाके जनाजे की नमाज पढ़ने इसके लिए मैं नहीं समझता कि कोई परमीशन किया वशक्ता है यह हमरे धार्मिक प्रियोजन है और इसको हम कर रहे हैं हम पूरा सायोग कर रहे थे हमने बहुत सायोग किया है जिस तरह से भी लोगों ने चाहा उस तरह से सब कुछ किया है इड़ बहुत थी इसी से तो उपर से डांट पड़ रही थी कि अत्ते लोग आये कई से तो अब उसके लिए हम क्या कर सकते हैं आप बताईए जो जहां सुन रहा वो चल दे रहा है उसकी सहनभूती मुखतारन सा सारी उनके परिवार के परती है कि इन लोगों के साथ बड़ा अन्याय हुआ है अब आप घुरुप तडप करके उसको रोक दीजिए सारी रात कल से पूरे चप्पे चप्पे पे रोका गया है अब लोग आ रहे हैं हम तो कोई को बुलाने नहीं हमसे तो जिन लोगों ने पूछा कई बजे मिट्टी होगी क्या होगी हमने मनई किया यार की बहुत जादा तीन दिन हो गया एक तो वहां से पुस्माटम लाश आते आते रात में तो डेड़ बज़े आई है तो लोगों में उसकता थी गए हैं लोग हम समझते हैं कि पचीस बीस परसेंट लोग बिना मिट्टी दिये अभी लोड गए हैं एक सवाल आखरी है अगर कोई ये चाहता है कि दस बीस परसेंट भी लोग जो आए हुए हैं कहां कहां से आए हुए हैं उनको घुरूप तड़प से भगा दिया जाए तो ये मनासिब नहीं है नाजाइज है उस सरकार या सरकार क कि मन्शा के अनुदार कोई परशासनिक आदिकारी भी ऐसा करता है तो वो देश के कानून और सम्मिधान के खिलाफ है ये पहले ऐसी सरकार है और पहले ऐसी सरकार के कुछ आईसे अदिकारी और ऐसे समझ के उनके समर्थक हैं जो जिस कारवाई को आम जंता में घेना की दि से देखा जा रहा उस कारवाई को उपनी उपलब्धी मानते हैं खाम्यादा भुगते हैं यह बुल्डोजर लेके किसी का घर गिरा दें स्कूल गिरा दें अस्पताल गिरा दें जंग जमीन कुर्क कर दें नजाइस तरीके से जूटे मुकदमें फसा दें खूब धेडोरा प बुल्डोजर यह है यही वो है पड़ाम क्या होता है गाजीपूर में साथ विदान सभा की सीटे हैं शुन्य मिली थी भाज़पा के खाते में शुन्य अगर आँख नहीं खुली है तो इस लोक सभा के चुनाओं में अहंकार तो देखिए कंश को भी अहंकार था जो उसने यह तरीका बना लिया था कि जो उसका विरोध करेगा मत्हुरा का राजा वो उसको जेल में डाल देगा या माड डालेगा उसने अपने बाप को जिन्होंने उसके गलत नीतियों और उसकी जातियों का विरोध किया तो उसके पिता को जेल में डाल दिया था लेकिन आखिर उसकी सत्ता का और उसका भी अंथुआ तो जब तक कोई कंश वाला नशा किसी के उपर है तो ये नशा भी उतरेगा ऐसा थोड़ी है कि नहीं उतरेगा इसको भी उतरना है 24 में लोकसभा का क्या परिणाम होगा गाजीपूर में? मुक्तार ने खुद अपने वकील के जर्ये पत्र दिया उनके वकील ने कोट में गोदर्खास डाली उसके बाद कोट की तरफ से डायरिक्शन भी हुआ हमने उन्नीस तारीख की बात है हमने बीस तारीख को सुपरेटेंडन जेल से बात किया उन्होंने का कि हाँ तबीयत उनकी खराब है लेकिन हमने कॉल किया था हमरे अस्पताल के डाक्टर ने कहा था कि बाहर के डाक्टर बुलाई जाए तो हमने कॉल कर लिया था बाहर के दो डाक्टर आय थे और आज ही मैं उनके बैरिक में उनके सामने डक्टरों को और उनको कर दिया हूँ टेस्ट शुरू हो गया है और दवा भी शुरू हो जाई है हमारे उनके बीच में जो बात हुई पुरेकार्ट पर है आज भी हमारे पास है सक्ष के रूप में मैंने उनसे खोल के ये बात कही कि अरे सुप्रेटेनल साहब आप इत्मिनान दिला रहें कि दो डाक्टर और आ गए हैं और जेल वाला भी डाक्टर है सब लोग इलाज कर रहे हैं लेकिन हमें सूचना मिली है कि उनको जहर दिया गया है खाने में और इससे पहले भी उनके तो उनना का नहीं गलत बात है हम लोग खाना टिस्टोस्ट करके तब देते हैं हमने का टिस्ट करने के लिए जो बंधी रक्षक लगाया गया था और एक डिप्टी जेलर था जो उनका खाना टिस्ट करके खिलाता था लगबग 40 दिन पहले उनका खाना जो आया था उसमें जहर था और इन दोनों ने टेस्ट किया और दोनों जहर का खाना खा करके बीमार पड़े और मुझे मालूम है कि ये बंदीर एक छक और डिप्टी जेलर जो मुक्तार के बारिक के लिए था ये दवा इलाज से ठीक नहीं हुए इनको मेडिकल कालेज में भरती कराया गया जहां उनका कई दिनों तक इलाज हुआ तो उन्होंने एकसेप्ट किया है हाँ ऐसा हुआ था लेकिन सब का टेस्ट कराया गया तो किसी की रिपोर्ट आई कि फूट बाइजनिंग है किसी का रिपोर्ट आई कि गैस्टिक का मामला था किसी का कुछ है सब की एक तरह से रिपोर्ट नहीं आई खाना बनाने वाला बीमार हो रहा है खाना चक्ने वाला बीमार हो रहा है खाना पकवाने का सुपरवीजन करने वाला बीमार हो रहा है और मुखतार ने ये सारी बाते हमको फून से बताई थी तब ही हमने सुपरटेनर से कहा तो उन्होंने हमसे कहा कि देखिया हमने अब जो बाहरी डाक्टर भी आ गया वो ठीक हो जाएंगे ये बीस तारीक के बात है 19 को उनको जहर दिया गया था 20 के बाद 21, 22, 23, 24, 25 तक कोई माकूल एलाज नहीं हुआ 26 को हालत बिलकुल खराब हो गई तब इन लोगों ने खुद सुपरेटेंट से मेरी बात हुई है उसका भी रेकार्ड मेरे पास है दो बजे रात में जेल सुपरेटेंट ने डाक्टरों के एडवाईज के आदुसाद उनको मेडिकल कालेज भेजा मेडिकल कालेज के डाक्टरों ने उनकी गंभीर इस्थिती को देख करके तुरंत आईस्यू में उनको अड्मिट किया उनकी गहन पर इच्छन हुए, इलाज शुरू हुआ हम लोगों को एक टेलीग्राम भेजा उन्होंने हमारे मुहमदाबाद थाने पे यहां से पुलिस के लोग आए उनका मुखतार साथ बहुत सक्त बीमार है, यह टेलीग्राम है और आप तत्काल बांदा मिडिकल कालेज जाईए मैंने वो टेलीग्राम पढ़ा, सुपर्टेंडन की तरफ से टेलीग्राम था हम लोग तुरन आदे घंटे के अंदर बांदा के लिए निकल लिए, आठ घंटे का सफर है बांदा पहुंचे मिडिकल कालेज गए, तो उस समय मुखतार से जब मुलाकात का मुखा मिला तो वो होश मे थे, और उन्होंने हमको फिर वही बात कही कि भया हमने आपको बताया था ना हमको ये सब जहर दे दिये हैं, और हमारा इलाज ये गंभीर होके नहीं कराए, जिसका नतीजा हुआ जहर असर कर गया है मैं बहुत कमजोर हो गया हूँ, मेरा पेट बहुत भूल गया है, गैस बहुत बन रही है और मुझे घबराहट होती है, पसीना होता है, अपनी तकलीफें फिर बताए कि कल मैं गिर गया था, मुर्चित हो गया था तो जेल के लोगों ने फिर हमको यहां आस्पिटल बेजा है तो यह सारी जो बाते आप कह रहे हैं, जो सरकार का जेल है, प्रशासन है, उसकी निगरानी में वो जेल में थे सरकार की जेल है उसमें वो कैंदी थे तो ये सारे जो आप बातें कह रहे हैं तो इसके पीछे का कारण क्या है देखिए हमने पहले भी कहा अब भी बता रहे हैं कि पूरी सरकार और सरकार की मिशिनरी ये लगाई गई है कि किसी भी तरह से मुखतार को खत्म किया जाए और बिर्जेश सिंग और तिर्भुवन सिंग जो बहुत बड़े माफिया डान है उत्तर प्रदेश नहीं राश्टी अस्तर के जो दाउद इबराहीम के भी को अक्यूजड हैं बंबी जेजे हास्पीटल कांड में उनके विरुद एक मुकदमा था जिसमें मुक्तार वादी मुकदमा था पंदरह जुलाई 2001 को उनके उपर आक्रमण हुआ था उस आक्रमण में इनके गाड़ी में बैठे हुए इनके गनर और रुस्ता मुर्फ बाबू मारा गया था और हमलावरों की तरफ से भी एक व्यक्ती जो बचाओं में की गई जवाबी फाइरिंग में मारा गया था मौके पे तीन लोगों की मौत हुई थी उस मुकदमे का ट्राइल अब शुरू हो गया है बाइस तेईस साल के बाद तो उसको बचाने के लिए तो एक कोशिश ये किया आगया मिली भगत से सरकार और अपरादियों की सबकी उन लोगों ने ये किया कि एक जूटिया मुकदमा दर्ज कराए गया एक घटना का दूसरा मुकदमा दूसरी कहानी के साथ कि वो जो 2001 में घटना हुई थी वास्तविक्ता ये है कि वो जो उसमें हमलावर मारा गया उसको दिखाये गया है कि इसको मुक्तार अंसारी के ड्राइवर और दो तीन लोग गय थे और बकसर जिले में किसी गाउं में को उठा लाए थे ब्रिजेस को बचाने के लिए सब काम किया और उसमें मुल्जिम सारे गवाहों को बना लिया गया जो इंजर्ड विटनेस थे नौ लोगों को गोली लगी थी जो इंजर्ड विटनेस थे दो मर गए थे नौ इंजर्ड विटनेस थे उनको मुल्जिम बना द से वादी मुकदमा पेश किया जाए और गिरिस सचु चिफ सेगरेटरी तक को पत्र लिखा लेकिन ये लोग नहीं पेश किये बहाना बाजी फोर्स लबो लुबाब क्या है लबो लबाब बिर्जेश सिंग तिर्भौन सिंग को बचाने का मकसद है उनके विरू सारे मुकदम गवाहों को तोड के या खरीत के या धमका के या अभ्योजन की मिली भगत से उनको एक तरफ से क्लीन चिट मिलती चली जा रही है ये एक मुकदमा था जिसमें उन्हें भाय था कि मुक्तारन सारी गवाही करेंगे वो न बिकेंगे न डरेंगे तो पिर्जेश सिंग और ति किन लोगों ने? उन्हें सरकार में बैठे हुए लोग, आडमिस्टेशन में बैठे हुए लोग, जेल परशासन में बैठे हुए लोग, और बिर्जेश चुत्रभूण की टीम के लोग, ये सब लोगों ने मिलकर के ये घटना अनजाम दिया है, डाक्टर ने कहा कि हम गुछा कि आप क्या करते हैं मेडिसिन के हैं मैं सर्जयन हैं तो भी होता ह pension चैप नियूरोलोजी तो कहा हरनिया वगेरे हमने कहा कि तो यह मुखतार का इलाज आप ही हेड हो तो आपके समझ से कैसा है तो उन्होंने कहा कि देखिए इनको सरजरी का कोई मामला नहीं है पिर भी हमको इंचार्ज बनाए गया है तो हम जो हो रहा तो हमने का मेडिसिन का आप क्या करते हैं कहें हम टेली फून से अपने मितर डाक्टरों से सला करके तब दवा देते हैं तो हमने कहा कि अभी क्या इस्थिति है तो कहें देखिए होश में हैं आये थे तो बेहोश थे और हम उमीद कर रहे हैं कि जल्दी दो-तीन दिन में इनको कंट्रोल कर लेंगे हमका अगर कंट्रोल के बाहर हो तो इसको रीफर कर दीजेगा और अगर ये समस्या होगी कि कि किसी कि यहां की दवा से उनको फाइदा भी नहों और इस तरह की इस्थिति है कि वो कहते हैं उनको जहर हुआ है मुझसे आज भी कहा है यहीं आस्पिटल में भी कहा है तो उनका ने मैं समय रहते हुए अगर ऐसी इस्थिति आएगी तो रीफर कर दूँगा हम लोग मिल करके आ जो आदमी अपनी पैनों पे खड़े होने की इस्थिति में नहीं था जो अपने दम पर बेट पे बैठने की इस्थिति में नहीं था उसको फिट घोसिट करके सीधे आईसी उ से जेल के अंदर डाल दिया गया और मीडिया के माद्दम से एक खबर चलवाई गई कि मुखतर बिल्कुल फिट हो चुके हैं सारे टेस्ट उनके वो गया कोई रोग नहीं है अगर कोई रोग नहीं था तो 24 घंटा बीतने के बाद ऐसा घातक अटेक कैसे आ गया जिसमें उनकी जानी चली गई अगर वो फिट थे और मेडिकल कालेज के नव डाक्टर उनको फिट घोशित कर रहे हैं तो 24 घंटे के अंदर ये क्या हो गया आप ही के कश्टडी में है responsibility आपकी है वो डाक्टर जो हम से कह रहा है कि हम दो तीन दिन में इनको ठीक कर लेंगे नहीं तो refer कर देंगे उस डाक्टर से आपने उसी दिन जिस दिन मेरी बात हुए उसके दो घंटे के बाद लिखवा लिया कि ये फिट है वो डाक्टर जो कह रहा है कि इनको जो समस्या है मेरे विभाग की नहीं है मैं तो सर्जन हूँ खाग के दर्मियान आप में और यहां के जिलाधिकारी में बहुत तूतुमे में हुआ बहुत जोर जबर दस्ती हुई क्या कुछ कहने की बहुत वो नहीं है वो शायद उन्हें नहीं पता है और वो यहीं कह रही थी कि अब जत्ते लोग मिट्टी दे लिए बस और लोग मिट्टी नहीं देंगे हमने का यह क्यों आप इसके लिए थोड़ी रोख सकते हैं कि कोई अपने धार्मिक जो सिश्टम है अब आप कह सकते हैं क्या किसी का शौव अगर दास अंसकार में जा रहा है एक बार हुआ है जब यहां करोना लगा था तब भी ऐसा थोड़ी था कि लोग खुद से ही भीड़ देके नहीं जाते थे डर गए थे घर के परिवार के लाश और जनाजे को लोग जलाते नहीं थे इसे ही परवाह करके जल परवाह भाग जाते थे और जैसी भी से गड़ा खुद पिर आपने क्या का यह कोई के लिए दूर दरास से जो हमारे रिष्टे नते अजीज कारीब सबाय हुए हैं वो एक लोग प्रिया आदमी थे हमारा परिवार एक बहुत पुराना एतिहासिक परिवार है मुखतार अंसारी की इस असवभाविक मौत से जो कहीं न कहीं मिली भगत से सबके हुई है तो इ हटना से लोगों में कितना आक्रोश है इसका अंदाजा तो आप कहीं भी साज देख लीजिए फिर वो तू तू मैमें एक तरीके से नोग जोक हुई ने ने तू मैं में नोग जोक नहीं उनका कहना था कि आचार संगिता लागू है दफ़ा चवालिस लागू है परमीशन लेना चाहिए हम का यार मुरदा दफन करने मुरदा जलाने शवयातरा निकालने या जनाजा ले जाके जनाजे की नमाज पढ़ने इसके लिए मैं नह समझता कि कोई permission किया वशक्ता है ये हमारे धार्मिक प्रियोजन है और इसको हम कर रहे हैं हम पूरा सायोग कर रहे थे हमने बहुत सायोग किया है जिस तरह से भी लोगों ने चाहा उस तरह से सब कुछ किया है इड़ बहुत थी इसी से तो ऊपर से डांट पड़ रही थी कि रित्ते लोग आये कैसे तो अब उसके लिए हम क्या कर सकते हैं आप बताईए जो जहां सुन रहा वो चल दे रहा है उसकी सहनभूती मुखतारन सारी और उनके परिवार के परती है कि इन लोगों के साथ बड़ा अन्याय हुआ है अब आप घुरुप तडप करके उसको रो रोक दीजिये सारी रात कल से पूरे चप्पे चप्पे पर रोका गया है अब लोग आ रहे हैं हम तो कोई को बुला ले नहीं हमसे तो जिन लोगों ने पूछा कैवे जे मिट्टी होगी क्या होगी हमने मनाई किया यार की बहुत जादा तीन दिन हो गया एक तो वहां से प 25-20 परसेंट लोग मिट्टी दे पाए हैं 80 परसेंट लोग तो बिना मिट्टी दिये अभी लोड गये हैं एक सवाल आखरी है अगर कोई यह चाहता है कि 10-20 परसेंट भी लोग जो आये हुए हैं कहां कहां से आये हुए हैं उनको घुरूप तलप से भगा दिया जाए तो यह मनासिब नहीं है नाजायज है उस सरकार या सरकार की मनशा के अनुसार कोई परशासनी का अधिकारी भी ऐसा करता है तो वो देश के कानून और सम्मिधान के खिलाफ है यह पहले ऐसी सरकार है और पहले ऐसी सरकार के कुछ आईसे अधिकारी और ऐसे समझ के उनके जो जिस कारवाई को आम जनता में घेना की दिरिश्ट से देखा जा रहा उस कारवाई को उपनी उपलब्धी मानते हैं, खाम्यादा भुगतते हैं, यह बुल्डोजर लेके किसी का घर गिरा दें, स्कूल गिरा दें, अस्पताल गिरा दें, जंग जमीन कुर्क कर दें, नज सभा बुल्डोजर, सभा अस्थर पर बुल्डोजर खड़ा करके लोगों को दराया जाए कि यह देखो बुल्डोजर यह है, यही वो है, पड़ाम क्या होता है, गाजीपूर में साथ विधान सभा की सीटे हैं, शुन्य मिली थी, भाजपा के खाते में शुन्य, अगर उसने यह तरीका बना लिया था कि जो उसका विरोध करेगा, मतुरा का राजा, वो उसको जेल में डाल देगा या माड डालेगा, उसने अपने बाप को, जिन्होंने उसके गलत नीतियों और उसकी जातियों का विरोध किया, तो उसने पिता को जेल में डाल दिया था, लेक तब तक कोई कंश वाला नशा किसी के उपर है तो ये नशा भी उत्रेगा ऐसा थोड़ी है कि नहीं उत्रेगा इसको भी उत्रना है लोकसभा का क्या परिणाम होगा गाजीपूर में जोति सास्त भाजपा के लोग जानते हैं सूची आई थी एक सो पन्चानवे आदमी की घुशना आई थी कि चार सो सीड जीतेंगे उत्तर प्रदेश में सूची आई थी एक क्यावन लोगों की और घुशना कर दी थी कि 80 सीड जीत रहें और अभी तक नाम बताने की स्थिती में नहीं है कि गाजीपूर बलिया में कौन चुनाव लड़ेगा मेरे पास पोखता सुबूत है कि मुखतार को जेल में जहर दिया गया मुखतार ने खुद अपने वकील के जर्ये पत्र दिया उनके वकील ने कोट में वो दर्खास डाली उसके बाद कोट की तरफ से डाइरिक्शन भी हुआ हमने उन्नीस तारीख की बात है हमने बीस तारीख को सुपरेटेंडन जेल से बात किया उन्ने का कि हाँ तबियत उनकी खराब है लेकिन हमने कॉल किया था हमारे अस्पताल के डाक्टर ने कहा था कि बाहर के डाक्टर बुलाए जाए तो हमने काल कर लिया था, बाहर के दो डक्टर आये थे और आज भी मैं उनके बईरिक में उनके सामने डक्टरों को और उनको कर दिया हूँ टेस्ट शुरू हो गया है और दवाभी शुरू हो गयी है हमारे उनके बीच में जो बात हुई वो रिकार्ट पर है आज भी हमारे पास है साक्ष के रूप में मैंने उनसे खोल के ये बात कही कि ड़क साब अरे सुपरिटेनल साब आप इट्मिनान दिला रहें कि दो डाक्टर और आ गए हैं और जेल वाला भी डाक्टर है सब लोग इलाज कर रहे हैं लेकिन हमें सूचना मिली है कि उनको जहर दिया गया है खाने में और इससे पहले भी उनके साथ ऐसा हुआ था तो उनका नहीं यह गलत बात है हम लोग खाना टेश्ट टोस्ट करके तब देते हैं हमने का टेश्ट करने के लिए जो बंधी रक्षक लगाया गया था और एक डिप्टी जेलर था जो उनका खाना टेश्ट करके खिलाता था लगबख 40 दिन पहले उनका खाना जो आया था उसमें जहर था और इन दोनों ने टेश्ट किया और दोनों जहर का खाना खा करके बीमार पड़े और मुझे मालूम है कि यह बंधी रक्षक और डिप्टी जेलर जो मुक्तार के बारिक के लिए था यह दवा इलाज से ठीक नहीं हुए इनको मेडिकल कालेज में भरती कराया गया जहां उनका कई दिनों तक इलाज हुआ तो उन्होंने एकसेप्ट किया है हाँ ऐसा हुआ था लेकिन सब का टेस्ट कराया गया तो किसी की रिपोर्ट आई कि फूट बाइजनिंग है किसी का रिपोर्ट आई कि गैस्टिक का मामला था किसी का कुछ है सबकी एक तरह से रिपोर्ट नहीं आई खाना बनाने वाला बीमार हो रहा है खाना चकने वाला बीमार हो रहा है खाना पकवाने का सुपरवीजन करने वाला बीमार हो रहा है और मुखतार ने ये सारी बाते हमको फून से बताई थी तब ही हमने सुपरटेनर से कहा तो उन्होंने हम से कहा कि देखिया हमने अब जो श 22, 23, 24, 25 तक कोई माकूल एलाज नहीं हुआ 26 को हालत बिलकुल खराब हो गई तब इन लोगों ने खुछ सुपरेटेंडेंट से मेरी बात हुई है उसका भी रेकार्ड मेरे पास है दो बजे रात में जेल सुपरेटेंडेंट ने डाक्टरों के एडवाइज के आजुसार उन मेरिकल कालेज के डाक्टरों ने उनकी गंभीर इस्थिती को देख करके तुरंत आई-स्यू में उनको अड्मिट किया उनकी गहन परिक्षण हुए इलाज शुरू हुआ हम लोगों को एक टेलीग्राम भेजा उन्होंने हमारे मुहमदाबाद थाने पे यहां से पुलिस के लोग आए उनका मुखतार साफ बहुत सक्त बीमार है यह टेलीग्राम है और आप तत्काल बांदा मेरिकल कालेज जाईए मैंने वो टेलीग्राम पढ़ा सुपर्टेंडन की तरफ से टेलीग्राम था हम लोग तुरंत आदे घंटे के अंदर बादा के लिए निकल लिए आ या हमें ने आपको बताया था ना हम हमको यह सब जिहर दे दिये हैं और हमारा इलाज यह गंवीर होके नहीं कराय है जिसका नतीजा हुआ जहर असर कर गया है मैं बहुत कमजूर हो गया हूं। मेरा पीट बहुत भूलगया है गněस बहुत बन रही है और मुझे घपना होती तो ये सारी जो बाते आप कह रहे हैं जो सरकार का जेल है प्रशासन है उसकी निगरानी में वो जेल में थे सरकार की जेल है उसमें वो कैदी थे तो ये सारे जो आप बातें कह रहे हैं तो इसके पीछे का कारण क्या है देखिए हमने पहले भी कहा अब भी बता रहा हैं कि पूरी सरकार और सरकार की मिशिनरी ये लगाई गई है कि किसी भी तरह से मुक्तार को खत्म किया जाए और बिर्जेश सिंग और तिर्भुण सिंग जो बहुत बड़े माफिया डान है उत्तर प्रदेश नहीं राश्टी जो दाउद इबराहीम के भी को अक्यूजड हैं बांबी जेजे हास्पीटल कांड में उनके विरुद एक मुकदमा था जिसमें मुक्तार वादी मुकदमा था 15 जुलाई 2001 को उनके उपर आक्रमण हुआ था उस आक्रमण में इनके गाड़ी में बैठे हुए इनके गनर और रुस्ता मुर्फ बाबू मारा गया था और हमलावरों की तरफ से भी एक व्यक्ती जो बचाओं में की गई जवाबी फाइरिंग में मारा गया था मौके पे तीन लोगों की मौत हुई थी उस मुकदमे का ट्रायल अब शुरू हो गया है बाईस तेईस साल के बाद तो उसक अत्या मुकदमा दर्ज कराय गया है एक घटना का दूसरा मुकदमा दूसरी कहानी के सास्थ कि वह जो हजार एक में घटना हुई थी वास्ताविक्ता यह है कि वह जो उसमें हमलावर मारा गया इसको दिखाये गया कि इसको मुक्तारनसारी के ड्रयवर और और दो-τीन गवाहों को बना लिया गया जो इंजर्ड विटनेस थे नव लोगों को गोली लगी थी जो इंजर्ड विटनेस थे दो मर गये थे नव इंजर्ड विटनेस थे उनको मुल्जिम बना दिया कि गवाही से बाज आ जाएंगे उसके बावजूद गवाही चलती रही कोट ने लिखा लेकिन ये लोग नहीं पेश किये बहानाबाजी फोर्स लबो लुबाब क्या है लबो लबाब बिर्जेश सिंग तिर्भोन सिंग को बचाने का मकसद है उनके सारे मुकदमे गवाहों को तोड के या खरीद के या धमका के या अब योजन की मिली भगत से उनको एक तर तो बिर्जेश सिंग और तिर्भोन सिंग को बचाने का सपना पूरा नहीं हो पाएगा और इसलिए उन लोगों ने एक सुनियोजित घटना करम के तहट किन लोगों ने सरकार में बैठे हुए लोग, आड्मिस्टेशन में बैठे हुए लोग, जेल परशासन में बैठे इन डाक्टरों का पैनल है, लेकिन जब हमने कहा कौन लोग हैं हम मिल लें, तो हमारे सामने जो दो लोग आए वो फार्मेसिस्ट थे, और एक जो डाक्टर इंचार्ज थे, उनके हमने पूछा कि आप क्या करते हैं, आप मेडिसिन के हैं, या कह नहीं हम सर्जन है, तो हमने वगेरे, तो हमने कहा कि तो यह मुखतार का इलाज आप ही हेड हो, तो आपके समझ से कैसा है, तो उन्होंने कहा कि देखिए इनको सरजरी का कोई मामला नहीं है, फिर भी हमको इंचार्ज बनाए गया है, तो हम जो घुरा, तो हमने कहा मेडिसिन का आप क्या करते हैं, कहे ह हम टेलीफून से अपने मित्र डाक्टरों से सला करके तब दवा देते हैं, तो हमने कहा कि अभी क्या इस्तिती है, तो कहें देखिए होश में हैं, आये थे तो बेहोश थे, और हम उमीद कर रहे हैं कि जल्दी दो-तीन दिन में इनको कंट्रोल कर लेंगे, हम का अगर कंट् आप समय रहते रीफर कर दीजिएगा, ऐसा नहो कि यहां की दवा से उनको फाइदा भी नहो और इस तरह की इस्तिती है कि वो कहते हैं, उनको जहर हुआ है, मुझसे आज भी कहा है, यहीं आस्पिटल में भी कहा है, तो उनका ने मैं समय रहते हुए, अगर ऐसी इस्तिती आएगी तरीफर कर दूगा, हम लोग मिल करके आए, अब रास्ते ही में थे, दो घंटा हुआ बस वहां से चले हुए, जब तक बताया गया कि सभी डाक्टरों ने उनको लिख दिया कि यह फिट हैं, और वील चेयर पर बैठा करके, जो आदमी अपनी पहलों पर खड़े हो और मीडिया के मादम से एक खबर चलवाई गए कि मुखतार बिल्कुल फिट हो चुके हैं, सारे टेस्ट उनके हो गया है, कोई रोग नहीं है, अगर कोई रोग नहीं था, तो 24 घंटा बीतने के बाद, ऐसा घातक अटेक कैसे आ गया, जिसमें उनकी जानी चली गई, अगर वो फिट थे, और मेडिकल कालेज के नव डाक्टर उनको फिट घोशित कर रहे हैं, तो 24 घंटे के अंदर ये क्या हो गया, आप ही के कश्टडी में है, रिस्पॉंसविल्टी आपकी है, वो डाक्टर जो हम से कह रहा है, कि हम दो तीन दिन में इनको ठीक कर लेंगे, नहीं तो सरजन हूँ, खाक के दरमियान आप में और यहां के जिलाधिकारी में बहुत तूतुमे में हुआ, बहुत जोर जबर जस्ती हुई, क्या कुछ कहने की बहुत वो नहीं है, वो शायद उन्हें नहीं पता है, और वो यहीं कह रही थी, कि अब जत्ते लोग मिट्टी दे के लिए बस और लोग मिट्टी नहीं देंगे, हमने का यह क्यों आप इसके लिए थोड़ी रोक सकते हैं कि कोई अपने धार्मिक जो सिस्टम है, अब आप कह सकते हैं क्या किसी का शोव अगर दास अंसकार में जा रहा है, एक बार हुआ है, जब यहां करोना लगा था, लाश और जनाजे को लोग जलाते नहीं थे, इसे ही परवाह करके जल परवाह भाग जाते थे, और जेसी भी से गड़ा खुटके, पिर आपने क्या का, इसकी परमीशन की अवशक्ता नहीं है, हम उनके परिजन हैं और उनकी मिट्टी हुई है, तो मिट्टी देने के लिए दूर दरास से, जो हमारे रिष्टे नते अजीज कारीब सबाय हुए हैं, वो एक लोग प्रिया आदमी थे, हमारा परिवार एक बहुत पुराना एतिहासिक परिवार है, मुखतार अंसारी की इस असवभाविक मौत से, जो कहीं न कहीं मिली भगत से सबके हुई है, तो इस घटना से लोगों में कितना आक्रोश है, इसका अंदाजा तो आप कहीं भी सहज देख लीजिए, फिर वो तू तू मैमें एक तरीके से नोग जोग हुई, नहीं नहीं तू तू मैमें नोग जोग नहीं, उनका कहना था कि आचार संगिता लागू है, दफा चवालीस लाग पढ़ने, इसके लिए मैं नहीं समझता कि कोई पर्मिशन किया वशक्ता है, ये हमारे धार्मिक प्रियोजन है, इसको हम कर रहे हैं, हम पूरा सहयोग कर रहे थे, हमने बहुत सहयोग किया है, जिस तरह से भी लोगों ने चाहा, उस तरह से सब कुछ किया है, लीड बहुत इसी से तो ऊपर से डांट पड़ रही थी, कि एत्ते लोग आये कैसे, तो अब उसके लिए हम क्या कर सकते हैं, आप बताइए जो जहां सुन रहा, वो चल दे रहा है, उसकी सहनभूती मुखतारन सारी और उनके परिवार के परती है कि इन लोगों के साथ बड़ा अन्याय ह हुआ है, अब आप घुरुप तडप करके उसको रोक दीजिये, सारी रात कल से पूरे चप्पे चप्पे पर रोका गया है, अब लोग आ रहे हैं, हम तो कोई को बुला ले नहीं गया, हम से तो जिन लोगों ने पूछा के बज़े मिटी होगी, क्या होगी, हमने मनाई किय यार की बहुत जादा तीन दिन हो गया, एक तो वहां से पुस्माटम लाश आते आते, रात में तो डेड़ बज़े आई है, तो लोगों में उत्सुकता थी, गए हैं लोग, हम समझते हैं कि पचीस, बीस परसेंट लोग मिटी दे पाए हैं, असी परसेंट लोग तो बिना मिटी दिये, अभी लोड गए हैं, एक सवाल आखरी है, अगर कोई ये चाहता है, कि दस बीस परसेंट भी लोग जो आए हुए हैं, कहां कहां से आए हुए हैं, उनको घुरुप तलब से भगा दिया जाए, तो ये मनासिब नहीं है, नाजाइज है, उस सरकार या सरकार की म ऐसी सरकार के कुछ ऐसे अधिकारी और ऐसे समझ के उनके समर्थक हैं, जो जिस कारवाई को आम जनता में घेना की दिरिश्ट से देखा जा रहा, उस कारवाई को उपनी उपलब्धी मानते हैं, खाम्यादा भुगते हैं, ये बुल्डोजर लेके किसी का घर गिरा दे, स्क खूब धेडोरा पीठे, बुल्डोजर, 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 नाम रखने बाबा बुल्डोजर, सभा अस्थर पर बुल्डोजर खड़ा करके लोगों को दराया जाए कि ये देखो बुल्डोजर ये है, यही वो है, पड़ाम क्या होता है, हंकार तो देखिए कंश को भी हंकार था जो उसने ये तरीका बना लिया था कि जो उसका विरोध करेगा मतुरा का राजा वो उसको जेल में डाल देगा या माड डालेगा उसने अपने बाप को जिन्होंने उसके गलत नीतियों और उसकी जातियों का विरोध किया तो उसने पिता को जेल में डाल दिया था लेकिन आखिर उसकी सत्ता का और उसका भी अंथ हुआ तो जब तक कोई कंश वाला नशा किसी के उपर है तो ये नशा भी उतरेगा ऐसा थोड़ी है कि न लोग जानते हैं सूची आई थी एक सो पंचानवे आदमी की घुशना आई थी कि चार सो सीड़ जीतेंगे उत्तर प्रदेश में सूची आई थी एक क्यावन लोगों की और घुशना कर दी थी कि 80 सीड़ जीत रहें और अभी तक नाम बताने की इस्तिती में नहीं है कि गा वकील के जरिये पत्र दिया उनके वकील ने कोट में बोदर्खास डाली उसके बाद कोट की तरफ से डायरिक्शन भी हुआ हमने उन्नीस तारीख की बात है हमने बीस तारीख को सूपरेटेंडंट जेल से बात किया उन्हें ने कहा कि हाँ तबीयत उनकी खराब है लेकिन हमने कॉल किया था हमारे अस्पताल के डाक्टर ने कहा था कि बाहर के डाक्टर बुलाए जाए तो हमने कॉल कर लिया था बाहर के दो डाक्टर आये थे और आज ही मैं उनके बैरिक में उनके सामने डक्टरों को और उनको कर दिया हूँ टेस्ट शुरू हो गया है और दवा भी शुरू हो जई है हमारे उनके बीच में जो बात हुई पूरे काट पर है आज भी हमारे पास है साक्ष के रूप में मैंने उनसे खोल के ये बात कही कि अरे सुप्रेटेनल साहब आप इत्मिनान दिला रहें कि दो डाक्टर और आ गए हैं और जेल वाला भी डाक्टर है सब लोग इलाज कर रहे हैं लेकिन हमें सूचना मिली है कि उनको जहर दिया गया है खाने में और इससे पहले भी उनके तो उनने का नहीं ये गलत बात है हम लोग खाना टेश्ट टोस्ट करके तब देते हैं हमने का टेश्ट करने के लिए जो बंधी रक्छक लगाया गया था और एक डिप्टी जेलर था जो उनका खाना टेश्ट करके खिलाता था लगभग 40 दिन पहले उनका खाना जो आया थ उसमें जहर था और इन दोनों ने टेस्ट किया और दोनों जहर का खाना खा करके बीमार पड़े और मुझे मालूम है कि ये बंदीर एक छक और डिप्टी जेलर जो मुक्तार के बारिक के लिए था ये दवा इलाज से ठीक नहीं हुए इनको मेडिकल कालेज में भरती कराया ग किसी का रिपोर्ट आई कि गैस्टिक का मामला था किसी का कुछ है सबकी एक तरह से रिपोर्ट नहीं आई खाना बनाने वाला बीमार हो रहा खाना चखने वाला बीमार हो रहा खाना पकवाने का सुपरवीजन करने वाला बीमार हो रहा और मुक्तार ने ये सारी बाते हमको फून से बताई थी, तब ही हमने सुपर्टेरिनेर्ट से कहा, उन्होंने हम से कहा कि देखिया हमने अब जो शुरू किया है, बाहरी डाक्टर भी आ गया है, वो ठीक हो जाएंगे, ये बीस तारीक के बात है, उननीस को उनको जहर दिया गया था, बीस के बाद 21, 22, 23, 24, 25 तक क कोई माकूल एलाज नहीं हुआ, 26 को हालत बिलकुल खराब हो गई, तब इन लोगों ने, खुछ सुपर्टेरिनेर्ट से मेरी बात हुई है, उसका भी रेकार्ड मेरे पास है, दो बजे रात में, जेल सुपर्टेरिनेर्ट ने, डाक्टरों के एडवाईज के आदुसार, उनको मेडिकल कालेज भेजा, मेडिकल कालेज के डाक्टरों ने, उनकी गंभीर इस्थिती को देख करके, तुरंत आईस्यू में उनको अड्मिट किया, उनकी गहन परिक्षण हुए, इलाज शुरू हुआ, हम लोगों को एक टेलिगराम भेजा उन्होंने, हमारे मुहमद साथ बहुत सक्त बीमार है, ये टेलिगराम है, और आप तत्काल बांदा मेडिकल कालेज जाईए, मैंने वो टेलिगराम पढ़ा, सुपर्टेंडन की तरफ से टेलिगराम था, हम लोग तुरंत आदे घंटे के अंदर बादा के लिए निकल लिए, आठ घंटे का सफर है, बांदा पहुंचे, मेडिकल कालेज गए, तो उस समय मुक्तार से जब मुलाकात का मौका मिला, तो वो होश में थे, और उन्होंने हमको फिर वही बात कही, कि भईया, हमने आपको बताया था ना, हमको ये सब जहर दे दिये हैं, और हमारा इलाज ये गंभीर होके नहीं करा है, जिसका नतीजा हुआ, जहर असर कर गया है, मैं बहुत कमजोर हो गया हूँ, मेरा पेट बहुत भूल गया है, गैस बहुत बन रही है, और मुझे घबराहट होती है, पसीना होता है, अपनी तकलीफें फिर बताएं कि कल मैं गिर गया था, मुर्चित हो गया था, तो जे निगरानी में वो जेल में थे, सरकार की जेल है, उसमें वो कैदी थे, तो ये सारे जो आप बातें कह रहे हैं, तो इसके पीछे का कारण क्या है? देखिये हमने पहले भी कहा, अब भी बता रहे हैं कि पूरी सरकार और सरकार की मिशिनरी ये लगाई गई है कि किसी भी तरह से मुकतार को खत्म किया जाए, और बिर्जेश सिंग और तिर्भुण सिंग जो बहुत बड़े माफिया डान है, उत्तर प्रदेश नहीं, हैं बांबी जेजे हास्पीटल कांड में, उनके विरुद एक मुकदमा था जिसमें मुकतार वादी मुकदमा था, 15 जुलाई 2001 को उनके उपर आक्रमन हुआ था, उस आक्रमन में इनके गारी में बैठे हुए इनके गनर और रुस्ता मुर्फ बाबू मारा गया था, और हमल मुकदमे का ट्रायल अब शुरू हो गया है, बाईस तेईस साल के बाद, तो उसको बचाने के लिए तो एक कोशिश ये किया आगया, मिली भगत से सरकार और अपरादियों की सब की, उन लोगों ने ये किया कि एक जूट्या मुकदमा दर्ज कराया गया, एक घटना का दू दूसरा मुकदमा, दूसरी कहानी के साथ, कि वो जो दो हजार एक में घटना हुई थी, वास्तविक्ता ये है कि वो जो एक उसमें हमलावर मारा गया, उसको दिखाये गया है कि इसको मुक्तार अंसारी के ड्राइवर और दो तीन लोग गये थे और बकसर जिले में किसी गा लगी थी जो इंजर्ड विटनेस थे, दो मर गये थे, नौ इंजर्ड विटनेस थे, उनको मुल्जिम बना दिया कि गवाही से बाज आ जाएंगे, उसके बावजूद गवाही चलती रही, कोट ने आडर किया मुक्तार को पेश किया जाए गवाही के लिए, अब योजन के गवाह के हैसित से वादी मुकदमा पेश किया जाए, और गिरिस सच्चू चिफ सेग्रेटरी तक को पतर लिखा, लेकिन ये लोग नहीं पेश किये, बहाना बाजी फोर्स, लबो लुबाब क्या है, लबो लबाब बिजेश सिंग, तिर्भोन सिंग को बचाने का मकसद है, उनके सारे मुकदमे गवाहों को तोड के या खरीत के या धमका के या अभ्योजन की मिली भगत से उनको एक तरफ से क्लीन चिट मिलती चली जा रही है, ये एक मुकदमा था, जिसमें उन्हें भाय था कि मुक्तारन सारी गवाही करेंगे, वो न बिकेंगे न डरेंगे, तो बिरजेश सिंग और तिरभौन सिंग को बचाने का सपना पूरा नहीं हो पाएगा, और इसलिए उन लोगों ने एक सुनियोजित घटना करम के तहट, किन लोगों ने, उन्हें सरकार में बैठे हुए लोग, आडमिस्टेशन में बैठे हुए लोग, जेल परशासन में बै पैनल है, लेकिन जब हमने कहा कौन लोग हैं हम मिल लें, तो हमारे सामने जो दो लोग आए वो फार्मेसिस्ट है, और एक जो डाक्टर इंचार्ज थे, उनके हमने पूछा कि आप क्या करते हैं, आप मेडिसिन के हैं, या कहने हम सर्जन हैं, तो हमने कहा है कि सर्जरी करते सरजन तो अर्थोपेटिक भी होता है सरजन तो निरोलोजी में भी है काडियो लोजी आप क्या है तो कैहार निया वगैर अब थो ने कहा कि तोई मुखतार का इलाज आप ही हेड हो है तो आपके समय से वह सह है तो उन्होंने कहा के देखे इनको सरजरी का कוूई मामला नहीं है फिर भी हमको इंचार्ज बनाए गया है तो हम जो घो रा तो हमने का मेडिसिन का आप क्या करते हैं कहें हम टेली फून से अपने मित्र डाक्टरों से सला करके तब दवा देते हैं तो हमने कहा कि अभी क्या इस्थिति है तो कहें देखिए होश में हैं आये थे तो बे अस्या होगी कि कि किसी बड़े आस्पिटल में भेजेंगे तो खर्च कौन बहांद करेगा तो परिजन खर्च बहांद करने के लिए तयार है मैं लिख के दे रहा हूं आप समझ रहते रीफर कर दीजिएगा ऐसा नहों कि यहां की दवा से उनको फाइदा भी नहों और इस तरह की इस्थिति है कि वो कहते हैं उनको जहर हुआ है मुझसे आज भी कहा है यहीं आस्पिटल में भी कहा है तो उनका ने मैं समझ रहते हुए अगर ऐसी इस्थिति आएगी तो रीफर कर दूँगा हम लोग मील करके आए अभी रास्ते ही में थे दो घंटा हुआ बस वहां से चले हुए जब तक बताया गया कि सभी डाक्टरों ने उनको लिख दिया कि यह फिट हैं और वील चेयर पे बैठा करके जो आदमी अपनी पैनों पर खड़े होने की इस्तिति में नहीं था जो अपने दम पर बेट पर बैठने की इस्तिति में नहीं था उसको फिट घोसिट करके सीधे आई सीउ से जेल के अंदर डाल दिया गया और मीडिया के माद्यम से एक खबर चलवाई गई कि मुखतार बिलकुल फिट हो च गया जिसमें उनकी जानी चली गई अगर वो फिट थे और मेडिकल कालेज के नव डाक्टर उनको फिट घोशित कर रहे हैं तो चोबिस घंटे के अंदर यह क्या हो गया आप ही के कश्टडी में है रिस्पॉंस्विल्टी आपकी है वो डाक्टर जो हमसे का रहा है कि हम दो डाक्टर जो कह रहा है कि इनको जो समस्या है मेरे विभाग की नहीं है मैं तो सर्जन हूँ खाक के दर्मियान आप में और यहां के जिलाधिकारी में बहुत तूतुमे में हुआ बहुत जोर जबर जस्ती हुई क्या कुछ कहने की बहुत तो नहीं है वो शायद उन्हें नहीं पता है और वो यहीं कह रही थी कि अब जत्ते लोग मिट्टी दे लिए बस और लोग सकते हैं कि कोई अपने धार्मिक जो सिश्टम है अब आप कह सकते हैं क्या किसी का शौव अगर दास अंसकार में जा रहा है एक बार हुआ है जब यहां करोना लगा था तब भी ऐसा थोड़ी था कि लोग खुद से ही भीड़ देके नहीं जाते थे डर गए थे घर के परिवार के लाश और जनाजे को लोग जलाते नहीं थे इसे ही परवा करके जल परवा भाग जाते थे और जेसी भी से गड़ा खुद पिर आपने क्या था मैंने का ये कोई उलंगन नहीं है इसकी परमीशन की अवशकता नहीं है हम उनके परिजन है और उनकी मिट्टी हुई है तो मिट्टी देने के लिए दूर दरास से जो हमारे रिष्टे नते अजीज कारीब सबाय हुए हैं वो एक लोग प्रिया आदमी थे हमारा परिवार बहुत पुराना एतिहासिक परिवार है मुखतार अंसारी की इस असवभाविक मौत से जो कहीं न कहीं मिली भगत से सबके हुई है तो इस घटना से लोगों में कितना आक्रोश है इसका अंदाजा तो आप कहीं भी साज देख लीजिए फिर वो तू-तू-तू-तू-तू-तू-तू-तू-तू-तू-तू-तू-तू-तू-तू-तू-तू-तू-तू-तू-तू-तू-तू-तू-तू-तू-तू-तू-तू-तू-तू-तू-तू-तू-तू-तू-तू-तू-तू-तू-तू-तू-तू-तू-तू-तू-तू-तू-तू-तू-तू-तू-तू-त कर रहे थे हमने बहुत सा योग किया है जिस तरह से भी लोगों ने चाहा उस तरह से सब कुछ किया है इसी से तो ऊपर से डांट पड़ रही थी कि एत्ते लोग आये कैसे तो अब उसके लिए हम क्या कर सकते हैं आप बताईए जो जहां सुन रहा वो चल दे रहा है उसकी सहनभूती मुखतारन सारी और उनके परिवार के परती है कि इन लोगों के साथ बड़ा अन् है अब लोग आ रहे हैं हम तो कोई को बुला ले नहीं हमसे तो जिन लोगों ने पूछा क्या बज़े मिट्टी होगी क्या होगी हमने मनाई किया यार की बहुत जादा तीन दिन हो गया एक तो वहां से पोस्माटम लाश आते आते रात में तो डेड़ बज़े आई है तो लोगों में उच्छुकता थी गए हैं लोग हम समझते हैं कि 25-20 परसेंट लोग मिट्टी दे पाए हैं 80 परसेंट लोग तो बिना मिट्टी दिए अभी लवड गया है सवाल आखरी है अगर कोई यह चाहता है कि 10-20 परसेंट भी लोग जो आए हुए है कहां कहां से आए कोई परशासनी का अधिकारी भी ऐसा करता है तो वो देश के कानून और सम्मिधान के खिलाफ है यह पहले ऐसी सरकार है और पहले ऐसी सरकार के कुछ आईसे अधिकारी और ऐसे समझ के उनके समर्थक हैं जो जिस कारवाई को आम जनता में घेना की दिरिश्च से देखा जा रहा है उस कारवाई को उपनी उपलब्धी मानते हैं खाम्यादा भुगतते हैं यह बुल्डोजर लेके किसी का घर गिरा दें स्कूल गिरा दें अस्पताल गिरा दें जंग जमीन कुर्क कर दें नजाइस तरीके से जूटे मुकदमें फसा दें अखूब धेड़ोरा यही वो है पड़ाम क्या होता है गाजीपूर में साथ विदान सभा की सीटे हैं शुन्य मिली थी भाज़पा के खाते में शुन्य अगर आँख नहीं खुली है तो इस लोक सभा के चुनाओं में अहंकार तो देखिए कंश को भी अहंकार था जो उसने यह तरीका बना लिया था कि जो उसका विरोध करेगा मत्हुरा का राजा वो उसको जेल में डाल देगा या माड़ डालेगा उसने अपने बाप को जिन्होंने उसके गलत नीतियों और उसकी जातियों का विरोध किया तो उसके पिता को जेल में डाल दिया था लेकिन आखिर उसकी सत्ता का और उसका भी अंत्वा तो जब तक कोई कंश वाला नशा किसी के उपर है तो ये नशा भी उतरेगा ऐसा थोड़ी है कि नहीं उतरेगा इसको भी उतरना है 24 में लोकसभा का क्या परिणाम होगा गाजीपूर में जो 37 भाजपा के लोग जानते हैं सूची आई थी 195 आदमी की घुशना आई थी कि 400 सीड जीतेंगे उत्तर प्रदेश में सूची आई थी 55 लोगों की और घुशना कर दी थी कि 80 सीड जीत रहें और अभी तक नाम बताने की इस्तिती में नहीं है कि गाजीपूर बलिया में कौन चुनाव लड़ेगा मेरे पास पोखता सुबूत है कि मुखतार को जेल में जहर दिया गया मुखतार ने खुद अपने वकील के जरिये पत्र दिया उनके वकील ने कोट में वो दर्खास डाली उसके बाद कोट की त हमने उनीस तारीख की बात है हमने बीस तारीख को सुपरेटिंडंड जेल से बात किया उन्होंने कहा कि हाँ तबियत उनकी खराब है लेकिन हमने कॉल किया था हमारे अस्पताल के डाक्टर ने कहा था कि बाहर के डाक्टर बुलाए जाए तो हमने कॉल कर लिया था बाहर के दो डाक्टर आये थे और आज ही मैं उनके बैरिक में उनके सामने डाक्टरों को और उनको कर दिया हूँ, टेस्ट शुरू हो गया है और दवा भी शुरू हो गई है हमारे उनके बीच में जो बात हुई वो रेकार्ट पर है, आज भी हमारे पास है साख्ष के रूप में मैंने उनसे खोल के ये बात कही कि अरे सुप्रेटेनल साहब आप इटमिनान दिला रहें कि दो डाक्टर और आ गए हैं और जेल वाला भी डाक्टर है सब लोग इलाज कर रहे हैं लेकिन हमें सूचना मिली है कि उनको जहर दिया गया है खाने में और इससे पहले भी उनके तो उनने का नहीं ये गलत बात है हम लोग खाना टेश्ट टोस्ट करके तब देते हैं हमने का टेश्ट करने के लिए जो बंधी रक्षक लगाया गया था और एक डिप्टी जेलर था जो उनका खाना टेश्ट करके खिलाता था लगबख 40 दिन पहले उनका खाना जो आया थ उसमें जहर था और इन दोनों ने टेश्ट किया और दोनों जहरी जहर का खाना खा करके बीमार पड़े और मुझे मालूम है कि ये बंधीर एक छक और डिप्टी जेलर जो मुक्तार के बारिक के लिए था ये दवा इलाज से ठीक नहीं हुए इनको मेडिकल कालेज में भरत किसी का रिपोर्ट आई कि गैस्टिक का मामला था किसी का कुछ है सबकी एक तरह से रिपोर्ट नहीं आई खाना बनाने वाला बीमार हो रहा खाना चखने वाला बीमार हो रहा खाना पकवाने का सुपर वीजन करने वाला बीमार हो रहा और मुक्तार ने ये सारी बाते हमको फून से बताई थी तब ही हमने सुपर्टेरिनेर से कहा तो उन्होंने हम से कहा कि देखिया हमने अब जो शुरू किया है बाहरी डाक्टर भी आ गया वो ठीक हो जाएंगे ये बीस तारीक के बात है उननीस को उनको जहर दिया गया था बीस के बाद एककईस, बाइस, तेईस, 24, 25 तक कोई माकूल एलाज नहीं हुआ, 26 को हालत बिलकुल खराब हो गई, तब इन लोगों ने खुछ सुपर्टेरिनेर्ट से मेरी बात हुई है, उसका भी रेकार्ड मेरे पास है, दो बज़े रात में जेल सुपर्टेरिनेर्ट ने डाक्टरों के एड़वाईज के आज गहन परिक्षण हुए, इलाज शुरू हुआ, हम लोगों को एक टेलीग्राम भेजा उन्होंने, हमारे मुहमदाबाद थाने पे, यहां से पुलिस के लोग आए, उनका मुक्तार साथ बहुत सक्त बीमार हैं, यह टेलीग्राम है, और आप तदकाल बांदा मिजकल हका आई यह, मैंने वो टेलीग्राम पढ़ा, सुपर्टेंडन की तरफ से टेलीग्राम था, हम लोग तुरंत आदे घंटे के अंदर बांदा के लिए निकल लिए, आठ घंटे का सफर है, बांदा पहुंचे, मिडिकल कालेज गए, तो उस समय मुक्तार से जब मुलाकात का मु मुश्मित है, और उन्होंने हमको फिर वही बात कही कि भाया, हमने आपको बताया था ना, हमको यह सब जहर दे दिये हैं, और हमारा इलाज यह गंभीर होके नहीं कराए, जिसका नतीजा हुआ जहर असर कर गया है, मैं बहुत कमजोर हो गया हूँ, मेरा पेट बहुत भूल गया है, गैस बहुत बन रही है, और मुझे घबराहट होती है, पसीना होता है, अपनी तकलीफें फिर बताए कि कल मैं गिर गया था, मुर्चित हो गया था, तो जेल के लोगों ने फिर हमको यहां आस्पिटल बेजा है, यह सारी जो बाते आप कह रहे हैं, जो सरकार का जे जेल है, प्रशासन है, उसकी निग्रानी में वो जेल में थे, सरकार की जेल है, उसमें वो कैदी थे, तो यह सारे जो आप बातें कह रहे हैं, तो इसके पीछे का कारण किया है? देखिए हमने पहले भी कहा, अब भी बता रहे हैं कि पूरी सरकार और सरकार की मिशिनरी, यह लगाई गई है कि किसी भी तरह से मुक्तार को खत्म किया जाए, और बिर्जेश सिंग और तिर्भून सिंग जो बहुत बड़े माफिया डान है, उत्तर प्रदेश नहीं, पंदरह जुलाई 2001 को उनके उपर आक्रमण हुआ था, उस आक्रमण में इनके गाड़ी में बैठे हुए इनके गनर और रुस्ता मुर्फ बाबू मारा गया था, और हमलावरों की तरफ से भी एक व्यक्ति जो बचाओं में की गई जवाबी फाइरिंग में मारा गया था, म मिली भगत से सरकार और अपरादियों की सबकी, उन लोगों ने ये किया कि एक जूठिया मुकदमा दर्ज कराया गया, एक घटना का दूसरा मुकदमा, दूसरी कहानी के साथ, कि वो जो 2001 में घटना हुई थी, वास्तविक्ता ये है कि वो जो उसमें हमलावर मारा गया, उस को देखाये गया है कि इसको मुक्तार अंसारी के ड्राइवर और दो-तीन लोग गये थे और बकसर जिले में किसी गाउं में उरहते हैं, वहां की निवासी हैं, उनको उठा लाए थे, ब्रिजेस को बचाने के लिए सब काम किया, और उसमें मुल्जिम सारे गवाहों को बना आ जाएंगे, उसके बावजूद गवाही चलती रही, कोट ने आडर किया मुक्तार को पेश किया जाए गवाही के लिए, अब योजन के गवाह के हैसित से वादी मुकदमा पेश किया जाए, और गिरिस सचियो चिफ सेगरेटरी तक को पतर लिखा, लेकिन ये लोग नहीं खरीत के या धमका के या अब योजन की मिली भगत से उनको एक तरफ से क्लीन चिट मिलती चली जा रही है, ये एक मुकदमा था, जिसमें उन्हें भाहे था कि मुक्तारन सारी गवाही करेंगे, वो न बिकेंगे न डरेंगे, तो पिर्जेश सिंग और तिर्भौन सिंग को बचाने का सपना पूरा नहीं हो पाएगा, और इसलिए उन लोगों ने एक सुनियोजित घटना करम के तहट, किन लोगों ने, उन्हें सरकार में बैठे हुए लोग, आडमिस्टेशन में बैठे हुए लोग, जेल परशासन में बैठे हुए लोग, और बिर्जेश और ति किया है हम क्यों लोग है हम मिल लें,को उन क्यों बैठे हमें लोगों में सर्जेर्विकर थे हैं काडियोलोजी में भी है काडियोलोजी का आप क्या हैं तो कहा हारनिया वगएर तो हमने कहा कि तो यह मुखतार का इलाज आप ही हेड हो तो आपके समझ से कैसा है तो उन्होंने कहा कि देखिए इनको सरजरी का कोई मामला नहीं है फिर भी हमको इंचार्ज बनाये गया है तो हम जो हो रहा है तो हमने का मेडिसिन का आप क्या करते है करे हम टेली फून से अपने मित्र डाक्टरों से सलाह करके तब दवा देते हैं तो हमने कहा कि अभी क्या इस्थिती है तो कहें देखिए होश में है आय थे तो बेहोश थे और हम उमीद कर रहे हैं कि जल्दी दो-तीन दिन में इनको कंट्रोल कर लेंगे हमका अगर कंट्रोल के बाहर हो तो इसको रीफर कर दीजेगा और अगर ये समस्या होगी कि कि किसी बड़े आस्पिटल में भेजेंगे तो खर्च कौन बहन करेगा तो परिजन खर्च बहन करने के लिए तयार हैं मैं लिख के दे दे रहा हूँ आप समय रहते रीफर कर दीजेगा ऐसा नहों कि यहां की दवा से उनको पाइदा भी नहों और इस तरह की इस्थिति है कि वो कहते हैं उनको जहर हुआ है मुझसे आज भी कहा है यहीं आस्पिटल में भी कहा है तो उनका ने मैं समझ रहते हुए अगर ऐसी इस्थिति आएगी तो रीफर कर दूगा हम लोग मिल करके आए अभी रास्ते में थे दो घंटा हुआ बस वहां से चले हुए जब तक बताया गया कि सभी डाक्टरों ने उनको लिख दिया कि यह फिट हैं और वीलचेयर पर बैठा करके जो आदमी अपनी पैलों पर खड़े होने की इस्तिति में नहीं था जो अपने दम पर बेट पर बैठने की इस्तिति में नहीं था उसको फिट घोसिट करके सीधे आई सीउ से जेल के अंदर डाल दिया गया और मीडिया के माद्यम से एक खबर चलवाई गई कि मुक्तार बिलकुल फिट हो चुके है सारे टेस्ट उनके हो गया है कोई रोग नहीं है अगर कोई रोग नहीं था तो 24 घंटा बीतने के बाद ऐसा घातक अटेक कैसे आ गया जिसमें उनकी जानी चली गई अगर वो फिट थे और मेडिकल कालेज के नव डाक्टर उनको फिट घोशित कर रहे हैं तो 24 घंटे के अ है रिस्पॉंसिबिल्टी आपकी है वो डाक्टर जो हमसे कह रहा है कि हम दो तीन दिन में इनको ठीक कर लेंगे नहीं तो रिफर कर देंगे उस डाक्टर से आपने उसी दिन जिस दिन मेरी बात हुँ इसके दो घंटे के बाद लिखवा लिया कि ये फिट है वो डाक्टर जो कह रहा है कि इनको जो समस्या है मेरे विभाग की नहीं है मैं तो सर्जन हूं ऐखाक के दर्मियान आपमें और यहा के जिला धिकारी में बहुत तूतुमे में हुआ बहुत ज़़बरदस्थती कुछ कहने की बहुत वो नहीं है वो शायद उन्हें नहीं पता है और वो यहीं कह रही थी कि अब जत्ते लोग मिट्टी दे लिए बस और लोग मिट्टी नहीं देंगे हमने का यह क्यों आप इसके लिए थोड़ी रोक सकते हैं कि कोई अपने धार्मिक जो सिश्टम है अब आप कह सकते हैं क्या किसी का शौव अगर दास अंसकार में जा रहा है एक बार हुआ है जब यहां करोना लगा था तब भी ऐसा थोड़ी था कि लोग खुद से ही भीर दे के नहीं जाते थे डर गए थे घर के परिवार के लाश हो जनाजे को लोग जलाते नहीं थे इसे ही परवाह करके जल परवाह भाग जाते थे और जैसी भी से गड़ा खुद फिर आपने क्या का यह कोई उलंगन नहीं है इसकी परमीशन की अवशक्ता नहीं है हम उनके परि वो एक लोग प्रिया आदमी थे हमारा परिवार एक बहुत पुराना एतिहासिक परिवार है मुखतार अंसारी की इस असवभाविक मौत से जो कहीं न कहीं मिली भगत से सबके हुई है तो इस घटना से लोगों में कितना आक्रोश है इसका अंदाजा तो आप कहीं भी सहज द ना ना तुम आप हैं में नोक जोक नहीं उनका कहना था कि आचार संगिता लागू है दफाचवालिस लागू है परमीशन लेना चाहिए हम का यार मुरदा दफन करने मुरदा जलाने शवयात्रा निकालने या जनाज़ा ले जाके जनाज़े की नमाज पढ़ने इसके जिस तरह से भी लोगों ने चाहा उस तरह से सब कुछ किया है इसी से तो उपर से डाट पड़ रही थी कि एत्ते लोग आये कैसे तो अब उसके लिए हम क्या कर सकते हैं आप बताईए जो जहां सुन रहा वो चल दे रहा है उसकी सहनभूती मुखतारन सारी और उनके रूप तडप करके उसको रोक दीजिये सारी रात कल से पूरे चप्पे चप्पे पे रोका गया है अब लोग आ रहे हैं हम तो कोई को बुलाने नहीं हमसे तो जिन लोगों ने पूछा कई बज़े मिटी होगी क्या होगी हमने मनाई किया यार की बहुत जादा तीन दिन हो 25-20% लोग मिटी दे पाए हैं 80% लोग तो बिना मिटी दिये अभी लवड गये हैं एक सवाल आखरी है अगर कोई ये चाहता है कि 10-20% भी लोग जो आए हुए हैं कहां कहां से आए हुए हैं उनको घुलूप तडप से भगा दिया जाए तो ये मनासिब नहीं है नाजाज ह है उस सरकार या सरकार की मनशा के अनुसार कोई प्रशासनिक अळिकारी भी ऐसा करता है तो वह देश के कानून असर्मिधान के खिलाफे ये पहले ऐसी सरकार है और पहले ऐसी सरकार के कुछ अईसे अधिकारी और ऐसे समझ के उनके समर्थक हैं जो जिस कारवाई को आम जनता में घेना की दिरिश्ट से देखा जा रहा उस कारवाई को उपनी उपलब्धी मानते हैं खामियादा भुगते हैं ये बुलडोजर लेके किसी का घर गिरा दें इसकूल गिरा दें अस्पताल गिरा दें जंग जमीन कुर्क कर दें नजाएस तरीके से जूटे मुकदमें फसा दें अखूब धेडोरा पीठे बुलडोजर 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 नाम रखने में साथ विधान सभा की सीटे हैं शुन्य मिली थी भाजपा के खाते में शुन्य अगर आँख नहीं खुली है तो इस लोग सभा के चुनाओं में अहंकार तो देखिए कंश को भी अहंकार था जो तो उसने ये तरीका बना लिया था कि जो उसका विरोध करेगा मतुरा का राजा वो उसको जेल में डाल देगा या माड डालेगा उसने अपने बाप को जिन्होंने उसके गलत नीतियों और उसकी जातियों का विरोध किया तो उसने पिता को जेल में डाल दिया था लेकिन पंश वाला नशा किसी के उपर है तो ये नशा भी उतरेगा ऐसा थोड़ी है कि नहीं उतरेगा इसको भी उतरना है लोगसभा का क्या परिणाम होगा गाजीपूर में जोतिस चास्त भाजपा के लोग जानते हैं सूची आई थी 195 आदमी की घुशना आई थी कि 400 सीड जीतें गे उतर प्रदेश में सूची आई थी एक क्यावन लोगों की और घुशना कर दी थी कि 80 सीड जीत रहे और अभी तक नाम बताने की स्थिती में नहीं है कि गाजीपूर बलिया में कौन चुनाव लड़ेगा मेरे पास पोखता सुबूत है कि मुखतार को जेल में जहर दिय गया गया मुखतार ने खुद अपने वकील के जरिये पत्र दिया उनके वकील ने कोट में वो दर्खास डाली उसके बाद कोट की तरफ से डायरिक्शन भी हुआ हमने उन्नीस तारीख की बात है हमने बीस तारीख को सुपरिटेंडन्ट जेल से बात किया उन्न ने कहा कि हाँ तबीत उनकी खराब है लेकिन हमने काल किया था अ Nah एस्पटाल के डाक्टरशन के बाहर के डाक्टर बिलाए जाई तो हमने काल कर लिया था बाहर के दो डाक्टर आये थे और आज ही मैं उनके बाइरिक में उनके सामने डाक्टरों को और उनको कर दिया हूँ टेस्ट शुरू हो गया है और दवा भी शुरू हो जई है हमारे उनके बीच में जो बात हुई पुरेकार्ट पर है आज भी हमारे पास है साक्ष के रूप में मैंने उनसे खोल के ये बात कही कि डाक्ट साब अरे सुप्रेटरेनल साब आप इट्विनान दिला रहें कि दो डाक्टर और आ गये हैं और जेल वाला भी डाक्टर है सब लोग इलाज कर रहे हैं लेकिन हमें सूचना मिली है कि उनको जहर दिया गया है खाने में और इससे पहले भी उनके साथ ऐसा हुआ था तो अनुन का नहीं यह गलत बात है हम लोग खाना टेश्ट टोस्ट करके तब देते हैं हमने का टेश्ट करने के लिए जो बंधी रक्षक लगाया गया था और एक डिप्टी जेलर था जो उनका खाना टेश्ट करके खिलाता था लगबख चालीस दिन पहले उनका खाना जो आया था उसमें जहर था और इन दोनों ने टेश्ट किया और दोनों जहर का खाना खा करके बीमार पड़े और मुझे मालूम है कि यह बंधी रक्षक और डिप्टी जेलर जो मुक्तार के बारिक के लिए था यह दवा इलाज से हुए इनको मेडिकल कालेज में भरती कराया गया जहां उनका कई दिनों तक एलाज हुआ तो उन्होंने एकसेप्ट किया है हाँ ऐसा हुआ था लेकिन सब का टेस्ट कराया गया तो किसी की रिपोर्ट आई कि फूट बाइजनिंग है किसी का रिपोर्ट आई कि गय स्टिक क मामला था किसी का कुछ है सबकी एक तरह से रिपोर्ट नहीं आई खाना बनाने वाला बीमार हो रहा खाना चकने वाला बीमार हो रहा खाना पकवाने का सुपर वीजन करने वाला बीमार हो रहा और मुखतार ने ये सारी बाते हमको फून से बताई थी तब ही हमने सुपरेटरेनर से कहा तो उन्होंने हम से कहा कि देखिया हमने अब जो शुरू किया है बाहरी डाक्टर भी आ गया वो ठीक हो जाएंगे ये बीस तारीक के बात है 19 को उनको जहर दिया गया था 20 के बाद 21, 22, 23, 24, 25 तक कोई माकूल इलाज नहीं हुआ 26 को हालत बिलकुल खराब हो गई तब इन लोगों ने खुछ सुपरेटेंडेंट से मेरी बात हुई है उसका भी रेकार्ड मेरे पास है दो बज़े रात में जेल सुपरेटेंडेंट ने डाक्टरों के एडवाईज के आदुसाद उनको मेडिकल कालेज भेजा मेडिकल कालेज के डाक्टरों ने उनकी गंभीर इस्थिती को देख करके तुरंत आईस्यू में उनको अड्मिट किया उनकी गहन परिक्षण हुए एलाज शुरू हुआ हम लोगों को एक टेलीगराम भेजा उन्होंने हमारे मुहमदाबाद थाने पे यहां से पुलिस के लोग आए उनका मुक्तार साथ बहुत सक्त बीमार है यह टेलीगराम है और आप ततकाल बांदा मेडिकल कालेज जाईए मैंने वो टेलीगराम पढ़ा सुपर्टेंडन की तरफ से टेलीगराम था हम लोग तुरंत आदे घंटे के अंदर बादा के लिए निकल यह आठ घं बताया था nah हम को यह सब जहर दे दिये हैं और हमारा इलाज यह गंभीर होके नहीं कराए जिसका नतीज़ा हुआ जहर असर कर गया है मैं बहुत कमजोर हो गया हूँ मेरा पेट बहुत भूल गया है गैस बहुत बन रही है और दो मुझे घबराहट होती है पसीना होता है अ ये सारी जो बाते आप कह रहे हैं, जो सरकार का जेल है, प्रशासन है, उसकी निगरानी में वो जेल में थे, सरकार की जेल है, उसमें वो कैदी थे, तो ये सारे जो आप बातें कह रहे हैं, तो इसके पीछे का कारण क्या है? देखिए हमने पहले भी कहा अब भी बता रहे हैं कि पूरी सरकार और सरकार की मिशिनरी ये लगाई गई है कि किसी भी तरह से मुक्तार को खत्म किया जाए और बिर्जेश सिंग और तिर्भुण सिंग जो बहुत बड़े माफिया डान है उत्तरप्रदेश नहीं राश्टी इस्तर के जो दाउद इबराहीम के भी को अक्यूजड हैं बांबी जेजे हास्पीटल कांड में उनके विरुद एक मुकदमा था जिसमें मुक्तार वादी मुकदमा था 15 जुलाई 2001 को उनके उपर आक्रमण हुआ था उस आक्रमण में इनके गाड़ी में बैठे हुए इनक पर तीन लोगों की मौत हुई थी उस मुकदमे का ट्राइल अब शुरू हो गया है बाईस तेईस साल के बाद तो उसको बचाने के लिए तो एक कोशिश ये किया आगया मिली भगत से सरकार और अपरादियों की सब की उन लोगों ने ये किया कि एक जूटिया मुकदमा दर इसरी कहानी के साथ कि वो जो 2001 में घटना हुई थी वास्तविक्ता यह है कि वो जो उसमें हमलावर मारा गया उसको देखाये गया है कि इसको मुक्तार अंसारी के ड्राइवर और दो-तीन लोग गय थे और बकसर जिले में किसी गाउं में उरहते हैं वहां की निवासी हैं उ दो इंजर्ड विटनेस थे दो मर गय थे नौग इंजर्ड विटनेस थे उनको मुल्जी मना दिया कि गवाही से बाज आ जाएंगे उसके बावजूद गवाही चलती रही कोट ने आडर किया मुक्तार को पेश किया जाए गवाही के लिए अब योजन के गवा के हैसित से वादी मुकदमा पेश किया जाए और गिरिस सची और चिफ सेग्रेटरी तक को पत्र लिखा लेकिन ये लोग नहीं पेश किये बहानाबाजी फोर्ट लबो लुबाब क्या है लबो लबाब बिरजेश सिंग तिर्भोन सिंग को बचाने का मकसद है उनके विरू सारे मुकदम गवाहों को तोड के या खरीत के या धमका के या अभ्योजन की मिली भगत से उनको एक तरफ से क्लीन चिट मिलती चली जा रही है ये एक मुकदमा था जिसमें उन्हें भाय था कि मुक्तारन सारी गवाही करेंगे वो न बिकेंगे न डरेंगे तो पिर्जेश सिंग और ति किन लोगों ने सरकार में बैठे हुए लोग आइडमिस्टेशन में बैठे हुए लोग जेल परशासन में बैठे हुए लोग और बिर्जेश और तिर्भून की टीम के लोग ये सब लोगोंने मिल करके ये घटना अंजाम दिया है डाक्टर ने कहा कि हम लोग इनका एलाज कर रहे हैं तीन डाक्टरों का पैणल है लेकिन जब हमने कहा कौन लोग हैं मिल ले तो हमारे सामने जो दो लोग आए वो फार्मेसिस्ट है और एक जो डाक्टर इंचार थे उनके अमने पूछा कि आप क्या करते हैं है हाप मेडिसिन के आप क्या हैं तो कहा हारनिया वगएर तो हमने कहा कि तो यह मुखतार का इलाज आप ही हेड हो तो आपके समझ से कैसा है तो उन्होंने कहा कि देखिए इनको सरजरी का कोई मामला नहीं है फिर भी हमको इंचार्ज बनाये गया है तो हम जो हो रा हैं तो हमने का मेडिसीन का आप क्या करते हैं कहे हम टेलीफून से अपने मित्र डाक्टरों से सला करके तब दवा देते हैं तो हमने कहा कि अभी क्या इस्थिती है तो कहें देखिये होश में हैं आये थे तो बेहोस थे और हम उमीद कर रहे हैं कि जल्दी दो-तीन दिन में इनको कंट्रोल कर लेंगे हमका अगर कंट्रोल के बाहर हो तो इसको रीफर कर दीजेगा और अगर ये समस्या होगी कि कि किसी बड़े आस्पिटल में भेजेंगे तो खर्च कौन बहन करेगा तो प इस्थिति है कि वो कहते हैं उनको जहर हुआ है मुझसे आज भी कहा है यहीं आस्पिटल में भी कहा है तो उनका ने मैं समझ रहते हुए अगर ऐसी इस्थिति आएगी तो रीफर कर दूँगा हम लोग मिल करके आए अभी रास्ते में थे दो घंटा हुआ बस वहां से चले हुए जब तक बताया गया कि सभी डाक्टरों ने उनको लिख दिया कि ये फिट हैं और वीलचेयर पर बैठा करके जो आदमी अपनी पै से जेल के अंदर डाल दिया गया और मीडिया के मादम से एक खबर चलवाई गए कि मुखतार बिल्कुल फिट हो चुके हैं सारे टेस्ट उनके वो गया है कोई रोग नहीं है अगर कोई रोग नहीं था तो चौविस घंटा बीतने के बाद ऐसा घातक अटेक कैसे आ गया जिसमें उनकी जानी चली गई अगर वो फिट थे और मेडिकल कालेज के नव डाक्टर उनको फिट घोशित कर रहे हैं तो चौविस घंटे के अंदर यह क्या हो गया आप ही के कश्टडी में है responsibility आपकी है वो डाक्टर जो हम से कह रहा है कि हम दो तीन दिन में इनको ठिक कर लेंगे और नहीं तो refer कर देंगे उस डाक्टर से आपने उसी दिन जिस दिन मेरी बात हूँ इसके दो घंटे के बाद लिखवा लिया कि यह फिट है वो डाक्टर जो कह रहा है कि इनको जो समस्या है मेरे विभाग की नहीं है मैं तो सर्जन हूँ खाक के दर्मियान आप में और यहां के जिलाधिकारी में बहुत तुमें में हुआ बहुत जोर जबरदस्ती हुई क्या कुछ कहने की बहुत वो नहीं है वो शायद उन्हें नहीं पता है और वो यहीं कह रही थी कि अब जत्ते लोग मिट्टी दे लिए बस और लोग मिट्टी नहीं देंगे हमने का यह क्यों आप इसके लिए थोड़ी रोक सकते हैं कि कोई अपने धार्मिक जो सिश्टम है अब आप कह सकते हैं क्या किसी का शौव अगर दास अंसकार में जा रहा है एक बार हुआ है जब यहां करोना लगा था तब भी ऐसा थोड़ी था कि लोग खुद से ही भीड़ दे के नहीं जाते थे डर गय थे घर के परिवार के लाश और जनाजे को लोग जलाते नहीं थे इसे ही परवा करके जल परवा भाग जाते थे और जैसी भी से गड़ा खुद पिर आपने क्या था मैंने का ये कोई उलंगन नहीं है इसकी परमीशन की अवशक्ता नहीं है हम उनके परिजन है और उनकी मिट्टी हुई है तो मिट्टी देने के लिए दूर दरास से जो हमारे रिष्टे नते अजीज कारीब सबाय हुए हैं वो एक लोग प्रिया आदमी थे हमारा परिवार एक बहुत पुराना एतिहासिक परिवार है मुखतार अंसारी की इस असवभाविक मौत से जो कहीं न कहीं मिली भगत से सबके हुई है तो इस घटना से लोगों में कितना आक्रोश है इसका अंदाजा तो आप कहीं भी साज देख लीजिए तो तू तू मैमें एक तरीके से नोक जोक हुई नमक कहना था कि आचार संगिता लागू है दफा़ 24 लागू है परमीशन लेना चाहिए हम का यार मुर्दा दफन करने और मुर्दा जलाने शोयात्रा निकालने या जनाज़ा ले जाके नम जनाजे की नमाज पढ़ने इसके लिए यह मैं नहीं समझता कि को सायोग किया है जिस तरह से भी लोगों ने चाहा उस तरह से सब कुछ किया है इड़ बहुत थी इसी से तो ऊपर से डांट पड़ रही थी कि अत्ते लोग आये कैसे तो अब उसके लिए हम क्या कर सकते हैं आप बताइए जो जहां सुन रहा वो चल दे रहा है उसकी सहनभूती मुखतारन सारी और उनके परिवार के परती है कि इन लोगों के साथ बड़ा अन्याय हुआ है अब आप घुरुप तडप करके उसको रोक दीजिए सारी रात कल से पूरे चप्पे चप्पे पर रोका गया है अब लोग आ रहे हम तो कोई को बुलाने नहीं हमसे तो जिन ल जाजी आई है तो लोगों में उत्सुकता थी गये हैं लोग हम समझते हैं कि पचीस बीस परसेंट लोग मिट्टी दे पाए हैं असी परसेंट लोग तो बिना मिट्टी दिये अभी लाट गये हैं एक सवाल आखरी है कि दस बीस परसेंट भी लोग जो आए हुए हैं कहां कहां से आए हुए हैं उनको घुरुप तड़प से भगा दिया जाए तो ये मनासिब नहीं है नाजाएज है उस सरकार या सरकार की मनशा के अनुसार कोई परशासनी का अधिकारी भी ऐसा करता है तो वो देश के कानू नसर मिधान के खिलाफ है ये पहले ऐसी सरकार है और पहले ऐसी सरकार के कुछ आइसे अधिकारी आइसे समच के उनके समर्थक हैं जो जिस कारवाई को आम जनता में घेना की दिरिश्ट से देखा जा रहा उस कारवाई को अपनी उपलबधी मानते हैं खामयादा भुगतते ये बुल्डोजर लेके किसी का घर गिरा दे, स्कूल गिरा दे, अस्पताल गिरा दे, जंग जमीन कुर्क कर दे, नजाइस तरीके से जूटे मुकदमें फसा दे, खूब धेडोरा पीठे, बुल्डोजर, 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 नाम रखने बाबा बुल्डोजर, स साथ विदान सभा की सीटे हैं, शुन्य मिली थी, भाजपा के खाते में शुन्य, अगर आँख नहीं खुली है, तो इस लोक सभा के चुनाओं में अहंकार तो देखिए, कंश को भी अहंकार था, जो उसने ये तरीका बना लिया था कि जो उसका विरोध करेगा, मतुरा का रा उसने अपने बाप को, जिन्होंने उसके गलत नीतियों और उसकी जातियों का विरोध किया, तो उसने पिता को जेल में डाल दिया था, लेकिन आखिर उसकी सत्ता का और उसका भी अंथुआ, तो जब तक कोई कंश वाला नशा किसी के उपर है, तो ये नशा भी उतरेगा, ऐसा थोड़ी है कि नहीं उतरेगा, इसको भी उतरना है, लोकसभा का क्या परिणाम होगा गाजीपूर में? कि मुक्तार को जेल में जहर दिया गया, मुक्तार ने खुद अपने वकील के जरिये पत्र दिया, उनके वकील ने कोट में वो दर्खास डाली, उसके बाद कोट की तरफ से डायरिक्शन भी हुआ, हमने उन्नीस तारिख की बात है, हमने बीस तारिख को सुपरेटेंडन्ट जेल से बात किया, उन्ने कहा कि हाँ तबियत उनकी खराब है, लेकिन हमने कॉल किया था, हमारे अस्पताल के डाक्टर ने कहा था कि बाहर के डाक्टर बुलाए जाए, तो हमने कॉल कर लिया था, बाहर के दो डाक्टर आये थे, और आज ही मैं उनके बैरिक में उनके सामने डाक्टरों को, और उनको कर दिया हूँ, टेस्ट शुरू हो गया है, और दवा भी शुरू हो जाई है, हमारे उनके बीच में जो बात हुई, वो रिकार्ट पर है, आज भी हमारे पास है, साक्ष के रूप में, मैंने उनसे खोल के ये बात कही, कि डाक्ट साब, अरे सुपरेटरन साब, आप इट्विनान दिला रहें कि दो डाक्टर और आ गये हैं, और जेल वाला भी डाक्टर है, सब लोग इलाज कर रहे हैं, लेकिन हमें सूचना मिली है कि उनको जहर दिया गया है, खाने में, और इससे पहले भी उनके साथ ऐसा हुआ था, तो उनका नहीं ये गलत बात है, हम लोग खाना टेस्ट वोस्ट करके तब देते हैं, हमने का टेस्ट करने के लिए जो लगबख 40 दिन पहले, उनका खाना जो आया था, उसमें जहर था और इन दोनों ने टेस्ट किया और दोनों जहर का खाना खा करके बीमार पड़े, और मुझे मालूम है कि ये बंदीर एक छक और डिप्टी जेलर जो मुक्तार के बारिक के लिए था, ये दवा इलाज से ठी नहीं हुए, इनको मेडिकल कालेज में भरती कराया गया, जहां उनका कई दिनों तक हिलाज हुआ, तो उन्होंने एकसेप्ट किया है, हाँ ऐसा हुआ था, लेकिन सब का टेस्ट कराया गया, तो किसी की रिपोर्ट आई कि फूट बाइजनिंग है, किसी का रिपोर्ट आई अग्तार ने ये सारी बाते हमको फून से बताई थी, तब ही हमने सुपर्टेनर से कहा, तो उन्होंने हम से कहा कि देखिया हमने अब जो शुरू किया है, बाहरी डाक्टर भी आ गया, वो ठीक हो जाएंगे, ये बीस तारीक के बात है, उन्निस को उनको जहर दिया गया था बीस के बाद 21, 22, 23, 24, 25 तक कोई माकूल इलाज नहीं हुआ, 26 को हालत बिलकुल खराब हो गई, तब इन लोगों ने, खुछ सुपर्टेनर्ट से मेरी बात हुई है, उसका भी रेकार्ड मेरे पास है, दो बज़े रात में जेल सुपर्टेनर्ट ने, डाक्टरों के एडव के डाक्टरों ने, उनकी गंभीर इस्थिती को देख करके, तुरंत आईस्यू में उनको अड्मिट किया, उनकी गहन परिक्षण हुए, इलाज शुरू हुआ, हम लोगों को एक टेलीग्राम भेजा उन्होंने, हमारे मुहमदाबाद ठाने पे, यहां से पुलिस के लोग है, उनका मुखतार साफ बहुत सक्त बीमार है, यह टेलीग्राम है, और आप ततकाल बांदा मिडिकल कालिज जाईए, मैंने वो टेलीग्राम पढ़ा, सुपर्टेंडन की तरफ से टेलीग्राम था, हम लोग तुरंत आदे घंटे के अंदर बादा के लिए निकल लिए, आ हम को यह सब जहर दे दिये हैं, और हमारा इलाज यह गंभीर होके नहीं कराए, जिसका नतीजा हुआ, जहर असर कर गया है, मैं बहुत कमजोर हो गया हूं, मेरा पेट बहुत भूल गया है, गैस बहुत बन रही है, और मुझे घबराहट होती है, पसीना होता है, अपनी तक जह रहे हैं, जो सरकार का जेल है, प्रशासन है, उसकी निगरानी में वो जेल में थे, सरकार की जेल है, उसमें वो कैदी थे, तो यह सारे जो आप बातें कह रहे हैं, तो इसके पीछे का कारण क्या है? देखिए हमने पहले भी कहा, अब भी बता रहे हैं कि पूरी सरकार और सरकार की मिशिनरी, ये लगाई गई है कि किसी भी तरह से मुक्तार को खत्म किया जाए, और बिर्जेश सिंग और तिर्भून सिंग जो बहुत बड़े माफिया डान है, उत्तर प्रदेश नहीं, पंदरह जुलाई 2001 को उनके उपर आक्रमण हुआ था, उस आक्रमण में इनके गाड़ी में बैठे हुए इनके गनर और रुस्ता मुर्फ बाबू मारा गया था, और हमलावरों की तरफ से भी एक व्यक्ति जो बचाओं में की गई जवाबी फाइरिंग में मारा गया था, म मिली भगत से सरकार और अपरादियों की सबकी, उन लोगों ने ये किया कि एक जूटिया मुकदमा दर्ज कराया गया, एक घटना का दूसरा मुकदमा, दूसरी कहानी के साथ, कि वो जो 2001 में घटना हुई थी, वास्तविक्ता ये है कि वो जो उसमें हमलावर मारा गया, उस उसको देखाये गया है कि इसको मुक्तार अंसारी के ड्राइवर और दो तीन लोग गय थे और बकसर जिले में किसी गाउं में उरहते हैं, वहां की निवासी हैं, उनको उठा लाए थे, ब्रिजेस को बचाने के लिए सब काम किया, और उसमें मुल्जिम सारे गवाहों को ब जा जाएंगे, उसके बावजूद गवाही चलती रही, कोट ने आडर किया मुक्तार को पेश किया जाए गवाही के लिए, अब योजन के गवाह के हैसित से वादी मुकदमा पेश किया जाए, और गिरिस सच्चु चिफ सग्रेटरी तक को पतर लिखा, लेकिन ये लोग न पोड़ के या खरीत के या धमका के या अब योजन की मिली भगत से उनको एक तरफ से क्लीन चिट मिलती चली जा रही है, ये एक मुकदमा था, जिसमें उन्हें भाहे था कि मुक्तारन सारी गवाही करेंगे, वो न बिगेंगे न डरेंगे, तो पिरजेश सिंग और तिरभ परकार में बैठे हुए लोग, आइडमिस्टेशन में बैठे हुए लोग, जेल परशासन में बैठे हुए लोग, और बिरजेश और तिरभुन की टीम के लोग, ये सब लोगोंने मिल करके ये घटना अंजाम दिया है, डाक्टर ने कहा कि हम लोग इनका इलाज कर रहे हैं मेडिसिन के हैं, ये कहें ने हम सर्जन हैं, तो हमने कहा कहें की सर्जरी करते हैं, सर्जन तो आर्थोपेटिक भी होता है, सर्जन तो निरोलोजी में भी है, काडियोलोजी का आप क्या हैं, तो कहें हारनिया वगएरा, तो हमने कहा कि तो ये मुखतार का इलाज आप ही हेड हो तो आपके समझ से कैसा है तो उन्होंने कहा कि देखिए इनको सरजरी का कोई मामला नहीं है फिर भी हमको इंचार्ज बनाए गया है तो हम जो हो रहा तो हमने का मेडिसिन का आप क्या करते हैं कए हम टेली फून से अपने मित्र डाक्टरों से सला करके तब दवा देते हैं तो हमने कहा कि अभी क्या इस्तिती है तो कहें देखिए होश में हैं आये थे तो बेहोश थे और हम उमीद कर रहे हैं कि जल्दी दो-तीन दिन में इनको कंट्रोल कर लेंगे हम का अगर कंट्रोल के बाहर हो तो इसको रीफर कर दीजिएगा और अगर यह समस्या होगी कि कि किसी बड़े आस्पिटल में भेजेंगे तो खर्च कौन बहन करेगा तो परिजन खर्च बहन करने के लिए तयार है मैं लिख के दे दे रहा हूं आप समय रहते रीफर कर दीजिएगा ऐसा नहों कि यहां की दवा से उनको फाइदा भी नहों और इस तरह की इस्थिति है कि वो कहते हैं उनको जहर हुआ है मुझसे आज भी कहा है यहीं आस्पिटल में भी कहा है तो उनका ने मैं समय रहते हुए अगर ऐसी इस्थिति आएगी तो रीफर कर दूगा हम लोग मिल करके आए अभी रास्ते में थे दो घंटा हुआ बस वहां से चले हुए जब तक बताया गया कि सभी डाक्टरों ने उनको लिख दिया कि यह फिट करती में नहीं था उसको फिट घोसिट करके सीधे आई सीउ से जेल के अंदर डाल दिया गया और मीडिया के मादम से यह खबर चलवाई गई कि मुखतार बिल्कुल फिट हो चुके हैं सारे टेस्ट उनके हो गया है कोई रोग नहीं है अगर कोई रोग नहीं था तो 24 घंट बीतने के बाद ऐसा घातक अटेक कैसे आ गया जिसमें उनकी जानी चली गई अगर वो फिट थे और मेडिकल कालेज के नव डाक्टर उनको फिट घोशित कर रहे हैं तो 24 घंटे के अंदर यह क्या हो गया आप ही के कश्टडी में है रिस्पॉंस्विल्टी आपकी है वो ड डाक्टर से आपने उसी दिन जिस दिन मेरी बात हुँ इसके दो घंटे के बाद लिखवा लिया कि यह फिट है वो डाक्टर जो कह रहा कि इनको जो समस्या है मेरे विभाग की नहीं है मैं तो सर्जन हूँ खाक के दरमियान आप में और यहां के जिला धिकारी में बहुत त कि अब जत्ते लोग मिट्टी दे लिए बस और लोग मिट्टी नहीं देंगे हमने का यह क्यों आप इसके लिए थोड़ी रोक सकते हैं कि कोई अपने धार्मिक जो सिश्टम है अब आप कह सकते हैं क्या किसी का शोव अगर दास अंसकार में जा रहा है एक बार हुआ है अब भी ऐसा थोड़ी था कि लोग खुद से ही भीड़ देके नहीं जाते थे डर गय थे घर के परिवार के लाश और जनाजे को लोग जलाते नहीं थे इसे परवाह करके जल परवाह भाग जाते थे और जैसी भी से गड़ा खुद फिर आपने क्या का यह कोई उलंगन नह ही है हम उनके परिजन है और उनकी मिटी हुई है तो मिटी देने के लिए दूर दरास से जो हमारे रिष्टे नाते अजीज कारीब सबाय हुए हैं वो एक लोग प्रिया आदमी थे हमारा परिवार एक बहुत पुराना एतिहासिक परिवार है मुखतार अंसारी की इस के हुई है तो इस घटना से लोगों में कितना आक्रोश है इसका अंदाजा तो आप कहीं भी सहज देख लीजिए फिर वो तू तू मैमें एक तरीके से नोग जोग हुई नै नै तू तू मैमें नोग जोग नहीं उनका कहना था कि आचार संगिता लागू है दफ़ा चवा जाके जनाजे की नमाज पढ़ने इसके लिए मैं नहीं समझता कि कोई पर्मिशन किया वशक्ता है यह हमारे धार्मिक प्रियोजन है और इसको हम कर रहे हैं हम पूरा सायोग कर रहे थे हमने बहुत सायोग किया है जिस तरह से भी लोगों ने चाहा उस तरह से सब कुछ किय है लीड बहुत थी इसी से तो ऊपर से डांट पड़ रही थी कि एत्ते लोग आये कई से तो अब उसके लिए हम क्या कर सकते हैं आप बताइए जो जहां सुन रहा वो चल दे रहा है उसकी सहनभूती मुखतारन सारी उनके परिवार के परती है कि इन लोगों के साथ बड़ा अन्याय हुआ है अब आप घुरुप तडप करके उसको रोक दीजिए सारी रात कल से पूरे चप्पे चप्पे पे रोका गया है अब लोग आ रहे हैं हम तो कोई को बुला ले नहीं हमसे तो जिन लोगों ने पूछा क्या बज़े मिट्टी होगी क्या होगी हमने मनई किया यार की बहुत जादा तीन दिन हो गया एक तो वहां से पुस्माटम लाश आते आते रात में तो डेड़ बज़े आई है तो लो अगर कोई ये चाहता है कि दस बीस परसेंट भी लोग जो आए हुए है कहां कहां से आए हुए हैं उनको घुरुप तलब से भगा दिया जाए तो ये मनासिब नहीं है नाजायज है उस सरकार या सरकार की मनशा के अनुसार कोई परशासनिक आदिकारी भी ऐसा करता है तो देश के कानून सम्मिधान के खिलाफ है ये पहले ऐसी सरकार है और पहले ऐसी सरकार के कुछ आईसे अधिकारी आईसे समच के उनके समर्थक हैं जो जिस कारवाई को आम जंता में घ्रिणा की दिरिश से देखा जा रहा, उस कारवाई को उपनी उपलब्धी मानते हैं, खाम्यादा भुगते हैं, ये बुल्डोजर लेके किसी का घर गिरा दें, स्कूल गिरा दें, अस्पताल गिरा दें, जंग जमीन कुर्क कर दें, नजाइस तरीके से जूटे मुकदमें फसा दें, खूब आया जाए कि ये देखो बुल्डोजर ये है, यही वो है, पड़ाम क्या होता है, गाजीपूर में साथ विदान सभा की सीटे हैं, शुन्य मिली थी, भाजपा के खाते में शुन्य, अगर आँख नहीं खुली है, तो इस लोक सभा के चुनाओं में, अहंकार तो देखिए, कंश को भी अहंकार था, जो उसने ये तरीका बना लिया था कि जो उसका विरोध करेगा, मतुरा का राजा, वो उसको जेल में डाल देगा या माड डालेगा, उसने अपने बाप को, जिन्होंने उसके गलत नीतियों और उसकी जातियों का विरोध किया, तो उसके पिता को जेल में डाल दिया था लेकिन आखिर उसकी सत्ता का और उसका भी अंथुआ तो जब तक कोई कंश वाला नशा किसी के उपर है तो ये नशा भी उतरेगा ऐसा थोड़ी है कि नहीं उतरेगा इसको भी उतरना है 24 में लोकसभा का क्या परिणाम होगा गाजीपूर में? मुख्तार ने खुद अपने वकील के जरीए पत्र दिया उनके वकील ने कोट में वो दर्खास डाली उसके बाद कोट की तरफ से डाइरिक्शन भी हुआ हमने उन्नीस तारीख की बात है हमने बीस तारीख को सुपरेटेंडन जेल से बात किया उन्ने का कि हाँ तबीयत उनकी खराब है लेकिन हमने कॉल किया था हमारे अस्पताल के डाक्टर ने कहा था कि बाहर के डाक्टर बुलाए जाए तो हमने काल कर लिया था बाहर के दो डाक्टर आये थे और आज ही मैं उनके बायरिक में उनके सामने डाक्टरों को और उनको कर दिया हूँ टेस्ट शुरू हो गया है और दवा भी शुरू हो जई है हमारे उनके बीच में जो बात हुई वो रिकाट पर है आज भी हमारे पास है सक्ष के रूप में मैंने उनसे खोल के यह बात कही कि अरे सुप्रेटरेनल साहब आप इत्मिनान दिला रहें कि दो डाक्टर और आ गये हैं और जेल वाला भी डाक्टर है सब लोग इलाज कर रहे हैं लेकिन हमें सूचना मिली है कि उनको जहर दिया गया है खाने में और इससे पहले भी उनको साथ ऐसा हुआ था तो नहीं का नहीं यह गलत बात है हम लोग खाना टेस्ट टोस्ट करके तब देते हैं हमने का टेस्ट करने के लिए जो बंदीर अक्षक लगाया गया था और एक डिप्टी जेलर था जो उनका खाना टेस्ट करके खिलाता था लगबख चालीस दिन पहले उनका खाना जो आया था उसमें जहर था और इन दोनों ने टेस्ट किया और दोनों जहर का खाना खा करके बीमार पड़े और मुझे मालूम है कि ये बंदीर एक च्छक और डिप्टी जेलर जो मुक्तार के बारिक के लिए था ये दवा इलाज से ठीक नहीं हुए इनको मेडिकल कालेज में भरती कराया गया जहां उनका कई दिनों तक इलाज हुआ तो उन्होंने एक्सेप्ट किया है हाँ ऐसा तो किसी की रिपोर्ट आई कि फूट बाइजनिंग है किसी का रिपोर्ट आई कि गैस्टिक का मामला था किसी का कुछ है सबकी एक तरह से रिपोर्ट नहीं आई खाना बनाने वाला बीमार हो रहा खाना पकवाने का सुपर वीजन करने वाला बीमार हो रहा और मुक्तार न यह बीस तारीक के बात है उननीस को उनको जहर दिया गया था बीस के बाद एककईस बाइस तेईस चौबिस पच्चीस तक कोई माकूल इलाज नहीं हुआ छबिस को हालत बिलकुल खराब हो गई तब इन लोगों ने खुद सुपरेटेंट से मेरी बात हुई है उसका भी रेक अनुसार उनको मेडिकल कालेज भेजा मेडिकल कालेज के डाक्टरों ने उनकी गंभीर इस्थिती को देख करके तुरंत आईस्यू में उनको अड्मिट किया उनकी गहन परिक्षण हुए इलाज शुरू हुआ हम लोगों को एक टेलीगराम भेजा उन्होंने हमारे मुक्तार साफ बहुत सक्त बीमार है ये टेलीगराम है और आप तत्काल बांदा मेडिकल कालेज जाईए मैंने वो टेलीगराम पढ़ा सुपर्टेंडन की तरफ से टेलीगराम था हम लोग तुरंत आदे घंटे के अंदर बादा के लिए निकल लिए आठ घंटे का सफर है बांदा पहुंचे मिडकल कालेज गए तो उस समय मुक्तार से जब मुलाकात का मौका मिला तो वो होश मे थे और उन्होंने हमको फिर वही बात कही कि भाया हमने आपको बताया था ना हमको ये सब जहर दे दिये हैं और हमारा इलाज ये गंभीर होके नहीं कराए जिसका नत पसीना होता है अपनी तकलिफें फिर बताए कि कल मैं गिर गया था मुर्चित हो गया था तो जेल के लोगों ने फिर हमको यहां आस्पिटल बेजा है तो ये सारी जो बाते आप कह रहे हैं जो सरकार का जेल है प्रशासन है उसकी निगरानी में वो जेल में थे सरकार की जे अब भी बता रहे हैं कि पूरी सरकार और सरकार की मिशिनरी ये लगाई गई है कि किसी भी तरह से मुक्तार को खत्म किया जाए और बिर्जेश सिंग और तिर्भुवन सिंग जो बहुत बड़े माफिया डान है उत्तर प्रदेश नहीं राश्टी अस्तर के जो दाउद इबर पर आक्रमण हुआ था उस आक्रमण में इनके गाड़ी में बैठे हुए इनके गनर और रुस्ता मुर्फ बाबू मारा गया था और हमलावरों की तरफ से भी एक व्यक्ति जो बचाओं में की गई जवाबी फाइरिंग में मारा गया था मौके पर तीन लोगों की मौत उस मुकदमे का ट्राइल अब शुरू हो गया है बाइस तेईस साल के बाद तो उसको बचाने के लिए तो एक कोशिश ये किया आगया मिली भगत से सरकार और अपरादियों की सबकी उन लोगों ने ये किया कि एक जूट्या मुकदमा दर्ज कराया गया एक घटना का दूसरा मुकदमा दूसरी कहानी के साथ कि वो जो 2001 में घटना हुई थी वास्तविक्ता यह है कि वो जो उसमें हमलावर मारा गया उसको दिखाए गया है कि इसको मुकतार अंसारी के ड्राइवर और दो तीन लोग गये थे और बकसर जिले में किसी गाउं में को उठा लाए थे ब्रिजेस को बचाने के लिए सब काम किया और उसमें मुल्जिम सारे गवाहों को बना लिया गया जो इंजर्ड विटनेस थे नौ लोगों को गोली लगी थी जो इंजर्ड विटनेस थे दो मर गए थे नौ इंजर्ड विटनेस थे उनको मुल्जिम बना द से वादी मुकदमा पेश किया जाए और गिरिस सचू चिफ सेगरेटरी तक को पत्र लिखा लेकिन ये लोग नहीं पेश किये बहाना बाजी फोर्स लबो लुबाब क्या है लबो लबाब बिर्जेश सिंग तिर्भोन सिंग को बचाने का मकसद है उनके विरू सारे मुकदमे गवाहों को तोड के या खरीत के या धमका के या अभ्योजन की मिली भगत से उनको एक तरफ से क्लीन चिट मिलती चली जा रही है ये एक मुकदमा था जिसमें उन्हें भाय था कि मुक्तारन सारी गवाही करेंगे वो न बिकेंगे न डरेंगे तो पिर्जेश सिंग और ति किन लोगोंने ने सरकार में बैठे हुए लोग और बिर्जेश और तिर्भुन की टीम के लोग ये सब लोगोंने मिलकर के घटना अंजाम धिया है डाक्टर ने कहा कि हम लोग इनका इलाज कर रहे हैं तीन डाक्टरों का पैनल है लेकिन जब हमने कहा कौन लोग हैं हम मिल तो हमेरे सामने जो दो लोग आए वह फारमेसिस्ट है और एक जो डाक्टर इंचाज थे उनके हमने पूछा कि आप क्या करते हैं आपशे से हैं तो हमने एक का की सेर्जिरी करते हैं सरजन तो है हार्थूपेटिक भी होता है सरजन तो निरोलोजी में भी है काडियोलोजी का आप क्या है तो क्या हारनिया वगएरे तो हमने कहा कि तो यह मुखतार का इलाज आप ही हेड हो तो आपके समझ से कैसा है तो उन्होंने कहा कि देखिए इनको सरजरी का कोई मामला नहीं है फिर भी हमको इंचार्ज बनाये गया है तो हम जो हो रहा तो हमने का मेडिसिन का आप क्या करते हैं कहें हम टेली फून से अपने मित्र डाक्टरों से सलाह करके तब दवा देते हैं तो हमने कहा कि अभी क्या इस्थिती है तो कहें देखिए होश में हैं आये थे तो बेहोश थे और हम उमीद कर रहे हैं कि जल्दी दो-तीन दिन में इनको कंट्रोल कर लेंगे हम का अगर कंट्रोल के बाहर हो तो इसको रीफर कर दीजिएगा और अगर ये समस्या होगी कि कि इसी बड़े आस्पिटल में भेजेंगे तो खर्च कौन बहंद करेगा तो परिजन खर्च बहंद करने के लिए तयार है मैं लिख के दे दे रहा हूं आप समझ रहते रीफर कर दीजिएगा ऐसा नहों कि यहां की दवा से उनको फाइदा भी नहों और इस तरह की इस्थिति है कि वो कहते हैं उनको जहर हुआ है मुझसे आज भी कहा है यहीं आस्पिटल में भी कहा है तो उनका ने मैं समझ रहते हुए अगर ऐसी इस्थिति आएगी तो रीफर कर दूँगा हम लोग मील करके आए अभी रास्ते ही में थे दो घंटा हुआ बस वहां से चले हुए जब तक बताया गया कि सभी डाक्टरों ने उनको लिख दिया कि यह फिट हैं और वील चेयर पे बैठा करके जो आदमी अपनी पैनों पे खड़े होने की इस्तिति में नहीं था जो अपने दम पर बेड़ पे बैठने की इस्तिति में नहीं था उसको फिट घोसिट करके सीधे आई सीउ से जेल के अंदर डाल दिया गया और मीडिया के माद्यम से एक खबर चलवाई गई कि मुक्तार बिलकुल फिट हो जिसमें उनकी जानी चली गई अगर वो फिट थे और मेडिकल कालेज के नव डाक्टर उनको फिट घोशित कर रहे हैं तो 24 घंटे के अंदर ये क्या हो गया आप ही के कश्टडी में है रिस्पॉंसविल्टी आपकी है वो डाक्टर जो हम से कह रहा है कि हम दो तीन दिन में इनको ठीक कर लेंगे नहीं तो रिफर कर देंगे उस डाक्टर से आपने उसी दिन जिस दिन मेरी बात हुँ इसके दो घंटे के बाद लिखवा लिया कि ये फिट है वो डाक्टर जो कह रहा है कि इनको जो समस्या है मेरे विभाग की नहीं है मैं तो सर्जन हूँ खाक के दरमियान आप में और यहां के जिलाधिकारी में बहुत तूमे में हुआ बहुत जोर जबर दस्ती हुई क्या कुछ कहने की बहुत वह नहीं है वो शायद उन्हें नहीं पता है और वो यहीं कह रही थी कि अब जत्ते लोग मिट्टी दे लिए बस और लोग मिट्ट ही नहीं देंगे हमने का यह क्यों आप इसके लिए थोड़ी रोख सकते हैं कि कोई अपने धार्मिक जो सिश्टम है अब आप कह सकते हैं क्या किसी का शौव अगर दास अंसकार में जा रहा है एक बार हुआ है जब यहां करोना लगा था तब भी ऐसा थोड़ी था कि लोग खुद से ही भीड देके नहीं जाते थे डर गये घर के परिवार के लाश हो जनाजे को लोग जलाते नहीं थे इसे ही परवाह करके जल परवाह भाग जाते थे और जैसी भी से गड़ा खुद पिर आपने क्या का था मैंने का ये कोई उलंगन नहीं है इसकी पर्मीशन की अवशक्ता नहीं है हम उनके परिजन है और उनकी मिट्टी हुई है तो मिट्टी देने के लिए दूर दरास से जो हमारे रिष्टे नते अजीज कारीब सबाय हुए है वो एक लोक प्रिया आदमी थे हमारा परिवार एक बहुत पुराना एतिहासिक परिवार है मुखतार अंसारी की इस असवभाविक मौत से जो कहीं न कहीं मिली भगत से सबके हुई है तो इस घटना से लोगों में कितना आक्रोश है इसका अंदाजा तो आप कहीं भी साज देख लीजिए तो तू तू मैं में एक तरीके से न ने ने तू में नोक जोक नहीं उनका कहना था कि आचार संग्टा लागो है डफा24 लागो है पर्मीशन लेना चाहिए हम का यार मुर्दा दफन करने, मुर्दा जलाने, शवयात्रा निकालने या जनाज़ा ले जाके जनाज़े की नमज पढ़ने, इसके लिए मैं नही नह योग किया है जिस तरह से भी लोगों ने चाहा उस तरह से सब कुछ किया है जीड बहुत थी इसी से तो उपर से डाट पड़ रही थी कि एत्ते लोग आये कैसे तो अब उसके लिए हम क्या कर सकते हैं आप बताइए जो जहां सुन रहा वो चल दे रहा है उसकी सहनभूती मु लोक दीजिये सारी रात कल से पूरे चप्पे चप्पे पर रोका गया है अब लोग आ रहे हैं हम तो कोई को बुला ले नहीं हमसे तो जिन लोगों ने पूछा क्या बज़े मिट्टी होगी क्या होगी हमने मनाई किया यार की बहुत जादा तीन दिन हो गया एक तो वहां स से पुस्माटम लाश आते आते रात में तो डेड़ बज़े आई है तो लोगों में उच्छुकता थी गये हैं लोग हम समझते हैं कि पचीस बीस परसेंट लोग मिट्टी दे पाए हैं असी परसेंट लोग तो बिना मिट्टी दिये अभी लवड गये हैं एक सवाल आखरी कोई ये चाहता है कि दस बीस परसेंट भी लोग जो आए हुए हैं कहां कहां से आए हुए हैं उनको घुरुप तड़प से भगा दिया जाए तो ये मनासिब नहीं है नाजाएज है उस सरकार या सरकार की मनशा के अनुसार कोई परशासनी का अधिकारी भी ऐसा करता है तो वो देश के कानून और सम्मिधान के खिलाफ है ये पहले ऐसी सरकार है और पहली ऐसी सरकार के कुछ आइसे अधिकारी आइसे समझ के उनके समर्तक हैं जो जिस कारवाई को आम जनता में घेड़ना की दृष्ट से देखा जा रहा है उस कारवाई को उपनी उपलबधी मानत विअनों शुक्ते कि अगुदिन पैदिन यूfert ञेंखर सब्सक्राइब seem जोमादिन RED पारेंasब। लेंगे MPARA न जमीन कुछ के जूटे मकादमें में फसादें 171 फ़ी पर द्रृजे में मगदर पील्ध से ऊटवर घृत पड़ाम क्या होता है गाजीपूर में साथ विधान सभा की सीटे हैं शुन्य मिली थी भाजपा के खाते में शुन्य अगर आँख नहीं खुली है तो इस लोग सभा के चुनाओं में अहंकार तो देखिए कंश को भी अहंकार था जो उसने यह तरीका बना लिया था कि जो उसका विरोध करेगा मत्हुरा का राजा वो उसको जेल में डाल देगा या माड डालेगा उसने अपने बाप को जिन्होंने उसके गलत नीतियों और उसकी जातियों का विरोध किया तो उसके पिता को जेल में डाल दिया था लेकिन आखिर उसकी सत्ता का और उसका भी अंथुआ तो जब तक कोई कंश वाला नशा किसी के उपर है तो ये नशा भी उतरेगा ऐसा थोड़ी है कि नहीं उतरेगा इसको भी उतरना है लोकसभा का क्या परिणाम होगा गाजीपूर में जो 37 भाजपा के लोग जानते हैं सूची आई थी 195 आदमी की घुशना आई थी कि 400 सीड जीतेंगे उतर परदेश में सूची आई थी एक क्यावन लोगों की और घुशना कर दी थी कि 80 सीड जीत रहे और अभी तक नाम बताने की स्थिती में नहीं है कि गाजीपूर बलिया में कौन चुनाव लड़ेगा मेरे पास पोखता सुबूत है कि मुख्तार को जेल में जहर दिया गया मुख्तार ने खुद अपने वकील के जरीये पत्र दिया उनके वकील ने कोट में गुदर खास डाली उसके बाद कोट की तरफ से डायरिक्शन भी हुआ हमने 19 तारिख की बात है हमने 20 तारिख को सुपरेटेंड जेल से बात किया उन्होंने का कि हाँ तबीत उनकी खराब है लेकिन हमने कॉल किया था हमरे अस्पताल के डाक्टर ने का था कि बाहर के डाक्टर बुलाए जाए तो हमने काल कर लिया था, बाहर के दो डाक्टर आये थे और आज ही मैं उनके बाइरिक में उनके सामने डाक्टरों को और उनको कर दिया हूँ, टेस्ट शुरू हो गया है और दवा भी शुरू हो जई है हमारे उनके बीच में जो बात हुई वो रिकार्ट पर है आज भी हमारे पास है सक्ष के रूप में मैंने उनसे खोल के ये बात कही कि डक्साब अरे सुप्रिटेनल साहब आप इत्मिनान दिला रहें कि दो डाक्टर और आ गये हैं और जेल वाला भी डाक्टर है सब लोग इलाज कर रहे हैं लेकिन हमें सूचना मिली है कि उनको जहर दिया गया है खाने में और इससे पहले भी उनके साथ ऐसा हुआ था तो उनका नहीं यह गलत बात है हम लोग खाना टेश्ट टोस्ट करके तब देते हैं हमने का टेश्ट करने के लिए जो बंधी रक्षक लगाया गया था और एक डिप्टी जेलर था जो उनका खाना टेश्ट करके खिलाता था लगबख चालीस दिन पहले उनका खाना जो आया था उसमें जहर था और इन दोनों ने टेश्ट किया और दोनों जहर का खाना खा करके बीमार पड़े और मुझे मालूम है कि यह बंधीर एक च्छक और डिप्टी जेलर जो मुक्तार के बारिक के लिए था ये दवा इलाज से ठीक नहीं हुए इनको मेडिकल कालेज में भरती कराया गया जहां उनका कई दिनों तक इलाज हुआ तो उन्होंने एकसेप्ट किया है हाँ ऐसा हुआ था लेकिन सब का टेस्ट कराया गया तो किसी की रिपोर्ट आई कि फूट बाइजनिंग है किसी का रिपोर्ट आई कि गैस्टिक का मामला था किसी का कुछ है सबकी एक तरसे रिपोर्ट नहीं आई खाना बनाने वाला बीमार हो रहा, खाना चखने वाला बीमार हो रहा, खाना पकवाने का सुपर वीजन करने वाला बीमार हो रहा और मुगतार ने ये सारी बाते हमको फून से बताई थी, तब ही हमने सुपर टेरिनर से कहा तो उन्होंने हम से कहा कि देखिया हमने अब जो शुरू किया है बाहरी डाक्टर भी आ गया वो ठीक हो जाएंगे ये बीस तारीक के बात है 19 को उनको जहर दिया गया था 20 के बाद 21, 22, 23, 24, 25 तक कोई माकूल इलाज नहीं हुआ 26 को हालत बिलकुल खराब हो गई तब इन लोगों ने खुछ सुपरेटेंट से मेरी बात हुई है उसका भी रेकार्ड मेरे पास है दो बज़े रात में जेल सुपरेटेंट ने डाक्टरों के एडवाईज के आज़ुसार उनको मेडिकल कालेज भेजा मेडिकल कालेज के डाक्टरों ने उनकी गंभीर इस्थिती को देख करके तुरंत आईस्यू में उनको अड्मिट किया उनकी गहन परिक्षण हुए इलाज शुरू हुआ हम लोगों को एक टेलीग्राम भेजा उन्होंने हमारे मुहमदाबाद थाने पे यहां से पुलिस के लोग आए उनका मुखतार साथ बहुत सक्त बीमार है यह टेलीग्राम है और आप ततकाल बांदा मेडिकल कालेज जाईए मैंने वो टेलीग्राम पढ़ा सुपर्टेंडन की तरफ से टेलीग्राम था हम लोग तुरंत आदे घंटे के अंदर बांदा के लिए निकल लिए आठ घंटे का सफर है बांदा पहुंचे मेडिकल कालेज गए तो उस समय मुखतार से जब मुलाकात का मौका मिला तो वो हो जिजा हुआ जहर असर कर गया है मैं बहुत कमजोर हो गया हूँ मेरा पेट बहुत भूल गया है गैस बहुत बन रही है और कि मुझे घबराहट होती है पसीना होता है अपनी तकलीफें फिर बताए कि कल मैं गिर गया था मुर्चित हो गया था तो जेल के लोगों ने फिर हमको यहां आस्पिटल बेजा है यह सारी जो बाते आप कह रहे हैं जो सरकार का जेल है प्रशासन है उसकी निगरानी में वो जेल में थे सरकार की जेल है उसमें वो कैन्दी थे तो ये सारे जो आप बातें कह रहे हैं तो इसके पीछे का कारण क्या है देखिए हमने पहले भी कहा अब भी बता रहे हैं कि पूरी सरकार और सरकार की मिशिनरी ये लगाई गई है कि किसी भी तरह से मुखतार को खत्म किया जाए बांबी जेजे हास्पीटल कांड में उनके विरुद एक मुकदमा था जिसमें मुक्तार वादी मुकदमा था 15 जुलाई 2001 को उनके उपर आक्रमण हुआ था उस आक्रमण में इनके गारी में बैठे हुए इनके गनर और रुस्ता मुर्फ बाबू मारा गया था और हमलावरों की तरफ से भी एक व्यक्ती जो बचाओं में की गई जवाबी फाइरिंग में मारा गया था मौके पे तीन लोगों की मौत हुई थी उस मुकदमे का ट्राइल अब शुरू हो गया है 22-23 साल के बाद तो उसको बचाने के लिए तो एक कोशिश ये किया गया मिली भगत से सरकार और अपरादियों की सबकी उन लोगों ने ये किया कि एक जूटिया मुकदमा दर्ज कराये गया एक घटना का दूसरा मुकदमा दूसरी कहानी के साथ कि वो जो 2001 में घटना हुई थी वास्तविक्ता यह है कि वो जो उसमें हमलावर मारा गया उसको दिखाये गया है कि इसको मुक्तार अंसारी के ड्राइवर और दो-तीन लोग गय थे और बकसर जिले में किसी गाउं में रहते हैं वहां की निवासी हैं उनको उठा लाए थे ब्रिजेस को बचाने के लिए सब काम किया और उसमें मुल्जिम सारे गवाहों को बना लिया गया जो इंजड विटनेस थे नौ लोगों को गोली लगी थी जो इंजड विटनेस थे दो मर गय थे नौ इंजड विटने के लिए अब योजन के गवा के हैसित से वादी मुकदमा पेश किया जाए और गिरिश सच्छी और चिफ सेग्रेटरी तक को पत्र लिखा लेकिन ये लोग नहीं पेश किये बहाना बाजी फोर्स लबो लबाब क्या है लबो लबाब बिजेश सिंग तिर्भोन सिंग को बचा मिलती चली जा रही है ये एक मुकदमा था जिसमें उन्हें भाय था कि मुक्तारन सारी गवाही करेंगे वो न बिकेंगे न डरेंगे तो बिर्जेश सिंग और तिर्भोन सिंग को बचाने का सपना पूरा नहीं हो पाएगा और इसलिए उन लोगों ने एक सूनियोजित बैठे हुए लोग अड्मिस्टेशन में बैठे हुए लोग जेल परशासन में बैठे हुए लोग और बिर्जेश और तिर्भोन की टीम के लोग ये सब लोग उने मिल करके घटना अंजाम दिया है डाक्टर ने कहा कि हम लोग इनका एलाज कर रहे हैं तीन डाक्टरों का पैनल है लेकिन जब हमने कहा कौन लोग हैं हम मिल लें तो हमारे सामने जो दो लोग आए वो फार्मेसिस्ट थे और एक जो डाक्टर इंचार्ज थे उनके हमने पूछा कि आप क्या करते हैं आप मेडिसिन के हैं यह कहने हम सर्जन हैं तो हमने का है कि सर्जरी करते हैं तो नियुरोलोजी में भी है काडियोलोजी का आप क्या है तो कहा हारनिया वगएर तो हमने कहा कि तो यह मुख्तार का इलाज आप ही हेड हो तो आपके समझ से कैसा है तो उन्होंने कहा कि देखिए इनको सरजरी का कोई मामला नहीं है फिर भी हम को इंचार्ज बनाए गया है तो हम जो हो रहा है तो हमने कहा कि मेडिसिन का आप क्या करते हैं कहे हम टेलीफोन से अपने मित्र डाक्टरों से सला कर के तब दवा देते हैं तो हमने कहा कि अभी क्या इस्थिति है तो कहें देखिए होश में हैं आये थे तो बेहोश थे और हम उमीद कर रहे हैं कि जल्दी दो-तीन दिन में इनको कंट्रोल कर लेंगे हमका अगर कंट्रोल के बाहर हो तो इसको रीफर कर दीजेगा और अगर ये समस्या होगी कि कि किसी नहों कि यहां की दवा से उनको फाइदा भी नहों और इस तरह की इस्थिति है कि वो कहते हैं उनको जहर हुआ है मुझसे आज भी कहा है यहीं आस्पिटल में भी कहा है तो उनका ने मैं समय रहते हुए अगर ऐसी इस्थिति आएगी तो रीफर कर दूँगा हम लोग मिल करके आए अभी रास्ते में थे दो घंटा हुआ बस वहां से चले हुए जब तक बताया गया कि सभी डाक्टरों ने उनको लिख दिया कि यह फिट हैं और वीलचेयर पर बैठा करके जो आदमी अपनी पै जेल के अंदर डाल दिया गया और मीडिया के माद्यम से एक खबर चलवाई गई कि मुक्तार बिल्कुल फिट हो चुके हैं सारे टेस्ट उनके वो गया है कोई रोग नहीं है अगर कोई रोग नहीं था तो 24 घंटा बीतने के बाद ऐसा घातक अटेक कैसे आ गया जिसमें उनकी जानी चली गई अगर वो फिट थे और मेडिकल कालेज के नव डाक्टर उनको फिट घोशित कर रहे हैं तो 24 घंटे के अंदर ये क्या हो गया आप ही के कश्टडी में है रिस्पॉंसेविल्टी आपकी है वो डाक्टर जो हमसे का रहा है कि हम दो-तीन दिन में इनको ठीक कर लेंगे नहीं तो रिफर कर लेंगे उस डाक्टर से आपने उसी दिन जिस दिन मेरी बात हुए उसके दो घंटे के बाद लिखवा लिया कि ये फिट है वो डाक्टर जो कह रहा है कि इनको जो समस्या है मेरे विभाग की नहीं है मैं तो सर्जन हूँ खाक के दर्मियान आप में और यहां के जिलाधिकारी में बहुत तूतुमे में हुआ बहुत जोर जबरदस्ती हुई क्या कुछ कहने की बहुत वो नहीं है वो शायद उन्हें नहीं पता है और वो यहीं कह रही थी कि अब जत्ते लोग मिट्टी दे लिए बस और लोग मिट्टी नहीं देंगे हमने का यह क्यों आप इसके लिए थोड़ी रोख सकते हैं कि कोई अपने धार्मिक जो सिश्टम है अब आप कह सकते हैं क्या किसी का शौव अगर दास अंसकार में जा रहा है एक बार हुआ है जब यहां करोना लगा था तब भी ऐसा थोड़ी था कि लोग खुद से ही भीड़ देके नहीं जाते थे डर गए थे घर के परिवार के लाश और जनाजे को लोग जलाते नहीं थे इसे ही परवाह करके जल परवाह भाग जाते थे और जैसी भी से गड़ा खुद फिर आपने क्या का मैंने का ये कोई उलंगन नहीं है इसकी परमीशन की अवशक्ता नहीं है हम उनके परिजन है और उनकी मिट्टी हुई है तो मिट्टी देने के लिए दूर दरास से जो हमारे रिष्टे नते अजीज कारीब सबाय हुए हैं वो एक लोग प्रिया आदमी थे हमारा परिवार एक बहुत पुराना एतिहासिक परिवार है मुखतार अंसारी की इस असवभाविक मौत से जो कहीं न कहीं मिली भगत से सबके हुई है तो इस घटना से लोगों में कितना आक्रोश है इसका अंदाजा तो आप कहीं भी साज देख लीजे तो तू तू मैं में एक तरीके से जोख हुई नै नै तू तू मैं में नोग जोक नहीं उनका कहना था कि आचार संगिता लागु है नफावलीस लागु है परमीशन लेना चाहिए हमका यार मूरदा दफन करने मूरदा जलाने शवयात्रा निकालने या जनाज़ा ले जाके जनाज़े मैं नमाज़े की किया है जिस तरह से भी लोगों ने चाहा उस तरह से सब कुछ किया है इड़ बहुत थी इसी से तो उपर से डाट पड़ रही थी कि एत्ते लोग आये कैसे तो अब उसके लिए हम क्या कर सकते हैं आप बताइए जो जहां सुन रहा वो चल दे रहा है उसकी सहनभूती मुखता करन सारी और उनके परिवार के परती है कि इन लोगों के साथ बड़ा अन्याय हुआ है अब आप घुरुप तडप करके उसको रोक दीजिए सारी रात कल से पूरे चपे चपे पे रोका गया है अब लोग आ रहे हैं हम तो कोई को बुलाने नहीं हमसे तो जिन लोगों ने पूछा के बज़े मिट्टी होगी क्या होगी हमने मनाई किया यार की बहुत जादा तीन दिन हो गया एक तो वहां से पुस्माटम लाश आते आते रात में तो डेड़ बज़े आई है तो लोगों में उत्सुकता थी गए हैं लोग हम समझते हैं कि पचीस बीस परसेंट ल तो जो आए हुए हैं कहां कहां से आए हुए हैं उनको घुरुप तड़प से भगा दिया जाए तो ये मनासिब नहीं है नाजाएज है उस सरकार या सरकार की मनशा के अनुसार कोई परशासनी का अधिकारी भी ऐसा करता है तो वो देश के कानून और सम्मिधान के खिलाफ है ये पहले ऐसी सरकार है और पहले ऐसी सरकार के कुछ आएसे अधिकारी और ऐसे समझ के उनके समर्थक हैं जो जिस कारवाई को आम जनता में घेना की दिरिश्ट से देखा जा रहा उस कारवाई को उपनी उपलब्धी मानते हैं खाम्यादा भुगतते हैं ये समीन कुर्क कर दें नजाइस तरीके से जूटे मुकदमें फसा दें खूब धेडोरा पीठे बुल्डोजर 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 नाम रखने बाबा बुल्डोजर सभा अस्थर पर बुल्डोजर खड़ा करके लोगों को दराया जाए कि ये देखो बुल्डोजर यह है यही वो है पड़ाम क्या होता है गाजीपूर में साथ विदान सभा की सीटे हैं शुन्य मिली थी भाजपा के खाते में शुन्य अगर आँख नहीं खुली है तो इस लोग सभा के चुनाओं में अहंकार तो देखिए कंश को भी अहंकार था जो उसने यह तरीका बना लिया था कि जो उसका विरोध करेगा मत्वरा का राजा वो उसको जेल में डाल देगा या माड डालेगा उसने अपने बाप को जिनों ने उसके गलत नीतियों और उसकी जातियों का विरोथ किया तो उसने पिता को जेल में डाल दिया था लेकिन आखिर उसकी सत्ता का और उसका भी अंथुआ तो जब तक कोई कंश वाला नशा किसी के उपर है तो ये नशा भी उतरेगा ऐसा थोड़ी है कि नहीं उतरेगा इसको भी उतरना है लोगसभा का क्या परिणाम होगा गाजीपूर में? जोती सास भाजपा के लोग जानते हैं सूची आई थी एक सो पन्चानवे आदमी की घुशना आई थी कि चार सो सीड़ जीतेंगे उत्तर प्रदेश में सूची आई थी एक क्यावन लोगों की और घुशना कर दी थी कि 80 सीड़ जीत रहे और अभी तक नाम बताने की स्थिती में नहीं है कि गाजीपूर बलिया में कौन चुनाव लड़ेगा मेरे पास पोखता सुबूत है कि मुक्तार को जेल में जहर दिया गया मुक्तार ने खुद अपने वकील के जरिये पत्र दिया उनके वकील ने कोट में वो दर्खास डाली उसके बाद कोट की तरफ से डाइरिक्शन भी हुआ हमने उन्नीस तारीख की बात है हमने बीस तारीख को सुपरेटेंडन्ट जेल से बात किया उन्ने कहा कि हाँ तबीयत उनकी खराब है लेकिन हमने कॉल किया था हमरे अस्पताल के डाक्टर ने कहा था कि बाहर के डाक्टर बुलाए जाए तो हमने कॉल कर लिया था बाहर के दो डाक्टर आये थे और आज ही मैं उनके बायरिक में उनके सामने डाक्टरों को और उनको कर दिया हूँ टेस्ट शुरू हो गया है और दवा भी शुरू हो जई है हमारे उनके बीच में जो बात हुई वो रिकार्ट पर है आज भी हमारे पास है साक्ष के रूप में मैंने उनसे खोल के ये बात कही कि डाक्ट साब अरे सुपरिटेनल साब आप इट्विनान दिला रहें कि दो डाक्टर और आ गये हैं और जेल वाला भी डाक्टर है सब लोग इलाज कर रहे हैं लेकिन हमें सूचना मिली है कि उनको जहर दिया गया है खाने में और इससे पहले भी उनके साथ हैसा हुआ था तो उनका नहीं यह गलत बात है हम लोग खाना टेश्ट टोस्ट करके तब देते हैं हमने का टेश्ट करने के लिए जो बंधी रक्षक लगाया गया था और एक डिप्टी जेलर था जो उनका खाना टेश्ट करके बीमार पड़े और मुझे मालूम है कि यह बंधी रक्षक और डिप्टी जेलर जो मुक्तार के बारिक के लिए था यह दवा इलाज से ठीक नहीं हुए इनको मेडिकल कालेज में भरती कराया गया जहां उनका कई दिनों तक इलाज हुआ तो उन्होंने एकसेप्ट किया है हाँ ऐसा हुआ था लेकिन सबका टेस्ट कराया गया तो किसी की रिपोर्ट आई कि फूट बाइजनिंग है किसी का रिपोर्ट आई कि गैस्टिक का मामल हो रहा है और मुख्तार ने ये सारी बाते हमको फून से बताई थी तब ही हमने सूपर ट्रेनर से कहा तो उन्होंने हम से कहा कि देखिया हमने अब जो शुरू किया है बाहरी डाक्टर भी आ वो ठीक हो जाएंगे ये 20 तारीक के बात है 19 को उनको जहर दिया गया था 20 के बाद 21, 22, 23, 24, 25 तक कोई माकूल इलाज नहीं हुआ 26 को हालत बिलकुल खराब हो गई तब इन लोगों ने खुद सुपरेटेंडेंट से मेरी बात हुई है उसका भी रेकार्ड मेरे पास है दो बज़े रात में जेल सुपरेटेंडेंट ने डाक्टरों के एडवाईज के आदुसाद उनको मेडिकल कालेज भेजा मेडिकल कालेज के डाक्टरों ने उनकी गंभीर इस्थिती को देख करके तुरंत आईस्यू में उनको अड्मिट किया उनकी गहन परिक्षण हुए एलाज शुरू हुआ हम लोगों को एक टेलीगराम भेजा उन्होंने हमारे मुहमदाबाद थाने पे यहां से पुलिस के लोग आए उनका मुखतार साफ बहुत सक्त बीमार है यह टेलीगराम है और आप ततकाल बांदा मेडिकल कालेज जाईए मैंने वो टेलीगराम पढ़ा सुपर्टेंडन की तरफ से टेलीगराम था हम लोग तुरंत आदे घंटे के अंदर बादा के लिए निकल लिए आठ घंटे का सफर है बांदा पहुंचे मेडिकल कालेज गए तो उस समय मुखतार से जब मुलाकात का मुखा मिला तो वो होश मे थे और उन्होंने हमको फिर वही बात कही कि भाया हमने आपको बताया था ना हमको यह सब जहर दे दिये हैं और हमारा इलाज यह गंभीर होके नह मुझे घबराहट होती है पसीना होता है अपनी तकलीफें फिर बताए कि कल मैं गिर गया था मुर्चित हो गया था तो जेल के लोगों ने फिर हमको यहां आस्पिटल भेजा है तो यह सारी जो बाते आप कह रहे हैं जो सरकार का जेल है प्रशासन है उसकी निगरानी में वो जेल में थे सरकार की जेल है उसमें वो कैदी थे तो यह सारे जो आप बातें कह रहे हैं तो इसके पीछे का कारण क्या देखिए हमने पहले भी कहा आप भी बता रहे हैं कि इसी भी तरह से मुक्तार को खत्म किया जाए और बिर्जेश सिंग और तिर्भुवन सिंग जो बहुत बड़े माफिया डान है उत्तरप्रदेश नहीं राश्टी अस्तर के जो दाउद इब्राहीम के भी को अक्यूजड हैं बांबी जेजे हास्पीटल कांड में उनके और रुस्ता मुर्फ बाबू मारा गया था और हमलावरों की तरफ से भी एक व्यक्ति जो बचाओं में की गई जवाबी फाइरिंग में मारा गया था मौके पे तीन लोगों की मौत हुई थी उस मुकदमे का ट्रायल अब शुरू हो गया है बाईस तेईस साल के बाद तो बचाने के लिए तो एक कोशिश ये किया गया मिली भगत से सरकार और अपरादियों की सबकी उन लोगों ने ये किया कि एक जूठिया मुकदमा दर्च कराया गया एक घटना का दूसरा मुकदमा दूसरी कहानी के साथ कि वो जो दो हजार एक में घटना हुई थी इत्ता यह है कि वो जो उसमें हमलावर मारा गया, उसको दिखाये गया है कि इसको मुक्तार अंसारी के ड्राइवर और दो-तीन लोग गये थे और बकसर जिले में किसी गाउं में उरहते हैं, वहां की निवासी हैं, उनको उठा लाए थे. ब्रिजेस को बचाने के लिए सब काम किया? और गिरिस सची और चिफ सेग्रेटरी तक को पत्र लिखा, लेकिन ये लोग नहीं पेश किये, बहाना बाजी फोर्ट. लबो लबाब क्या है? उनके सारे मुकदमे गवाहों को तोड के या खरीत के या धमका के या अभ्योजन की मिली भगत से उनको एक तरफ से क्लीन चिट मिलती चली जा रही है. ये एक मुकदमा था, जिसमें उन्हें भाय था कि मुक्तारन सारी गवाही करेंगे, वो न बिखेंगे न डरेंगे, तो बिर्जेश सिंग और तिर्भौन सिंग को बचाने का सपना पूरा नहीं हो पाएगा. और इसलिए उन लोगों ने एक सुनियोजित घटना करम के तहट, किन लोगों ने, उन्हें सरकार में बैठे हुए लोग, आइडमिस्टेशन में बैठे हुए लोग, जेल परशासन में बैठे हुए लोग, और बिर्जेश और तिर्भौन की टीम के लोग, ये सब लोगों मिल करके यह घटना अंजाम दिया है डाक्टर ने कहा कि हम लोग इनका एलाज कर रहे हैं तीन डाक्टरों का पैनल है लेकिन जब हमने कहा कौन लोग हैं हम मिल ले तो हमारे सामने जो दो लोग आए वो फार्मेसिस्ट थे और एक जो डाक्टर इंचार्ज थे उनके हमने पू सर्जेंट तो निरोलोजी में भी है काडियोलोजी का आप क्या हैं तो कहा हारनिया वगएरा तो हमने कहा कि तो यह मुखतार का इलाज आप ही हेड हो तो आपके समझ से कैसा है तो उन्होंने कहा कि देखिए इनको सरजरी का कोई मामला नहीं है फिर भी हमको इन चार्ज बनाई गया है तो हम जो गोरा तो हमने कहा मेडिसिन का आप क्या करते हैं कै हम तेलि फून से अपने मित्र डाक्टरों से सला करके तब दवा देते हैं तो हमने कहा कि अभी क्या इस्तिती है तो कहें देखिए होश में हैं आये थे तो बेहोश थे और हम उमीद कर रहे हैं कि जल्दी दो-तीन दिन में इनको कंट्रोल कर लेंगे हम का अगर कंट्रोल के बाहर हो तो इसको रीफर कर दीजेगा और अगर ये समस्या होगी कि किसी यहां कि दवा से उनको फाइदा भी नहों और इस तरह की इस्तिती है कि वो कहते हैं उनको जहर हुआ है मुझसे आज भी कहा है यहीं आस्पिटल में भी कहा है तो उनका ने मैं समझ रहते हुए अगर ऐसी इस्तिती आएगी तो रीफर कर दूँगा हम लोग मिल करके आए अभी रास्ते ही में थे दो घंटा हुआ बस वहां से चले हुए जब तक बताया गया कि सभी डाक्टरों ने उनको लिख दिया कि यह फिट हैं और वीलचेयर पर बैठा करके जो आदमी अपनी प से जेल के अंदर डाल दिया गया और मीडिया के मादम से एक खबर चलवाई गए कि मुखतार बिल्कुल फिट हो चुके हैं सारे टेस्ट उनके वो गया है कोई रोग नहीं है अगर कोई रोग नहीं था तो चौविस घंटा बीतने के बाद ऐसा घातक अटेक कैसे आ गया जिसमें उनकी जानी चली गई अगर वो फिट थे और मेडिकल कालेज के नव डाक्टर उनको फिट घोशित कर रहे हैं तो चौविस घंटे के अंदर ये क्या हो गया आप ही के कश्टडी में है रिस्पॉंसविल्टी आपकी है वो डाक्टर जो हमसे कहा रहा है कि हम दो-तीन दिन में इनको ठीक कर लेंगा नहीं तो रिफर कर देंगा उस डाक्टर से आपने उसी दिन जिस दिन मेरी बात हूँ इसके दो घंटे के बाद लिख़िवा लिया कि ये फिट है वो डाक्टर जो कह रहा है कि इनको जो समस्या है मेरे विभाग की नहीं है मैं तो सर्जन हूँ खाक के दर्मियान आप में और यहां के जिलाधिकारी में बहुत तूमे में हुआ बहुत जोर जबर दस्ती हुई क्या करें कुछ कहने की बहुत वो नहीं है वो शायद उन्हें नहीं पता है और वो यहीं कह रही थी कि अब जत्ते लोग मिट्टी दे लिए बस और लोग मिट्टी नहीं देंगे हमने का यह क्यों आप इसके लिए थोड़ी रोक सकते हैं कि कोई अपने धार्मिक जो सिश्टम है अब आप कह सकते हैं क्या किसी का शौव अगर दास अंसकार में जा रहा है एक बार हुआ है जब यहां करोना लगा था तब भी ऐसा थोड़ी था कि लोग खुद से ही भीड़ देके नहीं जाते थे डर गए थे घर के परिवार के लाश और जनाजे को लोग जलाते नहीं थे इसे ही परवाह करके जल परवाह भाग जाते थे और जैसी भी से गड़ा खुद फिर आपने क्या था मैंने का ये कोई उलंगन नहीं है इसकी परमीशन की अवशक्ता नहीं है हम उनके परिजन है और उनकी मिट्टी हुई है तो मिट्टी देने के लिए दूर दरास से जो हमारे रिष्टे नते अजीज कारीब सबाय हुए हैं वो एक लोग प्रिया आदमी थे हमारा परिवार एक बहुत पुराना एतिहासिक परिवार है मुखतार अंसारी की इस असवभाविक मौत से जो कहीं न कहीं मिली भगत से सबके हुई है तो इस घटना से लोगों में कितना आक्रोश है इसका अंदाजा तो आप कहीं भी साज देख लीजिए तो तू तू मैमें एक तरीके से नोग जोख हुई नए नए तू मैमें नोग जोख ने उनका कहना था कि आचार संगिता लागू है दफाच वालीस लागू है परमीशन लेना चाहिए हम का यार मुर्दा दफन करने मुर्दा जलाने शवयात्रा निकालने या जनाज़ा ले जाके जनाज़े की नमाज पढ शक्ता है यह हमारे धार्मिक प्रियोजन है तो इसको हम कर रहे हैं हम पूरा सायोग कर रहे थे हमने बहुत सायोग किया है जिस तरह से भी लोगों ने चाहा उस तरह से सब कुछ किया है लीड बहुत थी इसी से तो उपर से डांट पड़ रही थी कि एत्ते लोग आये कैसे तो अब उसके लिए हम क्या कर सकते हैं आप बताईए जो जहां सुन रहा वो चल दे रहा है उसकी सहनभूती मुखतारन सारी और उनके परिवार के परती है कि इन लोगों के साथ बड़ा अन्याय हुआ है अब आप घुरुप तरप करके उसको रोक दीजिये सारी रात कल से प योगी क्या होगी हमने मनई किया यार की बहुत जादा तीन दिन हो गया एक तो वहां से पुस्माटम लाश आते आते रात में तो डेड़ बज़े आई है तो लोगों में उसकता थी गए हैं लोग हम समझते हैं कि पचीस बीस परसेंट लोग मिट्टी दे पाए हैं असी प हुए हैं कहां कहां से आए हुए हैं उनको घुरुप तलब से भगा दिया जाए तो ये मनासिब नहीं है नाजाएज है उस सरकार या सरकार की मनशा के अनुसार कोई परशासनी का अधिकारी भी ऐसा करता है तो वो देश के कानून और सम्मिधान के खिलाफ है ये पहले ऐस सरकार है और पहली ऐसी सरकार के कुछ ऐसे अधिकारी और ऐसे समझ के उनके समर्थक हैं जो जिस कारवाई को आम जनता में घेना की दिरिश से देखा जा रहा है उस कारवाई को उपनी उपलब्धी मानते हैं खाम्यादा भुगतते हैं ये बुल्डोजर लेके किसी का घर गिरा दें इस्कूल गिरा दें अस्पताल गिरा दें जंग जमीन कुर्क कर दें नजाइस तरीके से जूटे मुकदमें फसा दें अखूब धेडोरा पीठे बुल्डोजर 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 नाम रखने बाबा बुल्डोजर सभा अस्थर पर हाथे में शुन अगर आँख नहीं खुली है तो इस लोग सभा के चुनाओं में अहंकार तो देखिए कंश को भी अहंकार था जो उसने यह तरीका बना लिया था कि जो उसका विरोध करेगा मतुरा का राजा वो उसको जेल में डाल देगा या माड डालेगा उसने अपने बाप को जिनों ने उसके गलत नीतियों और उसकी जात्तियों का विरोध किया तो उसने पिता को जेल में डाल दिया था लेकिन आखिर उसकी सत्ता का और उसका भी अंथुआ तो जब तक कोई कंश वाला नशा किसी के उपर है तो ये नशा भी उतरेगा ऐसा थोड़ी है कि नहीं उतरेगा इसको भी उतरना है जोति सास्त भाजपा के लोग जानते हैं सूची आई थी 195 आदमी की घुशना आई थी कि 400 सीड जीतेंगे उतर प्रदेश में सूची आई थी एक क्यावन लोगों की और घुशना कर दी थी कि 80 सीड जीत रहे और अभी तक नाम बताने की स्थिती में नहीं है कि गाजपूर बलिया में कौन चुनाव लड़ेगा मेरे पास पोखता सुबूत है कि मुख्तार को जेल में जहर दिया गया मुख्तार ने खुद अपने वकील के जर्ये पत्र दिया उनके वकील ने कोट में गोदरखास डाली उसके बाद कोट की तरफ से डारिक्शन भी हुआ हमने उन्नीस तारीख की बात है हमने बीस तारीख को सुपरेटेंडन जेल से बात किया उन्होंने कहा कि हाँ तबियत उनकी खराब है लेकिन हमने कॉल किया था हमरे अस्पताल के डाक्टर ने कहा था कि बाहर के डाक्टर बुलाए जाए तो हमने call कर लिया था बाहर के दो डॉक्टर आये थे। और आज ही मैं उनके बैयरिक में उनके सामने डॉक्टरों को और उनको कर दिया हूं। टेश्ट शुरू हो गया है और दवा भी शुरू हो जाई है। हमारे उनके बीच में जो बात हुई वो रिकार्ट पर है आज भी हमारे पास है सक्ष के रूप में मैंने उनसे खोल के ये बात कही कि डग साब अरे सुपरिटेनल साहब आप इत्मिनान दिला रहें कि दो डाक्टर और आ गए हैं और जेल वाला भी डाक्टर है सब लोग इलाज कर रहे हैं लेकिन हमें सूचना मिली है कि उनको जहर दिया गया है खाने में और इससे पहले भी उनके साथ ऐसा हुआ था तो उनका नहीं यह गलत बात है हम लोग खाना टेस्ट टोस्ट करके तब देते हैं हमने का टेस्ट करने के लिए जो बंधी रक्षक लगाया गया था और एक डिप्टी जेलर था जो उनका खाना टेस्ट करके खिलाता था लगबग चालीस दिन पहले उनका खाना जो आया था उसमें जहर था और इन दोनों ने टेस्ट किया और दोनों जहर का खाना खा करके बीमार पड़े और मुझे मालूम है कि ये बंधी रक्षक और डिप्टी जेलर जो मुक्तार के बारिक के लिए था ये दवा इलाज से ठीक नहीं हुए इनको मेडिकल कालेज में भरती कराया गया जहां उनका कई दिनों तक इलाज हुआ तो उन्होंने एक्सेप्ट किया है हाँ ऐसा हुआ था लेकिन सब काटे स्ट कराया गया तो किसी की रिपोरți आई कि फूंट बाइजटनेंग है किसी का रिपोरट आई कि गायिस्टीक का मामला था किसी का कुछ है सबकी एक तरह से रिपोर्ट नहीं आई खाना- बनाने वाला बीमार हो रहा खाना बख्फ़एशन खॉत तब ही हमने सुपर्ट्रेनर से कहा, उन्होंने हमसे कहा कि देखिया हमने अब जो शुरू किया है, बाहरी डाक्टर भी आ गया, वो ठीक हो जाएंगे, ये बीस तारीक के बात है, उननीस को उनको जहर दिया गया था, बीस के बाद, एककईस, बाइस, तेईस, चौबिस, पच है, दो बजे रात में जेल सुपर्टेनेंट ने डाक्टरों के एडवाईज के आदुसार, उनको मेडिकल कालेज भेजा, मेडिकल कालेज के डाक्टरों ने उनकी गंभीर इस्थिती को देख करके, तुरंत आई-स्यू में उनको अड्मिट किया, उनकी गहन परिक्षन हु हुआ, हम लोगों को एक टेलिगराम भेजा उन्होंने, हमारे मुहमदाबाद थाने पे, यहां से पुलिस के लोग आए, उनका मुखतार साब बहुत सक्त बीमार है, यह टेलिगराम है, और आप ततकाल बांदा मेडिकल कालेज जाईए, मैंने वो टेलिगराम पढ़ा, सु मुखतार से जब मुलाकात का मुखा मिला, तो वो होश मे थे, और उन्होंने हमको फिर वही बात कही कि भाया, हमने आपको बताया था ना, हमको यह सब जहर दे दिये हैं, और हमारा इलाज यह गंभीर होके नहीं कराए, जिसका नतीजा हुआ जहर असर कर गया है, मैं बहु गिर गया था, मुर्चित हो गया था, तो जेल के लोगों ने फिर हमको यहां आस्पिटल बेजा है, तो यह सारी जो बाते आप कह रहे हैं, जो सरकार का जेल है, प्रशासन है, उसकी निगरानी में वो जेल में थे, सरकार की जेल है, उसमें वो कैदी थे, तो यह सारे जो आ कार की मिशिनरी ये लगाई गई है कि किसी भी तरह से मुक्तार को खत्म किया जाए और बिर्जेश सिंग और तिर्भुवन सिंग जो बहुत बड़े माफिया डान है उत्तर प्रदेश नहीं राश्टी अस्तर के जो दाउद इबराहीम के भी को अक्यूजड हैं बांबी सारी में बैठे हुए इनके गनर और रुस्ता मुर्फ बाबू मारा गया था और हमलावरों की तरफ से भी एक व्यक्ति जो बचाओं में की गई जवाबी फाइरिंग में मारा गया था मौके पे तीन लोगों की मौत हुई थी उस मुकदमे का ट्राइल अब शुरू हो गया है बाइस तेईस साल के बाद तो उसको बचाने के लिए तो एक कोशिश यह किया आगया मिली भगत से सरकार और अपरादियों की सबकी उन लोगों ने ये किया कि एक जूटिया मुकदमा दर्ज कराये गया एक घटना का दूसरा मुकदमा दूसरी कहानी के साथ कि वो जो 2001 म में हमलावर मारा गया उसको दिखाये गया है कि इसको मुक्तार अंसारी के ड्राइवर और दो तीन लोग गये थे और बकसर जिले में किसी गाउं में उरहते हैं वहां की निवासी हैं उनको उठा लाए थे ब्रिजेस को गवाही से बाज आ जाएंगे उसके बावजूद गवाही चलती रही है कोट ने आडर किया मुक्तार को पेश किया जाए गवाही के लिए अब योजन के गवाह के हिस्यत से वादी मुकदमा पेश किया जाए और गिरिस सच्चु चिफ सग्रेटरी तक को पत्र लिखा लेकिन ये लोग नहीं पेश किये बहाना बाजी फोर्स लबो लुबाब क्या है लबो लबाब बिजेस सिंग तिर्भोन सिंग को बचाने का मकसद है उनके विरुद सारे मुकदमे गवाहों को तोड के या खरीत के या धमका के या अभ्योजन की मिली भगत से उनको एक तरफ से क्लीन चिड्ट मिलती चली जा रही है ये एक मुकदमा था जिसमें उन्हें भाय था कि मुक्तारन सारी गवाही करेंगे वो न बिगेंगे न डरेंगे तो बिरुद सिंग और तिर्भोन सिंग को बचाने का सपना पूरा नहीं हो पाएगा और इसलिए उन लोगों ने एक सूनियो के लोग और बिर्जेस और तिर्भोन की टीम के लोग ये सब लोगोंने मिल करके घटना अंजाम दिया है डाक्टर ने कहा कि हम लोग इनका एलाज कर रहे हैं तीन डाक्टरों का पैनल है लेकिन जब हमने कहा कौन लोग हैं हम मिल ले तो हमारे सामने जो दो लोग आए वो स्रक्रमेश थे अफ़ एक जो डाक्टरर इंचार्ज थे उनके हमने पूछा कि आप क्या करते हैं मेडिसिन के हैं या कहां सर्जन है तो यह कि सर्जरी करते हैं सर्जन तो आर्थोपेटिक भी होता है सर्जन तो निूरोलोजी में भी है काडियोलोजी का आप क्या है तो कहा हारनिया वगएर तो हमने कहा कि तो यह मुखतार का इलाज आप ही हेड हो तो आपके समझ से कैसा है तो उन्होंने कहा कि देखिए इनको सरजरी का कोई मामला नहीं है फिर भी हमको इन्चार्ज बनाये गया है तो हम जो हो रहा है तो हमने का मेडिसिन का आप क्या करते हैं कहें हम टेली फून से अपने मित्र डाक्टरों से सला करके तब दवा देते हैं तो हमने कहा कि अभी क्या इस्तिती है तो कहें देखिए होश में हैं आये थे तो बेहोश थे और हम उमीद कर रहे हैं कि जल्दी दो-तीन दिन में इनको कंट्रोल कर लेंगे हमका अगर कंट्रोल के बाहर हो तो इसको रीफर कर दीजेगा और अगर ये समस्या होगी कि कि किसी बड़े आस्पिटल में भेजेंगे तो खर्च कौन बहन करेगा तो परिजन खर्च बहन करने के लिए तयार है मैं लिख के दे दे रहा हूं आप समय रहते रीफर कर दीजेगा ऐसा नहों कि यहां की दवा से उनको फाइदा भी नहों और इस तरह की इस्तिती है कि वो कहते उनको जहर हुआ है मुझसे आज भी कहा है यहीं आस्पिटल में भी कहा है तो उनका ने मैं समय रहते हुए अगर ऐसी इस्तिती आएगी तो रीफर कर दूँगा हम लोग मिल करके आए अब रास्ते में थे दो घंटा हुआ बस वहां से चले हुए जब तक बताया गया कि पर बेड़ पर बैठने की इस्तिती में नहीं था उसको फिट घोसिट करके सीधे आई सीउ से जेल के अंदर डाल दिया गया और मीडिया के माद्यम से एक खबर चलवाई गई कि मुखतार बिल्कुल फिट हो चुके हैं सारे टेस्ट उनके हो गया कोई रोग नहीं है अगर कोई रोग नहीं था तो 24 घंटा बीतने के बाद ऐसा घातक अटेक कैसे आ गया जिसमें उनकी जानी चली गई अगर वो फिट थे और मेडिकल कालेज के नव डाक्टर उनको फिट घोशित कर रहे हैं तो 24 घंटे के अंदर ये क्या हो गया आप ही के कश्टडी में है उस डाक्टर से आपने उसी दिन जिस दिन मेरी बात हुँ इसके दो घंटे के बाद लिखवा लिया कि ये फिट हैं वो डाक्टर जो कह रहा है कि इनको जो समस्या है मेरे विभाग की नहीं है मैं तो सरजन हूँ खाक के दरमियान आप में और यहां के जिलाधिकारी में बहुत तूतुमे में हुआ बहुत जोर जबर जस्ती हुई क्या कुछ कहने की बहुत वो नहीं है वो शायद उन्हें नहीं पता है और वो यहीं कह रही थी कि अब जत्ते लोग मिट्टी दे लिए बस और लोग मिट नहीं देंगे हमने का यह क्यों आप इसके लिए थोड़ी रोक सकते हैं कि कोई अपने धार्मिक जो सिश्टम है अब आप कह सकते हैं क्या किसी का शौव अगर दास अंसकार में जा रहा है एक बार हुआ है जब यहां करोना लगा था तब भी ऐसा थोड़ी था कि लोग खुद से ही भीड लेके नहीं जाते थे डर गए थे घर के परिवार के लाश और जनाजे को लोग जलाते नहीं थे इसे ही परवाह करके जल परवाह भाग जाते थे और जैसी भी से गड़ा खुद पिर आपने क्या का यह कोई उलंगन न ही है हम उनके परिजन है और उनकी मिटी हुई है तो मिटी देने के लिए दूर दरास से जो हमारे रिष्टे नाते अजीज कारीब सबाय हुए हैं वो एक लोग प्रिया आदमी थे हमारा परिवार एक बहुत पुराना एतिहासिक परिवार है मुखतार अंसारी की इस हुई है तो इस घटना से लोगों में कितना आक्रोश है इसका अंदाजा तो आपस कहीं भी सहज देख लीजे फिर तू तू मैं में एक तरीके से नोग जोख हुई नै नै तू तू मैं में नोग जोख नहीं उनका कहना था कि आचार संगिता लागू है दफा़ चवालिस लागू है परमीशन लेना चाहिए हम का यार मुर्दा दफन करने मुर्दा जलाने शवयात्रा निकालने या जनाजा ले जाके जनाजे की नमाज पढ़ने इसके लिए मैं नहीं समझता कि कोई परमीशन किया वशक्ता है यह हमारे धार्मिक प्रियोजन है और इसको हम कर रहे थे हमने बहुत सायोग किया है जिस तरह से भी लोगों ने चाहा उस तरह से सब कुछ किया है लीड बहुत थी इसी से तो ऊपर से डांट पड़ रही थी कि एत्ते लोग आये कैसे तो अब उसके लिए हम क्या कर सकते हैं आप बताईए जो जहां सुन रहा वो चल दे रहा है उसकी सहनभूती मुखतारन सारी और उनके परिवार के परती है कि इन लोगों के साथ बड़ा अन्याय हुआ है अब आप घुरुप तडप करके उसको रोक दीजिये सारी रात कल से पूरे चप्पे चप्पे पे रोका गया है अब लोग आ रहे हैं हम तो कोई को बुला ले नहीं हमसे तो जिन लोगों ने पूछा क्या बज़े मिट्टी होगी क्या होगी हमने मनाई किया यार की बहुत जादा तीन दिन हो गया एक तो वहां से पुस्माटम लाश आते आते रात में तो डेड़ बज़े आई है तो लोगों में उसकता थी गए हैं लोग हम समझते ह है कि 25-20 परसेंट लोग मिट्टी दे पाए हैं 80 परसेंट लोग तो बिना मिट्टी दिए अभी लऊट गए हैं इन सवाल आखरी है कोई यह चाहता है कि 10-20 परसेंट भी लोग जो आए हुए है कहां कहां से आए हुए हैं उनको घुरुख तलप से भगा दिया जाए तो य या सरकार की मनशा के अनुसार कोई परशासनिक अधिकारी भी ऐसा करता है तो वो देश के कानून और सम्मिधान के खिलाफ है ये पहले ऐसी सरकार है और पहले ऐसी सरकार के कुछ ऐसे अधिकारी और ऐसे समझ के उनके समर्थक हैं जो जिस कारवाई को आम जनता में घेना की दिरिश्ट से देखा जा रहा उस कारवाई को उपनी उपलब्धी मानते हैं खाम्यादा भुगते हैं यह बुल्डोजर लेके किसी का घर गिरा दें स्कूल गिरा दें अस्पताल गिरा दें जंग जमीन कुर्क कर दें नजाइस तरीके से जूटे मुकदमें फसा दें खूब धेडोरा पीठे बुल्डोजर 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 नाम रखने बाबा बुल्डोजर सभा अस्थर पर बुल्डोजर खड़ा करके लोगों को दराया जाए कि यह देखो बुल्डोजर यह है यही वो है पड़ाम क्या होता है गाजीपूर में साथ विदान सभा की सीटे हैं शुन्य मिली थी भाज़पा के खाते में शुन्य अगर आँख नहीं खुली है तो इस लोग सभा के चुनाओं में अहंकार तो देखिए कंश को भी अहंकार था जो उसने यह तरीका बना लिया था कि जो उसका विरोध करेगा मत्वरा का राजा वो उसको जेल में डाल देगा या माड डालेगा उसने अपने बाप को जिनोंने उसके गलत नीतियों और उसकी जातियों का विरोथ किया तो उसने पिता को जेल में डाल दिया था लेकिन आखिर उसकी सत्ता का और उसका भी अंथुआ तो जब तक कोई कंश वाला नशा किसी के उपर है तो ये नशा भी उतरेगा ऐसा थोड़ी है कि नहीं उतरेगा इसको भी उतरना है 24 में लोकसभा का क्या परिणाम होगा गाजीपूर में जो 37 भाजपा के लोग जानते हैं सूची आई थी 195 आदमी की घुशना आई थी कि 400 सीड़ जीतेंगे उतर परदेश में सूची आई थी एक क्यावन लोगों की और घुशना कर दी थी कि 80 सीड़ जीत रहे और अभी तक नाम बताने की इस सिती में नहीं है कि गाजीपूर बलिया में कौन चुनाव लड़ेगा मेरे पास पुखता सुबूत है कि मुख्तार को जेल में जहर दिया गया मुख्तार ने खुद अपने वकील के जरीय पत्र दिया उनके वकील ने कोट में वो दर्खास डाली उसके बाद कोट की तरफ से डायरिक्शन भी हुआ हमने उन्निस तारिख की बात है हमने बीश तारिख को सुपरिटिंडंट जेल से बात किया उन्हें कहा कि हाँ तबेट उनकी खराब है लेकिन हमने कॉल किया था हमरे अस्पताल के डाक्टर ने कहा था कि बाहर के डाक्टर बुलाए जाए तो हमने काल कर लिया था बाहर के दो डाक्टर आये थे और आज ही मैं उनके बैरिक में उनके सामने डाक्टरों को और उनको कर दिया हूँ टेस्ट शुरू हो गया है और दवा भी शुरू हो गई है हमारे उनके बीच में जो बात हुई वो रिकार्ट पर है आज भी हमारे पास है सक्ष के रूप में मैंने उनसे खोल के ये बात कही कि डग सब अरे सुप्रेटरेनल साहब आप इत्विनान दिला रहें कि दो डाक्टर और आ गये हैं और जेल वाला भी डाक्टर है सब लोग विलाज कर रहे हैं लेकिन हमें सूचना मिली है कि उनको जहर दिया गया है खाने में और इससे पहले भी उनके साथ ऐसा हुआ था तो नहीं का नहीं यह गलत बात है हम लोग खाना टेस्ट टोस्ट करके तब देते हैं हमने का टेस्ट करने के लिए जो बंधी रखचक लगाया गया था और एक डिप्टी जेलर था जो उनका खाना टेस्ट करके खिलाता था लगबख 40 दिन पहले उनका खाना जो आया था उसमें जहर था और इन दोनों ने टेस्ट कि के बीमार पड़े और मुझे मालूम है कि ये बंदीर एक छक और डिप्टी जेलर जो मुक्तार के बारिक के लिए था ये दवा इलाज से ठीक नहीं हुए इनको मेडिकल कालेज में भरती कराया गया जहां उनका कई दिनों तक इलाज हुआ तो उन्होंने एकसेप्ट किया है ह सबकी एक तरह से रिपोर्ट नहीं आई खाना बनाने वाला बीमार हो रहा खाना चकने वाला बीमार हो रहा खाना पकवाने का सुपरवीजन करने वाला बीमार हो रहा और मुक्तार ने ये सारी बातें हमको फून से बताई थी तब ही हमने सुपरटेनर से कहा तो उन्होंने के बाद 21, 22, 23, 24, 25 तक कोई माकूल इलाज नहीं हुआ 26 को हालत बिलकुल खराब हो गई तब इन लोगों ने खुद सुपरेटेरिनेंट से मेरी बात हुई है उसका भी रेकार्ड मेरे पास है दो बजे रात में जेल सुपरेटेरिनेंट ने डाक्टरों के एडवाईज के आदुसाद उनको मेडिकल कालेज भेजा मेडिकल कालेज के डाक्टरों ने उनकी गंभीर इस्थिती को देख करके तुरंत आईस्यू में उनको अड्मिट किया उनकी गहन परिक्षण हुए एलाज शुरू हुआ हम लोगों को एक टेलीग्राम भेजा उन्होंने हमारे मुहमदाबाद थाने पे यहां से पुलिस के लोग आए उनका मुक्तार साथ बहुत सक्त बीमार है यह टेलीग्राम है और आप ततकाल बांदा मिटकल कालेज जाईए है मैंने वो टेलीग्राम पढ़ा सुपर्टेंडन की तरफ से टेलीग्राम था हम लोग तुरंत आदे घंटे के अंदर बांदा के लिए निकल लिए आठ घंटे का सफर है बांदा पहुंचे मिटकल कालेज गए तो उस समय मुक्तार से जब मुलाकात का मौका मिला तो वो होश में थे और उन्होंने हमको फिर वही बात कही कि भाया हमने आपको बताया था ना हमको ये सब जहर दे दिये हैं और हमारा इलाज ये गंभीर होके नहीं कराए जिसका नतीजा हुआ जहर असर कर गया है मैं बहुत कमजोर हो गया हूँ मेरा पेट बहुत भूल गया है गैस बहुत बन रही है और मुझे घबराहट होती है, पसीना होता है, अपनी तकलीफें फिर बताए कि कल मैं गिर गया था, मुर्चित हो गया था, तो जेल के लोगों ने फिर हमको यहाँ आस्पिटल भेजा है. यह सारी जो बाते आप कह रहे हैं, जो सरकार का जेल है, प्रशासन है, उसकी निगरानी में वो जेल में थे, सरकार की जेल है, उसमें वो कैदी थे, तो यह सारे जो आप बातें कह रहे हैं, तो इसके पीछे का कारण क्या है? देखिए हमने पहले भी कहा अब भी बता रहा हैं कि पूरी सरकार और सरकार की मिशिनरी ये लगाई गई है कि किसी भी तरह से मुक्तार को खत्म किया जाए और बिर्जेश सिंग और तिर्भुण सिंग जो बहुत बड़े माफिया डान है उत्तरप्रदेश नहीं राश्टी जो दाउद इबराहीम के भी को अक्यूजड हैं बांबी जेजे हास्पीटल कांड में उनके विरुद एक मुकदमा था जिसमें मुक्तार वादी मुकदमा था 15 जुलाई 2001 को उनके उपर आक्रमण हुआ था उस आक्रमण में इनके गाड़ी में बैठे हुए इनके गनर और रुस्ता मुर्फ बाबू मारा गया था और हमलावरों की तरफ से भी एक व्यक्ति जो बचाओं में की गई जवाबी फाइरिंग में मारा गया था मौके पे तीन लोगों की मौत हुई थी उस मुकदमे का ट्रायल अब शुरू हो गया है बाईस तेईस साल के बाद तो उसक प्रिजेस को बचाने के लिए इस सब काम किया और उसमें मुल्जिम सारे गवाहों को बना लिया गया जो इंजर्ड विटनेस थे नौ लोगों को गोली लगी थी जो इंजर्ड विटनेस थे दो मर गए थे नौ इंजर्ड विटनेस थे उनको मुल्जिम बना दिया कि गवाही से बाद आ जाएंगे उसके बावजूद गवाही चलती रही है कोट ने आडर किया मुखतार को पेश किया जाए गवाही के लिए अब योजन के गवाह के हैसित से वादी मुकदमा पेश किया जाए और गिरिस सची और चिफ सेग्रेटरी तक को पतर लिखा लेकिन ये लोग नहीं पेश किये बहानाबाजी फोर्स लबो लबाब क्या है लबो लबाब बिरिजेश सिंग तिर्भोन सिंग को बचाने का मकसद है उनके विरुस सारे मुकदमे गवाहों को तोड के या खरीत के या धमका के या अभियोजन की मिली भगत से उनको एक तरफ से क्लीन चिट मिलती चली जा रही है ये एक मुकदमा था जिसमें उन्हें भाय था कि मुक्तारन सारी गवाही करेंगे वो न बिगेंगे न डरेंगे तो बिर्जेश सिंग और तिर्भौन सिंग को बचाने का सपना पूरा नहीं हो पाएगा और इसलिए उन लोगों ने एक सुनियोजित घटना करम के तहट किन लोगों ने सरकार में बैठे हुए लोग अड्मिस्टेशन में बैठे हुए लोग जेल परशासन में बैठे हुए लोग और बिर्जेश और तिर्भौन की टीम के लोग यह सब लोगों ने मिल करके घटना अंजाम दिया है डाक्टर ने कहा कि हम लोग इनका एलाज कर रहे हैं तीन डाक्टरों का पैनल है लेकिन जब हमने कहा कौन लोग हैं हम मिल ले तो हमारे सामने जो दो लोग आए वो फार्मेसिस्ट थे और एक जो डाक्टर इंचार्ज थे उनके हमने पूछा कि आप क्या करते हैं आप मेड काडियोलोजिक आप क्या है तो कहा हारनिया वगेर तो हमने कहा कि तो यह मुखतार का इलाज आप ही हेड हो तो आपके समझ से कैसा है तो उन्होंने कहा कि देखिए इनको सरजरी का कोई मामला नहीं है फिर भी हमको इंचार्ज बनाये गया है तो हम जो हो रा तो हमने का मेडिसिन का आप क्या करते हैं कहे हम टेली फून से अपने मित्र डाक्टरों से सलाह करके तब दवा देते हैं तो हमने कहा कि अभी क्या इस्थिति है तो कहें देखिए होश में हैं आये थे तो बेहोश थे और हम उमीद कर रहे हैं कि जल्दी दो-तीन दिन में इनको कंट्रोल कर लेंगे हम का अगर कंट्रोल के बाहर हो तो इसको रीफर कर दीजिएगा और अगर ये समस्या होगी कि कि आसी बड़े आस्पिटल में भेजेंगे तो खर्च कौन बहंद करेगा तो परिजन खर्च बहंद करने के लिए तयार है मैं लिख के दे दे रहा हूं आप समझ रहते रीफर कर दीजिएगा ऐसा नहों कि यहां की दवा से उनको फाइदा भी नहों और इस तरह की इस्थिति है कि वो कहते हैं उनको जहर हुआ है मुझसे आज भी कहा है यहीं आस्पिटल में भी कहा है तो उनका ने मैं समझ रहते हुए अगर ऐसी इस्थिति आएगी तो रीफर कर दूँगा हम लोग मिल करके आए अभी रास्ते में थे दो घंटा हुआ बस वहां से चले हुए जब तक बताया गया कि सभी डाक्टरों ने उनको लिख दिया कि यह फिट हैं और वील चेयर पर बैठा करके जो आदमी अपनी पै जेल के अंदर डाल दिया गया और मीडिया के माद्यम से एक खबर चलवाई गई कि मुक्तार बिल्कुल फिट हो चुके हैं सारे टेस्ट उनके वो गया है कोई रोग नहीं है अगर कोई रोग नहीं था तो 24 घंटा बीतने के बाद ऐसा घातक अटेक कैसे आ गया जिसमें उनकी जानी चली गई अगर वो फिट थे और मेडिकल कालेज के नव डाक्टर उनको फिट घोशित कर रहे हैं तो 24 घंटे के अंदर ये क्या हो गया आप ही के कश्टडी में है responsibility आपकी है वो डाक्टर जो हमसे कह रहा है कि हम दोतीन दिन में इनको ठीक कर लेंगे नई तो रिफर कर देंगे उस डाक्टर से आपने उसी दिन जिस दिन मेरी बात हुँ इसके दो घंटे के बार लिखवा लिया किये फिट है वो डाक्टर जो कह रहा है कि इनको जो समस्या है मेरे विभाग की नहीं है मैं तो सरजन हूँ खाक के दर्मियान आप में और यहां के जिलाधिकारी में बहुत तुतुमे में हुआ बहुत जोर जबर दस्ती हुई क्या कहा है कुछ कहने की बहुत वह नहीं है वो शायद उन्हें नहीं पता है और वो यहीं कह रही थी कि अब जत्ते लोग मिट्टी दे लिए बस और लोग मिट्टी नहीं देंगे हमने का यह क्यों आप इसके लिए थोड़ी रोक सकते हैं कि कोई अपने धार्मिक जो सिश्टम है अब आप कह सकते हैं क्या किसी का शोव अगर दास अंसकार में जा रहा है एक बार हुआ है जब यहां करोना लगा था तब भी ऐसा थोड़ी था कि लोग खुद से ही भीड़ देके नहीं जाते थे डर गय थे घर के परिवार के लाश हो जनाजे को लोग जलाते नहीं थे इसे ही परवाह करके जल परवाह भाग जाते थे और जैसी भी से गड़ा खुद फिर आपने क्या का यह कोई उलंगर नहीं है इसकी पर्मीशन की अवश्यक्ता नहीं है हम उनके परिजन हैं और उनकी मिट्टी हुई है तो मिट्टी देने के लिए दूर दरास से जो हमारे रिष्टे नते अजीज कारीब सबाए हुए हैं वो एक लोग प्रिया आदमी थे हमारा परिवार एक बहुत पुराना एतिहासिक परिवार है मुखतार अंसारी की इस असवभाविक मौत से जो कहीं न कहीं मिली भगत से सबके हुई है तो इस घटना से लोगों में कितना आक्रोश है इसका अंदाजा तो आप कहीं भी सहच देख लीजिए फिर वो तू-Tू मैं में एक तरीके से नोग जोक हुई नहीं नहीं टू-Tू मैं में नोग जोक नहीं उनका कहना था कि आचार संगिता लागू है दफ़ा चवालिस लागू है पर्मिशन लेना चाहिए हम का यार मुर्दा दफ़न करने मुर्दा जलाने शवयात्रा निकालने या जनाज़ा ले जाके जनाज़े की नमाज पढ़ने इसके लिए मैं नहीं समझता कि कोई पर्मिशन किया वशकता है ये हमारे धार्मिक प्रियोजन है और इसको हम कर रहे हैं हम पूरा सहयोग कर रहे थे हमने बहुत सहयोग किया है जिस तरह से भी लोगों ने चाहा उस तरह से सब कुछ किया है इसी से तो उपर से डांट पड़ रही थी कि एत्ते लोग आये कैसे तो अब उसके लिए हम क्या कर सकते हैं आप बताइए जो जहां सुन रहा वो चल दे रहा है उसकी सहनभूती मुखतारन सारी और उनके परिवार के परती है कि इन लोगों के साथ बड़ा अन्याय हुआ है अब आप घुड़ूप तडप करके उसको रोक दीजिए सारी रात कल से पूरे चप्पे चप्पे पे रोका गया है अब लोग आ रहे हैं हम तो कोई को बुलाने नहीं हमसे तो जिन लोगों ने पूछा क्या बज़े मिटी होगी क्या होगी हमने मनाई किया यार कि बहुत जादा तीन दिन हो गया एक तो वहां से पुस्माटम लाश आते आते रात में तो डेड़ बज़े आई है तो लोगों में उत्सुकता थी गए हैं लोग हम समझते हैं कि पचीस बीस परसेंट लोग मिट्टी दे पाए हैं असी परसेंट लोग तो बिना मिट्टी दिए उनको घुलूप तड़प से भगा दिया जाए तो ये मनासिब नहीं है नाजाइज है उस सरकार या सरकार की मनशा के अनुसार कोई परशासनी का अधिकारी भी ऐसा करता है तो वो देश के कानून और सम्मिधान के खिलाफ है ये पहले ऐसी सरकार है और पहले ऐसी सरकार के कुछ ऐसे अधिकारी और ऐसे समझ के उनके समर्थक हैं जो जिस कारवाई को आम जनता में घेना की दिरिश्ट से देखा जा रहा उस कारवाई को उपनी उपलब्धी मानते हैं खाम्यादा भुगतते हैं ये बुल्डोजर लेके किसी का घर गिरा दें स्कूल गिरा दें अ खूब धेडोरा पीटे बुल्डोजर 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 नाम रखने बाबा बुल्डोजर सभा अस्थर पर बुल्डोजर खड़ा करके लोगों को दराया जाए कि ये देखो बुल्डोजर यह है यही वो है पड़ाम क्या होता है गाजीपूर मे तो देखिए कंश को भी अहनकार था जो उसने ये तरीका बना लिया था कि जो उसका विरोध करेगा मतुरा का राजा वो उसको जेल में डाल देगा या माड़ डालेगा उसने अपने बाप को जिनोंने उसके गलत नीतियों और उसकी जातियों का विरोध किया तो उसने पिता को जेल में डाल दिया था लेकिन आखिर उसकी सत्ता का और उसका भी अंथुआ तो जब तक कोई कंश वाला नशा किसी के उपर है तो ये नशा भी उतरेगा ऐसा थोड़ी है कि नहीं उतरेगा इसको भी उतरना है लोकसभा का क्या परिणाम होगा गाजीपूर में जो 37 भाजपा के लोग जानते हैं सूची आई थी 195 आदमी की घुशना आई थी कि 400 सीड़ जीतेंगे उतर प्रदेश में सूची आई थी एक क्यावन लोगों की और घुशना कर दी थी कि 80 सीड़ जीत रहे और अभी तक नाम बताने की स्थिती में नहीं है कि गाजीपूर बलिया में कौन चुनाव लड़ेगा मेरे पास पोखता सुबूत है कि मुख्तार को जेल में जहर दिया गया मुख्तार ने खुद अपने वकील के जरिये पत्र दिया उनके वकील ने कोट में बोदर खास डाली उसके बाद कोट की तरफ से डायरिक्शन भी हुआ हमने उन्नीस तारीख की बात है हमने बीस तारीख को सुपरेटेंडन जेल से बात किया उन्होंने का कि हाँ तबियत उनकी खराब है लेकिन हमने कॉल किया था हमरे अस्पताल के डाक्टर ने कहा था कि बाहर के डाक्टर बुलाए जाए तो हमने काल कर लिया था बाहर के दो डाक्टर आये थे और आज ही मैं उनके बैरिक में उनके सामने डाक्टरों को और उनको कर दिया हूँ टेस्ट शुरू हो गया है और दवावी शुरू हो जई है हमारे उनके बीच में जो बात हुई वो रिकार्ट पर है आज भी हमारे पास है सक्ष के रूप में मैंने उनसे खोल के ये बात कही कि डगसा अरे सुप्रेटेनल साहब आप इट्विनान दिला रहें कि दो डाक्टर और आ गये हैं और जेल वाला भी डाक्टर है सब लोग इलाज कर रहे हैं लेकिन हमें सूचना मिली है कि उनको जहर दिया गया है खाने में और इससे पहले भी उनके साथ ऐसा हुआ था तो उनका नहीं यह गलत बात है हम लोग खाना टेश्ट टोस्ट करके तब देते हैं हमने का टेश्ट करने के लिए जो बंधी रक्षक लगाया गया था और एक डिप्टी जेलर था जो उनका खाना टेश्ट करके खिलाता था लगबख चालीस दिन पहले उनका खाना जो आया था उसमें जहर था और इन दोनों ने टेश्ट किया और दोनों जहर का खाना खा करके बीमार पड़े और मुझे मालूम है कि यह बंधीर एक च्छक और डिप्टी जेलर जो मुक्तार के बारिक के लिए था ये दवा इलाज से ठीक नहीं हुए इनको मेडिकल कालेज में भरती कराया गया जहां उनका कई दिनों तक इलाज हुआ तो उन्होंने एकसेप्ट किया है हाँ ऐसा हुआ था लेकिन सब का टेस्ट कराया गया तो किसी की रिपोर्ट आई कि फूट बाइजनिंग है किसी का रिपोर्ट आई कि गैस्टिक का मामला था किसी का कुछ है सबकी एक तरह से रिपोर्ट नहीं आई खाना बनाने वाला बीमार हो रहा, खाना चखने वाला बीमार हो रहा, खाना पकवाने का सुपर वीजन करने वाला बीमार हो रहा और मुखतार ने ये सारी बाते हमको फून से बताई थी, तब ही हमने सुपर टेरिनर से कहा तो उन्होंने हम से कहा कि देखिया हमने अब जो शुरू किया है बाहरी डाक्टर भी आ गया वो ठीक हो जाएंगे ये बीस तारीक के बात है 19 को उनको जहर दिया गया था 20 के बाद 21, 22, 23, 24, 25 तक कोई माकूल इलाज नहीं हुआ 26 को हालत बिल्कुल खराब हो गई तब इन लोगों ने खुछ सुपरेटरिनेंट से मेरी बात हुई है उसका भी रेकार्ड मेरे पास है दो बज़े रात में जेल सुपरेटरिनेंट ने डाक्टरों के एड़वाईज के आदुसार उनको मेडिकल कालेज भेजा मेडिकल कालेज के डाक्टरों ने उनकी गंभीर इस्थिती को देख करके तुरंत आईस्यू में उनको अड्मिट किया उनकी गहन परिक्षण हुए इलाज शुरू हुआ हम लोगों को एक टेलीगराम भेजा उन्होंने हमारे मुहमदाबाद थाने पे यहां से पुलिस के लोग आए उनका मुखतार साथ बहुत सक्त बीमार है यह टेलीगराम है और आप ततकाल बांदा मेडिकल कालेज जाईए मैंने वो टेलीगराम पढ़ा सुपरेटेंडन की तरफ से टेलीगराम था हम लोग तुरंत आदे घंटे के अंदर बांदा के लिए निकल यह आठ घंटे का सफर है बांदा पहुंचे मेडिकल कालेज गए तो उस समय मुखतार से जब मुलाकात का मौका मिला तो वो होश मे कर दो यह निएकल कर दो यह आठी है।